I guess we are absolutely live. फटाफट से एक बार चेक कर लेते हैं क्या लाइव आए कि नहीं आए। गाइस, गाइस आ गया, वो वक्त आ चुका है। एक बार बता दो हम लाइव आए कि नहीं आए guys. Yeah we are absolutely live. फटाफट से एक बार चेक कर लेते हैं। लाइव तो आ चुके मेरे ख्याल से, है ना? एंड आई होप हमारा audio video video audio audio video video audio एकदम बेहतरीन तरीके से प्रॉपर है। और आज मचाएंगे आतंक, क्योंकि FR के सारे इंडेक्स आज हम कर देंगे सरक सरक सरक, है ना? तो चैट बॉक्स में एक बार हो जाएगा अटेंडेंस लगा दो फटाफट से। अटेंडेंस कैसे लगाएंगे सर? लाइक करके लगाते अटेंडेंस भाई साहब, ऐसे ऐसे मैसेज करके अटेंडेंस नहीं लगती है, ऐसे नहीं लगती अटेंडेंस। फटाफट से कर दो सेशन को लाइक, अपने दोस्तों को बता दो जाकर कि भाई आ चुके हैं, ठीक है। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब के बिना देख रहे हो ना, पाप लग जाएगा। सब्सक्राइब करो फिर देखो। उसके अलावा जो भी मैं थोड़े बहुत नोट्स यूज करूंगा, बोर्ड नोट्स वगैरह, वो मैं मेरे Telegram पे डालने वाला हूं, तो Telegram ज्वाइन कर लेना, मैंने पिन कर रखा है चैट वो, ठीक है, यहां से। चलो, गुड मॉर्निंग आंचल, अंकिता, अभिषेक, अमन, क्रेश, आदर्श, प्रियंका, ऋषभ, ज्योति, आशीष, साची, सुमित, गुनिशा, अम, किरण, दीपाली, श्रेयस, पूजा, बाप रे इतने सारे मैं कैसे पढ़ू। Good morning everyone, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. तो कर देते क्या शुरू, है ना? आज अपन क्या करने वाले आपको आइडिया है ना? अरे वाह, 1.1 के लाइक्स और सिर्फ 1.1 के वॉचिंग और सिर्फ 30 लाइक्स, ये ये तो बड़ी ना इंसाफी है। चलो लाइक करो फटाफट से। आ, कर दिया लाइक, क्या बात है, शानदार शानदार। आज है ना अपन, मैं सच्ची बोला, आज आतंक मचाने वाले, ठीक है। तुमको अंदाजा भी नहीं आज क्या होने वाला है, दंगल होगा दंगल। तो मैं आपको पहले एक आइडिया दे दूं अपन क्या करने वाले, सब कुछ कैसे करने वाले। यस ठीक है, चलो let me give you some idea regarding how are we going to proceed with the marathon, right. तो है ना, हम क्या करने वाले आज, हम वो छह बड़े टॉपिक को छोड़कर कोशिश करेंगे हम जितने मैक्सिमम टॉपिक्स कवर कर, कर सके वो करेंगे इंडेक्स वाले, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, मैं जो कंसेप्ट्स है वो आपको रिवाइज कराऊंगा, ठीक है। उसके साथ साथ मैं आपको क्वेश्चंस भी रिवाइज कराऊंगा, ठीक है। अब क्वेश्चन के रिवीजन में हम क्या लेंगे, क्वेश्चन का जो ओवरव्यू है वो बताऊंगा आपको, क्वेश्चन का जो इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स है वो डिस्कस करेंगे और पूरा क्वेश्चन एक ओवरव्यू फॉर्म में रिवाइज करेंगे। उसके अलावा मैं आपको क्वेश्चन कराते कराते ये भी बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन आपको एग्जाम के पहले करके जाने हैं। ध्यान रखना, FR में आपके पास 1.5 डेज नहीं, FR में आपका थोड़ा ज्यादा समय है, तो हो सके तो जो मैं क्वेश्चन बताऊं उसको लिख के प्रैक्टिस करना। ज्यादा क्वेश्चन नहीं बताऊंगा, उतने ही रेलिवेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो आपके 100% कंसेप्ट कवर करते हैं, राइट। तो जितना बताऊंगा उतना आप रिटन प्रैक्टिस करके जाओगे तो आपके एकदम जिंदगी का आहा ओहो मजा आ जाएगा, ठीक है। और FR में ना कोई भी 40-50 स्कोर करने वाला नहीं है, ठीक है। सब लोग को 70 प्लस, 75 प्लस, 80 प्लस स्कोर करना है इधर, ठीक है। अच्छे से स्कोर करेंगे, आतंक मचा देंगे एकदम। पहला पेपर है, मजा आ जाएगा। उसके अलावा जब मैं कंसेप्ट रिवाइज कराऊंगा तो प्लीज एक पेन लेकर बैठना, जो भी रंग बिरंगी पेन आपको पसंद है वो लेकर बैठना। अब करना क्या है उसके अंदर, जो भी कंसेप्ट आपको रिकॉल हो जाता है वो तो वेरी गुड, ठीक है, लेकिन जो कंसेप्ट रिकॉल नहीं होता है आपको उसको ऐसे स्टार मार्क कर देने का। जैसे मुझे फॉर एग्जांपल ये कंसेप्ट रिकॉल नहीं हुआ गाइडेंस वाला, तो मैं स्टार मार्क कर दूंगा उसको। क्यों? जब मैं सेल्फ स्टडी करने बैठूंगा तो मैं सारे कंसेप्ट नहीं पढ़ने वाला, मैं सिर्फ स्टार मार्क वाले कंसेप्ट पढ़ूंगा। क्यों? क्योंकि जो कंसेप्ट सर ने करा है, सर का याद आ गया ना, वो आपको एग्जाम में भी याद आ जाएंगे, ठीक है। तो एक पेन लेकर बैठना, और जब मैं कंसेप्ट भी कराऊंगा ना तो मैं आपका टाइम वेस्ट करने के लिए इररेलेवेंट कंसेप्ट डिस्कशन नहीं करूंगा, हम सिर्फ और सिर्फ रेलिवेंट कंसेप्ट की बातें करने वाले हैं। Is this clear to everyone का यस और नो? यस, चलो ठीक है, मेरे ख्याल से we are good to go. तो अपन शुरू करने वाले, first I am going to start with Ind AS 16, ठीक है। इंड एएस 16 से 38 से 40, फिर 36, 105, 41, फिर अपन एक फ्लो बनाते हुए चलेंगे, तो आपको किसी भी तरह की चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो शुरू करते क्या भाई साहब? ओ भाइयों बहनों, ओ मेले अले मेला भाइयों बहनों, शुरू करेंगे। चलो शुरू करते हैं भाई साहब, आज आने वाला है मजा, ठीक है, कोहराम मचा देंगे आज। चलो आ जाओ। So let's let's start in 3 2 1 and go. सबसे पहले we are going to start with Ind AS 16, है ना। नाम क्या है? प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, ठीक है। इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट है डेफिनेशन। डेफिनेशन दो चीज का दिया हुआ है, एक दिया हुआ है पीपीई का डेफिनेशन, एक दिया हुआ है बेरर प्लांट का डेफिनेशन। पीपीई का डेफिनेशन क्या बोलता है? These are tangible item held for use, expected to be use for more than one period, ठीक है। और बेरर प्लांट का मतलब क्या होता है? आपको याद है कि इंडिया से एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में होता है लिविंग प्लांट्स और उसमें होता है बायोलॉजिकल एसेट। बायोलॉजिकल एसेट के अंदर होता है लिविंग प्लांट्स और लिविंग एनिमल्स, बराबर क्या। अब लिविंग प्लांट्स का दो बाइफर्केशन है, बेरर नॉन बेरर। तो ऐसे प्लांट जिसका लाइफ मोर देन 1 ईयर है, ऐसा मान लो वो बेरर है, ठीक है, सिंपल। अब इसके ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, जो इतना रेलिवेंट नहीं है उसके डेप्थ में मत जाओ, बराबर। उसके बाद रिकग्निशन क्राइटेरिया, वो सिंपल है, FEB that is future economic benefit होना चाहिए and cost can be measured reliably होना चाहिए। उसके बाद गाइडेंस दिया हुआ है, गाइडेंस ऑन व्हाट, वो बोलता है अगर आपके पास कोई स्पेयर पार्ट है, स्टैंड बाय इक्विपमेंट है या सर्विसिंग इक्विपमेंट है, फॉर एग्जांपल मेरे पास आईपैड है, आईपैड का मेरे पास स्पेयर आईपैड भी है, ये खराब हो गया तो वो वाला यूज करूंगा, तो ये स्पेयर जो आईपैड है मेरे पास, क्या ये मेरे लिए पीपीई रहेगा? तो स्टैंडर्ड सिंपल सी चीज बोलता है, if the definition is met then PPE, otherwise inventory, simple है ना। उसके अलावा अगर आपके पास बहुत सारे इनसिग्निफिकेंट आइटम्स है, लाइक स्क्रूज होते हैं, मोल्ड्स होते हैं वगैरह, तो क्या मैं उसको एग्रीगेट करके सिंगल आइटम दिखा सकता हूं क्या? दिखाओगे, दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके अलावा सेफ्टी एंड एनवायरमेंटल इक्विपमेंट अगर आपके पास है तो क्या उसको भी पीपीई कहेंगे क्या? जैसे होता है ना फायर एक्सटिंग्विशर वगैरह हो गया, आपने ऑफिस में लगा रखा है, तो उस केस में क्या उसको पीपीई कहेंगे क्या? तो वो बोलता है देखो वो डायरेक्टली तो कोई आउटपुट जनरेट नहीं कर रहा है, लेकिन इनडायरेक्टली आपके पीपीई को असिस्ट कर रहा है ना कि ढंग से काम कर सके, तो इसलिए वो भी अपन पीपीई कहलाया जाएगा, ध्यान रखना। और है ना, हो सके चैट बॉक्स में फटाफट फटाफट आंसर करते हुए चलने का, ताकि आपका भी रिवीजन होता हुआ चलेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते आते हैं।
उसके अलावा आता है तीसरा point, that is measurement. Measurement में दो होता है, एक होता है इनिशियल मेजरमेंट, एक होता है subsequent measurement. Initial measurement will always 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 be at cost, बराबर। तो कॉस्ट में क्या क्या आने वाला है, इनिशियल का मतलब डे वन का मेजरमेंट, और कॉस्ट में क्या क्या आएगा तो बोलता है देखना पड़ेगा आपने असेट कैसे एक्वायर किया है। अगर आपने असेट परचेज किया है तो कॉस्ट में आएगा purchase price, non refundable taxes, all the directly attributable expenses. अब डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंसेस में एक खर्चा बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग। अगर आपने टेस्टिंग करने में कोई भी खर्चा इंकर किया है तो आप उसको कैपिटलाइज करोगे, ठीक है। अच्छा, मैं कराते कराते आपको साथ में अमेंडमेंट भी डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। अब वो सपोज ऐसा होता है टेस्टिंग का खर्चा करते समय आपने कोई इनकम कमा ली तो जो भी नेट खर्चा है वही आप कैपिटलाइज करना पीपीई के अंदर। अच्छा, कभी कभी क्या होता है आपने एक्सपेंस कम किया, इनकम ज्यादा कमा ली टेस्टिंग के समय पे, तो उस केस में जो एक्सेस इनकम है ये प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं जाएगा। इस एक्सेस इनकम को भी आप पीपी से कॉस्ट से एडजस्ट करोगे। अब एक्सेस इनकम को एडजस्ट करने का मतलब होता है कि आप पीपी के कॉस्ट से क्या करोगे, रिड्यूस करोगे। ये बात का आप ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा क्या क्या चीज है वो इंक्लूड नहीं करेगा, तो सपोज फॉर एग्जाम्पल इसमें जो इंपॉर्टेंट है उसकी बात कर रहा हूं, <coughs> एडवर्टाइजिंग, इनॉग्रेशन वगैरह तो इंक्लूड नहीं करेगा, रिलोकेशन वाले खर्चे भी इंक्लूड नहीं करेगा। लेकिन अगर आपने कोई सपोज कोई टेम्पररी लैंड आपके पास पड़ी थी और आपने चालू करने के पहले कंस्ट्रक्शन उसको कार पार्किंग की तरह यूज कर लिया, तो कार पार्किंग से जो इनकम आएगी आपको वो आपके एसेट की कॉस्ट में एडजस्ट मत करना, ठीक है। उसके अलावा आपके 16 का सबसे इंपॉर्टेंट खर्चा आता है ये वाला, and that is cost of decommissioning, dismantling and site restoration, बराबर। अगर आपने कोई भी खर्चा इंकर किया डीकमीशनिंग वगैरह पे तो इसको अपन पीपी की कॉस्ट में एडजस्ट करते, लेकिन कौन से वैल्यू पे, क्योंकि ये ऐसा खर्चा है जो कुछ सालों के बाद इंकर करना है, तो आज इसको आप कॉस्ट में कैसे एडजस्ट करोगे, आज इसको आप कॉस्ट में एडजस्ट करोगे एट प्रेजेंट वैल्यू। और क्योंकि आपने इसको प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर किया है तो एवरी ईयर एंड पे इसका एक और चीज करना पड़ेगा और वो है अनवाइंडिंग। अरे परफेक्ट आंसर, क्या बात है, क्या बात है दीपिका, ऐश्वर्या, आकांक्षा, किरण, शानदार, अर्पित, वेरी गुड। तो अपन प्रेजेंट वैल्यू पे कंसिडर करेंगे और एवरी ईयर एंड पे क्या करेंगे, इसका अनवाइंडिंग भी करेंगे। अनवाइंडिंग कैसे करेंगे सर? फॉर एग्जांपल आपको 10 लाख इंकर करना था 5 इयर्स के बाद, तो आप उसको आज कंसिडर करोगे प्रेजेंट वैल्यू पे, तो जो भी प्रेजेंट वैल्यू आएगी उस पर आप जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो लगाते हुए चलना, बराबर। तो आपको अनवाइंडिंग का अमाउंट मिलेगा, एकदम सिंपल, बराबर। ये सब अपने ने किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अपन क्या डिस्कस कर रहे हैं, अगर परचेस किया तो कॉस्ट में क्या क्या आएगा, तो ये पहला नोट नंबर 1 था। अभी एक और नोट नंबर है, note number 2, that is deferred consideration. कभी कभी क्या होता है, इसका आपको पता है, क्लास में मैंने एग्जांपल दिया था कि सपोज आपने मैकबुक परचेस किया 2 लाख रुपए का, लेकिन मैं पेमेंट एक साल के बाद कर रहा हूं, तो मुझे 2 लाख नहीं 2.2 लाख पे करना पड़ रहा है, बराबर। तो जब आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो वो आप इंटरेस्ट के लिए पे कर रहे हो, तो इंटरेस्ट का जितना भी आप पे कर रहे हो वो आप असेट के कॉस्ट में ऐड नहीं करोगे, उसको आप सीधा over the period of the tenure profit and loss में ट्रांसफर करोगे। हाँ, इंटरेस्ट कैपिटलाइज कब होता है, हम वो इंडेक्स 23 बोरिंग कॉस्ट में पढ़ते हैं, but as of now borrowing cost अपन ने पढ़ा है नहीं, तो आप इंटरेस्ट कैपिटलाइज नहीं करोगे, सिंपल। उसके बाद ये था अपना, अगर आपने असेट एक्वायर किया है परचेज करके। उसके अलावा अगर आपने असेट एक्वायर किया by way of self construction, खुद असेट कंस्ट्रक्ट किया, भाई साहब खुद ही कारीगर बन गए और खुद असेट कंस्ट्रक्ट किया, तो उस केस में कॉस्ट में क्या क्या आएगा? तो बोलते हैं same principles as that of purchase asset, है ना। उसके अलावा अगर क्योंकि आप सेल्फ कंस्ट्रक्ट कर रहे हो तो it can also be a qualifying asset as per Ind AS 23। Sir Ind AS 23 क्या है? अरे बोरिंग कॉस्ट है। तो बोरिंग कॉस्ट में बोलता है ना, जो असेट को बनने में समय लगता है, which takes substantial period of time to get ready for its intended use, तो उसको बोलते हैं बोरिंग कॉस्ट। जो भी आपने इंकर किया उस असेट पे कैपिटलाइज करोगे। तो अगर सेल्फ कंस्ट्रक्ट कर रहे हो there is a high chance कि क्वालिफाइंग असेट हो जाए, तो ऐसे असेट पे जो आप इंटरेस्ट इंकर करोगे वो आप कैपिटलाइज कर सकते हो, ध्यान रखना। चलो आगे, उसके बाद था if the asset is acquired by way of exchange, अगर एक्सचेंज में एक्वायर किया तो उस केस में क्या होगा? उस केस में अपने पास तीन प्रेफरेंस है, यहां दो है लेकिन एक्चुअल में तीन प्रेफरेंस है। पहला प्रेफरेंस आप दोगे fair value of asset given up plus cash paid if any, second preference आप दोगे fair value of asset acquired, और तीसरा प्रेफरेंस आएगा carrying amount of asset given up plus cash paid if any. अच्छा, उसके बाद एक और चीज होती है, कभी कभी the transaction lacks commercial substance, इसका मतलब सेम नेचर का असेट एक्सचेंज हो रहा है, तो उस केस में तीन नहीं एक ही प्रेफरेंस है, and that is carrying amount of asset given up plus cash paid if any. I hope this is clear to everyone. शानदार शानदार, वेरी गुड यार, क्या तुम लोग आतंक मचा रहे हो, मजा आ गया। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद अपन बात करते हैं, उसके बाद अपन बात करते हैं सबसीक्वेंट मेजरमेंट का। अच्छा, ये इनिशियल था, इनिशियल में इतना ही था, इनिशियल में लास्ट एक और है कि अगर आपने गवर्नमेंट ग्रांट में एक्वायर किया तो, तो उसका बाद तो अपन इंड एएस 20 में करेंगे। ठीक है, चलो परफेक्ट है, यस, चलो आगे बढ़ जाए, परफेक्ट। तो आता है subsequent measurement. What is the meaning of subsequent measurement? आप एवरी ईयर के एंड पे कैसे उसको मेजर करने वाले हो, उसको बोलते हैं सबसीक्वेंट मेजरमेंट। तो सबसीक्वेंट मेजरमेंट में अपने पास है दो मॉडल, एक है कॉस्ट मॉडल और एक है रीवैल्यूएशन मॉडल, बराबर। अच्छा, कॉस्ट मॉडल में क्या होता है, अपन जो डे वन की कॉस्ट पे एक्वायर करते हैं less the depreciation till date, बस जो कैरिंग अमाउंट है उसी के ऊपर रखते हैं, बराबर ना। What is the meaning of revaluation? देखो मैंने एग्जांपल भी दिया हुआ है। सपोज आपने टेन लैक्स में एक्वायर किया, एक साल यूज किया तो वन लाख डिप्रिशिएट किया आपने, लाइफ टेन ईयर्स थी इसलिए कैरिंग अमाउंट हो गया नाइन लैक्स। अब आप क्या करते हो, ईयर एंड पे कैरिंग अमाउंट नहीं फेयर वैल्यू पे रखते हो, तो फेयर वैल्यू आपने ढूंढी, फेयर वैल्यू आई ट्वेल्व लैक्स, तो आप क्या करोगे, आपको मालूम पड़ेगा आपकी फेयर वैल्यू ज्यादा है कैरिंग अमाउंट से, तो आपको गेन हो जाएगा, उसको बोलते हैं रीवैल्यूएशन गेन। तो ये थ्री लैख से आप पीपी की वैल्यू को इंक्रीज कर दोगे, इसका मतलब आपने अपने पीपी को कॉस्ट पे नहीं, आपने अपने पीपी को फेयर वैल्यू पे रखा, उसको बोलते हैं रीवैल्यूएशन मॉडल। ठीक है, अब अगर आप रीवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहे हो तो there are more five points to be discussed. पहला पॉइंट है ये फ्रीक्वेंसी ऑफ रीवैल्यूएशन क्या रहेगा, कितने बार जिंदगी में रीवैल्यू करोगे। तो असेट की वैल्यू में अगर चेंजेस सिग्निफिकेंट वॉलेटाइल होते हैं तो एनुअली करोगे, लेकिन अगर असेट की वैल्यू में चेंजेस इनसिग्निफिकेंट होते हैं तो तीन से पांच साल में एक बार करोगे। उसके अलावा treatment of accumulated depreciation on date of revaluation, अगर कुछ इंपॉर्टेंट है तो ये वाला पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि पुराने वाले डेप्रिसिएशन का क्या करोगे जब आप रिवैल्यूएशन करोगे। तो किसी को याद है क्या करेंगे इसका? अरे परफेक्ट आंसर सर, इसको ट्रीट करने के अपने पास दो मेथड है, बराबर दो मेथड है। सर कौन से कौन से मेथड है? तो देखो मैंने आपके लिए एग्जांपल भी रेडी किया था। फॉर एग्जांपल सपोज मैंने पीपी एक्वायर किया हंड्रेड में, ठीक है, दो साल तक डिप्रिशिएट किया 40 में, तो कैरिंग आउट कितना बचा? 60। अब ये जो कॉस्ट होता है इसको बोलते हैं ग्रॉस ब्लॉक, ये जो टू इयर्स का डिप्रिसिएशन है इसको बोलते हैं अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, और जो 60 इसको बोलते हैं नेट ब्लॉक। अब इसका, इस 40 का क्या किया जाए जब आप रीवैल्यू करने वाले हो, तो इस 40 को ट्रीट करने के अपने पास दो मेथड है, या तो इसको एलिमिनेट कर देंगे या एलिमिनेट नहीं करेंगे। अगर सर एलिमिनेट करोगे तो क्या एंट्री पास करोगे? आप बोलोगे accumulated depreciation account debit to gross block, मतलब आप डेप्रिसिएशन को एलिमिनेट कर दोगे और ग्रॉस ब्लॉक भी कम कर दोगे। इसका मतलब जैसे आपने टू ग्रॉस ब्लॉक किया आपका ग्रॉस ब्लॉक भी 100 से गिरकर 60 पे हो जाएगा, बराबर, और डेप्रिसिएशन आपका जीरो हो जाएगा। उसके बाद आप क्या कर लेना, गेन बुक कर लेना, पीपीई टू रिवैल्यूएशन गेन 15 का गेन आता है because fair value was 75। Simple. Is this clear to everyone? Correct, perfect. आगे बढ़ जाते हैं मेरे हिसाब से। यस, उसके बाद आएगा सेकंड मेथड, जहां आप बोलोगे do not eliminate the accumulated depreciation, बोलेंगे एलिमिनेट नहीं करने का, तो क्या करेंगे, you will follow three steps, है ना। तीन स्टेप कौन सा कौन सा है? पहला परसेंटेज गेन ढूंढोगे, ये कैसे मिलेगा अपने को, गेन का amount divide by the carrying amount, आपको मिलेगा परसेंटेज गेन, बराबर। तो मेरा गेन था 15 divide by the carrying amount 60, मिला परसेंटेज गेन 25। इस परसेंटेज को दो अमाउंट पे अप्लाई कर देना, ग्रॉस ब्लॉक पे अप्लाई कर देना और अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन पे अप्लाई कर देना, बराबर। तो 100 था ग्रॉस ब्लॉक अप्लाई किया 25 आया, डेप पे अप्लाई किया तो 10 आया। दोनों को इतने वैल्यू से इंक्रीज कर देना। तो आप क्या करोगे, gross block to accumulate depreciation दोनों को इंक्रीज करना है ना, तो ग्रॉस ब्लॉक डेबिट करना पड़ेगा, डिप्रिसिएशन क्रेडिट करेंगे और बैलेंसिंग फिगर बाय डिफॉल्ट आपका रिवैल्यूएशन गेन आ जाएगा। ये क्यों, क्यों करते हैं इसका आपको मैंने लॉजिक भी बताया था, बराबर, ध्यान रखना। तो इस केस में अपने पास दो मेथड है, या तो एलिमिनेट करेंगे या फिर एलिमिनेट नहीं करेंगे। Is this absolutely clear to everyone का? शानदार शानदार, अंजलि, सुजाता, अभिषेक, प्रणव, ऐश्वर्या, बहुत बढ़िया, शानदार है। चलो मेरे ख्याल से आगे बढ़ सकते हैं, ये सर आगे बढ़ सकते हो। उसके बाद ये था second point under revaluation model. उसके बाद revaluation to be applied to entire class of asset. इसका मतलब जब आप ये रीवैल मॉडल फॉलो करोगे तो सेम क्लास ऑफ असेट्स के ऊपर सेम मॉडल अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और सेम क्लास का मतलब क्या होता है, ऐसे असेट जिसका सेम नेचर है, सेम कैरेक्टरिस्टिक है, उसको बोलते हैं सेम क्लास ऑफ असेट्स। तो सेम क्लास पे सेम मॉडल। उसके अलावा एक और क्लैरिफिकेशन, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग और ऑफिस बिल्डिंग दोनों अलग अलग क्लास होती है, बराबर क्या? तो बिल्डिंग बिल्डिंग सोच के उसको भाई भाई मत बना देना भाई साहब, है ना। अग्रवाल जी का लड़का और अग्रवाल जी का लड़का, दो अग्रवाल अलग भी हो सकते हैं, बराबर की नहीं? तो ऐसा सरनेम सेम होता है उसका मतलब ये नहीं कि वो सेम क्लास है, ध्यान रखना। उसके ये अपना तीसरा पॉइंट था कि revaluation to be applied to entire class of asset. उसके बाद treatment of revaluation gain and loss. अगर आपको रीवैल गेन लॉस आता है तो ट्रीटमेंट क्या रहेगा, सिंपल है। पहले ये पता लगाना जिंदगी में पहली बार रिवैल कर रहे हो कि बाद में भी रिवैल कर रहे हो। तो अगर पहली बार रिवैल कर रहे हो तो सलमान भाई बोलते हैं कि अगर रिवैल्यूएशन गेन आया तो गेन जाएगा ओसीआईआर के अंदर, अगर रिवैल्यूएशन लॉस आया तो कंजर्वेटिव का गाना गा के बोलता है प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। लेकिन अगर आप सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन कर रहे हो और आपको गेन आ जाता है तो उस केस में डायरेक्टली ओसीआई, ओसीआई मत चिल्लाना। अगर सब्सिक्वेंट रिवैल्यूएशन कर रहे हो और गेन आया तो देखना पहले क्या था। अच्छा, अभी गेन और पहले भी गेन, तो ये वाला गेन जाएगा आपका ओसीआई के अंदर। अच्छा, अभी गेन और पहले लॉस, तो इस गेन को पहले प्रीवियस लॉस से एडजस्ट करो, मतलब इस गेन को to the extent of previous loss आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करोगे और जो भी एक्सेस गेन है उसको आप ओसीआई में बुक करोगे। सिमिलरली इधर अगर आपको अभी लॉस आता है तो देखना पहले क्या पड़ा है, अभी लॉस पहले भी लॉस, तो ये वाला लॉस प्रॉफिट एंड लॉस में, अभी लॉस लेकिन पहले गेन, तो इस लॉस को पहले गेन से एडजस्ट करो, मतलब इस लॉस को पहले थोड़ा सा ओसीआई से एडजस्ट करो, उसके बाद अगर कोई भी एक्सेस लॉस है तो वो एक्सेस लॉस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। शानदार आंसर आयुषी, अंजलि, प्रतीक, सही है, ऋषिकेश सही है, राज, वेरी गुड, शानदार। आगे बढ़ जाए, यस। उसके बाद अपना आता है transfer of reval surplus to retained earnings. What is the meaning of this? आप जो भी ओसीआई में प्रॉफिट बुक करते हो ना, ओसीआई एनआर के अंदर जो प्रॉफिट बुक करते हो, वो ओसीआई एनआर से आपके अदर इक्विटी के रीवैल्यूएशन सरप्लस में अक्यूमुलेट होता हुआ चलता है, जमा होता हुआ चलता है, बराबर। तो ये सरप्लस आप रिटेन्ड अर्निंग्स में कब ट्रांसफर करोगे, और स्पेसिफिकली क्योंकि ये एनआर है तो इसका बैलेंस प्रॉफिट एंड लॉस में रिक्लासीफाई नहीं होता है। पता है ना आर एनआर का मतलब, एनआर का मतलब होता है नॉन रिक्लासीफाइबल, आर का मतलब होता है रिक्लासीफाइबल। तो एनआर है, इसका मतलब है प्रॉफिट एंड लॉस में रिक्लासीफाई नहीं होने वाला, करेक्ट, राइट। तो उस केस में ये जो सरप्लस का बैलेंस है ये आरई में कब जाएगा, इसमें दो केसेस है। सबसे पहला है मैंडेटरी केस, ये ऑप्शनल नहीं है। कब? अगर पीपी के लाइफ खत्म हो गई या आपने पीपी डिस्पोज कर दिया तो सारा balance of surplus will be transfer to retained earnings, ये पहला केस। उसके अलावा सेकंड, ये ऑप्शनल केस है, जब भी, भी क्वेश्चन में बोला गया हो तो ही ये वाला केस फॉलो करना, और वो केस कौन सा है, एक्सेस डेप्रिसिएशन वाला, बराबर। जब आप रीवैल्यूएशन गेन बुक करते हो तो कैरिंग अमाउंट बढ़ जाती है, बराबर। When you whenever you book the revaluation gain your carrying amount increases, तो इंक्रीज कैरिंग अमाउंट पे डेप्रिसिएशन भी ज्यादा आएगा ना आपका। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास एग्जांपल भी इधर देखो, जैसे अपने पास एक एग्जांपल है ये वाला एक्सेस डेप्रिसिएशन का। जैसे मेरी पीपी की लाइफ कितनी थी, टेन इयर्स, मैंने एक साल डेप्रिशिएट किया, गेन आया और गेन बुक किया तीन लाख रुपए का, तो मेरा कैरिंग अमाउंट कितना हो जाएगा अभी after revaluation gain, twelve lakhs. Now I will depreciate on twelve lakhs for nine years, तो डेप्रिसिएशन आएगा वन पॉइंट थ्री थ्री। पहले कितना आ रहा था, वन का आ रहा था, तो क्योंकि आपने रिवैल्यूएशन किया तो पॉइंट थ्री थ्री का आपको एक्सेस आया ना डिप्रिसिएशन। ये एक्सेस डेप्रिसिएशन का क्या किया जाए, तो वो बोलता है ऑप्शनल है, आप चाहो तो इतना गेन सरप्लस से निकालकर आरई में ट्रांसफर कर देना, सिंपल। अच्छा एक बात का ध्यान रखना, तो सपोज मेरा ऐसा ड्राफ्ट कैसे दिखेगा, मेरा सरप्लस तीन के बदले टू पॉइंट सिक्स पे दिखेगा और बाकी आरई में दिखेगा। उसके अलावा प्रॉफिट एंड लॉस में तो डेप्रिसिएशन इररिस्पेक्टिव कि आप ये ऑप्शन चूज करो या ना करो, प्रॉफिट एंड लॉस में डेप्रिसिएशन वन पॉइंट थ्री थ्री ही दिखने वाला है, इस बात का ध्यान रखना। और उसके अलावा ये वाला केस सिर्फ तभी एप्लीकेबल है जब आपको रीवैल्यूएशन गेन आ जाए, लॉस वगैरह आएगा तो एप्लीकेबल नहीं होगा ये वाला केस, ठीक है, ध्यान रखना। खत्म हो गई इसकी कहानी। उसके बाद था अगला point, that is component accounting. Now what is the meaning of component accounting? कभी कभी क्या होता है, आपके पास एक बहुत बड़ा पीपी है, उस पीपी के मल्टीपल मेजर मेजर पार्ट्स है, उस पीपी के क्या है, मल्टीपल मेजर मेजर पार्ट्स है। तो जितने भी मेजर पार्ट्स है उसकी कभी कभी क्या होता है, लाइफ अलग अलग होती है।
क्या होती है उसकी लाइफ? उसकी लाइफ होती है अलग अलग। तो उस केस में we want to depreciate it separately. क्या करना पड़ता है? We want to depreciate it separately. तो उस केस में वो बोलता है कि अगर किसी पीपीई के मल्टीपल पार्ट्स है और उसकी लाइफ अलग अलग है तो you will depreciate it separately. ठीक है, तो इसका मैंने एग्जांपल आपको लिखा रखा है, देख लो इधर आपको दिखाता हूं मैं फटाफट से। देखो component accounting, suppose private jet है मेरे पास, इंजन का लाइफ फाइव इयर्स, <coughs> बॉडी का लाइफ टेन इयर्स, क्लियर। तो उस केस में तो हम क्या करेंगे, भले जेट का ओवरऑल लाइफ टेन इयर्स है लेकिन इंजन का लाइफ फाइव इयर्स है ना, तो जितना भी इंजन का वैल्यू है उसको आप you will depreciate as per five years, और जितना भी बॉडी का लाइफ है you will depreciate as per ten years. Simple है वाला पार्ट, क्लियर। तो जब आप बैलेंस शीट में प्रेजेंट करोगे ना तो आप एक सिंगल असेट ही प्रेजेंट करोगे, लेकिन for computing depreciation you are applying component accounting. Simple, ये पहला पॉइंट है। उसके अलावा दूसरा पॉइंट, अगर इन सब सिग्निफिकेंट पार्ट्स की लाइफ सेम होती तो, तो प्रॉब्लम ही नहीं था। उसके अलावा अगर आप कभी भी कोई सिग्निफिकेंट पार्ट रिप्लेस करते हो, अगर आप कभी भी कोई सिग्निफिकेंट पार्ट रिप्लेस करते हो तो जो भी पार्ट आपने रिप्लेस किया है उसका नया वाला कॉस्ट आप ऐड करोगे, लेकिन पुराना वाला कैरिंग अमाउंट आप क्या करोगे, माइनस करोगे। पुराना वाला कैरिंग अमाउंट क्या करोगे आप, माइनस करोगे। सिंपल। देखो बोलता भी है, सपोज ईयर टू में मैंने नया इंजन ऐड कर दिया है ना, रिप्लेस किया बेसिकली, तो नए वाले इंजन का वैल्यू अपन क्या करेंगे, ऐड करेंगे, और पुराने वाले इंजन का वैल्यू अपन क्या करेंगे, माइनस करेंगे। Is this clear to everyone? Yes, perfect answer. ये था आपका कंपोनेंट अकाउंटिंग, खत्म हो गई कहानी इसकी। उसके बाद है subsequent cost incurred, repair से मेंटेनेंस किया प्रॉफिट एंड लॉस में, कोई पार्ट रिप्लेस किया, you will apply component accounting. अब आता है important part, that is major inspection and overhaul, करके जाना अच्छे से। Now what is the meaning of this, what is the meaning of inspection and overhaul? कभी कभी गवर्नमेंट क्या बोलता है कि सपोज आपके एयरक्राफ्ट की लाइफ ट्वेंटी इयर्स है, फिर भी आपको एवरी फाइव इयर्स में इंस्पेक्शन करना पड़ेगा, उसको बोलते हैं मेजर इंस्पेक्शन, बराबर। एवरी फाइव इयर्स में क्या करना पड़ेगा आपको, इंस्पेक्शन करना पड़ेगा, उसको बोलते हैं मेजर इंस्पेक्शन। तो अब इस केस में क्या होता है, जो इंस्पेक्शन का खर्चा है उसका बेनिफिट आपको सिर्फ फाइव इयर्स तक मिलने वाला है, तो इंस्पेक्शन के खर्चे का आप कंपोनेंट अकाउंटिंग अप्लाई करके उसको सिर्फ फाइव इयर्स में डिप्रिशिएट करना, पहला चीज। सेकेंड चीज, जितना भी डे वन का कॉस्ट है, मान के चलना कि डे वन के कॉस्ट में इंस्पेक्शन का खर्चा is already included, because day one पे तो असेट इंस्पेक्ट होके आया रहेगा ना, बराबर। तो वो यही बोलता है, देखो इंस्पेक्शन वाले केस में फॉर एग्जांपल सपोज मेरी कॉस्ट हंड्रेड लैक्स थी और आपको क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा कि इसमें से इंस्पेक्शन का खर्चा इज टेन लैक्स, तो विल अप्लाई कंपोनेंट अकाउंटिंग। इस इंस्पेक्शन पे आप टेन लैक्स अप्लाई करोगे ओनली फॉर फाइव इयर्स, और बाकी नाइन्टी लैक्स पे आप ट्वेंटी इयर्स का लाइफ अप्लाई करोगे। तो बेसिकली आप इंस्पेक्शन पे अप्लाई करो कंपोनेंट अकाउंटिंग, और इसमें एक इनहेरेंट अजम्पशन है। इनहेरेंट अजम्पशन ये है कि डे वन की कॉस्ट में it is already included. I hope this this is clear to everyone, right? अच्छा, किसी ने पूछा सर ये नोट्स कहाँ मिलेंगे? मैंने नोट्स अपने Telegram पे डाल रखे हैं, Telegram में फाइल सेक्शन में जाओ आपको मिल जाएगा उधर, ठीक है। तो वहां से डाउनलोड कर लेना, बोर्ड नोट्स की बात कर रहा हूँ, किताब I can't share because it is copyrighted, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं।
उसके बाद आएगा लैंड एंड बिल्डिंग। अगर आपके पास कोई भी लैंड एंड बिल्डिंग है तो क्या करने का, लैंड उसको सेपरेट करना पड़ेगा। लैंड का लाइफ इज जनरली इनफाइनाइट, तो डिप्रिशिएट नहीं होगा, बिल्डिंग ऑलवेज डिप्रिशिएबल। हाँ, कभी कभी कुछ लैंड का लाइफ फाइनाइट हो सकता है तो डिप्रिशिएट करना पड़ सकता है, बट अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है तो लैंड का life always assume to be infinite. उसके बाद है डेप्रिसिएशन। अब देखो सिंपल सिंपल जो कंसेप्ट है उस पर अपने को टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। We all know what is depreciation, ठीक है। सिर्फ एक बात ध्यान रखना कि जब एसएलएम होगा और रेसिडुअल वैल्यू दिया हुआ रहेगा तो उस केस में whenever you are computing depreciation तो cost minus residual value divide by the life, ऐसे करके निकाला डेप्रिसिएशन, आप वो मिस्टेक मत करना। उसके बाद रेसिडुअल वैल्यू अपने को पता है क्या होता है, यूजफुल लाइफ अपने को पता है क्या होता है। उसके अलावा एक और चीज बोलता है, ये मेथड रेसिडुअल वैल्यू और यूजफुल लाइफ, इसको एवरी ईयर के एंड पे रिव्यू करने का, बिकॉज ये अकाउंटिंग एस्टिमेट है और अकाउंटिंग एस्टिमेट जब भी चेंज होता है तो we will give prospective effect, बराबर। पुराना कोई भी चेंज नहीं करने का, जो भी नया है उसको आगे का चेंज करने का। इंपेयरमेंट की बात थर्टी सिक्स के अंदर करेंगे। डी रिकग्निशन कब होता है, इसका मतलब होता है असेट को बाहर करना, या तो असेट का लाइफ खत्म हो गया या फिर असेट को आपने बेच दिया, सिंपल है। अब आता है एक और important aspect and that is changes in decommissioning, restoration and similar liabilities. याद है अपन डीकमीशनिंग का खर्चा कौन से वैल्यू पे बुक करते हैं, we book at present value, बराबर। अगर आपने कोई भी डीकमीशनिंग का खर्चा बुक किया एट प्रेजेंट वैल्यू, तो उस केस में इसमें क्या कोई चेंजेस हो सकता है क्या? मैं अनवाइंडिंग के चेंज की बात नहीं कर रहा हूं, इसके ओरिजिनल एस्टिमेट में चेंज हो सकता है कभी कभी, बराबर। तो अगर ऐसा कोई भी चेंज हुआ है तो उस केस में इसका इफेक्ट कैसे दिया जाए, तो वो बोलता है सबसे पहले आपको यह चेक करना पड़ेगा कि असेट कौन से मॉडल पे कैरी हो रहा है। If the asset is being carried at cost model, asset कौन से मॉडल पे है, अगर असेट कॉस्ट मॉडल पे है तो उस केस में जो भी चेंजेस है आप उसको कॉस्ट से एडजस्ट करना, सिंपल। और अगर असेट रीवैल मॉडल पे है तो जो भी चेंज हो रहा है डीकमीशनिंग में उसको आप रीवैल्यूएशन गेन या लॉस से एडजस्ट करना। चिंता मत करो, इसके ऊपर अपने पास एक क्वेश्चन है, अपन वो शानदार क्वेश्चन भी करने वाले हैं, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। Is this clear to everyone? Yes, ठीक है। इससे इसके एंट्री कैसे फ्रेम करेंगे मैं आपको हिंट देता हूं। सपोज वो क्या बोलता है, अगर असेट कॉस्ट मॉडल पे तो कॉस्ट से एडजस्ट करना है ना, तो कैसे करोगे? तो आपको सबसे पहले ये पूछने का प्रोविजन बढ़ रहा है कि गिर रहा है। सपोज मैं बोलता हूं there is increase in provision, तो प्रोविजन बढ़ता है तो आप बोलते हो टू प्रोविजन। अब कहां से एडजस्ट करेंगे? कॉस्ट से, तो पीपी डेबिट करेंगे। ऐसा प्रोविजन गिर रहा है तो अपन बोलेंगे प्रोविजन डेबिट, तो कहां से एडजस्ट करना है? पीपी से, टू पीपी बोलेंगे ऐसा। तो तुमको एंट्री बनाने को आती है कि नहीं आती है? हाँ क्लियर, परफेक्ट। चलो आगे बढ़ जाए क्या? अरे बताओ बताओ मोदी जी, आगे बढ़े। यस, सिमिलरली दिस, अगर आपका लाइबिलिटी इंक्रीज हो रहा है, प्रोविजन इज इंक्रीजिंग, तो उस केस में अगर असेट रिवैल मॉडल पे है तो आप रीवैल्यूएशन गेन लॉस एडजस्ट करोगे। इसका मतलब प्रोविजन इंक्रीज हो रहा है तो आप बोलोगे टू प्रोविजन। अब डेबिट क्या होता है? रीवैल्यूएशन लॉस डेबिट होता है, ऐसा समझ रहे हो। अगर प्रोविजन गिर रहा है तो आप बोलते हो प्रोविजन डेबिट, तो क्या करोगे? टू रीवैल्यूएशन गेन। तुम समझ रहे हो क्या? ये समझ रहे हो, समझ रहे हो? हाँ ऐसा क्लियर। अच्छा ये गेन लॉस कहां जाएगा? तो ये लॉस कहां जाएगा, ये गेन कहां जाएगा, देखना पड़ेगा। पहले का क्या पड़ा है, पहले का रिवैल गेन पड़ा है कि पहले का रिवैल लॉस पड़ा है, वो सब अपन क्वेश्चन में कर लेंगे, चिंता मत करो। तो ये आपके सारे कंसेप्ट हो जाते हैं रफा दफा सरक सरक सरक। लेकिन अभी क्या करने बाकी है, अपने फटाफट से क्वेश्चंस करने बाकी है। मुझे बताओ क्या ये सही है क्या यहां तक? क्या आप लोग को दिमाग में जा रहा था क्या कि मैं क्या बोलने का ट्राई कर रहा हूं? यस और नो फटाफट से बताओ। धूम मचा दिए।
अपन इसी तरीके से करेंगे, जो भी रेलिवेंट कंसेप्ट है उसको बार बार रिवाइज करेंगे अच्छी तरीके से। यस, फटाफट से बता दो सब लोग, एकदम सब चंगा परफेक्ट है, बोलते हैं आग लगा दी सर, चलो ठीक है आगे बढ़ जाते हैं अपन। अब आते हैं अपन क्वेश्चंस के ऊपर। क्वेश्चन में ध्यान रखना, जो भी क्वेश्चन बताऊंगा सिर्फ क्वेश्चन बताऊंगा नहीं, आपको क्वेश्चन रिवाइज भी करवाऊंगा, ठीक है। तो उसकी मार्किंग जरूर करना, और जब घर पे सेल्फ स्टडी करोगे तो सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पर फोकस करना, उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करना जरूर से, ठीक है। चलो आ जाओ। <coughs> अब इसमें सबसे पहला ढंग का क्वेश्चन जो आता है वो होता है हमारा इलस्ट्रेशन नंबर 8, ठीक है। It is a very good question, ध्यान रखना क्या बोलता है, सुनो बताता हूं मैं आपको क्या बोलता है। वो बोलता है हमारे पास एक मशीन है जिसका कॉस्ट है 1 CR। बोलता है डे वन पे हमारे पास कोई भी बाइफर्केशन नहीं है, there is no breakdown, useful life 10 years है। बोलता है at the end of sixth year one of the major component turbines requires replacement, एक कंपोनेंट आप रिप्लेस करने वाले हो और उस नए कंपोनेंट का वैल्यू है 45 लैक्स। अब इसका सॉल्विंग कैसे करेंगे, तो है ना इस केस में you have to apply component accounting. अब सिक्स्थ ईयर के एंड पे ही एक टर्बाइन रिप्लेस कर रहे हो, तो सिक्स्थ ईयर के एंड पे जो भी कैरिंग अमाउंट है उसमें आप नया वाला वैल्यू तो ऐड करोगे, लेकिन इस पूरे क्वेश्चन में एक इंफॉर्मेशन मिसिंग है, पुराने वाले टर्बाइन का कैरिंग अमाउंट। क्योंकि जब आप नया वाला वैल्यू ऐड करते हो तो पुराना वाला पार्ट का वैल्यू माइनस करना पड़ता है ना, तो देखो वो कैसे निकालेंगे अभी अपन। तो इस केस में how we will compute this, तो वो सिंपल से कैलकुलेशन अपने लिए, अपने को जो भी टर्बाइन का वैल्यू है, है ना, ये तो अपने पास 45 लाख कब का वैल्यू है, ये 45 लाख का वैल्यू अपने पास है डे वन के हिसाब से। अपने को डे वन का वैल्यू नहीं चाहिए, तो अपने को कब का वैल्यू चाहिए, we will consider the value, अब, अब, सॉरी, अपने पास सिक्स ईयर के एंड का वैल्यू है, अपने को सिक्स ईयर के एंड का वैल्यू नहीं चाहिए, डे वन का वैल्यू चाहिए। तो इसका जो भी प्रेजेंट वैल्यू है अपन पहले वो निकालेंगे। तो when you consider the present value the answer comes to 33,57,900। अब ये आपकी वैल्यू आ गई डे वन की, ये डे वन की कॉस्ट आ गई आपके पास। मुझे जो कैरिंग अमाउंट माइनस करना है वो सिक्स ईयर के एंड का माइनस करना है, तो 6 साल का डेप्रिसिएशन आप करोगे इससे माइनस, तो डेप माइनस करने के बाद आपकी जो कैरिंग अमाउंट बचेगी वो बचेगी 1343,160। तो बेसिकली क्या करोगे आप, आपकी जो भी कैरिंग अमाउंट थी after 6 years it was मेरे ख्याल से, अ, 40 लैक्स, 40 लैक्स में आप ऐड करोगे 45 लैक्स जो भी नया टर्बाइन का वैल्यू है वो, और आप माइनस करोगे ये जो पुराना वाला कैरिंग अमाउंट है वो, सिंपल, बराबर। इसी का कैलकुलेशन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ध्यान रखना इस बात का। I hope this is clear to everyone, ठीक है, डन एंड डस्टेड। चलो आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद अपना आएगा अगला जो ढंग का क्वेश्चन है वो है इलस्ट्रेशन नंबर 12, ठीक है। ये बहुत शानदार क्वेश्चन है, कभी भी एग्जाम में आके टपक सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। ये एडिशन 5 जिसके पास होगी उसके लिए इलस्ट्रेशन नंबर 13 है, ध्यान रखना, ठीक है। अब ये क्या बोलता है सुनो, बोलता है अपने पास फर्स्ट अप्रैल 11 को लैंड थी 10 मिलियन की, काम चालू किया फर्स्ट मई को, फिर बहुत सारे खर्चे किए। तो ये खर्चे को आपको सिर्फ ये देखना है कि इसको मैं असेट की कॉस्ट में ऐड करूं कि नहीं करूं। तो लैंड का प्रिपेयरिंग कैपिटलाइज करेंगे, मटेरियल्स खरीदा कैपिटलाइज करेंगे, employment cost for construction workers 2 lakh per month. अब पर मंथ दिया हुआ है ना, अगर आप नीचे पढ़ोगे तो मालूम पड़ेगा फैक्ट्री का काम कंप्लीट हुआ था थर्टीएथ नवंबर को, चालू हुआ था फर्स्ट मई को, तो मई से नवंबर में 7 मंथ्स आते हैं, तो जितने भी इंप्लॉइज है उसका आप 7 मंथ्स का खर्चा जो है वो कैपिटलाइज करोगे, सिंपल। उसके बाद ओवरहेड कॉस्ट डायरेक्टली ऑन द कंस्ट्रक्शन, ये डायरेक्टली बोला डायरेक्टली, तो ये भी आप सेवन मंथ्स के लिए क्या करोगे, कैपिटलाइज करोगे। उसके बाद वो बोलता है ongoing overheads using companies overhead allocation model. जब भी ऐसे एलोकेटेड ओवरहेड्स होते हैं तो उसको आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते हो। कार पार्किंग की इनकम मैंने बताया था प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। रिलोकेशन ऑफ एम्प्लॉयज का जो भी एक्सपेंस है प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। ओपनिंग सेरेमनी, राहुल गांधी जी को बुलाया, बोला आके रिबन काटो, प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। तो इससे आपको बताना पड़ेगा कौन से कौन से खर्चे आप क्या करोगे, कैपिटलाइज करोगे, सिंपल। उसके बाद क्या बोलता है, उसके बाद आपको है ना यहाँ कंपोनेंट अकाउंटिंग का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। बोलता है पूरी फैक्ट्री में थर्टी परसेंट कॉस्ट रूफ का होगा, रूफ की लाइफ ट्वेंटी ईयर्स है, बाकी फैक्ट्री की लाइफ फोर्टी ईयर्स है, ठीक है। तो अपन कंपोनेंट अकाउंटिंग अप्लाई कर देंगे। अब मैं इधर ही वो चीज डिस्कस कर लेता हूं। आइडियली मैक्सिमम लोग पता है मिस्टेक क्या करेंगे, बोलेंगे यहां दो कंपोनेंट है, एक रूफ और एक बिल्डिंग। एक्चुअली यहां रूफ और बिल्डिंग दो नहीं, यहां तीन कंपोनेंट है। इनिशियली लैंड भी तो था आपके पास, समझ रहे हो। तो जो भी टोटल कॉस्ट आएगी ना उसमें से टेन मिलियन का लैंड होगा, जो बचा हुआ रहेगा वो बिल्डिंग रहेगा। अब बिल्डिंग के दो हिस्से रहेंगे, थर्टी परसेंट रूफ, सेवेंटी परसेंट बिल्डिंग, ऐसा ध्यान रखना। क्लियर है वाला पार्ट? जिसने पहले किया हुआ रहेगा शायद उसको रिकॉल हुआ रहेगा, हाँ सर ऐसा कुछ था, थोड़ा थोड़ा याद आ रहा धुंधला धुंधला सा, ठीक है। आगे फिर ये जो इंफॉर्मेशन है ये डीकमीशनिंग को लेकर है, बोलता है हमको ट्वेंटी मिलियन इंकर करना है और आज की प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से ये आपका डिस्काउंटिंग फैक्टर है, तो यूज कर लेना है इसको, तो आपको आज की डिकमीशनिंग की वैल्यू मिल जाएगी। उसके अलावा यहां थोड़ा इंड एएस ट्वेंटी थ्री का इंफॉर्मेशन भी है, क्योंकि आप असेट सेल्फ कंस्ट्रक्ट कर रहे हो तो it can be a qualifying asset, तो बोरिंग कॉस्ट के हिसाब से थोड़ा इंटरेस्ट आपको क्या करना पड़ेगा, कैपिटलाइज भी करना पड़ेगा। ट्वेंटी थ्री सीखोगे तो एक कैलकुलेशन आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी। इसका मतलब आपके कॉस्ट में क्या क्या आएगा, ये सारे कॉस्ट आएंगे, डीकमीशनिंग का खर्चा आएगा और इंटरेस्ट जो कैपिटलाइज करोगे वो आएगा, उससे आपकी कॉस्ट हो जाएगी इतनी। लेकिन ये जो कॉस्ट है ये आपकी थर्टीएथ नवंबर की कॉस्ट है, अपने को थर्टीएथ नवंबर की वैल्यू नहीं चाहिए, अपने को फिर कब की वैल्यू चाहिए, नहीं नहीं ये नहीं, सॉरी ये वाली, ये वाली, ये अपने को थर्टीएथ नवंबर की वैल्यू आ जाती है, बराबर। अपने को थर्टीएथ नवंबर की नहीं, अपने को थर्टी फर्स्ट मार्च की वैल्यू मांगी अगर आप ध्यान से देखोगे तो। तो उस केस में कैसे निकालेंगे वो वैल्यू, फोर मंथ का डेप्ट चार्ज करना पड़ेगा आपको। अब ये डेप्ट कैसे चार्ज करेंगे, लैंड पे तो कोई डेप्ट आएगा नहीं, तो जो लैंड का टेन मिलियन है उस पर there will be no depreciation, और जो बिल्डिंग का हिस्सा है उसमें थर्टी परसेंट पे you will apply life twenty years और डेप्ट निकालोगे, सेवेंटी परसेंट पे you will apply life forty years और डेप्ट निकालोगे। उस तरीके से डेप्ट इतना आता है और आपकी वैल्यू इतनी बच जाती है। आई होप तुमको कंसेप्ट समझ में आता है और इस क्वेश्चन में क्या क्या की पॉइंट्स आपको समझ में आते हैं, बराबर। ध्यान रखना, जो जो क्वेश्चन बता रहा हूं प्लीज आप उसको राइटिंग प्रैक्टिस कर, करके ही रहोगे, राइटिंग प्रैक्टिस एग्जाम के पहले करनी ही है अपने को, ठीक है, ध्यान रखना। चलो I hope this is clear to everyone. शानदार तरीके से क्लियर हो गया क्या हीरो लोग? अरे यस और नो? यस, चलो क्लियर हो गया, आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> फिर अगला important question that is going to be illustration number thirteen. क्या बोलता है ये, ध्यान से सुनना। वो बोलता है पीपीई था कॉस्टिंग हंड्रेड मिलियन, उसका लाइफ टेन ईयर्स, डीकमीशनिंग का खर्चा पांच मिलियन है जो आपको कभी इंकर करना है, टेंथ ईयर के एंड पे इंकर करना है, और डिस्काउंटिंग रेट दिया हुआ है। तो पहले तो आप इसका निकालोगे प्रेजेंट वैल्यू, बराबर। तो मेरे ख्याल से मेरे पास सोल्यूशन है सॉल्व किया हुआ है इसका, तो अगर आपको देखना तो देख लो।
जैसे अपने पास कौन सा वाला क्वेश्चन है, डीकमीशनिंग वाला है ना, तो सबसे नीचे होगा ये वाला क्वेश्चन। रुको आपको मैं दिखाई देता हूँ, तो क्या दिखा दिखा के कराऊंगा तो आपको इजी पड़ेगा। जैसे ये देखो, तो ये अपना 100 मिलियन कॉस्ट हो गया। प्रेजेंट वैल्यू डीकमीशनिंग आपका कैसे निकाला, 5 million divide by 1.08 raise to 10, तो ये आपका प्रेजेंट वैल्यू डीकमीशनिंग हो गया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद अपने को इस क्वेश्चन में दो चीजें पूछी है। क्या क्या पूछा है अपने को? सबसे पहला वो बोलता है you will compute the carrying amount and decommissioning का value at the end of each year. इसमें दो केसेस है। पहला केस में बोलता है assuming there is no change in the estimate, कोई चेंज नहीं हुआ है, तो उस केस में पीपी का वैल्यू कैसे निकालोगे, बस एवरी ईयर डिप्रिशिएट कर देना। टोटल ये वैल्यू था, 10 ईयर्स की लाइफ थी, तो you will depreciate each year, same SLM basis है, आपको पीपी का कैरिंग अमाउंट मिल जाएगा at, at the end of each year. उसके बाद डीकमीशनिंग का वैल्यू कैसे निकालोगे, अनवाइंडिंग करोगे हर साल, तो ओपनिंग अनवाइंडिंग क्लोजिंग, यहाँ का क्लोजिंग बनेगा यहाँ का ओपनिंग, फिर अनवाइंडिंग क्लोजिंग, यहाँ क्लोजिंग बनेगा यहाँ का ओपनिंग अनवाइंडिंग फिर क्लोजिंग, ऐसा करके निकालोगे आप। तो ऐसे 10 साल का पूरा निकालना ना केस ए के अंदर। उसके बाद आता है केस बी। केस बी में क्या बोलता है, at the end of fourth year आपका जो एस्टिमेट था 5 मिलियन, वो 5 नहीं अभी 8 इंकर करना पड़ेगा आपको। End of the useful life में 5 नहीं 8 इंकर करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ये 5 और 8 तो 10 साल के बाद की वैल्यू है ना, आपको इसको कंपेरेबल बनाने के लिए फोर्थ ईयर के एंड की वैल्यू पे लाना पड़ेगा। तो अगर 8 मिलियन 10 इयर्स के बाद इंकर करना है तो फोर्थ ईयर के एंड के हिसाब से कितना वैल्यू होगा इसका प्रेजेंट वैल्यू, बराबर। तो मैंने निकाला है कि 6 साल से आप इसको करोगे डिस्काउंट तो आपको मिलेगा फोर्थ ईयर के एंड का प्रेजेंट वैल्यू। ये आपका नया वैल्यू के हिसाब से नया प्रेजेंट वैल्यू है। Compare this with the original present value of decommissioning at the end of fourth year. तो फोर्थ ईयर में पुराने के हिसाब से 3.16 था, नए के हिसाब से 5.04। इसका मतलब there is some increase in provision. कितने से इंक्रीज होने वाला है? 1.88 से इंक्रीज होने वाला है। अब मैं क्या करूं, प्रोविजन बढ़ रहा है तो मैं क्या करूंगा, देखना पड़ेगा असेट कौन से मॉडल पे है। क्वेश्चन में बोला गया असेट कॉस्ट मॉडल पे है, तो कॉस्ट से एडजस्ट करेंगे सर, एंट्री कैसे मारेंगे, प्रोविजन बढ़ रहा है तो टू प्रोविजन डेबिट कर देना कॉस्ट, बराबर। तो आपके पीपी की वैल्यू फिफ्थ ईयर के डे वन से बढ़ जाएगी और डीकमीशनिंग की वैल्यू भी फिफ्थ ईयर के डे वन से बढ़ जाएगी। अब आपको रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट देने पड़ेंगे हर साल के। तो जो मेरा पीपी है वो पहले इतना था, उसमें 1.88 ऐड हो जाएगा, तो your depreciation will also change prospectively. Decommissioning के अंदर भी पहले इतना था, उसमें 1.88 ऐड हो जाएगा, अब हो जाएगा 5.04। अकॉर्डिंगली एवरी ईयर का अनवाइंडिंग भी चेंज होएगा। ऐसा ध्यान रखना, कैलकुलेशन बढ़िया है, अगर बेसिक कंसेप्ट आता है तो आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये अपना था इलस्ट्रेशन नंबर 14 करके ही जाना, सॉरी 13 था ना, 13 करके ही जाना है आपको ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। अम, उसके अलावा आता है अपना एक और शानदार question, that is illustration number 19। मेरे को लगता है ये एग्जाम में आपके प्रकट हो सकता है। ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आया एग्जाम के अंदर, और इतना अच्छा क्वेश्चन है कि ये मतलब होता है ना, एक या दो तारीख को पौने दो बजे है ना, दो तारीख को, दो तारीख को एग्जाम है ना, दो तारीख को पौने दो बजे है ना, इसका दर्शन हो सकता है तुम्हारे को, तो ध्यान रखना इसका क्वेश्चन सुन लो क्या बोलता है, करवाता है इसको भी। वो बोलता है अपने पास एक प्लांट है जिसका लाइफ कितना है, फोर्टी ईयर्स है, उसका कॉस्ट है वन लाख ट्वेंटी और इसमें टेन थाउजेंड का डीकमीशनिंग ऑलरेडी इंक्लूडेड है, इंक्लूडेड है तो करने की जरूरत नहीं एक्स्ट्रा कुछ भी, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, डिस्काउंटेड फाइव परसेंट है। फिर बोलता है assume that a market based valuation, मतलब फेयर वैल्यू दिया हुआ है आपको ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन, मतलब कितने साल के बाद का फेयर वैल्यू दिया हुआ है, इलेवन से फोर्टीन, तो तीन साल के बाद का आपको फेयर वैल्यू दिया हुआ है, बराबर। तो पहले आपको तीन साल के बाद की कैरिंग अमाउंट पे आना पड़ेगा ना, तो कैसे आएंगे देख लो, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है इसको। तो सबसे पहले ये रही मेरी कॉस्ट, तीन साल से आप करोगे डेप्रिशिएट, आपको मिलेगा कैरिंग अमाउंट तीन साल के बाद का। फिर आपको मिल, आपको दिया हुआ है फेयर वैल्यू। अब जो फेयर वैल्यू है वो आगे बोला हुआ है कि this fair value is after deduction of eleven six hundred for decommissioning, मतलब this fair value is net of decommissioning. आपके कॉस्ट में तो डीकमीशनिंग इंक्लूसिव होता है, लेकिन फेयर वैल्यू में इट वाज एक्सक्लूसिव, तो आपको इसमें भी इंक्लूड करना पड़ेगा ना, वरना कंपेरेबल नहीं होगा। तो मैं इस फेयर वैल्यू में डीकमीशनिंग का वैल्यू भी क्या करता हूं, इंक्लूड करता हूं, and then I will compare. तो मैं बोलता हूं गेन आया, तो गेन आया गेन आया बोल के कहां ट्रांसफर करेंगे, ओसीआई एनआर में ट्रांसफर कर देंगे, सिंपल। अच्छा उसके बाद, उसके बाद क्या बोलता है, और एवरी ईयर के एंड पे इनको है ना मस्त टकाटक बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट बना के देने का, ठीक है। चलो आगे बढ़े क्या, यस आगे बढ़ते हैं। आगे क्या बोलता है, आगे बोलता है ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च फिफ्टीन, मतलब एक साल के बाद, एक साल के बाद बोलता है आपका decommission liability has decrease by five thousand. Directly decrease का अमाउंट दिया हुआ है। देखो पिछले क्वेश्चन में डायरेक्टली डिक्रीज का अमाउंट नहीं दिया हुआ था, अपन ने इंक्रीज डिक्रीज निकाला था प्रेजेंट वैल्यू टर्म में लाकर, यहां डायरेक्टली डिक्रीज का अमाउंट दिया हुआ है, डायरेक्टली चेंज का अमाउंट दिया हुआ है। बोलता है चेंज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है फाइव थाउजेंड से, और असेट रिवैल मॉडल पे है, तो क्या करेंगे इस डिक्रीज को गेन लॉस एडजस्ट करेंगे। तो इस डिक्रीज की एंट्री क्या रहेगी, मैं बोलूं प्रोविजन, क्योंकि प्रोविजन कम हो रहा है तो provision debit to revaluation gain. अब ये गेन कहां जाएगा, मैं बोलूं पहले भी इसी एसेट पे गेन आया था, तो पहले भी गेन अभी भी गेन, तो ये वाला गेन ओसीआई में जाएगा। तो देखो ऐसे ही किया हुआ है। <coughs> नेक्स्ट ईयर में ये कैरिंग अमाउंट हो गई थी, डीकमीशनिंग का वैल्यू कितना हो गया था, एक साल अनवाइंडिंग करने का इतना हो गया था। अब ये वैल्यू फाइव थाउजेंड से गिर गया, तो कितना बचा, सेवन वन एट जीरो बचेगा, और ये इसकी एंट्री रही प्रोविजन टू रिवैल्यूएशन गेन। उसके बाद एक और चीज बोली है, मतलब आपके कॉस्ट में तो कोई भी चेंज नहीं होने वाला इसकी वजह से, ठीक है। फिर बोलता है वापस से हमने फेयर वैल्यूएशन परफॉर्म किया और अब आपका फेयर वैल्यू है one lakh seven, again net of decommissioning. तो आपको वापस से कैरिंग अमाउंट को कंपेयर करना पड़ेगा फेयर वैल्यू के साथ। फेयर वैल्यू वन लाख सेवन है, उसमें आप ये रिवाइज्ड डीकमीशनिंग ऐड करोगे तो आपको नया फेयर वैल्यू मिलेगा। अब कैरिंग अमाउंट ज्यादा है, फेयर वैल्यू कम है, तो आपका आएगा रिवैल्यूएशन लॉस। अब ये लॉस कहां जाएगा, पहले दो बार मेरे पास गेन आया हुआ पड़ा था, बराबर, पहले मेरे पास इतने का गेन आया फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड, फिर मेरे पास इसका भी गेन आया था फाइव थाउजेंड का, तो टोटल ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का गेन पड़ा है मेरे पास। अब लॉस उतना कम का ही है, तो इस लॉस को मैं ओसीआई से एडजस्ट कर लूंगा, सिंपल, बराबर। और हर केस में यहां भी मैंने एक्सट्रैक्ट बना के दे दिया है।
I hope this is clear to everyone. अरे यस और नो? शानदार, परफेक्ट, खत्म कहानी इसकी। क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाना, पहले बता रहा हूँ। देखो ये जो मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ ना, ओवरव्यू से आपको पूरा क्वेश्चन क्लिक हो जाएगा, लेकिन एक बार अगर लिख के प्रैक्टिस कर ली तो आपको मजा आ जाएगा एकदम ही। हाँ चलो आगे बढ़ जाते हैं। यस, उसके बाद लेट्स प्रोसीड फर्दर। ट्वेंटी तो सिंपल है। ट्वेंटी थ्री जो क्वेश्चन है ये अपन ऑलरेडी कर चुके हैं, पता है कैसे ये क्वेश्चन कैसे कर चुके हैं? अरे मैंने आपको बताया था ना, पुराने डेप्ट को ट्रीट करने के अपने पास दो मेथड है, या तो एलिमिनेट करेंगे या फिर एलिमिनेट नहीं करेंगे। ये उसी कंसेप्ट पे बेस्ड है, कर चुके हैं अपन, वापस से करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हाँ ये एक शानदार क्वेश्चन, ओ हो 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 इतना प्यारा क्वेश्चन है ये, इतना प्यारा है ना, आ हा हा मजा आ जाएगा तुमको। चलो करते हैं इस क्वेश्चन को, क्या बोलता है सुन लो। बोलता है पीपी का मशीन का लाइफ है, सॉरी मशीन का वैल्यू थर्टी लैक्स, फर्स्ट अप्रैल वन को, फिर फर्स्ट अप्रैल सिक्स को कैरिंग अमाउंट सेवनटीन पॉइंट फाइव। अब इसका ओरिजिनल लाइफ मिसिंग होता है तो पता हम लाइफ निकालते कैसे। वो बोलता है टोटल फाइव ईयर्स में आपने ट्वेल्व पॉइंट फाइव लैक्स डिप्रिशिएट किया है, तो पर एनम का डेप्ट कितना आएगा आपका टू पॉइंट फाइव है ना, और टोटल कॉस्ट डिवाइड बाय टू पॉइंट फाइव करोगे तो आपको लाइफ मिल जाएगा। देखो इस तरीके से कुछ निकाला हुआ है, आपको दिखाता हूं मैं कैसे निकाला हुआ है। किधर गया, ये रहा, ये देखो, जैसे मेरा टोटल डेप्ट फॉर फाइव ईयर्स ट्वेल्व पॉइंट फाइव, पर एनम का टू पॉइंट फाइव और कॉस्ट डिवाइड बाय टू पॉइंट फाइव करोगे तो लाइफ आएगा आपका ट्वेल्व ईयर्स। लाइफ क्यों चाहिए, बाद में काम आएगी आपको, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। आगे बोलता है the company has estimated an upward reval, upward reval of ten percent on first April six. बोलता है अपवर्ड रिवैल क्या फिफ्टीन परसेंट, टेन परसेंट का, तो जो भी कैरिंग अमाउंट है आपका उस पर आप टेन परसेंट ऐड कर देना। अब इसमें पूछा क्या था, वैसे लेजर पूछा था, तो आपको हर साल का लेजर बना के देना पड़ेगा। जैसे देखो फर्स्ट फाइव ईयर्स का लेजर बड़ा सिंपल है, पहले आपने खरीदा, फिर आप हर साल करोगे डिप्रिशिएट, ऐसा पांच साल तक आप डिप्रिशिएट करोगे। फिर फर्स्ट अप्रैल सिक्स में आपका ये ओपनिंग था, इसमें आप इसी दिन पे रिवैल करोगे तो वन लाख सेवेंटी फाइव से ऐड हो जाएगा, बिकॉज टेन परसेंट का अपवर्ड रिवैल था, ठीक है। इससे आपकी कैरिंग अमाउंट विल इंक्रीज, तो आपका डेप्रिसिएशन भी चेंज होएगा प्रोस्पेक्टिवली, तो डेप आपका टू फिफ्टी के बदले अभी टू सेवेंटी फाइव आ जाएगा। कैसे आएगा टू सेवेंटी फाइव? टोटल वैल्यू देखो, टोटल रिवैल गेन का कितना हो जाएगा आपका वैल्यू नाइनटीन पॉइंट टू फाइव, और रिमेनिंग लाइफ सेवन ईयर्स बचेगा, तो डेप करोगे डिवाइड तो इजीली आपको निकल जाएगा, ठीक है, सिंपल है। उसके बाद क्या बोलता है, फिर बोलता है having availed the option given by Ind AS of transferring some of the surplus as the asset is used by the enterprise. बोलता है जैसे जैसे असेट को यूज करोगे वैसे वैसे कुछ सरप्लस आप ट्रांसफर करोगे। ये कौन सा वाला वो उसका बात कर रहा है, मैं बोलूं ये एक्सेस डेप्ट का बात कर रहा है। वो एक्सेस डेप्ट जितना भी है आप सरप्लस से निकालकर आरई में ट्रांसफर करोगे, बराबर ध्यान रखना। तो एक्सेस डेप्ट कितने साल तक निकालना है मालूम पड़ेगा आगे। फिर बोलता है फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड एट में डाउनवर्ड रिवाइल किया फिफ्टीन परसेंट से, ठीक है। तो डाउनवर्ड रिवाइल करोगे तो पहले फर्स्ट अप्रैल एट की वैल्यू पे आ जाओ, ये रही मेरी फर्स्ट अप्रैल एट की कैरिंग अमाउंट, इसमें आप डाउनवर्ड रिवाइल मारोगे फिफ्टीन परसेंट से, तो इसका फिफ्टीन परसेंट आएगा टू लैख सिक्स। अब इसमें से ये लॉस जो है ये कहां जाएगा? तो आप बोलोगे थोड़ा ओसीआई, थोड़ा प्रॉफिट एंड लॉस। अब कितना ओसीआई? तो आप बोलोगे पहले मुझे गेन 1.75 का आया था तो उतना ओसीआई। ऐसा मत करना, इस गेन में से आपने ऑलरेडी कुछ सरप्लस आरई में ट्रांसफर कर दिया है। अब कितना आरई में ट्रांसफर किया है आपने? अपवर्ड रिवाइल के बाद दो साल तक डिप्रिशिएट किया था, बराबर। तो टू लाख फिफ्टी के बदले दो साल तक आपने टू सेवेंटी फाइव चार्ज किया था, तो इसका मतलब पर एनम twenty five thousand, twenty five thousand दो साल तक आपने एक्स्ट्रा चार्ज किया था। तो टू इयर्स का जो एक्सेस डेप है वो आपने सरप्लस से निकालकर आरई में ट्रांसफर कर दिया रहेगा। तो सरप्लस में आपका बैलेंस से वन लाख ट्वेंटी फाइव ही बचा होगा जब आप डाउनवर्ड रिवैल्यू कर रहे हो। तो इसमें से वन लाख ट्वेंटी फाइव ही ओसीआई से एडजस्ट करोगे और बैलेंस जो है वो प्रॉफिट लॉस एडजस्ट करोगे, सिंपल। और उसके बाद वो बोलता है एक साल के बाद हमने असेट को क्या कर दिया, बेच भी दिया, मतलब 2010 में असेट को बेच दिया। तो बस 2010 की पहले कैरिंग अमाउंट के ऊपर आ जाना, बराबर। कैरिंग अमाउंट मेरी जो भी बचती है और आपने बेचा इतने वैल्यू में, तो जो भी बैलेंसिंग फिगर है वो आपका प्रॉफिट ऑन सेल या लॉस ऑन सेल हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से यहां मुझे बैलेंस आ रहा है तो मेरा प्रॉफिट ऑन सेल है, ज्यादा में बेचा है मैंने इस केस में, ठीक है। अच्छा ये जो प्रॉफिट है ये प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा बिकॉज ये रियलाइज्ड प्रॉफिट है, ध्यान रखना, सिंपल। तो ये पूरा लेजर वाला क्वेश्चन है, कैलकुलेशन इंटेंसिव क्वेश्चन है, करके जाना, शानदार क्वेश्चन है, ठीक है। Done, illustration number 25 is over, आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> उसके बाद question number 2, again a very good question, ठीक है। क्या बोलता है सुन लो, बोलता है हमने ये सारे खर्चे इंकर किए हैं, ठीक है। तो बेसिक मटेरियल वाला खर्चा ये है, recoverable, recoverable goods and service taxes, recoverable, हम सिर्फ नॉन रिकवरेबल और नॉन रिफंडेबल ऐड करते हैं, ये वाला ऐड मत करना, बराबर। तो इसको इग्नोर करेंगे अपन। उसके बाद employment cost for 3 months, ये 3 महीने का कॉस्ट दिया हुआ एम्प्लॉय का, लेकिन जब आप नीचे पढ़ोगे ना मालूम पड़ेगा काम सिर्फ 2 महीना ही चला, तो आप सिर्फ 2 महीने का ही जो खर्चा है वो कैपिटलाइज करोगे, बाकी कैपिटलाइज आप नहीं कर सकते, ठीक है। उसके अलावा ओवरहेड जो भी कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट है वो टोटल 900 है, नीचे इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि out of this 900 300 is abnormal, वो नीचे इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, तो हम सिर्फ 600 क्या करेंगे, कैपिटलाइज करेंगे। उसके अलावा ये दोनों खर्चे डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है, यू विल कैपिटलाइज दिस, उससे आपको टोटल वैल्यू मिल जाएगी, बराबर। अच्छा डिसमेंटलिंग का प्रेजेंट वैल्यू ऐड करके प्रेजेंट वैल्यू का इंफॉर्मेशन यहां दिया हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, फिर बोलता है हमको मेजर इंस्पेक्शन भी करना है। मेजर इंस्पेक्शन का वैल्यू 3 मिलियन दिया हुआ है, 3 मिलियन रुपीज इन थाउजेंड लोगे तो 3000 रुपीज आएगा। अब इसके इंस्पेक्शन में अजम्पशन क्या होता है कि डे 1 की टोटल कॉस्ट में इंस्पेक्शन का खर्चा इज ऑलरेडी इंक्लूडेड। तो आप क्या करोगे इसके अंदर, तो आपको मैंने सिखाया था नहीं कैसे करना है आपको, कि किधर गया मेरा ये वाला पार्ट, एक सेकंड रुको, नीचे होगा, हाँ ये रहा क्वेश्चन 2। देखो तो टोटल मुझे कॉस्ट मिला, टोटल कॉस्ट मिली 31 मई की, क्यों 2 महीना काम चला ना, 31 मई की कॉस्ट मिल गई ये। अब इसमें से इंस्पेक्शन का खर्चा इज ऑलरेडी इंक्लूडेड, तो 3000 इज इंस्पेक्शन और बाकी इज अदर, अदर असेट।
इसका लाइफ 4 इयर्स है, इसका लाइफ 8 इयर्स है। तो अब अपने को वैल्यू थर्टी फर्स्ट मई नहीं, थर्टी फर्स्ट मार्च का चाहिए। तो for how many months you will depreciate? You will depreciate for 10 months, बराबर। तो इसका आप चार्ज करोगे depreciation for 10 months as per 4 years, और इस पे आप चार्ज करोगे dep for 10 months as per 8 years. Simple, carrying amount मिलेगा। और आपको एक्सट्रैक्ट पूछा था इस केस में, तो प्रॉफिट एंड लॉस का एक्सट्रैक्ट और बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट बना के दे देना। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज, बैलेंस शीट के एक्सट्रैक्ट में एक और चीज आएगी और वो है प्रोविजन फॉर डीकमीशनिंग। जो डीकमीशनिंग का प्रोविजन है ना वो भी आएगा। लेकिन ये जो अमाउंट है 1360, ये तो थर्टी फर्स्ट मई के हिसाब से है ना, अपने को थर्टी फर्स्ट मई की वैल्यू नहीं चाहिए, अपने को कब की वैल्यू चाहिए, ईयर एंड की वैल्यू चाहिए। तो इस पे आपको अनवाइंडिंग लगाना पड़ेगा, but unwinding will only be for 10 months. तो 10 मंथ्स आप अनवाइंडिंग करोगे और इस अनवाइंडिंग का सेकंड इंपैक्ट आपके interest cost profit and loss में भी आ जाएगा। तो ये अनवाइंडिंग का इंपैक्ट मत भूलना, मैक्सिमम लोग यहीं मिस्टेक करेंगे, ठीक है। तो आपको मैराथन के अंदर ये भी बताता हुआ चलूंगा कि आप मिस्टेक कहां का करने वाले हो, ठीक है। चलो, तो ये अपना क्वेश्चन हो गया, शानदार वाला करके जाने वाला क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद लेट मी सी और कोई ढंग का क्वेश्चन है क्या, मेरे ख्याल से नहीं। तो इसी के साथ अपने 16 के सारे कंसेप्ट्स और जितने भी रेलिवेंट इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चन है जो आपके 100% कंसेप्ट कवर करते हैं वो खत्म कर दिए हैं। और अपने एक तरीका है, जब भी इंडेक्स खत्म करेंगे अपन सब चिल्लाएंगे, क्या चिल्लाएंगे? सर से सर से मोरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक। ओ भाई साहब अपन ने सरका दिया इसको, है ना। चलो आ जाओ। So let's proceed further with a new Ind AS without wasting any time, ठीक है। चलो आप कौन सा इंडेक्स करेंगे sir? Now we will do Ind AS 38। एकदम क्विक रहने का, क्विक, अपना एग्जाम है ना, अपने बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं कर सकते, एकदम क्विक रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। चलो यहां, अच्छा ये बताओ मजा आया क्या? और लाइक नहीं किया तो ना लाइक, ए लाइक करो, लाइक नहीं करो तुम लोग क्या फ्री में देख के जा रहे, फ्री में देख रहे हो, लाइक तो कर दो फ्री का। चलो so without wasting any time let's start. सबसे पहले इंडेक्स 38 के अंदर नाम क्या है? इंटेंजिबल असेट्स। सबसे पहला पॉइंट है डेफिनेशन। डेफिनेशन एक ही का दिया हुआ है, इंटेंजिबल का डेफिनेशन दिया हुआ है। जो काम के पॉइंट है उसकी बात करते हैं। बोलता है चार चीजें, identifiable non monetary asset, identifiable non monetary asset without physical substance held for use, बराबर क्या। अब what is the meaning of identifiable? Identifiable का मतलब होता है, आइडेंटिफाइबल का मतलब होता है कोई भी असेट, कोई भी इंटेंजिबल आइडेंटिफाइबल तब होगा जब either it can be sold separately और it has arise from a legal contract, या तो उसको आपने अलग से बेचा है या फिर it has arise from a legal contract, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। उसके अलावा इसलिए ना गुडविल की जब बात करते हो तो सेल्फ जनरेटेड गुडविल है वो आप कभी भी रिकॉर्ड नहीं करते हो because it is never identifiable. But जो परचेज गुडविल है वो आप रिकग्नाइज करते हो। ऐसा क्यों सर? सेल्फ वाला जो गुडविल है वो ना ही आप अलग से बेच सकते हो, ना ही it has arise from a legal contract. But जो खरीदा हुआ गुडविल है it has arise from a legal contract, बराबर। उसके अलावा आता है non monetary asset. Non monetary का डेफिनेशन अपन इंडेक्स 21 में देख लेंगे, छोड़ दो उसको। उसके बाद फिजिकल सब्सटेंस नहीं होता है और हेल्ड फॉर यूज होता है।
उसका गाइडेंस दिया हुआ है, गाइडेंस दिया हुआ है जब किसी असेट में दोनों एलिमेंट हो, टेंजिबल इंटेंजिबल, तो क्या करने का, तो उस केस में जो भी ज्यादा सिग्निफिकेंट एलिमेंट है उसको तवज्जो देने का। फॉर एग्जाम्पल, जब आप सॉफ्टवेयर खरीदोगे सीडी के साथ तो आपने पैसा सीडी के लिए सॉफ्टवेयर के लिए दिया हुआ है, बराबर, तो you will consider as a intangible asset. But जब आप कंप्यूटर खरीद रहे हो तो कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के अंदर जब सॉफ्टवेयर आते हैं तो पैसा आप दे रहे हो हार्डवेयर के लिए, कंप्यूटर के लिए, तो you will consider as a tangible element. I hope this is clear to everyone. अरे यस और नो? यस, चलो कहानी खत्म। फिर आता है रिकग्निशन, वो सेम है, टाइम पास मत करो। फिर मेजरमेंट, मेजरमेंट में इनिशियल सब्सिक्वेंट, यहां भी initial always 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 at cost. अब जो जो कंसेप्ट इस सेम लाइक 16 उसको वापस से नहीं पढ़ेंगे। जैसे अगर आपने परचेस किया सेम लाइक 16 सिर्फ डीकमीशनिंग नहीं आएगा। एक्सचेंज वाला पार्ट सेम है। गवर्नमेंट ग्रांट 20 में बात करेंगे। आते हैं दो इंपॉर्टेंट पॉइंट जो नया है। सबसे पहले अगर आपने इंटेंजिबल बिजनेस कॉम्बिनेशन में एक्वायर किया तो क्या होगा, और अगर आपने इंटेंजिबल इंटरनली जनरेट किया है तो क्या होगा। अच्छा, अगर आप बिजनेस कॉम्बिनेशन में इंटेंजिबल एक्वायर करते हो, सिंपल है, तो आप उसको फेयर वैल्यू पे एक्वायर करते हो, बराबर, तो फेयर वैल्यू ही आपके लिए कॉस्ट होती है, तो आप फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करते हो, पहला चीज। दूसरा चीज, जब आप बिजनेस कॉम्बिनेशन में एक्वायर कर रहे हो तो इट इज पॉसिबल कि सामने वाले के बुक्स में कोई इंटेंजिबल शायद रिकॉर्डेड नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल सेलिंग कंपनी के बुक्स में डेटाबेस जो उसने सेल्फ जनरेट किया वो उसने रिकॉर्ड नहीं किया रहेगा, लेकिन आप तो इसके लिए पैसा भर रहे हो, आप तो इसको एक्वायर कर रहे हो, तो आप तो इसको रिकॉर्ड कर सकते हो। तीसरा पार्ट, अगर कोई भी एक्सेस आप पे करते हो, जैसे पीसी आपने ज्यादा पे किया तो एक्सेस अपन क्या रिकॉर्ड करते हैं, गुडविल रिकॉर्ड करते हैं। तीसरा पार्ट। चौथा पार्ट, अगर कोई भी दो इंटेंजिबल साथ में ही सेपरेबल है तो उसको आप साथ में रिकॉर्ड करते हो, अलग अलग रिकॉर्ड नहीं करने का। जैसे एग्जांपल देता है लोगो एंड टैगलाइन, कभी कभी क्या होता है कंपनी का लोगो और टैगलाइन बिकेगा तो साथ में बिकेगा, तो रिकॉर्ड भी साथ में करने का उसको, खत्म हो गई कहानी इसकी। फिर आता है note number 5, internally generated intangible asset, बराबर। जब आप कोई भी इंटेंजिबल खुद जनरेट कर रहे हो, अगर वो गुड्डू है कभी रिकॉर्ड नहीं करने का, अगर वो गुड्डू के अलावा कुछ और है तो दो फेज में बांटने का, research phase, development phase. Research phase का सारा खर्चा always profit and loss, development phase always capitalise. Question के अंदर हमेशा दिया हुआ रहता है कि डेवलपमेंट फेज कब शुरू हो रहा है, लेकिन रियल लाइफ में हमको कैसे मालूम पड़ेगा दैट डेवलपमेंट फेज हैज स्टार्टेड, तो उस केस में you will have to check 6 conditions, बराबर। अगर वो 6 कंडीशन मीट करेगा, जिस दिन ये मीट करेगा उस दिन डेवलपमेंट फेज हैज बिगन। वो 6 कंडीशन क्या है? सबसे पहले टेक्निकल फीजिबिलिटी ऑफ कंप्लीशन, उसके बाद है इंटेंशन टू कंप्लीट, उसके बाद है एबिलिटी टू यूज और सेल द इंटेंजिबल, उसके बाद है how it will generate FEBs, उसके बाद है availability of resource like technical financial feasible, उसके अलावा है ability to reliably measure the expenditure. अब इसको याद कैसे करेंगे? सिंपल है, देखो दो कंडीशन रिकग्निशन क्राइटेरिया की, FEBs and cost can measure reliably, दो कंडीशन है कंप्लीशन को लेकर, फीजिबिलिटी ऑफ कंप्लीशन और इंटेंशन टू कंप्लीट, और दो है ए को लेकर, एबिलिटी टू यूज और सेल और अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज। ऐसा आप याद रख सकते हो। छह कंडीशन मीट करेगा तो डेवलपमेंट फेज विल स्टार्ट. अब जब डेवलपमेंट फेज शुरू होएगा तो डेवलपमेंट फेज के अंदर भी कौन सा वाला खर्चा कैपिटलाइज करोगे, तो डेवलपमेंट फेज के अंदर भी सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस ही कैपिटलाइज करोगे। सपोज डेवलपमेंट फेज में आपने राहुल गांधी जी को बुलाया और बुला के रिबन काटो, तो उनका खर्चा आप कैपिटलाइज डेवलपमेंट फेज में भी नहीं कर सकते, इस बात का आप ध्यान रखना। क्लियर? चलो आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद Other important points relating to internally generated intangible asset, मतलब जब मैं बात कर रहा हूं ये अदर पॉइंट्स की, तो ये खुद जनरेट करो ना इंटेंजिबल, उस वाले पॉइंट्स की बात कर रहा हूं। पहला पॉइंट, अगर समझ नहीं रहा अपन कौन से फेज में, तो ऑलवेज मानना आप research फेज में हो। दूसरा पॉइंट, कुछ कुछ आइटम्स अगर आपने इंटरनली जनरेट किए तो जिंदगी में कभी रिकॉर्ड मत करना, ब्रांड, कस्टमर डेटाबेस, टाइटल्स और मास्ट हेड्स। उसके अलावा अगर research डेवलपमेंट खुद नहीं कर रहे हो, किसी और का research एक्वायर कर रहे हो, तो किसी और का research आप कैपिटलाइज कर सकते हो। अच्छा, किसी और का research एक्वायर करने के बाद अगर आपने खुद कोई खर्चा research में किया तो वो तो प्रॉफिट लॉस में जाएगा। देखो, खुद का किया गया research profit and loss, acquire किया गया research कैपिटलाइज, सिंपल ऐसा याद रखो, ठीक है। ये था अपना कौन सा, जब आपने इंटेंजिबल खुद जनरेट किया है, सिंपल, क्लियर। उसके बाद अपना आएगा subsequent measurement, it is again दो ही मॉडल है, कॉस्ट रिवैल्यूएशन। बस यहां एक फर्क है जो पीपी में नहीं था, वो ये है कि अगर आपको रिवैल मॉडल यूज करना है तो आपको फेयर वैल्यू एक्टिव मार्केट की चाहिए होती है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद बाकी रिवैल मॉडल की ये पॉइंट सेम है, ट्रीटमेंट ऑफ एमोर्टाइजेशन पुराने वाले का सेम है, यहां revaluation to be applied to entire class of asset, इसमें एक नया पॉइंट है। क्या नया पॉइंट है इसके अंदर, कि जब हम क्या बोलते हैं सेम क्लास पे सेम मॉडल, यही बोलते हैं ना, सेम क्लास पे सेम मॉडल, है ना। इसका एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है, कभी कभी क्या होता है, मेरे पास पांच सॉफ्टवेयर है, चार सॉफ्टवेयर की एक्टिव मार्केट की फेयर वैल्यू है तो चार पे अप्लाई कर रहा हूं रिवैल, लेकिन एक की एक्टिव मार्केट नहीं है तो उस पर कॉस्ट अप्लाई कर रहा हूं, चलेगा क्या? चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखना बस। लेकिन अगर पांचों का एक्टिव मार्केट का फेयर वैल्यू होता, अगर पांचों में एक्टिव मार्केट का फेयर वैल्यू होता तो फिर ऐसा अलग अलग नहीं चलता, फिर पांचों पे आपको फेयर वैल्यू अप्लाई करना पड़ता, ध्यान रखना, सिंपल। उसके बाद treatment of reval gain loss PP की तरह सेम है, और एक्सेस एमोर्टाइजेशन वो भी, मतलब ये ये वगैरह भी, transfer of surplus to RE, ये भी एग्जैक्टली सेम है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, सब्सिक्वेंट कॉस्ट इंकर्ड। नॉर्मली जब आप इनटेंजिबल में कोई फ्यूचर खर्चे करते हो तो उसका कोई एफईबी नहीं होता है, तो वो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। उसके अलावा फिफ्थ पॉइंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा कसम खाने का, शपथ लेने का, शपथ, क्या शपथ लेने का, मर जाएंगे मिट जाएंगे लुट जाएंगे, मर जाएंगे मिट जाएंगे लुट जाएंगे, फिर भी एक खर्चे को जिंदगी में कभी इनटेंजिबल एसेट नहीं बोलेंगे। research वाले खर्चे, ट्रेनिंग के खर्चे, एडवर्टाइजिंग के खर्चे, स्टार्टअप वाले खर्चे, रिलोकेशन वाले खर्चे, ध्यान रखना। उसके अलावा amortisation, it is same like PP, सिर्फ एक पॉइंट नया है, और वो क्या है, कभी कभी क्या होता है, अपने को पूछता है जितना रेवेन्यू कमाया उतना डेप्रिशिएट करूं क्या, तो नॉर्मली हम बोलते हैं नहीं चलेगा। In most cases amortisation based on revenue is inappropriate, लेकिन कुछ रेयर केसेस है जिसमें आप रेवेन्यू के बेस पे एमोर्टाइज करोगे तो भी चल जाएगा। एग्जाम्पल, एक ऐसा टोल का राइट, आपके पास टोल का लाइसेंस है जिसका life is dependent on revenue. Suppose government licence दिया, बोला इसकी लाइफ कितनी है, जब तक आप 50 करोड़ ना कलेक्ट कर लो, तो 50 करोड़ कलेक्शन जितना टाइम जो है वो आपका लाइफ है। तो जितना जितना आप रेवेन्यू अर्न कर रहे हो उतना आपका लाइसेंस का वैल्यू, उतना आपका लाइसेंस एमोर्टाइज हो रहा है। तो ऐसे केस में जहाँ life is dependent on revenue, उस केस में amortisation based on revenue is appropriate चल जाएगा, ध्यान रखना। उसके बाद residual value normally zero assume करना, अनलेस अगर किसी थर्ड पार्टी ने कमिटमेंट दिया है कि आपको वो कुछ ना कुछ लाइफ के एंड पे पे करेगा तो आप मान सकते हो, वरना जीरो मानना। यूजफुल लाइफ अगर इनफाइनाइट है तो एमोर्टाइज मत करना। बट इनटेंजिबल के अंदर आप शायद 36 में ही पढ़ोगे ये चीज कि इनटेंजिबल में इनफाइनाइट यूजफुल लाइफ वाले इंटेंजिबल को अपन एमोर्टाइज नहीं करते, सिर्फ टेस्ट करते इंपेयरमेंट के लिए एनुअली, बट अगर फाइनाइट है तो आप एमोर्टाइज करोगे। नीचे वाला पॉइंट इतना क्रिटिकल नहीं है, आगे बढ़ जाओ। उसके बाद एनुअल रिव्यू करना पड़ेगा, चेंज हुआ तो चेंज इन अकाउंटिंग एस्टीमेट है, इंपेयरमेंट 36 में देखेंगे, डिरेकग्निशन अपन को पता है, इसका मतलब होता है असेट को बाहर करना, खत्म हो गई कहानी इसकी। ये कंसेप्ट इसके खत्म हो जाते हैं, मतलब 38 के 60% कंसेप्ट इज सेम लाइक 16, सिर्फ कुछ कंसेप्ट नहीं है वो अपन ने कर लिए। चलो अब इसके क्या करेंगे अपन फटाफट से क्वेश्चंस कर लेंगे। आ जाओ, शानदार क्वेश्चंस करते हैं इसके कुछ। <coughs> क्वेश्चंस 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 38। इसके क्वेश्चन में इतनी जान नहीं है, मतलब इसके क्वेश्चन में बड़े सिंपल से ही है, इतना कुछ दम नहीं है इसके क्वेश्चंस के अंदर, बट ठीक है अपन फिर भी कर लेंगे इसको। ये रहा इंड एस 38। चलो क्या बोलता है इसके क्वेश्चन में, सबसे पहला ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ये शानदार क्वेश्चन है। क्या बोलता है सुन लो। बोलता है हमने ना 31 मार्च के पहले 8 लाख रुपीस पे किया फॉर एडवर्टाइजमेंट, ठीक है, 7 लाख पे किया for the current year, 1 lakh पे किया फॉर द नेक्स्ट ईयर। तो ऐसे केस में वो पूछता है एडवर्टाइजमेंट को क्या इंटेंजिबल कह सकते हैं क्या? एडवर्टाइजमेंट इंटेंजिबल नहीं हो सकता, लेकिन मैं बोलूं it is in the nature of prepaid expense. 8 lakhs आज पे किया, लेकिन उसमें से 7 lakhs is for current year, 1 lakhs for next year, तो प्रीपेड तो हो सकता है बराबर। तो आउट ऑफ 8 लैक्स आप एक्सपेंस सिर्फ 7 लैक्स दिखाओगे और बाकी आप प्रीपेड असेट 1 लाख बुक करोगे टू कैश बैंक 8 लैक्स करके, और ये प्रीपेड को आप नेक्स्ट ईयर में रिवर्स जाके करोगे। सिंपल, बस ये प्रीपेड वाला एडजस्टमेंट है, ध्यान रखना है इसको। उसके बाद इतना ही था उस क्वेश्चन में और कुछ नहीं उस क्वेश्चन के अंदर। फिर आता है आपका सिक्स्थ वाला एडजस्ट, सिक्स्थ वाला इलस्ट्रेशन। ये सिंपल है, लेकिन ये एलडीआर इसलिए बिकॉज इसके अंदर एक्सचेंज का जो कंसेप्ट है, याद है आपको asset acquired by way of exchange, तो अपने पास तीन प्रेफरेंस होते हैं, fair value of asset given up plus cash paid is the first preference, फिर fair value of asset acquired second preference, दोनों नहीं है तो carrying amount of asset given up plus cash paid तीसरा प्रेफरेंस। तो यहाँ अपने को तीनों प्रेफरेंस टेस्ट करने मिलता है दोनों कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, सन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, अर्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, बराबर। तो ये अपने को कंसेप्ट तो पता है, लेकिन इसको प्रैक्टिस आप जरूर कर लेना, ठीक है। तो ये वैसे सिंपल है, तीन ही एंट्री मारनी है आपको दोनों, बट दोनों कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से मारनी है, तो आपको करना पड़ेगा ये वाला क्वेश्चन, बट ये सिंपल है, इट इज फाइन, अपन ने कंसेप्ट डिस्कस कर लिया इसका। उसके बाद अगला क्वेश्चन इज इलस्ट्रेशन नंबर 8।
चलो अच्छा, इसमें ध्यान रखना जिसके पास भी पुरानी एडिशन, एडिशन 5, एडिशन 4, तो ये वाले पार्ट में थोड़ा चेंज है, मतलब आईसीएआई ने थोड़ा सा एक साल आगे किया सब कुछ, तो वो आप जब मॉड्यूल देखोगे तो आपको समझ जाएगा क्या है, या फिर आप पॉज करके एक स्क्रीनशॉट ले लेना इस पार्ट का। चलो अब इसमें क्या है, बोलता है अपन ने कोई प्रोडक्शन प्रोसेस चालू किया है, दो फेज में खर्चे किए, थोड़ा research थोड़ा डेवलपमेंट, ठीक है। तो research phase profit and loss, development phase capitalise. उसके बाद आपको रिकवरेबल अमाउंट दिया हुआ है। सर रिकवरेबल दिया तो क्या करने का, रिकवरेबल दिया तो 36 का इंपेयरमेंट टेस्ट करने का, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। तो रिकवरेबल दिया हुआ है वन थाउजेंड रुपीज, तो कैपिटलाइज क्या नाइन हंड्रेड, तो कैरिंग अमाउंट आपकी हो गई nine hundred, recoverable amount is one thousand. Impairment कितना है, ये डी की तरह इंपेयरमेंट हंड्रेड मत बोल देना। अरे इंपेयरमेंट कब होता है, when the carrying amount is higher recoverable is lower, बराबर। जितना कैरिंग अमाउंट है उससे ज्यादा रिकवर करने वाले हो तो कोई इंपेयरमेंट है ही नहीं, ध्यान रखना। ये डी की तरह सौ मत बोल देना पागल की तरह, ध्यान रखना। चलो हाँ आगे बढ़ जाते हैं। फिर वो बोलता है अगले साल और डेवलपमेंट किया, सिक्स थाउजेंड का डेवलपमेंट किया, बराबर। तो अभी आपका कैरिंग अमाउंट कितना हो गया, nine hundred plus six thousand becomes six thousand nine hundred. फिर वापस से क्या बोलता है, लाइफ इसकी सिक्स ईयर्स हो गई, बट ये साल के एंड पे रेडी हुआ, जिस दिन से रेडी हुआ उस दिन से एमोटाइज करोगे तो एमोटाइजेशन करंट ईयर में नहीं आएगा, जो भी आएगा नेक्स्ट ईयर में आएगा। तो next year I will amortize, कितना एमोटाइज करूंगा, डिवाइड बाय सिक्स करके एमोटाइज करूंगा, तो कितना आता है एमोटाइजेशन, तो अगर आप लोगे six thousand nine hundred divide by six तो it will come to one one five zero minus six thousand nine hundred करोगे तो आपको बैलेंस मिलेगा। Carrying amount will be five seven five zero एक साल के बाद, और उस साल के बाद का आपको दिया हुआ रिकवरेबल फाइव थाउजेंड। अब आपका इंपेयरमेंट लॉस आएगा कितने का, सेवन फिफ्टी का, सिंपल, करेक्ट। तो ये अच्छा सा क्वेश्चन है, करके जाना, सिंपल है, खत्म हो गई इसकी कहानी भी, डन। <coughs> चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन था अच्छा वाला, उसके बाद और कौन सा ढंग के क्वेश्चन देखने दो मुझे। थर्टी के क्वेश्चन बहुत सिंपल सिंपल से हैं, इतना कुछ वो है नहीं। ये आ गया इलस्ट्रेशन ट्वेंटी सेवन, शानदार क्वेश्चन है। क्या बोलता है देख लो, क्या बोलता है सुन लो। बोलता है हमने कॉस्ट इंकर किया एटीन लैक्स का। अब है ना, मैं आपको क्वेश्चन का समरी देता हूं। वो बोलता है ये एटीन लैक्स बारह महीने का खर्चा है, लेकिन दो महीना अपना research चलाता। क्यों? क्योंकि ये अपने को अप्रूवल वगैरह फर्स्ट जून को आया, तो फर्स्ट जून से लेकर मार्च तक ten months is your development phase और पहला दो महीना research फेज है आपका। तो आप इवनली अक्रूड मानकर इसको बांटोगे, eighteen lakhs for twelve months is eighteen lakhs, तो दो महीने का कितना होगा, तो दो महीने का आपके लिए होगा थ्री लैक्स। ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा और फिफ्टीन लैक्स से आप कैपिटलाइज करोगे। कंपनी ने गलती क्या की है, कंपनी ने पूरा एटीन लैक्स इनटेंजिबल मान लिया है, तो वो गलत है। उसके अलावा ये पहला चीज गलत, तो आपका कैरिंग अमाउंट होना चाहिए फिफ्टीन लैक्स। उसके अलावा अपने को बोला हुआ है कि रिकवरेबल अमाउंट दिया हुआ है, वैल्यू इन यूज दिया हुआ है, इट इज नाइन लैख सिक्सटी। तो अगर रिकवरेबल अमाउंट नाइन सिक्सटी है तो आपका फिर इंपेयरमेंट लॉस भी आएगा। कितने का आएगा? 5.4 लैक्स का आएगा। तो उस केस में पूरे साल में आपकी दो चीजें जाएगी प्रॉफिट एंड लॉस में, एक है 3 लाख और एक है 5.4 लैक्स। तो एक रेक्टिफिकेशन एंट्री मारी हुई है, क्यों? क्योंकि आपका इंटेंजिबल 18 पे दिख रहा है, लेकिन वो 18 पे नहीं दिखना चाहिए, तो आपको इंटेंजिबल कम करना पड़ेगा। कितना कम करोगे आप इंटेंजिबल? इंटेंजिबल आप एट लाख फोर्टी कम करोगे। कैसे? फाइव लाख फोर्टी इंपेयरमेंट के लिए और 3 लाख रिसर्च फेज के लिए। बस ये आपको ये एंट्री मारनी आनी चाहिए, दैट्स इट, इसकी कहानी खत्म हो जाती है, बराबर। उसके बाद और कौन सा क्वेश्चन है करने लायक? तो लेट मी सी, हाँ ये एक क्वेश्चन है इलस्ट्रेशन नंबर 3, शानदार क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखना क्या बोलता है। एक बार एग्जाम में आ चुका है और एक बार मॉक टेस्ट में भी आ चुका है। वो बोलता है अपने ना तीन अलग तरह के इंटेंजिबल एक्वायर किए, ठीक है। पहला अपन ने एक तो पीसी पे किया 1320, नेट एसेट आया 10 लैक्स, तो जो भी आपने एक्सेस पे किया उससे गुडविल आता है, बराबर। गुडविल कितना आएगा आपका, जो भी आपने एक्सेस पे किया, तो गुडविल आपका आ जाएगा 3.2 लैक्स, ठीक है। अब वो बोलता है गुडविल का लाइफ इज 10 ईयर्स। मुझे सोच समझ के दिल पे हाथ रख के बताओ, गुडविल की कोई लाइफ होती है क्या? गुडविल की कभी लाइफ होती है क्या? नहीं। तो गुडविल इज नेवर एमोर्टाइज्ड, बराबर। तो उन लोग तुमको है ना येड़ा बना रहे, उन लोग समझ रहे तुम्हारे माथे पे कुछ लिखा है, कुछ लिखा है क्या अपने माथे पे? नहीं ना, तो अपन गुडविल एमोर्टाइज नहीं करेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। उसके आगे फिर बोलते हैं फ्रेंचाइज वगैरह परचेज किया 80 लैक्स में, तो 80 लैक्स आप कैपिटलाइज करोगे। फिर बोलता है 2% भी पे करेंगे जितना रेवेन्यू कमाएंगे उसका। तो ये जो 2% है ये तो आप एज एंड व्हेन कमाओगे तब आप प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर करोगे, अभी कुछ मत करना इसको। उसके अलावा 4 जुलाई को कॉपीराइट परचेज किया, लीगल कॉस्ट रजिस्टर करने के लिए इंकर किया 2.5, कैपिटलाइज करोगे। 7 लैक्स और लीगल कॉस्ट इंकर किया किसी और को केस में हराने के लिए, तो किसी और को हराने वाला जो खर्चा है वो प्रॉफिट लॉस में जाएगा। कॉपीराइट की लाइफ इज 10 ईयर्स, तो इसको आप एमोर्टाइज करोगे। इसमें बेसिकली एक्सट्रैक्ट पूछा है बैलेंस शीट वगैरह का, बराबर। तो एक्सट्रैक्ट कैसे बना के दोगे? सिंपल है, गुडविल जितना ओपनिंग था उतना ही रह जाएगा। फ्रेंचाइज का लाइफ 5 ईयर्स था तो एक साल का एमोर्टाइजेशन करना, क्लोजिंग मिलेगा। कॉपीराइट का लाइफ 10 ईयर्स था तो एक साल एमोर्टाइजेशन करना, क्लोजिंग मिलेगा। तो ये आपका हो गया एमोर्टाइजेशन, जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, और ये आपका होगा टोटल क्लोजिंग बैलेंस, ये जाएगा बैलेंस शीट के अंदर। उसके अलावा प्रॉफिट एंड लॉस में और क्या क्या आएगा, एक आपको बोला हुआ है करंट ईयर का रेवेन्यू 10 लैक्स है तो वो आपके रेवेन्यू में आएगा, और 2% आप रेवेन्यू का पे करने वाले हो ना, वो आपका प्रॉफिट लॉस में जाएगा। उसके अलावा 7 लैक्स जो आपने हरने पे पे किया, ये भी प्रॉफिट लॉस में जाएगा। तो ऐसा हैशटैग बना के इनको दे देना शानदार तरीके से। क्लियर है वाला पार्ट खत्म। उसके बाद लेट मी सी और कुछ है कि आपके लिए करने लायक। हाँ, एक ये क्वेश्चन भी अच्छा है, क्वेश्चन नंबर 5, बराबर। अगर आपका एडिशन 5 है तो ये एडिशनल क्वेश्चन की आपको शीट में मिल जाएगा। अब इसके अंदर क्या बोलता है, एकदम सिंपल सी बात बोलता है, बोलता है मेरा कॉस्ट 12 लैक्स था, लाइफ 15 ईयर्स था, लेकिन मुझे थर्ड पार्टी ने कमिटमेंट दिया कि वो 5 इयर्स के बाद इसको 60% ऑफ फेयर वैल्यू में परचेस कर लेगा, है ना। और हमारा इंटेंशन भी है कि हम 5 साल के बाद इसको बेच देंगे। तो इसका मतलब हमारे लिए लाइफ 12 15 नहीं सिर्फ 5 इयर्स होनी चाहिए, बिकॉज हमारा इंटेंशन है कि 5 इयर्स में बेच देंगे। उसके अलावा क्योंकि कोई 60% पे करने वाला है तो दैट 60% becomes residual value for me, ध्यान रखना। तो आपका एमोर्टाइजेशन कैसे निकालोगे आप, 12 lakhs minus residual value divide by the life, तो आपको ये मिलेगा एमोर्टाइजेशन। अब कंपनी ने क्या किया है, कंपनी ने रेसिडुअल वैल्यू जीरो कंसिडर किया है और लाइफ फिफ्टीन ईयर्स कंसिडर किया है, इसलिए उनको एमोर्टाइजेशन पता है कितना है, एट्टी थाउजेंड। कैसे? Twelve lakhs divide fifteen years, इनको ऐसे आया, बट ये गलत है, तो बोलना है कंपनी ने गलत किया है, थोड़ा कंसेप्ट चेप के आने का और आपको आंसर मिल जाएगा। सिंपल हो गई कहानी इसकी, खत्म हो गया वाला पार्ट। तो this completes our which Ind AS thirty eight. एक घंटे में अपन ने दो शानदार इंड एएस क्या कर लिए, निपटा लिए, तो हो जाएगा फटाफट से, जल्दी से। सर से सर से मोरी चुनरी जाए जाए जाए, सर से मोरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक, ये ही रह नहीं जाता, क्या करे, तड़पी ऐसी है सर। चलो तो अपन अभी एक और इंड एएस करेंगे, and that is going to be Ind AS forty, and that is investment property. ठीक है, एक वाटर ब्रेक ले टेन सेकंड्स का, चलो ले लेते हैं फटाफट से, आ जाओ। अच्छा सर, इस इंड एएस के Telegram पे डाल, अच्छा फोर्टी के रह गए सर, थर्टी एट के रह गए थे ना, थर्टी एट के मैं आज का मैराथन कंप्लीट होते ही डाल दूंगा मैंने Telegram के ऊपर, ठीक है, थर्टी एट के बोर्ड नोट्स, तो Telegram का लिंक पिन कर रखा है मैंने, उस Telegram पे मैं डाल दूंगा, ठीक है। चलो लाइक कर देना भाई साहब, अगर लाइक नहीं किया तो शर्म करो, फ्री लेक्चर में भी लाइक नहीं कर रहे हो। हाँ चलो, हाँ अब है ना, दो इंडेक्स खत्म होने के बाद लाइक टारगेट दो हज़ार होना चाहिए। देखो अब वन पॉइंट सिक्स के हो गया है, लाइक टारगेट दो हज़ार होना चाहिए, ठीक है। लाओ, पता नहीं कहां से लाओगे तुम, लाओ, तुम्हारा ये जिम्मेदारी, मेरा जिम्मेदारी पढ़ाने को। चलो ठीक है, आगे बढ़ेगा, आ जाओ। तो इंड एएस फोर्टी शुरू कर देंगे। Ind AS forty investment property. Now what is the meaning of this? अगर आपके पास कोई भी ऐसा प्रॉपर्टी है जो आपने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए रखा है, इसका मतलब क्या होता है, either it is held to earn rentals और फॉर कैपिटल अप्रिसिएशन या फिर बोथ, तो उसको बोलेंगे आईपी। उसके अलावा यहां पीपी को प्यार से ओनर ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अपने पास केशव है, केशव की गर्लफ्रेंड को बोलती है केशु, है ना, केश, ऐसा बोलती है, तो अपन यहां पीपी को क्या बोलेंगे, ओनर ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी। समझ गया, खत्म कहानी। उसके बाद एक बात ध्यान रखना, अगर आपकी प्रॉपर्टी में इंप्लॉय रह रहे हैं उसको बोलते हैं इंप्लॉय ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी, तो वो फोर्टी नहीं वो सिक्सटीन में जाएगा, सिंपल। रिकग्निशन क्राइटेरिया सेम है, measurement initially always at cost, बराबर। परचेज किया तो सेम लाइक सिक्सटीन थर्टी एट, एक्सचेंज किया तो भी सेम लाइक सिक्सटीन थर्टी एट। हाँ, कभी कभी आप इंटेंजिबल लीज के थ्रू एक्वायर कर, सॉरी, कभी कभी आप इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी लीज में दे देते हो या लीज में एक्वायर करते हो, तो उस केस में उसके लिए इंड एएस वन वन सिक्स में जाएंगे, ठीक है, खत्म। यहां फर्क क्या है, यहां फर्क यह है कि जब आप सब्सिक्वेंट मेजरमेंट करोगे तो सब्सिक्वेंट मेजरमेंट भी किसमें होगा, ओनली कॉस्ट मॉडल। यहां फेयर वैल्यू मॉडल नहीं होता है, यहां सब्सिक्वेंट भी कॉस्ट मॉडल फॉलो करोगे, fair value is only for disclosure purpose. कभी कभी फेयर वैल्यू अवेलेबल नहीं है तो ये fact along with reason showcase कर देना, ठीक है। उसके बाद सब्सिक्वेंट कॉस्ट इंकर्ड, सर्विसिंग किया, प्रॉफिट एंड लॉस रिप्लेस किया तो you will apply component accounting. मतलब मैं बोलूं काफी सारे कंसेप्ट अगेन इस सेम लाइक सिक्सटीन। फिर आते हैं नए नए part, and that is property held for more than one purpose. Suppose मेरे पास एक टेन फ्लोर्स का बिल्डिंग है, थ्री फ्लोर्स में यूज कर रहा हूं, सेवन फ्लोर्स में रेंट पे दे रखा है, तो इसको बोलते हैं property held for more than one purpose. तो ऐसे केस में स्टैंडर्ड पूछता है क्या आप इस प्रॉपर्टी को अलग से बेच सकते हो क्या? क्या यूज वाला पोर्शन अलग से बिकेगा और सेल वाला पोर्शन अलग से, रेंट वाला पोर्शन अलग से बिकेगा क्या? तो मैं बोलूंगा हाँ, फ्लोर तो अलग अलग बिकता ही है, तो यूज वाला पोर्शन को आप बोलोगे पीपी और रेंट वाले पोर्शन को आप बोलोगे आईपी, बराबर। बट सपोज एक घर है टू बी एच के का, थोड़ा सा यूज कर रहा हूं, थोड़ा रेंट पे दे रखा है, एक ही घर, तो अब क्या घर अलग अलग बिकता है क्या? घर के रूम अलग अलग बिकते हैं क्या? The answer is no. If the two parts can not be sold separately, तो ये मत देखना विच इज द मेजोरिटी, बेवकूफों की तरह कौन सा मेजोरिटी मत बोलना। स्टैंडर्ड बोलता है ये चेक करो whether the held for use portion is significant और नॉट. सिग्निफिकेंट का मतलब मेजोरिटी नहीं होता है, सिग्निफिकेंट का मतलब होता है मटेरियल। क्या थर्टी परसेंट मटेरियल होता है क्या? बोलूंगा थर्टी परसेंट तो होता ही है मटेरियल। तो if the held for use portion is significant तो पूरा प्रॉपर्टी आप बोलोगे owner occupied property, but if the held for use portion is insignificant पूरा प्रॉपर्टी आप आईपी बोल दोगे, कहानी खत्म। उसके अलावा ancillary services provided to occupants of property, कभी कभी आपने एक पूरा का पूरा प्रॉपर्टी दिया रहता है, साथ में छोटी मोटी सर्विस भी दी होती है, उसको बोलते हैं एंसिलरी सर्विस। फॉर एग्जांपल आपने पूरा ओयो होटल दिया जो चलाने के लिए किसी को, साथ में बोला सिक्योरिटी गार्ड का सर्विस भी हम ही देंगे आपको, तो होटल के साथ एक छोटी मोटी सर्विस, ऐसा छोटा मोटा सर्विस दिया चलेगा, कोई बात नहीं, अभी भी ये जो प्रॉपर्टी है ये आईपी ही रहेगा, बराबर। लेकिन अगर आपने होटल के साथ सारी सर्विसेज दी होती कि कुकिंग भी हम, कुकर भी हम देंगे, सिक्योरिटी वाला भी हमारा होगा, रिसेप्शनिस्ट भी हमारा होगा, हाउसकीपिंग भी हमारा होगा, ऐसे प्रॉपर्टी दिया और सारी सर्विसेज आप ही ने दी, तो उस केस में अगर सर्विसेज सिग्निफिकेंट है तो उस केस में पूरा प्रॉपर्टी आपके लिए रहेगा ओनर ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी, फिर आईपी नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली आप ही चला रहे हो उसको, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है, खत्म कहानी। उसके बाद property lease to other group members, एक पेरेंट ने अपने ही सब्सिडरी को प्रॉपर्टी लीज पे दिया, तो सपोज पेरेंट ने सब्सिडरी को दिया तो पेरेंट के एसएफएस पॉइंट ऑफ व्यू से वो प्रॉपर्टी आईपी रहेगा, लेकिन सीएफएस पॉइंट ऑफ व्यू से घर का प्रॉपर्टी घर के अंदर ही है और सब्सिडरी इसको यूज ही कर रहा है, तो घर की बात जब घर में है तो सीएफएस पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा property owner occupied property PPE ही रहने वाला है, सिंपल। उसके बाद आएगा ट्रांसफर टू और फ्रॉम इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। क्या आप 40 से किसी और इंडेक्स में या किसी और इंडेक्स से 40 में ऐसा खेला कूदी कर सकते हो क्या? तो बोलता है कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट ये तभी करना only when there is evidence of change in use, सिर्फ इंटेंशन से काम नहीं बनता है, बराबर। और जब ऐसा ट्रांसफर करोगे तो सपोज आपने ना पीपीई से आईपी में गए, तो जिस दिन ऐसा ट्रांसफर किया उस दिन पीपीई में कैरिंग अमाउंट सेवन लैक्स थी, तो आईपी के लिए कॉस्ट क्या बनेगी? सेवन लैक्स। तो जो पुराने इंडेक्स की कैरिंग अमाउंट है वो बनेगी नए इंडेक्स के लिए कॉस्ट, मतलब कैरिंग अमाउंट चेंज होने वाली नहीं है। उसके बाद है डी रिकग्निशन सेवन लाख सिक्सटीन, फिर समरी दिया हुआ आप, आपको चाहिए तो एक बार रीड कर सकते हो, इतना क्रिटिकल नहीं है। फोर्टी के सारे कंसेप्ट हो गए खत्म। अब आएंगे अपन फोर्टी के सारे क्वेश्चंस के ऊपर, आ जाओ। इसमें भी इतने, इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, जो भी दो तीन क्वेश्चन बताता हूं मैं आपको, फटाफट से कर लेते हैं उसको भी, ठीक है। हाँ, सबसे पहला ये वाला क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन नंबर नाइन, देख लो क्या बोलता है वो। सबसे पहले बोलता है हमारे पास है ना लैंड था आईपी में, लैंड था, अच्छा आईपी भी डेप्रिशिएट होता है, लेकिन सिर्फ लैंड नहीं होएगा, लैंड रहेगा तो नहीं करना डेप्रिशिएट, बाकी सब डेप्रिशिएट होएगा आईपी के अंदर भी, ठीक है। बोलता है हमारे पास लैंड था, वैल्यू टू सी आर, ओके, कब खरीदा अपन ने, फर्स्ट अप्रैल इलेवन को। फिर बोलता है कि थर्टी फर्स्ट मार्च आ गया, आपको बीच में कंफ्यूज करने के लिए फेयर वैल्यू भी दिया हुआ है। आईपी में मेरे लिए फेयर वैल्यू सिर्फ रेलिवेंट है ओनली फॉर डिस्क्लोजर पर्पस, कभी भी रिकॉर्ड मत करना उसके ऊपर। फिर बोलता है हमने थर्टियथ सितंबर को प्रॉपर्टी वेकेट कर दी और उसको कन्वर्ट करना शुरू कर दिया into ten flats intended to sell in ordinary course of business, मतलब इस दिन में वो फोर्टी से टू में चले जाएगा, तो फोर्टी में आपकी कॉस्ट टू करोड़ ही रह जाएगी, तो फोर्टी से टू में जाओगे तो टू सी आर पे जाने वाले हो आप, तो इन्वेंट्री भी आपकी टू सी आर की हो जाएगी। एक बार इन्वेंट्री में आ गए फिर इन्वेंट्री के प्रोविजन विल बी एप्लीकेबल। वो बोलता है अभी इन्वेंट्री बनाने के लिए मैंने कॉस्ट ऑफ कन्वर्जन सिक्सटी लैक्स इंकर किया, तो two C R plus sixty lakhs कितना हो जाएगा आपका टू पॉइंट सिक्स सी आर। ये आपकी इन्वेंट्री की इंडेक्स टू में आप आगे खड़े हो, इंडेक्स टू में आपकी कॉस्ट हो गई, बट इंडेक्स टू में हम रखते हैं कॉस्ट या एनआरवी विच एवर इज लोअर। अब ये डब्ल्यू आई पी स्टेज में, ठीक है, तो डब्ल्यू आई पी की एनआरवी पता है क्या होती है, हम वो इंडेक्स टू में पढ़ेंगे, बता दो आपको क्या होती है। It is nothing but selling price less cost of completion and less cost of selling. Cost of completion भी माइनस होता है बिकॉज डब्ल्यू आई पी है, बराबर। तो इसमें कॉस्ट ऑफ सेलिंग पता है, सॉरी सेलिंग प्राइस पता है कितना है, फिफ्टी लैक्स फॉर ईच फ्लैट, तो दस फ्लैट में कन्वर्ट करने वाले हैं अपन, तो five C R is the selling price और कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन फोर्टी लैक्स दिया हुआ है, तो फोर्टी लैक्स, तो आपकी एनआरवी हो जाएगी फोर पॉइंट सिक्स सी आर। तो आप रखोगे टू पॉइंट सिक्स या four point six whichever is lower, तो you will keep at two point six C R, that's it, खत्म हो गया ये वाला क्वेश्चन, डन। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, फिर आपका आएगा इलस्ट्रेशन नंबर टेन। ये भी शानदार क्वेश्चन है, दिखने में बहुत ही बड़ा क्वेश्चन दिखेगा आपको, देखो एक पेज का क्वेश्चन है, लेकिन इसमें आधी इंफॉर्मेशन, स्पेशली ये नीचे की इंफॉर्मेशन, इट इज इररेलेवेंट, पूरा कचरा भट्टी है इसके अंदर। चलो फिर भी अपन देखते हैं, सुन लो। Shaurya limited owns a building A IP में, ठीक है, हेल्ड फॉर अर्निंग रेंटल्स, तो आईपी में जाएगा ये, ठीक है। फिर बिल्डिंग ए थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि परचेज किया था टेन सी आर में, ट्वेंटी ईयर्स की लाइफ थी, out of which five years has expired until first April nineteen. बोलता है फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन तक पांच साल बीत चुके थे, अपने को नाइनटीन नहीं ट्वेंटी तक का इंफॉर्मेशन चाहिए, तो अगर नाइनटीन तक फाइव ईयर्स बीत चुके थे तो ट्वेंटी तक तो सिक्स ईयर्स बीत चुके थे ना, तो आप बिल्डिंग ए को फाइव नहीं सिक्स ईयर्स में डिप्रिशिएट करोगे और फिर आपको मिलेगी कैरिंग अमाउंट। उसके अलावा फिर बिल्डिंग बी का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, ये आपने परचेज किया नाइनटीन में, तो ट्वेंटी तक का इंफॉर्मेशन चाहिए तो एक साल डेप्रिशिएट कर देना, ठीक है। इससे आपको मिलेगा बिल्डिंग ए और बिल्डिंग बी का कैरिंग अमाउंट जो आप बैलेंस शीट में रिकॉर्ड करोगे, और आपको मिलेगा बिल्डिंग ए और बिल्डिंग बी का डिप्रिसिएशन और करंट का डिप्रिसिएशन आप प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर कर देना। उसके अलावा ये सारी इंफॉर्मेशन दी गई है आपको, ये सारी इंफॉर्मेशन आप ट्रांसफर करोगे प्रॉफिट एंड लॉस के एक्स्ट्रैक्ट में रिकॉर्ड कर देना एक एक करके। फिर यहाँ इंफॉर्मेशन दिया हुआ है फेयर वैल्यूज का, मैं बोलूं फेयर वैल्यू इंडेक्स फोर्टी में it is only relevant for disclosure purpose, बराबर। तो डिस्क्लोजर जो भी फेयर वैल्यू का इंफॉर्मेशन है, बोला टोटल फेयर वैल्यू इतना है, तो बस इसको आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ डिस्क्लोज करना है। इतना सब ज्ञान दिया हुआ फालतू का, तो एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ है ही नहीं इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना, खत्म।
आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर वन, ये भी शानदार क्वेश्चन है। बोलता है टेन सी आर है, टेन फ्लोर्स है। बोलता है पहले का सात फ्लोर यूज कर रहे हैं, ऊपर का तीन फ्लोर वेकेंट है तो रेंट पे दे रखा है, तो ये तीन फ्लोर आईपी रहेगा, ये सात फ्लोर पीपी रहेगा। सिंपल। आपको टोटल वैल्यू दिया, टोटल नीचे बोला हुआ है कि cost of top three floors, ऊपर के तीन का माले का वैल्यू है थ्री सी आर और नीचे सात का वैल्यू है सेवन सी आर, और जो सेवन सी आर है इसका बाइफर्केशन है, इसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट लैंड है और सेवेंटी फाइव परसेंट बिल्डिंग है। तो लैंड पे there will be no depreciation, building का जो भी वैल्यू आएगा उसमें आप एक साल का डेप्ट चार्ज कर देना और आईपी में भी आप एक साल का डेप्ट चार्ज कर देना, आपको मिल जाएगी ईयर के एंड पे इसकी कैरिंग अमाउंट, बस। अच्छा, यहाँ फेयर वैल्यू भी दिया हुआ है, क्या फेयर वैल्यू रेलिवेंट है? आईपी में it is only relevant for disclosure purpose, PP में देखना पड़ेगा कौन से मॉडल के ऊपर है। तो बोलता है company wishes to use cost model for PP कर सकता है, तो कॉस्ट पे तो फेयर वैल्यू रेलिवेंट नहीं है पीपी के अंदर भी। उसके अलावा fair value model for IP, उसको फेयर वैल्यू मॉडल आईपी में यूज करना है, चलेगा क्या? अरे आईपी में फेयर वैल्यू अलाउड ही नहीं है, आईपी में रखना पड़ेगा कॉस्ट पे, fair value is only there for disclosure purpose, ध्यान रखना इस बात का, बराबर। तो अपन ज्ञान वगैरह देख के आने का, ऐसे केस में कंसेप्ट वगैरह प्रेजेंट करके आने का, दैट्स इट, खत्म हो गई कहानी इसकी। आगे बढ़ जाते हैं, फिर आता है सबसे शानदार क्वेश्चन पूरे इंडेक्स का, and that is question number two. बहुत ही शानदार, सबसे बेस्ट क्वेश्चन है ये वाला पूरे पूरे इंडेक्स का, ठीक है। क्या बोलता है देख लो। वो बोलता है Stars Limited is a multinational entity that owns three properties, तीन प्रॉपर्टी है उसके पास, ठीक है। All the three properties were purchased on first April sixteen, property one, property two, property three. दो प्रॉपर्टी फैक्ट्री है, तीन है लेट आउट बिल्डिंग, ठीक है। तो दो पीपी हो गया, एक आईपी हो गया, ठीक है। आपको इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, purchase price, fair value, life और मेजरमेंट का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। फिर property one and two are occupied by Stars Limited, whilst property three is let out, ठीक है, हमको पता है। अब वो बोलता है all three properties balance sheet में उसको पीपी दिखा हुआ है, तीनों प्रॉपर्टी को पीपी बोल दिया, चलेगा क्या? नहीं, एक आईपी है, दो पीपी है, तो ये गलत। उसके अलावा अगर आप मॉडल देखो, मॉडल बोलता है पीपी में एक पीपी पे कॉस्ट, एक पीपी पे फेयर वैल्यू। अब दोनों फैक्ट्री है तो सेम क्लास पे सेम मॉडल, या तो दोनों पीपी पे कॉस्ट लगाओ या दोनों पीपी पे फेयर वैल्यू लगाओ, एक पे कॉस्ट एक पे फेयर वैल्यू नहीं चलेगा। उसके अलावा आईपी पे रीवैल मॉडल, ये भी नहीं चलेगा, कॉस्ट लगाना पड़ेगा। अबे कितनी गलतियां की है इसने। आगे फिर बोलता है कंपनी डेप्रिशिएट नहीं करता, नहीं चलेगा, डेप्रिशिएट करना ही पड़ता है। उसके अलावा बोलता है अगर कोई भी डिफरेंस है between purchase price and fair value, हाँ, तो वो ट्रांसफर करता है इन प्रॉफिट एंड लॉस। अबे revaluation gain profit and loss नहीं, ओसीआई एनआर में जाता है। अब इतना सब गलती करने के बाद अपने को बोला है एक्सट्रैक्ट बना के दो, तो डायरेक्टली एक्सट्रैक्ट बना के मत देखना, पहले एनालाइज करने बोला है ना, तो पहले जो भी गलतियां की है उसके ऊपर थोड़ा कंसेप्ट लिखना पड़ेगा। कैसे कंसेप्ट? सिक्सटीन का definition, subsequent measurement, same class same model, वो सब। आईपी में definition, subsequent measurement, only cost model, fair value only for disclosure purpose, ये देना पड़ेगा आपको। ये सब आप ज्ञान देकर आओगे। उसके बाद सॉल्व कैसे करना है, तो आपको इसको दो केस में सॉल्व करना पड़ेगा। केस वन, क्यों दो केस सर?
दोनों पीपीई के लिए अगर आप कॉस्ट फॉलो करते तो आपके एक्सट्रैक्ट कैसे बनते, उसके अलावा अगर दोनों पीपीई के लिए आप रिवल फॉलो करते तो आपके एक्सट्रैक्ट कैसे बनते। ऐसा आपको दो केस पर प्रेजेंट करके आना पड़ेगा। देखो यहाँ दिया हुआ भी है, star applied cost to entire class of PPE, IP पे तो कॉस्ट ही चलेगा, बराबर ध्यान रखना। तो फिर ये वैल्यूज होती, और अगर स्टार रिवल अप्लाई करता पूरे पीपीई के ऊपर तो फिर क्या होता, तो उस केस में आपका रिवोल्यूशन रिजर्व वगैरह भी आता उस केस में। तो आपको दो केस में करके देना पड़ेगा, करके आना। बहुत शानदार क्वेश्चन है वाला, प्लीज, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। चलो उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। बोलता है अपन ने ये पहले तो खरीदा बिल्डिंग वगैरह फिफ्टी लैक्स में, और ये वाले खर्चे करके कैपिटलाइज कर देना। उसके बाद बिल्डिंग का अप्रूवल वगैरह लिया, कैपिटलाइज कर देना। Construction cost including refundable taxes, refundable minus करने के बाद कैपिटलाइज कर देना। एबनॉर्मल वेस्टेज कैपिटलाइज नहीं करोगे। उसके बाद बोलता है इससे आपकी दो माले की बिल्डिंग बनेगी, ठीक है, तो दो माले की बिल्डिंग की आपकी वैल्यू आएगी सिक्सटी थ्री पॉइंट फोर जीरो, ठीक है। इसमें से आपने जो ग्राउंड फ्लोर है और फर्स्ट फ्लोर है, वो क्वेश्चन में बोलता है कि इक्वल वैल्यू एट्रीब्यूट कर देना। किधर तो बोला हुआ है कि रेंट्स आउट ग्राउंड फ्लोर, ये रहा, equal value can be attributed to each floor, बराबर। तो दोनों माले का इक्वल इक्वल वैल्यू हो जाएगा, जो भी है थर्टी वन पॉइंट सेवन लैक्स और thirty one point seven lakhs, equal value चले गई। अब आगे क्या बोलता है, बोलता है ग्राउंड फ्लोर हमने सब्सिडरी को रेंट पे दिया है और फर्स्ट फ्लोर खुद यूज कर रहे हैं। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आप S F S point of view से बात करोगे तो ग्राउंड फ्लोर रेंट पे दिया है ना, तो ये आपके लिए आईपी बनेगा और ये आपके लिए पीपीई बनेगा। लेकिन सीएफएस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे तो दोनों का दोनों आपके लिए क्या रहेगा, पीपीई रहने वाला है। सिंपल, खत्म कहानी। उसके अलावा I don't feel any other question is important. इसी के साथ इंड एएस फोर्टी भी क्या कर दिया अपन ने, इसको भी अपन ने उधर, तुमने मूवी देखी फेरा फेरी, उसमें बोलता ना सरक सरक उधर सरक, तो इसको भी क्या कर दिया अपन ने, <laughs> सर से वरी चुनरी है, <laughs> ए, ए रहा नहीं जाता, सरक कर दिया इसको भी, सरक सरक सरक। चलो आ जाओ,
आ जा, साफ समझ आ रहा है माँ, माँ साफ समझ आ रहा है।
समझ आएगा तुम लोग हीरो लोग, अच्छा है। अ मजनू फटाफट चल नया इंडेक्स निकाल जल्दी जल्दी चल, अ मजनू चल नया इंडेक्स निकाल फटाफट, नया इंडेक्स निकालते, दैट इज इंडेक्स थर्टी सिक्स। हाँ हाँ अब आएगा मजा। एक सिप और पानी पी ले, पानी पीते रहो भाई, पानी पीते रहो। अ मजनू चल चल नया नया इंडेक्स निकाल चल। देखो एक बात समझो, इतने टाइम में तुम खुद करने बैठते ना तुमसे नहीं होता, खुद करते ना तो इनिशियली बनता है फ्लो, फिर अपन ढीले पड़ जाते हैं, फिर स्लो हो जाते हैं। तो साथ में बैठे रहो, अच्छी तरीके से हो जाएगा, है ना। तुम जान, तुम भी जानते हो ये चीज, इसलिए तुम बैठे हो, समझ रहे हो, तो स्मार्ट हो तुम लोग।
चलो yes sir, yes sir, perfect है। भूषण, स्पर्श, ऐश्वर्या, कौशिकी, केशव, रौनक, वैभव, क्या बात है, शानदार। वरुण शानदार, पद्मश्री सही है, यश सही है, हरी ये सही है, देवल। अच्छा ध्यान रखना, जो भी क्वेश्चन मैंने बताया जब खुद लेके बैठोगे ना तो सिर्फ बताए गए क्वेश्चन को एकदम मीठे मीठे तरीके से सॉल्व कर लेना लिख कर, कंसेप्ट वापस पढ़ने की जरूरत ही नहीं है आपको, ठीक है, ध्यान रखना। चलो अरे बड़े क्या आगे चलना मजनू, बढ़ते हैं फटाफट चल। हाँ तो Ind AS 36 impairment of assets, ठीक है। अच्छा सबसे पहला पॉइंट क्या है, स्कोप। तो ये इंड एएस जो है ये किस पे एप्लीकेबल है, जो भी 16, 38, 40 वाले असेट्स है उन्हीं पे ये इंड एएस एप्लीकेबल है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा कोई भी कोई भी असेट इंपेयर कब होता है, जब उसका कैरिंग अमाउंट ज्यादा है और रिकवरेबल अमाउंट कम है। फॉर एग्जाम्पल कैरिंग अमाउंट 1.5 लेकिन रिकवरेबल 1 ही कर पाओगे, तो रिकवर 1 ही कर पाओगे तो इंपेयरमेंट लॉस हो गया 50,000 का। अब कैरिंग अमाउंट कहां से मिलेगा, ये तो मिलेगा बैलेंस शीट से, ये रिकवरेबल कहां से मिलेगा, तो it is higher of fair value less cost of disposal cost to sell या फिर वैल्यू इन यूज, जिसको अपन प्यार से बोलते हैं F V, F V L C T S या फिर V I U, value in use, दोनों में से विच एवर इज हायर। अच्छा F V L C T S कैसे मिलेगा, फेयर वैल्यू और कॉस्ट ऑफ सेल दिया रहेगा, माइनस करके निकाल लेना। वैल्यू इन यूज कैसे मिलेगा, it is nothing but present value of future cash flows. आपको फ्यूचर कैश फ्लोज दिए हुए रहेंगे, डिस्काउंट फैक्टर दिया हुआ रहेगा, ये सबका आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालना, आपको मिलेगा वैल्यू इन यूज, ठीक है। उसके अलावा अब कैश फ्लोज में क्या क्या इंक्लूड होता है, तो वो बोलता है जो भी असेट को यूज करके आप आउटपुट जनरेट करते हो, आउटपुट को बेचकर जो भी पैसा आएगा उसको बोलते हैं कैश इनफ्लोज, है ना। ये इनफ्लो जनरेट करने का जो भी आउटफ्लो किया माइनस कर देना, और जो भी असेट की स्क्रैप वैल्यू है वो आपको असेट की लाइफ के एंड पे रिलीज रियलाइज होती है ना, तो स्क्रैप वैल्यू असेट के लास्ट के कैश फ्लो में ऐड कर देना, अगर उन्होंने ऐड नहीं किया हुआ रहेगा तो, ठीक है, ध्यान रखना। ये आपका हो जाएगा क्या क्या इंक्लूड होता है कैश फ्लोज के अंदर। हमने क्या बोला, present value future cash flows ना, तो कैश फ्लो में क्या क्या बता दिया। अच्छा क्या क्या चीजें इग्नोर करना, सुनना। तो कभी कभी क्या होता है, we are thinking of some restructuring plan जिसकी वजह से मेरे कैश फ्लो बढ़ सकते हैं, बट इसके लिए अपन अभी तक कमिटेड नहीं है, तो ऐसे ऐसे प्लान्स को आप क्या करोगे, ऐसे कैश फ्लोज को आप क्या करना, इग्नोर कर देना। डिस्काउंट रेट हमेशा प्री टैक्स का यूज करना। आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद guidance on foreign currency cash flows. कभी कभी क्या होता है, आपको जो भी वैल्यू इन उसके कैश फ्लोज है वो फॉरेन करेंसी में दी होते हैं, तो इसमें दो क्वेश्चन पूछना अपने आप से, डिस्काउंटिंग फैक्टर इंडिया का यूज करे कि फॉरेन का, तो डिस्काउंटिंग फैक्टर फॉरेन का यूज करना, बिकॉज जहां के कैश फ्लोज वहां का डिस्काउंटिंग फैक्टर पहला। सेकंड, जब इसको डॉलर से रुपीज में कन्वर्ट करोगे तो रेट कौन सा यूज करेंगे, स्पॉट रेट यूज करना। आपको कंफ्यूज करने के लिए बहुत सारे अलग अलग रेट दिए रहेंगे, अपन से स्पॉट रेट यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद सर।
Circumstances where both FVL CTS and value in use need not be computed और can not be computed. तो इसमें ना पहला और तीसरा काम करनी है, सिर्फ ये वाला पढ़ो, जो रेलिवेंट है वही पढ़ो, रेलिवेंट ये वाला है। कभी-कभी क्या होता है कि अपने को FVL CTS नहीं मिलता है, है ना, तो उस केस में स्टैंडर्ड बोलता है कोई बात नहीं, जो वैल्यू इन यूज है इसको आप रिकवरेबल मान सकते हो, लेकिन वाइस वर्सा नहीं चलेगा। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि अगर वैल्यू इन यूज नहीं मिलता है तो आप FVL CTS को रिकवरेबल नहीं मान सकते। उस केस में आपको जाना पड़ेगा towards the concept of CGU, cash generating unit. मतलब ऐसे केस में हम इंडिविजुअल असेट नहीं, ग्रुप ऑफ असेट का साथ में इंपेयरमेंट टेस्ट करते हैं, बराबर, ध्यान रखना। उसके बाद फिर आता है recognition measuring impairment loss. Impairment loss कहां जाता है? तो अगर असेट कॉस्ट मॉडल पे है तो इंपेयरमेंट लॉस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। अगर असेट रिवैल मॉडल पे है तो इंपेयरमेंट लॉस का treatment will be same like revaluation loss, ध्यान रखना। What is the meaning of this? इसका मतलब अगर अभी लॉस आ रहा है तो देखना पहले क्या था, अगर पहले का कोई गेन पड़ा है तो इस लॉस को पहले गेन से एडजस्ट करना, ऐसा वो वाला लॉजिक, ठीक है। उसके बाद इंपेयरमेंट टेस्ट कब कंडक्ट करोगे, उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ इंपेयरमेंट टेस्ट, है ना। तो नॉर्मली इंडिकेशन आने पे इंपेयरमेंट टेस्ट होती है। Indication can be of two types, it can be external indicators, it can be internal indicators. वो एक बार रीड कर लेने का, सिर्फ रट्टा मारने का जरूरत नहीं है। बट तीन असेट के केस में annual impairment test is compulsory. अब वो तीन असेट कौन से है? पहला है intangible with infinite useful life, दूसरा है intangible under development which is not yet available for use, और तीसरा है goodwill acquired in a business combination. अब ये तीन याद कैसे रहेंगे? इसका एक हिंट है, तीनों के तीनों इंटेंजिबल है और तीनों के तीनों एमोर्टाइज नहीं होते हैं, ध्यान रखना। क्लियर? आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है कंसेप्ट ऑफ सीजीयू। सीजीयू का मतलब क्या होता है? ग्रुप ऑफ असेट जो साथ में कैश फ्लो जनरेट करते हैं, तो इनका इंपेयरमेंट टेस्टिंग भी ग्रुप में होता है, बराबर। तो इसका एग्जांपल दो सर जरा, तो आपको चलो एग्जांपल देता हूँ फटाफट से, मेरे पास एक एग्जांपल बढ़िया सा बनाया हुआ है आपके लिए, तो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। सीजीयू, सीजीयू, हम्म, हम्म, ये रहा मेरा सीजीयू का कंसेप्ट। फॉर एग्जांपल मेरे सीजीयू में देखो, जैसे मेरा teaching सेटअप है, this is a CGU for me, क्योंकि ये teaching setup, mic, camera, laptop, है ना, आईपैड, ये सब मिलके मुझे साथ में कैश फ्लो जनरेट करने में हेल्प करते हैं। कैसे? आप जब मुझे क्लास वगैरह खरीदोगे, आप जाओगे B B virtuals dot com पे, आप मेरी क्लास या तो बाय करोगे तो मुझे फीस मिलेगी ना, तो वो फीस मेरे लिए कैश फ्लोज हो गई। अब ये कैश फ्लो मुझे सिर्फ एक सिंगल असेट से नहीं आया, सारे ग्रुप ऑफ असेट को यूज करके आया ऐसा। तो उस केस में लैपटॉप, कैमरा, आईपैड, माइक सबका कैरिंग अमाउंट दिया हुआ रहता है, लिखो, और रिकवरेबल अमाउंट इंडिविजुअल नहीं होता है, टोटल होता है, लिखो। तो अभी कैरिंग ज्यादा है, रिकवरेबल कम है, तो इंपेयरमेंट लॉस आएगा। अब ये सीजीयू का इंपेयरमेंट लॉस है। अब ये इंपेयरमेंट लॉस आप क्या करोगे? एलोकेट करोगे between all the assets in the ratio of carrying amount, simple, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा सीजीयू में एक और बात करता है, कभी-कभी गुडविल भी आपके पास होता है, तो गुडविल का भी individual impairment test is not possible. Goodwill का भी individual impairment test is not possible. तो गुडविल का भी इंपेयरमेंट टेस्ट कैसे करोगे आप? सीजीयू में जाके करोगे, ठीक है। अब इसमें केस क्या होता है, सपोज मेरे पास एक बिजनेस में दो दो सीजीयू है, ये अलग अलग असेट है दोनों सीजीयू के अंदर। अब जो गुडविल है, या तो गुडविल सीजीयू में एलोकेबल है या तो गुडविल सीजीयू में एलोकेबल नहीं है, सिंपल, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अगर गुडविल सीजीयू में एलोकेबल है तो इंपेयरमेंट टेस्ट एक ही बार करने का, गुडविल को एलोकेट करने के बाद। फॉर एग्जांपल मैं ऐसा बोलता हूं, सीजीयू का बेनिफिट सिर्फ वन में मिलता है, सॉरी गुडविल का बेनिफिट सिर्फ सीजीयू वन में मिलता है, तो मैंने सीजीयू वन में गुडविल लिख दिया है ना, और इंपेयरमेंट लॉस निकाल लिया। अब एक और बात, जब ऐसा गुडविल एलोकेट करने के बाद लॉस निकालोगे तो ये जो भी लॉस है ये पहले आप एलोकेट करना गुडविल में, फिर जो बचा हुआ लॉस है बाकी असेट में in the ratio of carrying amount, ठीक है, ध्यान रखना ये बात का। उसके अलावा अगर सी गुडविल एलोकेबल नहीं है, सपोज ऐसा बोलता है गुडविल का बेनिफिट दोनों के अंदर मिलता है बट can not be allocated, ऐसे केस में इंपेयरमेंट टेस्ट कितने स्टेज में कंडक्ट करना पड़ेगा? ऐसे केस में इंपेयरमेंट टेस्ट आपको दो स्टेज में कंडक्ट करना पड़ेगा। तो बोलता है इंपेयरमेंट टेस्ट इन टू स्टेजेस। पहला कैसे करोगे? First you will test the individual CGUs without goodwill, मान लेना गुडविल है ही नहीं, और इंडिविजुअल सीजीयू को टेस्ट कर लेना। उसके बाद स्टेज टू में क्या करोगे? सीजीयू वन, सीजीयू टू और गुडविल, इन तीनों को you will combine and do the impairment test. तो CGU one plus CGU two plus goodwill, इन तीनों को कंबाइन करोगे and then you will do the impairment testing. अब खास बात यह है कि जब स्टेज टू में आप इंपेयरमेंट टेस्टिंग कर रहे हो ना, तो उस केस में आपका जो इंपेयरमेंट लॉस है, आपको एक कंसेप्चुअल बात बता रहा हूं, this impairment loss won't exceed goodwill. पता है क्यों? क्योंकि सीजीयू वन एंड सीजीयू टू में आप कोई भी इंपेयरमेंट लॉस एक्स्ट्रा एलोकेट नहीं करने वाले, क्योंकि इनका तो टेस्ट हो चुका है ना ऑलरेडी, ये थोड़ी ना कोई वापस लॉस एलोकेट करेंगे अभी, तुम समझ रहे हो क्या? तो इनमें आप एक्स्ट्रा कोई भी लॉस एलोकेट नहीं करोगे, जो भी लॉस आएगा वो सिर्फ गुडविल जितना आएगा। क्यों? क्योंकि इनका टेस्ट ऑलरेडी हो चुका है। उसके अलावा जब यहां स्टेज टू में कैरिंग अमाउंट लिखोगे ना, तो कैरिंग अमाउंट कौन सा लिखोगे? रिवाइज्ड वाला। रिवाइज का मतलब स्टेज वन में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करने के बाद आपको मिलता है रिवाइज कैरिंग अमाउंट, ये रिवाइज्ड वाला कैरिंग अमाउंट लिखा करना, ठीक है, ध्यान रखना ये बात का। उसके अलावा ये गुडविल वाला कंसेप्ट था, टेंशन मतलब क्वेश्चन लेने वाले अपन इसके ऊपर भी। फिर आता है corporate asset. What is the meaning of this? Suppose office building वगैरह होती है, हेड ऑफिस वगैरह होता है, ये हेड ऑफिस है ऑफिस बिल्डिंग अकेले में कोई भी कैश फ्लो जनरेट नहीं करते हैं, बराबर। तो इनका भी जो इंपेयरमेंट टेस्ट है ये कैसे होना चाहिए? सीजीयू में होना चाहिए। तो वो बोलता भी है कॉर्पोरेट असेट वाले केस में इंडिविजुअल कैश फ्लोज नहीं होते हैं, तो इसको भी आप क्या करोगे? सीजीयूज में एलोकेट करोगे। अब इसमें भी दो ऐसा केस हो सकता है, या तो वो कॉर्पोरेट असेट सीजीयू में एलोकेबल है या फिर वो एलोकेबल नहीं है। अगर वो एलोकेबल है तो एलोकेट करो और इंपेयरमेंट टेस्ट कंडक्ट करो। तो मैंने एलोकेट किया और इंपेयरमेंट टेस्ट कंडक्ट किया, जो यहां लॉस आएगा ना, यहां बेवकूफों की तरह येड़े की तरह ये मत बोलना कि मैं सारा लॉस डालूंगा इसके अंदर। अबे गुडविल थोड़ी नहीं है। अगर कॉर्पोरेट असेट वाले सीजीयू में लॉस आता है तो उस केस में सारा लॉस पहले कॉर्पोरेट असेट में एलोकेट मत कर देना येड़े की तरह। ये जो लॉस है ये सब असेट बेयर करेंगे in the ratio of carrying amount, ध्यान रखना, ठीक है। ये गुडविल नहीं है, येड़े की तरह गुडविल मत एलोकेट कर देना बेवकूफों की तरह, पहले बता रहा हूं मैं। हाँ अच्छा, उसके अलावा एक और केस था ना कि कॉर्पोरेट असेट का बेनिफिट मिलता है दोनों सीजीयू में, बट कितना कितना बेनिफिट मिलता है वो एलोकेबल नहीं है। तो ऐसे केस में आप क्या करोगे, ऐसे केस में again you will do the impairment test in two stages. पहला स्टेज, मान लो कोई कॉर्पोरेट असेट आपके पास है ही नहीं, and then you will do the impairment test of individual CGUs. उसके बाद आप दोनों सीजीयू कंबाइन करोगे और उसमें कॉर्पोरेट असेट का तड़का ऐड कर दोगे, वन टू और कॉर्पोरेट असेट। अब वन में जो कैरिंग अमाउंट लिखोगे that will be after impairment, revise वाला कैरिंग अमाउंट ध्यान रखना, टू में भी सेम, ठीक है। उसके अलावा आएगा corporate asset three lakhs, sorry ten lakhs का लिखोगे आप जो भी है, ठीक है। अब जो इंपेयरमेंट लॉस आया, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। नॉर्मली हम क्या बोलते हैं कि ये इंपेयरमेंट लॉस सब में एलोकेट कर देना, one two and corporate asset, लेकिन इस वाले केस में, इस वाले केस में आप वन और टू में एलोकेट नहीं करोगे। सर क्यों? आपने तो बोला सब में एलोकेट करना है। अरे वन और टू का तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग ऊपर हो चुका ना, तो अब जो लॉस आएगा वो सिर्फ और सिर्फ हमारा कॉर्पोरेट असेट बेयर करेगा। तो आपको लॉजिकली सब कुछ याद रख के चलना है, चिंता मत करना। क्वेश्चन इसके ऊपर भी अपन करेंगे, इजी हो जाएगा आपके लिए, बराबर। ये था आपके लिए कौन सा वाला पार्ट, सीजीयू वाला पार्ट। अब यही चीज इधर नीचे ज्ञान में अपने को लिखी हुई है कि इंपेयरमेंट लॉस कैसे एलोकेट करेंगे। तो सबसे पहला आप गुडविल में एलोकेट करोगे, ठीक है, उसके बाद बाकी एसेट में एलोकेट करोगे अंदर including corporate asset in the ratio of carrying amount. अच्छा एक और चीज, कभी कभी सीजीयू में क्या होता है, ऐसे भी एसेट होते हैं जो सीजीयू को बिलोंग तो करते लेकिन थर्टी सिक्स के स्कोप में नहीं आते। सर एग्जांपल इन्वेंटरीज हो गया, इन्वेस्टमेंट्स हो गया, ट्रेड रिसीवेबल हो गया, जो सीजीयू में हो सकता है लेकिन they are not under scope of thirty six. तो इसमें कोई भी आप इंपेयरमेंट लॉस एलोकेट नहीं करने का, फिर ध्यान रखना। क्लियर है वाला पार्ट, बस इतना ही काम का पार्ट है इसके अंदर। उसके बाद जो आपने ऊपर इंपेयरमेंट लॉस बुक किया, क्या उसका जिंदगी में कभी रिवर्सल हो सकता है क्या? The answer is yes. देखो इंपेयरमेंट गेन नहीं होता है, लेकिन जो ऊपर लॉस बुक किया वो तो रिवर्स हो सकता है। अब इंपेयरमेंट लॉस का जो रिवर्सल है इसके भी इंडिकेशन होते हैं, जैसे लॉस होने के इंडिकेशन होते हैं ना, वैसे रिवर्सल के भी इंडिकेशन होते हैं। अब रिवर्सल के इंडिकेशन क्या है सर? जो लॉस के इंडिकेशन थे ना उसके एग्जैक्टली ऑपोजिट इंडिकेटर्स है, एक बार से रीड कर लेने का, ठीक है। उसके अलावा एक चीज ध्यान रखना, किसी भी चीज पे रिवर्सल पॉसिबल है, है ना, और रिवर्सल हुआ तो ये reversal is like a gain. जैसे लॉस वाज लाइक अ, मतलब लॉस हुआ तो एक्सपेंस की तरह था, तो वैसे ही रिवर्सल होता है तो गेन की तरह होता है, इनकम की तरह होता है। तो ये रिवर्सल का गेन जो है कहां जाएगा? अगर असेट कॉस्ट मॉडल पे है तो gain will be transfer to profit and loss, लेकिन अगर असेट रिवैल्यूएशन मॉडल पे है तो ये जो रिवर्सल है इसको एक रीवैल्यूएशन गेन की तरह ट्रीट करना, सिर्फ ट्रीटमेंट सेम होता है। देखो रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस और रीवैल का जो ट्रीटमेंट है वो सेम है, लेकिन दोनों का नेचर अलग होता है। सर नेचर अलग क्यों होता है? क्योंकि रीवैल गेन निकलता है carrying amount and fair value compare करके, और रिवर्सल निकलता है carrying amount and recoverable amount compare करके, ध्यान रखना। चलो एनीवेज, बट ये तो बेसिक सी बात है।
उसके बाद एक आखिरी चीज, जब रिवर्सल करोगे तो जिंदगी में ऐसे कसम खा लेना, कसम, ऐसे कसम खा लेना कि गॉड प्रॉमिस हम सीजीयू में कोई भी इंपेयरमेंट लॉस अगर गुडविल में एलोकेट हुआ है तो गुडविल का इंपेयरमेंट लॉस जिंदगी में आप रिवर्स नहीं कर सकते, क्योंकि गुडविल का इंपेयरमेंट लॉस रिवर्स करना is like booking a self generated goodwill, जो अलाउड नहीं होता है। तो गुडविल का इंपेयरमेंट लॉस कभी भी रिवर्स नहीं कर सकते हो। क्लियर है क्या यहां तक? ओ मेरे हीरो लोग, ओ मेरे हीरो लोग, हीरो हीरोइन लोग, क्लियर है यहां तक? हाँ क्लियर है सर, ठीक है। अब सर कितना हम मैक्सिमम रिवर्सल कर सकते हैं, बराबर? तो इसको इसके लिए ना नोटबुक में आपको मैंने एग्जांपल दिया हुआ है। चलो नोटबुक का अपना एग्जांपल देते हैं शानदार सा। 36 ये रहा रिवर्सल का एक अच्छा मेरे पास एग्जांपल आपके लिए है। देखो रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस, मैंने आपको दोनों के लिए एग्जांपल दिया हुआ है, एक इंडिविजुअल असेट का और एक सीजीयू का। देख लो फटाफट से। सपोज मेरे पास एक असेट था जिसको मैंने 2 साल तक यूज किया, ठीक है, तो कैरिंग अमाउंट 160 हो गया, रिकवरेबल हो गया 120, लॉस हो गया 40 का लॉस बुक किया तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट 120 हो जाएगा। फिर मैंने 2 साल तक वापस से यूज किया तो डेप्रिशिएट किया by 15 and 15 based on the revised carrying amount. अब कैरिंग अमाउंट हो गई 90, रिकवरेबल हो गया 140, ठीक है, तो इंपेयरमेंट तो नहीं है लेकिन रिवर्सल होता हुआ दिख रहा है। अब आप अगर देखोगे on the face of it, on the face of it आपको एक्चुअल रिवर्सल 50 का दिख रहा है, 90 और 140 का डिफरेंस, लेकिन आपको निकालना होता है मैक्सिमम रिवर्सल कि रियल में 50 का रिवर्स कर सकता हो क्या? नहीं, आपको देखना पड़ेगा मैक्स कितना रिवर्सल कर सकते हो। तो आपकी नॉर्मल बुद्धि बोलेगी कि सर हमने पहले तो कितने का लॉस बुक किया था, हमने पहले लॉस 40 का बुक किया है, तो आप उतना रिवर्स कर दो। आइडियल आप उतना भी रिवर्स नहीं कर सकते। तो ये मैक्सिमम रिवर्सल कैसे निकालेंगे? सिंपल है, आपको दो अमाउंट कंप्यूट करना है। सबसे पहला कैरिंग अमाउंट, अगर आपके जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो कैरिंग अमाउंट क्या होती, पहला। Second, carrying amount after impairment, reality में कैरिंग अमाउंट क्या है। पहला क्या है, जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो आज कैरिंग अमाउंट क्या होती, और रियलिटी में आज कैरिंग अमाउंट क्या है, रियलिटी वाली कैरिंग अमाउंट तो यहां से आपको मिल जाएगी, बराबर। तो जो दोनों का डिफरेंस है वो आपका हो गया मैक्सिमम रिवर्सल। तो वो बोलता है एक्चुअल 50 दिख रहा है लेकिन मैक्स 30 ही कर सकते हो, तो विच एवर इज लोअर लेंगे ना, तो आप रिवर्सल से कितने का करोगे, 30 का करोगे। मतलब रिवर्सल कितना करेंगे उसके लिए आपको दो अमाउंट चाहिए, carrying amount if no impairment और कैरिंग अमाउंट आफ्टर इंपेयरमेंट, दोनों का जो डिफरेंस है वो, दैट्स इट, क्लियर। उसके बाद मैं लॉजिक्स में नहीं घुस रहा हूँ, लॉजिक मैंने क्लास में बताया हुआ है, ध्यान रखना, ठीक है। लॉजिक अभी नहीं आता तो छोड़ दो, सिर्फ कंसेप्ट मतलब वैसे स्टेप्स याद रखो। आगे फिर आता है सीजीयू में मैक्सिमम रिवर्सल कैसे होएगा। फॉर एग्जाम्पल से मैं सीजीयू था मेरे पास, ठीक है, अदर असेट्स थे और गुडविल था, तो ये ये वैल्यू थी। तो पहले मैंने असेट्स को यूज करा तो एक साल डिप्रिशिएट करा, वैल्यू 18, गुडविल 2, टोटल 20, रिकवरेबल दिया हुआ है 15, कितने का लॉस, 5 का। गुडविल है तो पहले जाएगा गुडविल के अंदर 2 लैक्स, बैलेंस जाएगा अदर असेट्स के अंदर 3 लैक्स, ठीक है। रिवाइज कैरिंग अमाउंट हो गई 15 15। अब हुआ क्या, now you will depreciate for 1 year, ठीक है।
वापस डिप्रिशिएट किया एक साल के बाद, कैरिंग अमाउंट इतनी हो गई, गुडविल तो बचा ही नहीं है। अब आपको रिकवरेबल दे दिया twenty lakhs. On the face of it actual reversal दिख रहा है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन का, लेकिन मैक्सिमम कितना कर सकते हो, तो उसके लिए अगेन दो अमाउंट। सबसे पहले कैरिंग अमाउंट, अगर जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो क्या होता। अब ये जब लिखोगे ना तो you will take this amount excluding goodwill. क्यों? गुडविल पे रिवर्सल परमिटेड नहीं है ना, तो गुडविल लो ही मत, बराबर। तो कैरिंग अमाउंट ऑफ सीजीयू अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो क्या होता, तो उस केस में अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो सीजीयू को आप एक और दो साल तक डिप्रिशिएट करते बाय टू टू लैक्स, तो आपकी कैरिंग अमाउंट होती सिक्सटीन लैक्स, और रियलिटी में कैरिंग अमाउंट क्या आपकी थर्टीन पॉइंट थ्री थी, तो वो लिखोगे, दोनों का difference two point six seven, this is the maximum reversal. तो कितना रिवर्स करोगे, actual maximum whichever is lower, तो मैक्सिमम रिवर्स करोगे ऐसा। Is this clear to everyone? Yes और नो फटाफट से बताओ मेरे को, यस और नो जल्दी से बताओ। अरे हीरो लोगो, क्लियर? यस परफेक्ट, क्लियर है वाला पार्ट क्या? यस शानदार, चलो मजा आ गया, खत्म हो गया। ये आपको मैंने क्या बताया, ये आपको मैंने बताया रिवर्सल के बारे में, ठीक है। इंडिविजुअल असेट पे रिवर्सल कैसा होगा और सीजीयू में रिवर्सल कैसा होगा, ये मैंने सिर्फ कंसेप्ट बताया, क्वेश्चन अपन करेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद non controlling interest, the impact of goodwill. जो भी क्लास लेते हैं मेरे से उनको पता है अपन इसको कॉमन पूल मार्क कराते हैं और कॉमन पूल में अपन ने कवर किया हुआ है इसको, तो चिंता मत करो, इसके ऊपर मेरे पास क्वेश्चंस है, तो मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा तो ये कंसेप्ट भी वहां वहां डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। तो ये वहां अपन कर लेंगे कंसेप्ट डिस्कस, टेंशन मत लो। तो ये अपने अपना हो जाता है थर्टी सिक्स के रेलिवेंट रेलिवेंट सारे कंसेप्ट खत्म हो जाते हैं, ठीक है। चलो ये कौन सा वाला कंसेप्ट है सर? अरे नोशनल गुडविल वाला कंसेप्ट है। क्वेश्चन कराऊंगा तब समझ जाएगा, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चंस के ऊपर। ये देखो गरीब बता रहे, बोलते हैं स्टोरेज खत्म हो गया, गरीब बता रहे अपने को, भाई तुम्हारा भाई कितना गरीब है, क्या करे बताओ। थर्टी सिक्स के इस पर आ जाते हैं अपन। चलो क्वेश्चंस के ऊपर थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स ये रहा, ठीक है। हाँ हाँ चलो कंटिन्यू करें क्या? यस चलो कंटिन्यू करते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर वन टू नहीं करना अपने को, जो काम के उस पर आते सीधा सीधा। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन काम का है वो है ये वाला, and that is illustration number ten. सुनना इलस्ट्रेशन नंबर टेन क्या बोलता है, वो बोलता है Venus limited acquired hundred percent Saturn limited for four lakhs, three lakh twenty is other assets है ना, और एट्टी इज गुडविल. तो आपके सीजीयू का बाइफर्केशन आपको मिल जाएगा थ्री लाख ट्वेंटी और एट्टी थाउजेंड, ठीक है। फिर बोलता है फिर आ जाओ आप थर्टी फर्स्ट मार्च थर्टीन पे, तो लाइफ कितनी है, लाइफ ट्वेंटी ईयर्स है। तो आप पहले कैसे करोगे, मेरे पास क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है ये वाला, तो आपको चलो मैं दिखा देता हूँ आपको, चलो कैसे करना है देख लो। रिवर्सल के बारे में है तो रिवर्सल के नीचे होगा ये रहा क्वेश्चन नंबर टेन। तो थ्री लाख ट्वेंटी गुडविल, फोर लाख, फिर आपने दो साल डिप्रिशिएट किया, बिकॉज दो साल के बाद की इन्फॉर्मेशन है, तो दो साल डिप्रिशिएट करने के बाद ये कैरिंग अमाउंट गुडविल उतना का उतना रह गया, ये हो गया। फिर आपको रिकवरेबल दिया हुआ है, कितना रिकवरेबल दिया हुआ है, recoverable is given as two lakh twelve thousand, तो मैंने लिखा टू लाख ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। फिर इंपेयरमेंट लॉस आएगा, तो पहले सारा लॉस गुडविल में जाएगा, फिर बाकी जो लॉस है वो अदर असेट्स में जाएगा, ठीक है। तो इंपेयरमेंट के बाद ये आपका हो गया कैरिंग अमाउंट, ये आपका हो गया गुडविल जीरो, ठीक है। फिर बोलता है दो साल और यूज करो, तो दो साल मैंने और डिप्रिशिएट किया, ठीक है, तो कैरिंग अमाउंट मिली आपको। अब क्वेश्चन में वापस से आपको दिया हुआ है रिकवरेबल अमाउंट और बोलता है इंडिकेशन है रिवर्सल का, तो recoverable amount is higher of value in use F L C T S, तो मैंने लिया हायर थ्री लाख फोर थाउजेंड, ठीक है। तो अब two lakh twelve was the carrying amount, depreciate करने के बाद ये कैरिंग अमाउंट बची और इस दिन का थ्री लाख फोर रिकवरेबल दिया हुआ है। अब एक्चुअल रिवर्सल दिख रहा है आपको इतना, लेकिन मैक्सिमम कितना कर सकते हो, तो मैक्सिमम आएगा सिर्फ सिक्स सेवन फाइव फाइव सिक्स, बराबर। क्यों ऐसे, ये कैसे आया मेरे को, अब ये पहले निकालना है। एक्चुअल रिवर्सल तो डायरेक्टली कम करके निकल सकता है, मैक्स कैसे निकालोगे, दो अमाउंट चाहिए, बराबर। सबसे पहला चाहिए कैरिंग अमाउंट, अगर जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो क्या होता, तो अगर आपके जिंदगी में इंपेयरमेंट होता ही नहीं तो थ्री लाख ट्वेंटी को आप टू एंड टू फोर ईयर्स तक डिप्रिशिएट करते, बराबर, तो आप सिक्सटी फोर मारते डिप्रिसिएशन तो आता टू लाख फिफ्टी सिक्स, और compare the carrying amount after impairment, तो ये आपके आफ्टर इंपेयरमेंट वाली कैरिंग अमाउंट हो जाएगी, बराबर। आपको मिलेगा मैक्सिमम रिवर्सल, ये दोनों कंपेयर करके, तो पता actually maximum whichever is lower ही लेंगे बस, तो मैक्सिमम रिवर्सल आप लिख दोगे, दैट्स इट। तो आपकी रिवाइज कैरिंग अमाउंट हो जाएगी ये, और डिप्रिसिएशन अगले साल से चेंज वापस से हो जाएगा। क्लियर है वाला पार्ट बहुत सिंपल है, मतलब इसमें कुछ है नहीं ज्यादा खास, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर टेन हो गया, फिर आएगा आपका इलस्ट्रेशन नंबर इलेवन, ठीक है। ये भी शानदार, ये वो वाला कंसेप्ट है, ठीक है, वो जो था, था ना एनसीआई वाला, नोशनल गुडविल वाला, जो कॉमन पूल आपको दिख रहा था कंसेप्ट के अंदर। तो अब मैं इसमें थोड़ा दो मिनट एक्स्ट्रा ही दूंगा आपको, ठीक है, इसमें थोड़ा मैं समझाने का ट्राई करूंगा आपको, समझने का ट्राई करना क्या बोलता है। अब ये कंसेप्ट एप्लीकेबल कब है, this is applicable only when NCI is at PSNA, because जब एनसीआई पीएसएनए पे होता है तो पता है ना आपको गुडविल कौन सा होता है अपना, कौन सा गुडविल होता है आपका, पार्शियल गुडविल होता है, बराबर। तो गुडविल अपना क्या होता है, पार्शियल। तो कैरिंग अमाउंट के अंदर आपका गुडविल कंसिडर है पार्शियल वाला। लेकिन पता है स्टैंडर्ड क्या बोलता है, जब रिकवरेबल अमाउंट निकालते हो ना, वो जो गिवन रहता है आपको, गिवन रहता है, तो ये पता है कैसे गिवन रहता है, ये गिवन रहता है एज पर फुल गुडविल। तो बोलता है कैरिंग अमाउंट है as per partial goodwill, recoverable as per full goodwill, तो एक कंपेरेबल ही नहीं है। तो you will have to gross up this goodwill, आपको ग्रॉस अप करना पड़ता है। अब ये कैसे करते हैं मैं आपको थोड़ा क्वेश्चन लेकर समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल क्या बोलता है, आपने पीसी पे किया थर्टी टू हंड्रेड, एनसीआई इतना है, नेट असेट है आपके थ्री थाउजेंड, तो गुड्डू कितना है आपका एट हंड्रेड आ गया गुड्डू, ठीक है। फिर बोलता है at the end of next financial year carrying amount is reduced to twenty seven hundred, तो आपके अदर असेट की वैल्यू हो गई ट्वेंटी सेवन हंड्रेड और आपका गुड्डू कितना है eight hundred, but this represents only eighty percent because ये पार्शियल गुडविल है, एट्टी परसेंट का गुड्डू इतना है, ठीक है।
टोटल कितना हो गया आपका 3500। देख लो मैं कैसे कर रहा हूं, ठीक है। एक कैरिंग अमाउंट हो गई। अब आपको करना पड़ता है add gross up notional goodwill. तो 80% का गुड्डू 800 है, तो रिमेनिंग 20% कितना, तो आप बोलोगे 200, तो आपका हो गया ये 1000, ये आपका हो गया 2700, टोटल हो गया 3700, समझे। और आपको रिकवरेबल दिया हुआ रहेगा। पहले केस में कितना है, 2000 है, 2000, तो इंपेयरमेंट लॉस आपका कितना आ जाएगा, 1700 का इंपेयरमेंट लॉस आ जाएगा, बराबर। अब जब आपको इंपेयरमेंट लॉस 1700 का आया तो इसमें पहले आप एलोकेट करोगे 1000 था ना गुडविल, तो 1000 गुड्डू में जाएगा और 700 आएगा अदर असेट के अंदर। लेकिन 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 आउट ऑफ दिस 1000 एनसीआई का 20% नोशनल था ना, ये नोशनल गुडविल था ना, तो इतना आप लॉस भी बुक नहीं करोगे। लेकिन जो 80% था पेरेंट का 800, ये नोशनल नहीं था, तो ये आप लॉस बुक करोगे। ऐसा निकालना होता है, सिंपल। आई होप सबको समझ में आया। अब इसमें केस बी भी है, अगर रिकवरेबल 2800 होता तो क्या होता, तो मैं इसको भी सॉल्व करता हूं फटाफट से। अगर रिकवरेबल आपका 2800 होता तो उस केस में क्या होता, देखो ग्रॉस अप तो सेम रहता, सिर्फ फर्क ये होता it would have been 2800, तो इंपेयरमेंट लॉस कितना आता, आप, आपका इंपेयरमेंट लॉस 900 आता। तो सारे का सारा आप गुडविल में एलोकेट करते, गुडविल हमेशा टोटल देखना है इस केस में, ठीक है। तो गुडविल में पूरा का पूरा एलोकेट हो जाता उस केस में। तो अगर मैं मिटाऊं इसको अच्छे से वापस करूं सॉल्व, तो इंपेयरमेंट लॉस आपका आता 900, पूरा का पूरा गुडविल ही सफिशिएंट है 900। लेकिन इसमें से 20% जो एनसीआई का है वो नोशनल होता है, दैट इज 180 इज नोशनल। इतना आप लॉस नहीं बुक करोगे, आप सिर्फ जो 80% है दैट इज 720, इतना ही आप लॉस बुक करोगे। ये कंसेप्ट है। ऑफकोर्स ये मैंने आपको सिर्फ रिवाइज करवाया है, ठीक है, डिटेल में मैंने आपको क्लास में समझाया था, वो ध्यान रखना, ठीक है। क्लियर है क्या वाला पार्ट? बट मैंने फिर भी आपको अच्छे तरीके से सॉल्व करके बता दिया है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। देखो 720 बुक करेंगे सेकंड वाले केस में सिर्फ, अगर आपको दिखता है तो। चलो आगे बढ़ जाए, यस। फिर आता है अपना अगला question, that is going to be yes ये वाला इलस्ट्रेशन नंबर 21। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, क्योंकि इसमें एक नहीं दो इंडेक्स कवर होता है, 103 भी कवर हो रहा है और 36 भी कवर हो रहा है। अब वो क्या बोलते हैं सुन लो। सबसे पहले आपको इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि हमने किसी का 80% एक्वायर किया, और ये डिटेल्स है कि हमने 8 लाख शेयर्स वगैरह एक्वायर किए, two by three, two by five के रेशियो में हमने शेयर इशू किए, हर एक शेयर का वैल्यू इतना है, है ना, और फिर इतना फीस इनकर के काम का नहीं होता है, आईएनए का वैल्यू आपको दिया हुआ है। ये सबसे क्या मिलेगा पता है, अपन 103 में 6 स्टेप्स फॉलो करते हैं, तो जो स्टेप नंबर 6 होता है उससे अपने को गुडविल मिलता है, PC plus NCI minus INA.
इससे आपको गुडविल मिलता है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको गुडविल निकालने के लिए काम आएगी, वो निकाल लेना। फिर क्या बोलता है, जो भी गुडविल मिलेगा वो तीन सीजीयू में एलोकेबल है, और एलोकेबल है या नहीं है तो बोलता है in the ratio of two is to two is to one allocable है। जब गुडविल मिलने के बाद वो एलोकेबल है तो क्या मैं सीजीयू का इंपेयरमेंट टेस्टिंग दो स्टेजेस में करूँ या सिंगल स्टेज में कर सकता हूँ? That is my question to you. क्या मुझे सीजीयू का टेस्टिंग दो स्टेज में करना पड़ेगा क्या, कि without goodwill with goodwill? The answer is no. अरे जब वो एलोकेबल होता है तो अपन सीजीयू का इंपेयरमेंट टेस्टिंग एक ही बार करेंगे एलोकेट करने के बाद। तो अगर आप देखोगे तो इसका जवाब मुझे किस तरीके से मिलता है, देखता हूँ रुको, मेरे पास इसका सोल्यूशन भी है। इलस्ट्रेशन नंबर 21 है ना, ये देखो गुडविल मेरे को टू लाख सिक्सटी आता है, सीजीयू ए बी सी में two is two is to one इतना इतना एलोकेबल है, तो ये सीजीयू ए है कैरिंग अमाउंट, उसका गुडविल इतना, कैरिंग अमाउंट इतना, रिकवरेबल इतना, कोई लॉस नहीं है। सीजीयू बी में अदर असेट गुडविल इतना एलोकेबल है, जो भी लॉस आएगा पहले गुडविल में। सीजीयू सी में अदर असेट से गुडविल है, जो भी लॉस आएगा पहले गुडविल में, बचा हुआ लॉस अदर असेट्स के अंदर। ऐसा तुम समझ रहे हो क्या? अच्छा लास्ट में जाके ये भी पूछा था कि एनसीआई में कितना लॉस एलोकेट करना है, तो सिंपल है, जितना भी टोटल लॉस रहेगा ना, टोटल लॉस वाज 106, उसका 20% जितना स्टेक एनसीआई का उतना एनसीआई में डाल देना, बस वो लाइन लिख के आनी पड़ती है आपको, दैट्स इट। क्लियर है वाला पार्ट? क्लियर है क्या यहाँ तक? यस, चलो ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन था ये। उसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे, that is illustration number 23। Again a good question, क्या बोलता है सुन लो। अपने पास तीन सीजीयू है, ए बी सी, और बोलता है दो कॉर्पोरेट असेट थे अपने पास, और इस क्वेश्चन की खास बात पता है क्या है? बोलते हैं फर्स्ट कॉर्पोरेट असेट एलोकेबल है on pro rata basis, but second corporate asset allocable नहीं है, तो इसकी वजह से इंपेयरमेंट टेस्टिंग दो स्टेज में करना पड़ता है। अब एक्स कैसे एलोकेबल है? बोलते हैं प्रो रेटा बेसिस में एलोकेबल है। Now what is the meaning of pro rata basis? Normally हम बोलते हैं कि कैरिंग अमाउंट के रेशियो में एलोकेट कर दो, लेकिन आपको याद है इस केस में कैरिंग अमाउंट के रेशियो में एलोकेट नहीं किया था, कैरिंग अमाउंट और यूजफुल लाइफ इनका वेट्स लेकर जो भी रेशियो आया उस बेसिस पर अपन एलोकेट किया था। Do you remember this point क्या? यस। तो कैरिंग अमाउंट और यूजफुल लाइफ इन दोनों के रेशियो में अपन इसको एलोकेट किया था, बराबर। तो मैंने 600 को तीनों सीजीयू में इस रेशियो में एलोकेट किया था, ठीक है, ध्यान रखना। तो आपको दिखाता हूं मैं कैसे किया था। देखो, तो मैंने कैरिंग अमाउंट को एलोकेट किया तीनों सीजीयू में इस रेशियो में, तो स्टेज दो स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग होगा बिकॉज वाई एलोकेबल नहीं है ना। तो पहले मैंने तीनों सीजीयू का इंपेयरमेंट टेस्टिंग किया एक्स को एलोकेट करने के बाद, लेकिन वाई को एलोकेट नहीं किया मैंने, ठीक है। तो एक्स को एलोकेट किया, अच्छा, तो पहले वाले में कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं आया, सेकंड वाले में जो भी लॉस आएगा ये गुडविल नहीं है, तो सारा लॉस इसमें मत एलोकेट कर देना, दोनों में एलोकेट करना in the ratio of carrying amount, ठीक है। अच्छा, सेम अप्लाइज टू सी, दोनों में एलोकेट करना in the ratio of carrying amount. फिर स्टेज टू में टेस्टिंग करोगे, इसमें आप ए बी सी तीनों कंबाइन करोगे और कॉर्पोरेट असेट वाई को भी ऐड कर दोगे। तो ए बी सी तीनों को ऐड किया और वाई को ऐड कर दिया। ए बी सी का रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट लिखना है इधर, ठीक है, आफ्टर इंपेयरमेंट लॉस वाला। अब रिकवरेबल टोटल दिया हुआ है 3200, कोई भी इंपेयरमेंट लॉस यहाँ नहीं आता है। बट अगर आता भी बाय चांस अगर आ जाता तो सिर्फ लॉस वाई में एलोकेट होता। क्यों? क्योंकि ये तीनों में तो इंपेयरमेंट ऑलरेडी हो चुका ना ऊपर, ध्यान रखना। बट उतना इतना एक्शन आपको टेस्ट किया नहीं है, समझ लो तुम, उतना डीप में आपको टेस्ट नहीं करता है वो। चलो एनीवेज, तो ये हो गया अपना क्वेश्चन नंबर 23। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 24, अगेन ये आपका वही वाला क्वेश्चन है, ग्रॉसअप वाला, ग्रॉसअप वाला। तो फटाफट से मैं इसको भी आपको डिस्कस करवा देता हूँ, क्या बोलता है सुन लेना। वो बोलता है अपन ने पीसी पे किया इतना, आईएनए हो गए इतने, 80% के लिए इतना पीसी पे किया है ना। तो आप जब पीसी 80% है तो अपने को एनसीआई भी लेना पड़ता है, है ना, 20%, और एनसीआई पीएसएनए पे है, बोला हुआ है पीएसएनए पे, तो पीएसएनए मतलब आईएनए का 20%, दैट इज कितना आएगा, तो ये 2100, ये 300, कैसे 1500 का 20% तो 300 आएगा, माइनस आईएनए, तो आपका कितना आएगा वो, आईएनए 1500 है, तो गुड्डू आपका आएगा 900 मेरे हिसाब से। अब वो बोलता है the goodwill of 500 related to synergies have been allocated to other CGUs, तो ये इसमें से 500 जाएगा अदर सीजीयू में, तो एग्जिस्टिंग सीजीयू में कितना जाएगा, एग्जिस्टिंग सीजीयू में जाएगा सिर्फ और सिर्फ 400 एग्जिस्टिंग सीजीयू में, ठीक है। अब वो बोलता है आपके सीजीयू का the coverable amount of CGU is 1000, the carrying amount excluding goodwill is 1350। अब सुन लो, कैरिंग अमाउंट 1350, बाकी एसेट का गुडविल सिर्फ और सिर्फ आएगा आपका 400, लेकिन this is for 80%। Again क्या करना पड़ेगा आपको, इसको ग्रॉस अप करना पड़ेगा, नोशनल गुडविल ऐड करना पड़ेगा। तो कितना ऐड करोगे, 20% के लिए कितना रहेगा 100, तो ये हो जाएगा 500, ये हो जाएगा 1350, टोटल हो जाएगा 1850। रिकवरेबल दिया हुआ है आपका 1000, गुडविल लॉस कितना 850 का इंपेयरमेंट लॉस। अब एलोकेट कैसे करोगे, इंपेयरमेंट लॉस 850 का, जितना गुडविल है, टोटल गुडविल वाज 500, तो 500 गुडविल में जाएगा और 350 अदर असेट में जाएगा, ठीक है। जितना भी गुडविल में गया उसमें 20% एनसीआई का था, दैट इज 100, या बुक नहीं करोगे, सिर्फ 400 का आप गुडविल, 400 का जो लॉस है वो आप क्या करोगे, बुक करोगे। सिंपल, मेरे ख्याल से आपको समझ गया। ये सेम चीज तो अपन ऊपर करी थी, ठीक है, ध्यान रखना। सिर्फ इसमें फर्क क्या था, टोटल गुडविल इतना आया, उसमें से 500 फॉर अदर सीजीयू, तो ओनली 400 फॉर एग्जिस्टिंग सीजीयू, ध्यान रखना। खत्म हो गई कहानी इसकी, आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है अपना एक और अच्छा क्वेश्चन, दैट इज, हाँ फिर तो क्या शानदार क्वेश्चन आता है भाई साहब। फिर तो आता है इलस्ट्रेशन नंबर 32। ये तो बहुत ही मतलब एकदम मजेदार क्वेश्चन है ये वाला तो, है ना। क्या बोलता है सुन लो ये वाला क्वेश्चन। वो बोलता है एलिया लिमिटेड, इसके पास है ना, ये एक्चुअली ना पिछले क्वेश्चन में आ चुका, ये इसमें पिछले एग्जाम में आ चुका, तो ज्यादा डिटेल में बात नहीं करते क्योंकि चांस कम है इसके आने के, बट थोड़ा सा एक बार फिर भी बात कर लेते हैं। सुन लो क्या बोलता है, मैं ऊपर ऊपर सबको बैकग्राउंड देता है इसका, पूरा क्वेश्चन मत पढ़ो, आपको समझाता हूँ मैं क्या है इसके अंदर। बोलता है मशीन ए है जिसका इंडिविजुअल टेस्ट करेंगे, मशीन बी है जिसका अकेले का टेस्ट पॉसिबल नहीं है, इसको आपको सीजीयू में लेना पड़ेगा। बट वो बोलता है सीजीयू के पर्पस के लिए आप ए को दोबारा लोगे, बी को भी लोगे और इन्वेंट्री और गुडविल भी है इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना, वो क्वेश्चन में बोला गया है। तो सर ए का तो टेस्टिंग दो बार हो रहा है, हाँ पॉसिबल है, लेकिन ए का जब आप अकेले टेस्ट करके आ रहे हो तो सीजीयू में अगर कोई भी लॉस आएगा तो ए में एलोकेट मत करना। क्यों? क्योंकि ए का तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग ऑलरेडी हो चुका है, ये ध्यान रखना। तो वैसे ही हमने पहले ए का टेस्ट किया, तो ए का टेस्ट करने के बाद हमको इतना लॉस आता है और आपकी रिवाइज कैरिंग अमाउंट ये मिल जाती है, ठीक है। अपने को इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है रिकवरेबल अमाउंट वगैरह सबका। इसमें एक मिस्टेक पता है क्या करते हो, इसमें ए के लिए आपको रेसिडुअल वैल्यू भी दी गई है, तो डेप्ट निकालते समय, ये निकालते समय आप ये कंसिडर करना भूल जाते हो, तो वो मत करना। उसके अलावा जब वैल्यू इन यूज निकाल रहे हो तो लास्ट के कैश फ्लो में स्क्रैप वैल्यू ऐड करना मत भूलना, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। चलो ठीक है, ये अपन कर लेंगे। तो अपन ने पहले ए का इंडिविजुअल टेस्टिंग करा, फिर अपन करेंगे सीजीयू का टेस्टिंग। सीजीयू में ए भी है, बी भी है, इन्वेंट्री भी है, गुडविल भी है। तो कैरिंग अमाउंट जब लिखोगे तो ए का आप रिवाइज वाला कैरिंग अमाउंट लिखना, आफ्टर इंपेयरमेंट लॉस वाला 489650 वाला, ये लिखा। बी का अपन ढूंढ के लिखते हैं, इन्वेंट्री गुडविल का गिवन होता है, रिकवरेबल अमाउंट ये दिया हुआ होता है, लॉस आता है। अब लॉस किस में एलोकेट होएगा, सबसे पहले गुडविल में जाएगा, उसके अलावा इन्वेंट्री में जा नहीं सकता because out of scope of 36 है। ए का टेस्टिंग हो चुका तो इसमें भी एलोकेट नहीं कर सकते, बचा कौन, सिर्फ और सिर्फ बी, तो गुडविल में बेयर करेंगे, बाकी बचा हुआ बी में जाएगा, ध्यान रखना। ये first part of the question था, सिंपल है। फिर आता है second part of the question. Second part में क्या बोलता है, आपको निकालना है डेप्रिसिएशन उसके बाद का। तो मशीन ए और मशीन बी का आपको रिवाइज कैरिंग अमाउंट मिला रहेगा, है ना, तो आप एक साल का निकालोगे प्रोस्पेक्टिव डेप्रिसिएशन, तो आपको मिलेगा एक साल के बाद का कैरिंग अमाउंट। फिर पार्ट सी में पता है क्या करना था, रिवर्सल करना था। तो रिवर्सल भी पहले आप मशीन ए के असर का करोगे, फिर आप सीजीयू में करोगे। तो ए का रिवर्सल कैसे करेंगे, कैरिंग अमाउंट अपने पास यहां से मिल जाएगी, रिकवरेबल अमाउंट क्वेश्चन में दी हुई है, तो एक्चुअल रिवर्सल इतना, फिर आपको निकालना है मैक्सिमम रिवर्सल। ये कैसे निकालेंगे मैक्स रिवर्सल, अगर ए के जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो कैरिंग अमाउंट क्या होती और आज कैरिंग अमाउंट क्या है, दोनों का डिफरेंस, ये मिलेगा मैक्सिमम रिवर्सल। खत्म कहानी, ए का रिवर्सल ऐसे हो जाएगा। उसके बाद सीजीयू में रिवर्सल चेक करोगे तो सीजीयू में कैसे करोगे, ए बी इन्वेंट्री गुडविल सब लिखोगे। ए का ये जो रिवाइज वाला वैल्यू है वो लिखना, ए का और कोई रिवर्सल मत करना क्योंकि ए का रिवर्सल हो चुका, ये सिर्फ सीजीयू में है इसलिए लिख दिया। बी का ये वाला कैरिंग अमाउंट लिखोगे 266014, इन्वेंट्री 2 लाख का 2 लाख रहेगा, गुडविल आप लिखोगे नहीं बिकॉज राइट ऑफ हो चुका। रिकवरेबल अमाउंट कैसे निकालेंगे पता है क्या आपको, क्वेश्चन में कंबाइंड ए और बी का वैल्यू दिया हुआ रहेगा, उसमें इन्वेंट्री का वैल्यू ऐड कर देना, तो आपको टोटल रिकवरेबल अमाउंट मिल जाएगा नाइन लाख सिक्सटी। क्वेश्चन में एक इलेवन लाख का वैल्यू भी दिया हुआ है बट वो इग्नोर करना है आपको एज पर आईसी है, ठीक है, ध्यान रखना। तो एक्चुअल रिवर्सल दिख रहा है आपको इतने का, फिर आपको निकालना maximum reversal for CGU. Simple है, एक तो निकालो carrying amount of CGU if no impairment. अगर जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो सीजीयू की कैरिंग अमाउंट क्या होती? सीजीयू में चार चीजें, ए बी इन्वेंट्री गुडविल। तो ए का तो वैल्यू अपने को मिल गया, अपन ऊपर ही निकाला था, अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो ए की वैल्यू क्या होती, फोर लाख थर्टी, बराबर। बी, अगर बी के जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो बी को आप फोर इयर्स डिप्रिशिएट करते, ये वैल्यू होती। इन्वेंट्री दो लाख की होता, गुडविल लेना मत, क्यों? क्योंकि सीजीयू में गुडविल पे रिवर्सल नहीं चाहिए तो गुडविल लेंगे ही नहीं। और कैरिंग अमाउंट एक्चुअल में कितनी आफ्टर इंपेयरमेंट, तो आफ्टर इंपेयरमेंट वैल्यू कितनी है, eight nine six zero one four, ये वैल्यू है। तो इससे आपको मिलेगा मैक्सिमम रिवर्सल, है ना। तो एक्चुअल या मैक्सिमम which ever is lower. अभी जो रिवर्सल है, खास बात ये, ये रिवर्सल हम किसमें एलोकेट करेंगे? गुडविल में नहीं कर सकते, इन्वेंट्री आउट ऑफ स्कोप है, ए में पहले रिवर्सल कर चुके तो अब नहीं कर सकते, तो बचा कौन, बी। तो ये पूरा रिवर्सल सिर्फ और सिर्फ बी में एलोकेट रहेगा, दैट्स इट। ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में आया था भाई साहब, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन था आठ मार्क के लिए, तो जिसने भी इसको पहले अटेम्प्ट किया रहेगा वो फिर ये लेक्चर वापस देख रहा होगा। <laughs> मजाक कर रहा हूँ भाई, सीरियस मत हो जाना, ठीक है। चलो एनीवेज, तो ऐसे क्वेश्चन जब तुमको दिख जाए, दिख जाए कि ऐसा कोई बड़ा क्वेश्चन आया है, तो क्या करने का, छोड़ने का नहीं उसको येड़ी की तरह, लास्ट पर अटेम्प्ट करने का, ताकि बेसिक बेसिक वाला पार्ट भी करोगे तो भी काम बन जाएगा आपका, ठीक है। हंसो मत तुम लोग, ठीक है। <laughs> हाँ चलो, तो मालूम पड़ा भड़क गए तुम लोग, बोलते हैं आकाश कौन बहुत जबान चल रही है आजकल तेरी कैची की तरह, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ भाई, भड़को मत तुम लोग, हाँ इतना भी सच नहीं बोलना था। एनीवेज आ जाओ आगे बढ़ते, इलस्ट्रेशन नंबर थर्टी थ्री। <laughs> पता नहीं सर रिलेटेबल लगा लेकिन, अरे ठीक है ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। <laughs> इलस्ट्रेशन नंबर थर्टी थ्री क्या बोलता है सुन लो, इसमें क्या निकालना है, इसमें आपको वैल्यू इन यूज निकालनी है। तो नॉर्मली वैल्यू इन यूज के कैश फ्लोज दिए हुए रहते हैं, यहाँ नहीं दिया हुआ है, यहाँ आपको कंसिडर करना है। तो कैश इनफ्लोज दिया हुआ रहेगा, कैश आउटफ्लोज दिया हुआ रहेगा, तो इनफ्लोज माइनस आउटफ्लोज करोगे तो हर साल के आपको कैश फ्लोज मिलेंगे, और डिस्काउंट फैक्टर से आपको उसको मल्टीप्लाई करना तो आपको प्रेजेंट वैल्यू मिल जाएगा। सर कैसे करना है देख लो, आपको है ना बोला है फ्यूचर फाइव ईयर्स का बजट दे रहे हैं आपको, तो हर साल आपको है ना ये बोला हुआ है कि कितने यूनिट्स बेचोगे, सेलिंग प्राइस क्या होगी, कॉस्ट प्राइस क्या होगी, है ना, फिर एक साल में आप मेंटेनेंस वाला खर्चा इंकर करने वाले हो, फिर रेसिडुअल वैल्यू आपको दिया हुआ है, तो ये सब करके आपको वो निकालना। तो देखो कैसे करना है, फॉर्मेट देख लो, पांच कॉलम बनाओ, सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, वो बोला हुआ है हर साल कितने से बढ़ेगा तो वो ले लेना, नंबर ऑफ यूनिट्स बताया हुआ हर साल कितने से बढ़ेगा, तो ये इंटू ये मिलेगा total cash inflows, selling price है ना ये। उसके बाद आपको दिया हुआ है कॉस्ट पर यूनिट, तो यूनिट्स इंटू कॉस्ट मिलेगा कैश आउटफ्लोस, बराबर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको दिया हुआ मेंटेनेंस कॉस्ट, वो किसी एक साल में इंकर होता है और बोला हुआ है इस साल इंकर हो रहा है, तो इस साल के आउटफ्लो में माइनस कर देना उसको। उसके अलावा रेसिडुअल वैल्यू लास्ट ईयर में मिलेगा आपको, लास्ट ईयर वाले में ऐड कर देना। तो नेट कैश फ्लोज आपके क्या रहेंगे, जितना भी इनफ्लोज है माइनस आउटफ्लोज और ऐड ये वाला इनफ्लो, तो नेट कैश फ्लोज आपको मिलेगा। एट परसेंट के फैक्टर से उसको मल्टीप्लाई कर देना तो आपको मिलेगा प्रेजेंट वैल्यू, खत्म कहानी, टोटल मिला के मिलेगा value in use. Is this clear to everyone? Yes.
चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 33, करके जाना भाई, वो कभी भी आ सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। फिर 34 इज सिंपल, मैंने एलडीआर बोला हुआ लेकिन बहुत सिंपल है ये वाला, क्यों? इसमें वही आपको वैल्यू इन यूज निकालनी है, है ना, और वैल्यू इन यूज निकालने के बाद आपको बस वो इंपेयरमेंट टेस्टिंग वगैरह करना है। तो आप देखोगे तो बहुत सिंपल है, कैरिंग अमाउंट है, रिकवरेबल अमाउंट है, वो रिकवरेबल अमाउंट निकालना पड़ेगा, value in use F L status whichever is higher, तो आपको इंपेयरमेंट लॉस आएगा। अब इंपेयरमेंट लॉस कहाँ जाएगा, तो क्वेश्चन में बोला गया था कि पहले आपके पास 36,000 का सरप्लस में बैलेंस पड़ा है, तो टू द एक्सटेंट ऑफ 36,000 जाएगा ओसीआई में बैलेंस प्रॉफिट एंड लॉस में। बहुत सिंपल है, इतना कुछ है नहीं इसके अंदर, तो कर सकते हो आप वो वाला पार्ट। आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद लेट मी सी और कौन सा इंपॉर्टेंट है। हाँ, question number 2 is very important, let me see और कुछ है इसके आगे। हाँ, एक क्वेश्चन नंबर 2 शानदार क्वेश्चन है, ठीक है, क्या बोलता है देख लो। सबसे पहले आपको इसके अंदर वापस से, अच्छा ये ग्रॉसअप वाला कंसेप्ट कब आता है सर, देखो मैं आपको हिंट देता हूँ। ये जो एनसीआई ग्रॉसअप वाला कंसेप्ट है ना, ये तब आएगा जब एनसीआई पीएसएनए पे है। एकदम सिंपल सी बात याद रखना, ठीक है। यहां वापस से क्या करना है, यहां वापस से आपको गुडविल वगैरह निकालना पड़ेगा। तो बोलता है 80% के लिए आपने इतना पीसी पे किया है, है ना, और आईएनए वगैरह दिया हुआ रहेगा आपको कि आपके आईएनए है ये रहे 200 मिलियन, ठीक है, नेट असेट 200 मिलियन है, तो आपका पीसी इज 190। एनसीआई ऐड करोगे 20% के लिए पीएसएनए के हिसाब से कितना आएगा 40, माइनस करोगे आईएनए 200, तो आपको गुडविल आएगा 30 का, 30 का गुडविल आ गया। अब इस क्वेश्चन में खास बात यह कि गुडविल एलोकेबल नहीं है तीनों सीजीयू में, तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग आपको एक नहीं दो बार करना पड़ेगा। देखो क्या बोलते हैं, it was not possible to meaningfully allocate the goodwill to individual CGU. तो आप पहले दो बार टेस्टिंग करोगे, एक तीनों सीजीयू का विदाउट गुडविल, और फिर आप तीनों सीजीयू का कैरिंग अमाउंट ऐड करोगे और गुडविल का कैरिंग अमाउंट लिखोगे, तो दो स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग हो जाएगा, बराबर। देख लो कैसे होएगा, सुन लो। जैसे मैं स्टेज 1 में तो मैं सीजीयू टेस्ट करूंगा इंडिविजुअली, देखा आपको, चलो दिखाऊं क्या इसका सोल्यूशन, देखना चाहते हो? चलो दिखा देता हूं आपको, रुको दिखाऊंगा तो बेटर समझेगा ना। यस, 36 का ये रहा क्वेश्चन नंबर 2। देखो गुडविल 30 का आया था अपने को भी, है ना, और वो बोलता है गुडविल एलोकेबल नहीं है तो इंडिविजुअल सीजीयूज। तो पहले सीजीयू ए का टेस्टिंग, सीजीयू बी का testing without goodwill, CGU C का विदाउट गुडविल, ठीक है, टेस्ट करा। उसके बाद स्टेज 2 में 1 2 3 तीनों का लेंगे कैरिंग अमाउंट, इसमें गुडविल ऐड करोगे। अब क्योंकि गुडविल पार्शियल है तो 80% के लिए तो पहले ग्रॉसअप करना पड़ेगा, तो नोशनल गुडविल ऐड करोगे तो 80% का 30 है तो इसका कितना रहेगा 7.5, 37.5 आपका हो जाएगा। तो C G U 1 2 3 इसका रिवाइज करेंगे और ऊपर से लिख देना स्टेज 1 से, और ये लिख देना टोटल आएगा आपका इतना, रिकवरेबल दिया हुआ है 3,50,000। इंपेयरमेंट लॉस कितना आया 23.5, गुडविल सफिशिएंट है अपने पास, बट 80% पेरेंट का ये आप बुक करोगे, जो 20% एनसीआई का ये गुडविल ही नोशनल था तो इसका लॉस भी नोशनल है, बुक नहीं करना है इसको, सिंपल इस तरीके से आपको करना है। एक बात ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ग्रॉसअप वाले में कोई है तो ये वाला है, कभी भी आ सकता है, है ना। ग्रॉस मेरे को लगता है टू बी वेरी ऑनेस्ट जो 36 है इंडिया 36, इसमें जो ग्रॉसअप वाला कंसेप्ट है, जो मैंने आपको तीन चार क्वेश्चन करा ना ग्रॉसअप के, मेरे सारे क्वेश्चन करा ग्रॉसअप के आपको, ठीक है। ग्रॉसअप के जितने क्वेश्चन मैंने बताए चुपचाप करके चले जाना। एग्जाम को पौने दो बजे प्रकट हो सकता है भाई साहब, ठीक है। पूरा फील देता है ये वाला कंसेप्ट मेरे को, पूरा फील, मतलब एकदम है ना, तुम याद करोगे देखना कि ये आकाश कंदोई ने बोला था ग्रॉसअप आएगा, प्रकट हो जाएगा, पहले बता रहा हूं। और इसलिए मैंने ग्रॉसअप के हर क्वेश्चन को करवाया है, तो ग्रॉसअप तो करके चले जाना, ठीक है। मतलब समझ रहे हो तुम, समझ रहे हो तुम, तीन क्वेश्चन जो जितने भी क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन, हाँ निकल लेना भाई। मतलब पौने दो बजे तुम देखोगे ग्रॉसअप और तुम याद करोगे, अरे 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 आकाश कंदोई याद आ गया मेरे को, तो देख लेना तुम। हाँ चलो, तो इसी के साथ सुन लो, इसी के साथ ये शानदार इंडेस को भी अपन ने क्या कर दिया है, इसको भी अपन ने बेहतरीन तरीके से सर कर दिया है। अरे सर से मरे चुनी, अरे सर से, अरे सर से मरे चुनरी जाए जाए जाए, ए मजनू चल फटाफट जाए जाए कर सरक सरक सरक, ए मजनू सरक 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 कर, चल फटाफट सरक कर। तो मजनू ने कर दिया है इसको भी सरक सरक सरक। शानदार, मजा आ गया भाई साहब। पानी पी लो क्या? पी लो सर, पी लो। आहा मजा आ गया। बुलाओ क्या शेरा को। चलो ठीक है, शानदार। अब आगे बढ़े क्या? यस। अच्छा थर्टी सिक्स का भी है ना, तुमको चाहिए तो मुझे याद दिला देना आ, मेरे Telegram के कमेंट में किधर कि चाहिए तो ग्रॉसअप का जो सोल्यूशन है, ये ग्रॉसअप वाला जो सोल्यूशन है, मैं ये मैं डाल दूंगा ग्रॉसअप का सोल्यूशन Telegram पे। तो मैं लिख कर रखूंगा किधर, मुझे क्या क्या देना है आपको, मुझे आपको देना है इंड एस फोर्टी। चलो मैं लिख कर रखता हूँ ताकि मैं भूल ना जाऊँ ना, है ना। चलो आ जाओ, मुझे आपको इंड एस फोर्टी के बोर्ड नोट देने हैं, ठीक है। फोर्टी का दिया हुआ है शायद ना, मैंने नहीं दिया हुआ है क्या? चलो तो थर्टी सिक्स के मैं दे दूंगा आपको, नहीं, थर्टी सिक्स का दिया हुआ है, मैं थर्टी एट का दे दूंगा मैं आपको। उसके अलावा थर्टी सिक्स का जो ग्रॉसअप है वो दे दूंगा आपको। फोर्टी बाकी है क्या? तो फोर्टी, थर्टी एट और थर्टी सिक्स का ग्रॉसअप दे दूंगा मैं आपको। ये मैं Telegram पे डाल दूंगा, Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, ठीक है, तो वहां से देख लेना। चलो तो एक वन मिनट का ब्रीदर ले लो, वन मिनट का। वन मिनट के बाद मैं एक और इंडेक्स शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। अभी लंच ब्रेक मत लो, लंच ब्रेक एक बजे लूंगा मैं। अभी क्या लंच ब्रेक पे मैराथन में भी इतनी जल्दी जल्दी ब्रेक, माथा खराब है क्या तुम्हारा? चलो हाँ, एक मिनट का ब्रीदर ले लो, पानी वानी पी लो, थोड़ा शांत रह लो आराम से, ठीक है। ब्रेक ब्रेक कर दो, बताओ जिसने ब्रेक मांगा ना एग्जाम में पांच मार्क कट। अब मांगो ब्रेक। हाँ और क्या, ब्रेक मांग रहे हैं, चलो आए बड़े, तब तक मैं नोट खोल के रखता हूँ, ठीक है। अब नहीं मांगोगे तुम ब्रेक।
परफेक्ट है सर, क्लास का सब कुछ रिकॉल हो रहा है सुपर तरीके से, क्या बात है, वेरी गुड, शानदार, ये तो मोटिव है। चलो तुम लोग क्या टाइम पास कर रहे थे? हाँ थकते नहीं क्या तुम लोग टाइम पास कर करके फालतू बातें कर रहे? अब तो लाइक टारगेट तुमने पूरा नहीं किया, मैं अगला घंटे चालू करूंगा ना, लाइक टारगेट नहीं करूंगा तो पूरा। हाँ ये अच्छा आइडिया रे, जब तक लाइक नहीं करोगे, देखो 2000 का लाइक टारगेट था, तुमने किया ही नहीं है। हाँ <laughs> सब्सक्राइबर टारगेट रखना चाहिए मेरे को, जब तक तुम 1 मिलियन नहीं करोगे अगले घंटे चालू नहीं करूंगा। तुम बोलोगे मतलब सर आप पढ़ाओगे ही नहीं, छोड़ दो फिर। <laughs> कॉन्फिडेंस आ गया sir, thank you so much. Tension मत लो एग्जाम का, एग्जाम तुम्हारा बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है, तुमसे मेहनत करना अच्छे तरीके से, ठीक है। चलो कंटिन्यू करें अभी, लेट्स स्टार्ट। तो we are starting with new Ind AS, that is Ind AS 105, ठीक है। अपना कौन सा कौन सा हो चुका है? 16, 38, 40, 36, चार शानदार बड़े बड़े इंडेक्स आपने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब आ रहा अगला Ind AS, that is Ind AS 105, non current asset held for sale and discontinued operation, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला पार्ट है स्कोप। इसमें भी कौन से कौन से असेट कवर्ड है? नॉन करंट असेट कवर्ड है, वो भी कौन से वाले? 16, 38, 40 वाले, ठीक है। उसके बाद डेफिनेशन क्या बोलता है, हम 105 में कब आएंगे? जब आप कोई भी असेट को हेल्ड फॉर सेल के रखते हो, बेचने का सोच रहे हो, rather than using it, but बेचने का कितने दिन में सोच रहे हो? विद इन 12 मंथ्स बेचने का सोच रहे हो, तो आप 105 में आ जाना, ठीक है। तो वो यही बोलता है। उसके अलावा कभी कभी जहां जहां एक सिंगल असेट की बात हो रही है, वहां they also talk about disposal group. They also talk about what? They also talk about disposal group. Now what is the meaning of disposal group? It is nothing but a group of asset liability जिसको आप साथ में डिस्पोज करने का सोच रहे हो। या तो आप एक सिंगल असेट को डिस्पोज करने का सोचते हो, या फिर आप ग्रुप ऑफ असेट लायबिलिटी साथ में डिस्पोज करने का सोचते हो, बराबर। तो जितने भी concept I will discuss for non current asset held for sale, उतने I will also discuss for disposal group, ध्यान रखना है इस बात का। चलो आगे बात करते हैं। उसके बाद classification of non current asset as held for sale. आप किसी भी असेट को 105 में कब लाओगे? जब वो दो कंडीशन मीट करेगा। सबसे पहला, it must be available for immediate sale, second, sale must be highly probable. अब इमीडिएट सेल के लिए कब रेडी होता है? जब वो अगर कोई बायर आएगा तो क्या आप उसको तुरंत बेच सकते हो क्या? If the answer is yes, then it is ready for immediate sale. तो उसमें कोई क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है कि अगर कुछ यूजुअल एंड कस्टमरी काम बाकी है, जैसे पेपर वर्क, लीगल वर्क वगैरह, चलेगा, कोई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 105 में जा सकते हो। लेकिन अगर कोई रिनोवेशन रिफर्बिशमेंट बाकी है तो आप 105 में तब तक नहीं जा पाओगे जब तक रिनोवेशन कंप्लीट ना हो जाए, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद sale must be highly probable कहता है। अब सेल हाईली प्रोबेबल कब होगी? जब वो पांच कंडीशन मीट करेगा। आपको याद है मैंने क्लास में ना शादी का एग्जांपल लिया था, किसी की कोई शादी पे अपना प्रोफाइल बनाएगा तो है ना उसकी शादी होना प्रोबेबल कब है? सबसे पहले जब वो कमिटेड होगा तब। Second, an active program to trace a buyer must be initiated, दुल्हन को बताना पड़ेगा दूल्हा आ रहा है। उसके बाद marketed at a price close to its fair value, है ना, औकात वाली वो रिलेशनशिप में ढूंढना कोई। उसके अलावा expected to be completed within one year, expectation होना चाहिए कि बारह महीने के अंदर इसकी शादी हो जाएगी। और आखिर में बोलता है विड्रॉवल मस्ट बी अनलाइकली। तो जब ये पांच कंडीशन मीट करेगा तभी हम कहेंगे सेल इज हाईली प्रोबेबल। तो अगर बिकने के लिए रेडी है इमीडिएटली और सेल प्रोबेबल है तो आप क्या करोगे, 105 में आ जाना, ठीक है, सिंपल। उसके बाद दिया हुआ कुछ other important points. Other important में जो काम की बातें उतनी करता हूं, ठीक है। सबसे पहले काम की बात है ये, asset acquired with a view of subsequent disposal. अगर आपने नया नया असेट खरीदा है बेचने के लिए तो स्टैंडर्ड आपको थ्री मंथ्स का ग्रेस पीरियड देता है। सर ये ग्रेस पीरियड क्यों? कभी कभी क्या होता है जब नया असेट खरीदते हो बेचने के लिए बट वो डे वन पे कुछ रिनोवेशन वगैरह बाकी है, तो नॉर्मली हम क्या बोलते हैं कि रिनोवेशन करने के बाद जाएंगे 105 में। लेकिन अगर कोई नया असेट खरीदते हो बेचने के लिए तो अगर आपको लगता है कि डे वन पे 105 मीट नहीं कर रहा है लेकिन तीन महीने के अंदर मीट कर जाएगा, तो आप डे वन से 105 बोल देना। ये सिर्फ और सिर्फ new asset which is acquired for 105 उसमें एप्लीकेबल है। उसके अलावा ये वाला सिक्स्थ वाला point is important, non current asset to be abandoned. अगर कोई असेट को आप बेचने का नहीं सोच रहे हो, आपने उसको डंप कर दिया, आपने उसको यूज करना बंद कर दिया लेकिन बेचने का नहीं सोच रहे हो, उसको बोलते हैं asset abandoned. Abandoned asset held for sale नहीं होता है, बराबर। जब सपोज मैंने ना, मेरे पास एक फोन था, मैंने उसको यूज करना बंद कर दिया, बेच नहीं रहा हूं, सिर्फ यूज करना बंद कर दिया मैंने उसको, तो उसको बोलते हैं अबेंडेंड असेट। अबेंडेंड असेट कभी 105 का असेट नहीं होता, ध्यान रखना, ठीक है, खत्म कहानी। ये क्रिटिकल था। इसके अलावा उसके अलावा जब आप 105 में आ जाओगे तो आप मेजरमेंट कैसे करोगे? तो बोलता है you will measure at lower of carrying amount या F E L C T S, ठीक है। तो सपोज कैरिंग अमाउंट आपका 100 है, F E L C T S 90 है, तो आपको मेजर किस पे करना पड़ेगा, 90 पे मेजर करना पड़ेगा, तो आपको 10 रुपीज का लॉस बुक करना पड़ेगा। इस लॉस को भी उन लोग इंपेयरमेंट लॉस ही कहते हैं, बस फर्क इतना है ये 105 का इंपेयरमेंट लॉस होता है, है ना, ये 105 का इंपेयरमेंट लॉस होता है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। उसके अलावा कुछ other points related to measurement. सबसे पहला, अगर आप कभी भी नया असेट खरीदते हो बेचने के लिए तो नॉर्मली हम नए असेट को कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं, बट अगर नया असेट खरीदा है बेचने के लिए तो कॉस्ट या F E L C T whichever is lower पे रिकॉर्ड करना। उसके अलावा अगर कोई भी बिजनेस कॉम्बिनेशन में 105 का असेट एक्वायर करने वाले हो तो आप फेयर वैल्यू नहीं F E L C T S पर उसको रिकॉर्ड करना। और उसके अलावा एक बार 105 में आ गए तो डेप्रिसिएशन करना बंद, डेप्रिसिएशन सीजेस, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा रिकग्निशन ऑफ इंपेयरमेंट लॉस, जैसे मैंने बताया कि जब आपका कैरिंग अमाउंट 100 है और फेयर वैल्यू 90 है तो आप 10 रुपीज से डाउनग्रेड करोगे, इस डाउनफॉल को भी इंपेयरमेंट लॉस ही कहते हैं, तो इस इंपेयरमेंट लॉस को आप बुक करोगे। और यहां भी रिवर्सल परमिटेड है। सर रिवर्सल कैसे निकालेंगे? 36 में आपने सीखा था ना, वैसे ही सेम है, है ना। उसके अलावा same applies to disposal group. Disposal group में भी सपोज ग्रुप में बहुत सारा असेट है, पीपीई है, इनटेंजिबल है, ट्रेड रिसीवेबल है, इन्वेंटरी है, फॉर एग्जांपल, सबका कैरिंग अमाउंट है 10 10 10 10, टोटल कितना हो गया 40, ठीक है। अब आपको दिया हुआ है इसका F V L C T S कितना दिया हुआ है, थर्टी, सॉरी 35 दिया हुआ है। लॉस कितने का हो गया, 5 रुपए का। तो ये लॉस आया है आपको डिस्पोजल ग्रुप में, तो ये आपको एलोकेट करना पड़ेगा। लेकिन किस में एलोकेट करोगे? सिर्फ 105 के स्कोप में जो असेट है उन्हीं में एलोकेट करना, दैट इज पीपीई और इंटेंजिबल में एलोकेट करना। ट्रेड रिसीवेबल इन्वेंट्री में कोई लॉस एलोकेट नहीं करोगे, तो एलोकेट करोगे दोनों में in the ratio of carrying amount. Perfect answer, clear है वाला पार्ट, सही है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है changes to a plan of sale. Suppose आप 105 में आए, 105 में एक साल तक मस्त नहा धो के रहे, मूड बदल गया, अब बोलते हो 105 में मेरा रहने का मन नहीं है, अब मुझे जाना है वापस से जिधर से मैं आया था। मतलब 105 में आया ये सोचकर कि अब मैं असेट को बेचूंगा, एक साल तक कोशिश किया असेट नहीं बिका, तो सोचा बेचते नहीं, अब इसको यूज ही कर लेते हैं, है ना। तो अब 105 से वापस से बाहर निकल गए। तो अब जब 105 से वापस से ओल्ड इंडेक्स में जाओगे तो कौन से वैल्यू पे जाओगे, बराबर। तो इसके लिए मेरे पास एक बढ़िया सा आपके लिए एग्जाम्पल है, तो चलो मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ changes to a plan of sale का। ये देखो, सपोज मेरे पास एक पीपीई था, कॉस्ट 10 लैक्स, लाइफ 10 ईयर्स, 2 साल यूज किया 8 लैक्स। अब बोला कि मैं 105 में जा रहा हूँ, उस दिन का एफ वी एल सी टी एस दिया, तो इंपेयरमेंट लॉस अपन ने बुक किया, शानदार सर, ठीक है। तो मेरा कैरिंग अमाउंट ये हो गया इस दिन पे। अब जैसे ही 105 में आए, मैं बोलूँ डेप्रिसिएशन सीजेस, तो डेप्रिशिएट नहीं करा मैंने, तो ये मेरी कैरिंग अमाउंट हो गई। अब एक साल के बाद मैंने सोचा 105 से वापस जा रहा हूँ 16 में, तो आप कौन से वैल्यू पे जाओगे? इस वैल्यू पे आप नहीं जाओगे, आप निकालोगे सिंपल सी एक वैल्यू। अगर जिंदगी में 105 होता ही नहीं तो आज कैरिंग अमाउंट क्या होती? क्या बोला मैंने? अगर आपके जिंदगी में 105 होता ही नहीं तो आज कैरिंग अमाउंट क्या होती? तो अगर मेरे जिंदगी में 105 आता ही नहीं तो मैं असेट को 2 साल और 1 साल, 3 साल करता डेप्रिशिएट, तो मैं 10 लैक्स माइनस 3 लैक्स, 3 साल करता डेप्रिशिएट, वैल्यू होती 7 लैक्स, है ना। तो अपन वापस से 16 में कौन से वैल्यू पे जाएंगे? 7 लैक्स पे जाएंगे, लेकिन अपने बुक्स में तो 7.75 लैक्स पे है, तो बस अपने को वापस से कुछ लॉस बुक करना पड़ेगा। 7.75 लैक्स पे है, मुझे जाना है 7 लैक्स पे, तो मैं 7.75 से रिड्यूस करके 7 लैक्स पे उसको लेकर आ जाऊंगा। तो I will reduce by 75,000 ही जाएगा आपका प्रॉफिट एंड लॉस में। एंट्री क्या रहेगी? Profit and loss to PPE 75,000। जब आप ये एंट्री मारोगे तो ऑटोमेटिकली आपका असर हो जाएगा 7 लैक्स पे और आप 16 में उसको 7 लैक्स पे रखोगे। सिंपल। ये लॉजिक वगैरह इधर है, लेकिन लॉजिक में भी घुसने का आपको जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है। आगे बढ़ जाते हैं। तो ये था changes to a plan of sale. कल को आपका मन बदल गया तो क्या करना चाहिए। उसके अलावा presentation of non current asset held for sale.
Presentation of non current asset held for sale. 105 के असेट को आप बैलेंस शीट में कैसे प्रेजेंट करोगे? एक सेपरेट हेड बना के प्रेजेंट कर देना उसको, ठीक है, सेपरेट हेड बना के, करंट के नीचे एक अलग हेड बनाना, non current asset held for sale और अलग से प्रेजेंट कर देना। उसके अलावा अगर कोई डिस्पोजल ग्रुप है तो डिस्पोजल ग्रुप के असेट्स को आप अलग से प्रेजेंट करना, लाइबिलिटीज को अलग से प्रेजेंट करना, नेट करके मत दिखाना, ठीक है, सिंपल। चलो आगे, क्लियर है वाला पार्ट। फिर एक और चीज है, दैट इज डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन। इतना क्रिटिकल नहीं है वाला पार्ट, बस एक कंसेप्ट समझ के ले लो। What is the meaning of discontinued operation? जब आप एक सेपरेट लाइन ऑफ बिजनेस या फिर एक ज्योग्राफिकल एरिया का धंधा बंद करने का सोचते हो, उसको बोलते हैं डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन। और अगर आपके पास कोई भी डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन है तो उस केस में आप जब प्रॉफिट एंड लॉस का फॉर्मेट देखोगे ना, तो you will get to know कि हम डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का जो भी प्रॉफिट लॉस है वो कंटिन्यूइंग ऑपरेशन से अलग दिखाते हैं, सिंपल। अच्छा, उसके अलावा डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन अगर सपोज पहले वो डिसकंटिन्यू करने का सोच रहे थे, फिर आपका मन बदल गया, बोले आप डिसकंटिन्यू नहीं करेंगे, तो इसका जो भी प्रॉफिट लॉस है वो आप कंटिन्यूइंग में क्या कर देना, रिक्लासीफाई कर देना, दैट्स इट, क्लियर। अब सबके मन में सवाल आता है, sir what is the difference between this operation and disposal group? ठीक है, सिंपल से बात बोलता है, डिस्पोजल ग्रुप का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ असेट लाइबिलिटी। तो एक सवाल पूछने का, क्या ये group of asset liability is a major line of business, क्या ये सेपरेट बिजनेस है क्या? If the answer is yes, तो ये डिस्पोजल ग्रुप भी है और ये ऑपरेशन भी है, तो इसमें दोनों पार्ट ए पार्ट बी के क्लॉजेस एप्लीकेबल हो जाएंगे। लेकिन अगर मेजर लाइन ऑफ बिजनेस नहीं है तो ये सिर्फ डिस्पोजल ग्रुप रह जाएगा, बट ये ऑपरेशन नहीं बन पाएगा, तो इसमें से पार्ट ए के क्लॉजेस एप्लीकेबल रहेंगे, पार्ट बी वाला जो प्रोविजन है वो एप्लीकेबल नहीं रहेगा। सिंपल, क्लियर, ध्यान रखना, बस इतना सही है इसके अंदर, क्लियर। तो ये अपने 105 के कंसेप्ट हो जाते हैं खत्म। ध्यान रखना, देखो देयर विल बी कंसेप्ट जो आपको रिकॉल नहीं होंगे, जो कंसेप्ट रिकॉल नहीं होता उसको मार्क करना है आपको, मार्क है ना, ध्यान, यही तो मोटिव है। जो रिकॉल हुआ वेरी गुड, जो रिकॉल नहीं हुआ mark it. There will be concept जो आपको रिकॉल नहीं होंगे, मार्क करो, ताकि जब खुद पढ़ने बैठोगे सिर्फ उतने ही कंसेप्ट आप पढ़ोगे, कहानी खत्म। चलो अब आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर, ज्यादा कुछ क्वेश्चंस है नहीं, बहुत छोटे मोटे क्वेश्चंस है, इसके ऊपर देख लेते हैं, आ जाओ अपन फटाफट से। सबसे पहला जो क्वेश्चन करना है अपने को करना है इलस्ट्रेशन नंबर 2। शानदार क्वेश्चन है, क्या बोलता है देख लो। बोलता है 6 लाख इसकी फर्स्ट डे की वैल्यू है, लाइफ 15 ईयर्स है, रिकवरेबल अमाउंट दिया हुआ है 2 साल के बाद का, रिकवरेबल अमाउंट दिया हुआ है, रिकवरेबल मतलब वो चाहता है कि पहले हम क्या करें, पहले हम 36 वाला इंपेयरमेंट टेस्टिंग करें। देखो अगर carrying amount and FVL CTS दिया हुआ है तो 105 में आना है, अगर carrying amount and recoverable amount दिया हुआ है तो इंडेक्स 36 में जाना है ऐसा। और अगर carrying amount and fair value दिया हुआ है तो रीवैल्यूएशन मॉडल यूज करना पड़ेगा शायद एज पर 1638। तुम समझ रहे हो लॉजिक कितना है इसके पीछे, इंटरलिंकेज देखो क्या खतरनाक है, इसलिए अपन सीक्वेंस में पढ़ते हैं इसको। एनीवेज चलो आगे बात करते हैं। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले अपने को 36 का टेस्टिंग करना है। तो ये डे 1 की वैल्यू, 2 साल का डेप्ट, कैरिंग अमाउंट, रिकवरेबल दिया हुआ है, ये आपका इंपेयरमेंट लॉस एज पर 36। मशीन की रिवाइज कैरिंग अमाउंट कितनी हो जाएगी, 4,70,000, ठीक है। फिर आपको दिया हुआ है F V L C T S, मतलब इस दिन पे आप शायद 105 में आ रहे हो, ऊपर बोला भी है कि इस दिन पे आप 105 में आ रहे हो, तो आपकी कैरिंग अमाउंट ये थी 4,70,000, इसी दिन पे F V L C T S दिया हुआ है 4,60,000। अब ये जो लॉस है ये आपका 105 का इंपेयरमेंट लॉस है, ध्यान रखना। तो ऊपर का जो लॉस था 36 वाला लॉस था, ये 105 का इंपेयरमेंट लॉस है। तो लॉस बुक करोगे, मशीन की वैल्यू अब 470 से हो जाएगी 460। एक बार 105 में आ गए तो डेप्रिसिएशन सीजेस, सिंपल। फिर क्या बोलता है, फिर बोलता है एक साल के बाद, एक साल के बाद इनका मन बदल गया, 14 में इनका मन बदल गया और बोलता है अभी 105 में हम नहीं रहेंगे, है ना। तो क्या करना है उस केस में, अगर 105 में नहीं रहना है तो आपको जाना पड़ेगा पुराने इंडेक्स में। कौन से वैल्यू पे जाएंगे? अगर आपके जिंदगी में 105 नहीं होता तो क्या होता? देखो अगर आपके जिंदगी में 105 नहीं होता, मैं बोलूं 36 तो फिर भी होता। अगर आपके जिंदगी में 105 नहीं होता, 36 तो फिर भी होता, बराबर। तो अगर 105 नहीं होता तो आप फोर लाख सेवेंटी को एक साल डिप्रिशिएट करते थर्टीन एस के हिसाब से, तो आपकी वैल्यू क्या होती, four lakh seventy divide by thirteen, तो आपको डेप आता थर्टी सिक्स वन फिफ्टी थ्री के आसपास का, माइनस फोर सेवेंटी करते तो कैरिंग अमाउंट मिलती है आपको, कैरिंग अमाउंट मिलती इतनी four thirty three eight forty six. इस वैल्यू पे आप जाओगे इस इंडेक्स के अंदर 16 के अंदर, तो आप कौन से वैल्यू पे खड़े थे, 460 पे खड़े थे, जाना कौन से वैल्यू पे है, 433 पे जाना है। तो वापस कुछ लॉस बुक करना पड़ेगा और वो आप चार्ज करोगे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, सिंपल, दैट्स इट। सर ये आता कैसे, लॉजिक क्या है इसका? चलो लॉजिक दे देता हूँ आपको। ये पता है क्या है बेसिकली, ये आपका एक साल का डिप्रिसिएशन है, net of reversal of impairment loss. ये दस हजार जो लॉस बुक किया था ना आपने, उसका रिवर्सल का नेट करके, तो एक साल का डेप आपको पता है कितना था, एक साल का डेप था आपका थर्टी थ्री, अपन thirty three one, thirty six one fifty three और टेन थाउजेंड का रिवर्सल नेट करके आपको आएगा ट्वेंटी सिक्स वन फिफ्टी थ्री, ये वही है ऐसा, बट जो भी है एनीवेज छोड़ो, कहानी खत्म। अब है ना इसमें एक और चीज हो सकती है, इसमें आपको क्वेश्चन में रिकवरेबल अमाउंट वापस से दिया हुआ है, है ना, तो इसमें इंपेयरमेंट लॉस तो नहीं है, लेकिन एक और चीज हो सकती है जिसका इन्होंने बात नहीं किया हुआ है, वो है 36 का रिवर्सल। देखो 105 से तो बाहर निकल गए, 16 में आ गए, लेकिन क्योंकि रिकवरेबल अमाउंट ज्यादा है तो 36 का लॉस था, ये जो 50,000 का लॉस था ये भी तो रिवर्स हो सकता है ना, इसके रिवर्सल की इन्होंने बात नहीं की है। तो मैंने सोल्यूशन वैसे दिया हुआ है, आप रिफर कर लेना, लेकिन क्योंकि अभी एग्जाम है तो एग्जाम में आपको ये करने की जरूरत नहीं, बिकॉज आईसीएआई ने भी नहीं किया हुआ है इसको, ध्यान रखना। खत्म कहानी, आगे बढ़ जाते हैं। अ, फिर आता है इलस्ट्रेशन नंबर 7, ठीक है। 7 में सिंपल सी चीज बोलता है अपने को, है ना, बोलता है कि 105 का क्राइटेरिया जुलाई में मीट हो रहा है, ठीक है, क्योंकि इस दिन सारे कंडीशन मीट होते हैं, तो अपने लिए ये वाले कैरिंग अमाउंट है इरेलीवेंट। जुलाई में आपकी कैरिंग अमाउंट हो जाएगी और आपको F E L C T S दिया हुआ है 1850 minus 100, it is given us 1750। तो इंपेयरमेंट लॉस कितने का हो गया आपका, 2600 is the carrying value minus 1750 which is equal to 850। तो अब ये लॉस कौन कौन बेयर करेगा, सिर्फ 105 के स्कोप में जो असेट है वो बेयर करेंगे। तो पहले सारा गुडविल बेयर करेगा, तो पहले 500 पूरा गुडविल बेयर करेगा, बचा कितना, 350 बचेगा। 350 आप बांटोगे अंदर between plant and building in the ratio of carrying amount, ये बाकी 350 बेयर करेंगे, बाकी किसी में कोई भी लॉस एलोकेट करने का जरूरत आपको नहीं है। सिंपल, ये इतना इजी क्वेश्चन है, बट ये 10 मार्क का क्वेश्चन है। 10 मार्क के लिए उन्होंने कुछ कंडीशन वगैरह भी पूछी है। बोलता है assess When the unit can be classified as held for sale, तो आपको क्लासिफिकेशन की कंडीशन देनी पड़ेगी। वो थी ना दो condition, when it is available for immediate sale and sale is highly probable वगैरह, बराबर। और किस डेट पे, तो बोलेगा थर्टी फर्स्ट जुलाई को, ऐसा। क्लियर है वाला पार्ट क्या? फिर पूछा थर्टी फर्स्ट जुलाई को आपका क्या वैल्यू रहेगा। अच्छा ईयर एंड का भी वैल्यू पूछा हुआ है, लेकिन ईयर एंड का अपने पास कैरिंग वैल्यू है ही नहीं, तो ईयर एंड में अपने पास फेयर वैल्यू भी नहीं है। ईयर एंड में सिर्फ एक इंफॉर्मेशन है that fair value is lower than carrying amount. तो सिर्फ ये बोलने का कि ईयर एंड पे आपको वापस से रीमेजर करना पड़ेगा, एक ज्ञान देकर आने का सिर्फ उसको, ठीक है, कि ईयर एंड पे फेयर वैल्यू वापस से कम है ना, तो ईयर एंड पे वापस से आपको इंपेयरमेंट लॉस और बुक करना पड़ेगा। दैट्स इट, सिर्फ लाइन लिख कर आएंगे अपन। फिर आता है इलस्ट्रेशन नंबर एट, अगेन ये शानदार क्वेश्चन है, मई ट्वेंटी टू में आके जा चुका है एक बार, ठीक है। इसमें भी वापस से आपको दिया हुआ है वैल्यूज, एक तो थर्टी फर्स्ट मार्च का काम का नहीं होता है, फिर सितंबर का दिया हुआ है, इस दिन पे हेल्ड फॉर सेल मीट करता है, तो इस दिन पे आप इंपेयरमेंट लॉस वगैरह चेक करोगे, बराबर। तो क्या बोला हुआ है, सेलिंग प्राइस है और ये कॉस्ट टू सेल है, तो वन एट थ्री जीरो है ना, तो आपका इंपेयरमेंट लॉस कितना आएगा, इंपेयरमेंट लॉस आएगा two one six zero minus one eight three zero which is equal to three thirty if I am not wrong. पहले आप एलोकेट करोगे गुडविल में और बाकी आप एलोकेट करोगे इनटेंजिबल और PP in the ratio of carrying amount में। दैट्स इट, सिंपल। क्लियर है वाला पार्ट क्या? ठीक है। अब इसमें खास बात यह है कि मार्च का भी आपको वैल्यूज दिया हुआ है, लेकिन मार्च का आपको कुछ कुछ वैल्यूज दिया हुआ है, जैसे गुडविल, इंटेंजिबल, पीपी, इनका वैल्यू नहीं है, बाकी सबका वैल्यू मार्च ईयर एंड का भी दिया हुआ है वापस से, और ईयर एंड का आपको वापस से फेयर वैल्यू भी दिया हुआ है। तो अब मैं कैसे निकालूंगा, ध्यान से सुनना। तो सिर्फ सितंबर का तो अपना हो गया था, अब मार्च में गुडविल तो जीरो रहेगा, इनटेंजिबल जो सितंबर में रहा वही मार्च में रहेगा ना, क्यों? क्योंकि एक बार आप वन जीरो फाइव में आ गए, डिप्रिसिएशन सीजेस, तो जो ये वैल्यू है ईयर एंड पे रहेगी। सेम अप्लाइज टू पीपी, बाकी सबकी वैल्यूज तो क्वेश्चन में दी हुई है ईयर एंड की, बराबर, ये सारी वैल्यूज गिवन है। तो आपको मिला कैरिंग अमाउंट। एफईएलसीटीएस क्वेश्चन में दिया हुआ है वन सिक्स फाइव जीरो, दोबारा लॉस आया, गुडविल तो बचा नहीं, तो लॉस कौन बेयर करेंगे, इंटेंजिबल और PP in the ratio of carrying amount, that's it, बस। तो ये एकदम शानदार क्वेश्चन है जो करके आपको जाना चाहिए, ठीक है, मस्त कवरेज करता है ये वाला क्वेश्चन। उसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर नाइन, ये क्वेश्चन आपके आरटीपी में उन्नीस में और मेरे ख्याल से अभी वाला आरटीपी के अंदर भी, आरटीपी मई ट्वेंटी थ्री के अंदर, ठीक है। सिमिलर क्वेश्चन है, बस फर्क कितना है, ये वाली आरटीपी के अंदर है ना आपका इंपेयरमेंट, ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं आता है, इसमें आपका टोटल कैरिंग अमाउंट ये एफईएल सीटीएस ही है, तो कोई इंपेयरमेंट लॉस आता ही नहीं है। आरटीपी मई ट्वेंटी थ्री वाले में इंपेयरमेंट लॉस आता है, तो इंपेयरमेंट लॉस आया तो क्या करेंगे, पहले गुडविल में एलोकेट करेंगे, बचा हुआ इंपेयरमेंट लॉस इन्वेंट्री में जाएगा नहीं बिकॉज आउट ऑफ स्कोप है, तो पीपी में बेयर करेंगे, दैट्स इट। बस इतना आपको करना होता है इसके अंदर है, तो सिंपल है वाला क्वेश्चन भी, बट कर लेना है वाला, ठीक है। चलो Hello sir, this is CA Madhu Jha watching a lecture after clearing CA just to feel what I was feeling after six months back. अरे क्या बात है, कांग्रेचुलेशन मधु, शानदार। उसके अलावा हाँ एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन। अब क्या बोलता है सुनना। वो बोलता है एक असेट है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर लैक्स का फर्स्ट अप्रैल फिफ्टीन को, सितंबर सेवेंटी मतलब आफ्टर टू एंड हाफ ईयर्स, तो पहले टू एंड हाफ ईयर्स तक आप डिप्रिशिएट करना, ठीक है, तो ये कैरिंग अमाउंट हो गई आपकी। वो बोलता है कि हमने इसको टेम्परेली स्टॉप किया यूज करना, ठीक है, इसको सिर्फ यूज करना बंद किया है कुछ समय के लिए, इसको ना ही हमने अबेंडन किया है और ना ही इसको बेचने का सोचा है। बट अकाउंटेंट ने क्या किया, जब भी, भी वर्ड है अकाउंटेंट मतलब इसने रायता फैलाया रहेगा, ठीक है। तो अकाउंटेंट ने क्या किया, अकाउंटेंट ने इसको हेल्ड फॉर सेल में क्लासिफाई कर दिया है। तो मैं बोलूं गलत किया देवसेना, है ना, गलत किया देवसेना, अरे हेल्ड फॉर सेल में नहीं जा पाएगा, बराबर किया, तो उसने हेल्ड फॉर सेल मानकर सब कुछ रायता फैला दिया है। तो क्या उसने सही किया क्या? नहीं। तो ज्ञान देकर आने का कि अकाउंटेंट ने जो किया है वो एकदम गलत किया है, बराबर। तो तुमको उसको हेल्ड फॉर सेल में डालना ही नहीं है, तुम उसको जिस इंडेक्स में थे उसी इंडेक्स में रहो और डिप्रिशिएट करते हुए चलो, कहानी खत्म बस। अच्छा इसमें ना एक और आईसीआई ने भी एक रायता फैलाया इसके अंदर, इसके अंदर वैल्यू इन यूज गिवन नहीं है तो इन्होंने जीरो मान लिया है। तो जब आप जीरो मानोगे तो फिर इंपेयरमेंट टेस्टिंग थर्टी सिक्स वाली इन्होंने कर ली है, तो वो ध्यान रखना बस। तो आप एग्जाम में क्या करोगे, अगर आपको याद है कि इन्होंने ऐसा कुछ किया है तो वो अजम्पशन लिखकर आप सॉल्व कर देना उस केस में। बट ये पीपीई में ही दिखेगा, ये हेल्ड फॉर सेल वाले इसमें नहीं दिख सकता, ठीक है, ध्यान रखना बस। चलो अम, ये मेरे ख्याल से क्लियर हो गया इतना। और लेट मी सी और कुछ है क्या? नहीं, मेरे ख्याल से और कुछ भी नहीं है। एक क्वेश्चन नंबर थ्री है आरटीपी में ट्वेंटी टू का था, एक बार इसको सिर्फ रिफर कर लेना, ये एलडीआर नहीं है बट मैं इसको सिंगल स्टार बोल दूंगा, just refer this. RTP May twenty two वाला एक क्वेश्चन है, ठीक है, जिसके पास नहीं है तो लिख के रख लो। आरटीपी मई ट्वेंटी टू का एक वन जीरो फाइव क्वेश्चन है, just refer, just refer once, इतना कुछ क्रिटिकल नहीं है, ठीक है। तो सुनो तो कह दूं क्या, कह दो ना सर, अरे कह दूं क्या, अरे सर से, अरे सर से, अरे सर से मोरी चुनरी जाए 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 एक बार ज जाए। ए, अपन तो किधर और निकल लिए, नहीं नहीं, सर से मोरी चुनरी जाए जाए जाए, सर से मोरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक। तो इसका भी आपने सरका दिया, क्या हो गया अपना इंडेक्स वन जीरो फाइव हो गया, सरका दिया इसको शेरा, बुलाओ क्या शेरा को। तुम लोग को समझ में आ रहा है क्या, है ना?
सब समझ आ रहा है माँ, माँ सब समझ आ रहा है।
चलो ठीक है, समझ आ रहा है तो शानदार है। अब अपन आएंगे एक और इंडेक्स के ऊपर, ठीक है। अपने को देखो ब्रेक में जाने के पहले लगना चाहिए कि भाई आज का पढ़ाई किया अपन, ऐसा फील होना चाहिए तुम लोग को कि सर मजा आ गया एकदम, क्या काम करवा दिया आपने, है ना। चलो ठीक है, तो अपन अभी करेंगे इंडेक्स फोर्टी वन, फोर्टी वन पे आ जाओ। चलो फोर्टी वन पे आओ, forty one, forty one, forty one, forty one. चलो तुम लोग को मजा आ रहा है ना, समझ आ रहा है ना तुम लोग को गाइस, मतलब तुम लोग को ऐसा लग रहा है ना हेल्पफुल है पक्का, ठीक है। चलो शानदार।
बाकी अपने दोस्तों का भी रिकमेंड करना हुआ क्लासेस वगैरह तो बोल देना it is available bbvirtual.com। वाह सर प्रमोशन भी कर दिया, मजा आ गया। <laughs> चलो bbvirtual.com पे अवेलेबल है, ठीक है। हाँ हाँ चलो, अरे थोड़ा तो बनता है ना, दो सेकंड तो कर सकता हूँ ना। हाँ चलो ठीक है। तो ये ना पांच मिनट का पेज दे रहा हूँ तुम लोगों को, समझ रहे हो, समझ रहे हो नहीं? चलो जाने दो, छोड़ो। <laughs> इंडेक्स 41। अच्छा क्या क्या कर चुके हैं अपन? <coughs> अपन कर चुके sixteen, thirty eight, forty, thirty six, one zero five. अब अपन कर रहे हैं Ind AS 41, that is agriculture. फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहला अपने को स्कोप बोला हुआ है, पहले स्कोप मत देखो, पहले आप आओगे इधर डेफिनेशन की तरफ। अपने को क्या क्या डेफिनेशन दिया हुआ है? अपने को दिया हुआ है तीन डेफिनेशन। सबसे पहला बायोलॉजिकल एसेट, उसका मतलब होता है living plant, living animal. Living plant में दो है, बेरर, नॉन बेरर। बेरर तो सिक्सटीन में चला गया, तो जो नॉन बेरर है जिसका लाइफ लेस देन वन ईयर है वो फोर्टी वन में आएगा, और एनिमल जैसे तुम लोग मैं और तुम लोग और मैं एनिमल्स है ना, वो फोर्टी वन में आएंगे, ठीक है। फिर होता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, जो भी बायोलॉजिकल असेट से प्रोड्यूस मिलता है उसको बोलते हैं एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। जैसे वो ट्री से मिला फ्रूट्स तो वो फ्रूट्स एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, काउ से मिला मिल्क तो वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, ऐसा। एग्रीकल्चर एक्टिविटी तो बोलते हैं what is the meaning of agriculture activity. एक बायोलॉजिकल असेट से जब आप कोई दूसरा बायोलॉजिकल असेट निकालते हो या कोई एग्रीकल्चर प्रोड्यूस निकालते हो, फॉर एग्जांपल काउ से मिल्क निकाला एग्रीकल्चर एक्टिविटी, काउ से काफ निकाला एग्रीकल्चर एक्टिविटी, उसको बोलते हैं एग्रीकल्चर एक्टिविटी, ध्यान रखना, ठीक है। आगे तो ये अपना बेसिक समझ गया। अब आते हैं अपन स्कोप के ऊपर कि ये इंडेक्स किस पे एप्लीकेबल है। तो बोलता है बायोलॉजिकल असेट जो एग्रीकल्चर एक्टिविटी में इन्वॉल्व है उस पे एप्लीकेबल है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूं, अब मेरे खानदान मुझे कुत्ता कुत्ता बोलते रहते है ना, तो अभी मैं काटता रहता पूरा दिन सबको बैठ के, तो अब क्या मैं फोर्टी वन में कवर्ड हो गया? नहीं, because I am not doing any agriculture activity. आप समझ आ गया सर? आ? तो जो भी बायोलॉजिकल असेट सिर्फ एग्रीकल्चर एक्टिविटी में इन्वॉल्व है उसी को हम यहां कवर करेंगे। उसके अलावा हंसो मत ठीक है तुम लोग, हाँ, agriculture produce at the point of harvest. इसका मतलब सपोज आपने ना काउ से मिल्क निकाला, अब मिल्क निकाल के तुरंत उसको नहीं पीते अपन, मिल्क निकालते, थोड़ा प्रोसेसिंग पैकेजिंग करते, फिर बेचते। तो प्रोड्यूस के दो स्टेज होते हैं, एक होता है at the point of harvest that is before packaging वगैरह, बिफोर प्रोसेसिंग वगैरह, और एक होता है after the point of harvest. तो जो at the point of harvest है वो फोर्टी वन में कवर्ड है, और एक बार आपने उसको प्रोसेस करके पैकिंग वगैरह कर दिया और रेडी हो गया बेचने के लिए, उसको बोलते हैं after the point of harvest. After the point of harvest वो इंडेक्स टू में कवर्ड है, इन्वेंट्रीज में, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो किस पे अप्लाई करता है? बायोलॉजिकल असेट, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, और इन दोनों के जो भी गवर्नमेंट ग्रांट मिलते हैं आपको उस वो भी यही कवर्ड है। मतलब नॉर्मल गवर्नमेंट ग्रांट ट्वेंटी में कवर्ड है, लेकिन बायोलॉजिकल असेट और प्रोड्यूस के गवर्नमेंट ग्रांट इंडेक्स फोर्टी वन में कवर्ड है, ध्यान रखना। चलो आगे, किस पे किस पे एप्लीकेबल नहीं है? जिस लैंड पे एग्रीकल्चर कर रहे हो नॉट एप्लीकेबल, लैंड पे सिक्सटीन एप्लीकेबल है। Agriculture produce after the point of harvest, मैंने बताना कहां जाएगा, ये टू में जाएगा। फिर government grant of bearer plants, जब बेरर प्लांट यहां कवर्ड नहीं है तो उसका गवर्नमेंट ग्रांट भी यहां कवर्ड नहीं है। उसके अलावा बेरर प्लांट खुद यहां कवर्ड नहीं है, लेकिन बेरर प्लांट से मिलने वाले प्रोड्यूस यही कवर्ड है। Suppose mango tree is a bearer plant, mango tree से मिलने वाला मैंगो तो यही कवर्ड है, मैंगो ट्री सिक्सटीन में जाएगा लेकिन मैंगो इधर आएगा। आगे intangible assets associated with agriculture activity, अगर कोई इंटेंजिबल यूज करे एग्रीकल्चर में थर्टी एट में कवर्ड है, यहाँ कवर्ड नहीं है, समझ रहे हो? यस परफेक्ट। आगे बढ़े, चलो फिर आता है रिकग्निशन क्राइटेरिया। सिंपल है, FEBs and fair value और cost can be measured reliably. Sir ऐसा फेयर वैल्यू क्यों बोलता है इधर समझेगा, क्योंकि जब मेजरमेंट करोगे तो यहाँ इनिशियल सब्सिक्वेंट नहीं है, यहाँ इनिशियल डे पे या ईयर एंड पे सेम मेजरमेंट होता है। और वो पता है कौन सा है, कॉस्ट नहीं है इधर। बोलता है बायोलॉजिकल असेट आप किस पे मेजर करोगे, F V L C T S पे। अगर F V L C T S available नहीं है, if it can not be measured reliably then you can use cost model, है ना। अच्छा, agriculture produce at the point of harvest, इसको भी आप F V L C T S पर रखोगे, लेकिन यहां वो एक्सेप्शन एप्लीकेबल नहीं है कि अगर ये नहीं मिले तो कॉस्ट यूज कर लूं क्या, नहीं कर सकते कॉस्ट यूज, बराबर। वो बोलता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होता ही बेचने के लिए है, तो इसकी F V L C T S आपके पास अवेलेबल होनी ही चाहिए, ये बात ध्यान रखना। क्लियर वाला पार्ट। उसके अलावा अब कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इस पर जो काम के पॉइंट्स है उसी की बात करता हूं। सबसे पहले जब भी, भी बायोलॉजिकल असेट के वैल्यू में चेंज होता है, it is because of two reasons, physical change and price change. Sir इसका एग्जांपल दो, चलो इसका एग्जांपल दे दो फटाफट से आपको, रुको। फिजिकल चेंज प्राइस चेंज का आपको बढ़िया सा एग्जांपल देता हूं, ये रहा। सपोज सपोज ये रहा reason for change in FVL status biological asset. Suppose मेरे पास टू ईयर ओल्ड काउ थी एक साल पहले, उसकी वैल्यू थी रुपीज नाइन हंड्रेड, ठीक है। अब एक साल के बाद उसकी उम्र बढ़ेगी ना, है ना, तुम्हारा बनाएंगे ना हैप्पी बर्थडे, तुम एक साल पहले दो साल के थे, अब थ्री इयर्स को जाओगे ना एक साल के बाद, तो थ्री इयर्स के बाद, है ना, मतलब एक साल के बाद आपको दो वैल्यूज दी है। एक साल के बाद अगर इसकी उम्र नहीं बढ़ती तो इसकी वैल्यू नाइन फिफ्टी हो जाती है, और क्योंकि इसकी उम्र बढ़ गई है तो वैल्यू हो गई ट्वेल्व हंड्रेड। तो अब आप क्या कंपेयर करोगे, पहले मेरी वैल्यू ये थी, अब मेरी वैल्यू ये हो गई है, तो मेरा टोटल इंक्रीज कितना है, total increase is three hundred rupees. अब इस इंक्रीज के दो रीजन है, एक है प्राइस चेंज और एक है फिजिकल चेंज। सर कैसे मालूम पड़ेगा, सुन लो। प्राइस चेंज का मतलब होता है अगर उसकी एज नहीं बढ़ती है तो वैल्यू में कितना इंक्रीमेंट है। जैसे एक साल पहले भी टू इयर्स का होता, एक साल के बाद भी टू इयर्स का होता, तो वैल्यू में कितना इंक्रीमेंट है, तो आप बोलोगे सर फिफ्टी का इंक्रीमेंट है। अच्छा, फिजिकल चेंज मतलब एक साल के बाद सीधा कंपेयर करो, टू इयर्स की काउ कितने की है, थ्री इयर्स वाली काउ कितने की है। इसका मतलब कि काउ एक साल बड़ी है तो थोड़ी महंगी है ना, तो उसको बोलते हैं physical change, that is two fifty. कोई भी एक याद कर लो, दूसरा बैलेंस फिगर ले लिया करना, ऐसा। खत्म कहानी, समझता तुम लोगों को, खत्म हो गया वाला पार्ट। उसके बाद और कोई काम का है नहीं, अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर सिर्फ एक पॉइंट काम का था। उसके बाद gains and losses on biological asset. अगर बायोलॉजिकल एसेट पे भी कोई भी गेन लॉस आता है तो वो कहाँ जाएगा, वो गेन लॉस पता है क्यों आएगा, क्योंकि आपको डे वन पे कॉस्ट पे रिकॉर्ड नहीं करना, आप उसको F V L C T S पे रिकॉर्ड कर रहे हो। सर इसका मतलब क्या होता है आपको समझाता हूँ, चलो इधर इधर देखो ध्यान से। सपोज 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 ये देखो ये वाला मेजरमेंट। सपोज आपने काउ परचेज किया 500 पर काउ में, 100 काउ परचेज किया, सेलिंग कॉस्ट दिया हुआ है 1000, मतलब जब बेचोगे तब ये खर्चा इंकर करना पड़ेगा। आपकी कॉस्ट तो 50,000 है, ये डे वन की फेयर वैल्यू होगी, लेकिन अपने को फेयर वैल्यू नहीं, fair value less cost sale पे रिकॉर्ड करना है। तो आपने पेमेंट तो 50,000 का किया आज के दिन पे, कॉस्ट आपकी ये जितना आपने पे किया है, लेकिन इस, इसको रिकॉर्ड आप किस पे करो, F E L C T S पे। तो डे वन पे ही डिफरेंस आ जाता है, क्योंकि आपने कैश बैंक पे किया कॉस्ट जितना, लेकिन आप रिकॉर्ड करो F E L C T S पे, तो जो डे वन का डिफरेंस है वो जाता है प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। तो वो बोलता है देखो कि डे वन पर जो भी डिफरेंस आएगा गेन लॉसेस वगैरह, that will be transfer to profit and loss. Simple, clear. आगे उसके बाद गवर्नमेंट, अच्छा यहाँ प्लीज ध्यान रखना, ये सेलिंग कॉस्ट है कि परचेस कॉस्ट है। जो सेलिंग कॉस्ट है वही कॉस्ट टू सेल होती है। जैसे फॉर एग्जांपल एक और मैंने एग्जांपल शायद लिया हुआ है इधर, देखो क्या बोलता है, measurement of biological asset 100 cow purchase, in addition purchasing cost direct cost 2000 and selling cost 1000। तो परचेज कॉस्ट भी है, सेलिंग कॉस्ट भी है। परचेज कॉस्ट आपके खरीदने कैश बैंक का पार्ट बनता है, तो कैश बैंक आपका 50 नहीं 52,000 हो जाएगा, बराबर। लेकिन बायोलॉजिकल एसेट को आप रिकॉर्ड किस पे करोगे, cost that is 50,000 minus selling cost that is 1000, तो इसको रिकॉर्ड करोगे 49,000 पे, तो प्रॉफिट एंड लॉस में बैलेंस आपका जाएगा 3,000। तो ध्यान रखना परचेज कॉस्ट है कि सेलिंग कॉस्ट है, वो आपको ध्यान रखना है बस। परचेज कॉस्ट रहेगा तो कैश बैंक बढ़ेगा, है ना, सेलिंग कॉस्ट रहेगा तो आपका F E L C T S कम हो जाएगा, डिफरेंस आएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। चलो आगे बात करते हैं। फिर आता है गवर्नमेंट ग्रांट। अब नॉर्मली गवर्नमेंट ग्रांट कौन से कवर्ड है इधर, बायोलॉजिकल असेट पे और जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे मिलता है वो कवर्ड है। स्टैंडर्ड बोलता है नॉर्मली प्रोड्यूस पे आपको कोई ग्रांट मिलता ही नहीं है, तो वो सिर्फ ये वाला कवर कर रहा है इधर। उसके अलावा वो चेक करने बोलता है, आपको याद है बायोलॉजिकल असेट को अपन किस पे मेजर करते हैं, F E L C T S पे, लेकिन अगर ये अवेलेबल नहीं है तो कॉस्ट भी यूज कर सकते थे ना इस केस में। अगर आपका बायोलॉजिकल असेट कॉस्ट वाला है तो उसका ग्रांट का अकाउंटिंग इंडेक्स 20 में कवर्ड है, फिर यहां मत आना। इसका मतलब मैं कह दूं गवर्नमेंट ग्रांट आइडियली एक ही केस में बात करता है, एक ऐसा बायोलॉजिकल असेट जिसको आप F E L C T S पे मेजर कर रहे हो, सिर्फ वही वाला यहां कवर्ड है, बाकी कोई भी कवर्ड नहीं है गवर्नमेंट ग्रांट इधर। अब कैसे कवर्ड है सुनना, तो अगर आपके पास बायोलॉजिकल असेट है जिसका ग्रांट में आपको मिला है, है ना, अगर वो ग्रांट अनकंडीशनल है, what is the meaning of this, आपको फ्री में दिया बायोलॉजिकल असेट, बोला कोई कंडीशन नहीं है, तो सारा का सारा ग्रांट आप ट्रांसफर करोगे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। लेकिन अगर वो ग्रांट कंडीशनल है, सपोज कंडीशन 5 इयर्स की है, तो नॉर्मली हमारी बुद्धि क्या बोलती है कि over the period of 5 years transfer करो। स्टैंडर्ड बोलता है नहीं, अगर ग्रांट कंडीशनल है और कंडीशन 5 इयर्स की है तो आप सारा ग्रांट 5 इयर्स के बाद ट्रांसफर करोगे प्रॉफिट एंड लॉस में, over the period of 5 years नहीं करने का, सारा ग्रांट 5 इयर्स के बाद ट्रांसफर करने का प्रॉफिट एंड लॉस में, ध्यान रखना, ठीक है। अब इसका एक एक्सेप्शन है, अब वो एक्सेप्शन क्या है सुनना। वो बोलता है अगर आपने जो कंडीशन है, सपोज कंडीशन थी 5 इयर्स की, अगर कंडीशन के ब्रीच होने पे रिफंड प्रोपोर्शनेट करना पड़ता है, सपोज ऐसा बोला कि अगर आपने कंडीशन ब्रीच करी तो रिफंड प्रोपोर्शनेट करना पड़ेगा। प्रोपोर्शनेट मतलब सपोज आपने कंडीशन थर्ड ईयर में ब्रीच करी तो आप दो साल का ग्रांट तो रख सकते हो, सिर्फ जो प्रोपोर्शन रिमेनिंग थ्री इयर्स का ग्रांट है वही रिफंड करना पड़ेगा आपको। अगर रिफंड प्रोपोर्शनेट करना है तो आप ग्रांट बुक भी प्रोपोर्शनेट कर सकते हो। तुम समझ रहे हो, ये एक्सेप्शन है। मतलब नॉर्मली क्या बोलता है, नॉर्मली बोलता है कि ग्रांट पूरे फाइव इयर्स के बाद बुक करना, लेकिन अगर ऐसा बोला है कि रिफंड आपको प्रोपोर्शनेट करना पड़ेगा ब्रीच पे, तो आप बुक भी प्रोपोर्शनेट ओवर द पीरियड कर सकते हो। ये इतना क्रिटिकल नहीं है, कोई क्वेश्चन में टेस्ट नहीं होता ये वाला पार्ट, बट एनीवेज खत्म हो गया ये वाला पार्ट। ये था आपका इंड एएस 41 के सारे के सारे कंसेप्ट्स। अब आते हैं अपन किसके ऊपर, अब आते हैं अपन क्वेश्चंस के ऊपर। बड़े क्वेश्चंस की तरफ फटाफट से बढ़ जाते हैं, आ जाओ। तो अपने पास है क्वेश्चंस, ये रहे, ये फिर गरीबी दिखा रहे, फुल हो गया स्टोरेज, फुल हो गया स्टोरेज, अरे हाँ हाँ ना नहीं है पैसा, क्या करे बताओ। चलो आगे, अब जो क्वेश्चन है काम के वो ये, सबसे पहला ये वाला क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन नंबर 4, सुनना क्या बोलता है। इसमें अपने को है ना बहुत सारे एलिमेंट्स दिया हुआ है, लैंड, काउ, सब कुछ दिया हुआ है, और बोलता है बताओ बैलेंस शीट के एक्सट्रैक्ट में चीजें कैसे दिखेगी। अज्यूमिंग आप क्या यूज कर रहे हो, अज्यूमिंग लैंड को कॉस्ट मॉडल पे रख रहे हो आप, तो आपके बैलेंस शीट में क्या क्या चीजें दिखेगी, तो फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला लैंड है 50 लाख का, लैंड तो हैगा डिप्रिशिएट नहीं और कॉस्ट पे रखना है, तो ये बैलेंस शीट में दिखेगा आपके 50 लैक्स पे। उसके अलावा काउस परचेस किया 200 10 लैक्स में, ठीक है, तो दो सौ टेन लैक्स का परचेस किया, तो ये डे वन की वैल्यू है जो आज 2 साल की है, तो ईयर के एंड पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, तो ये 2 साल की काउ कितने ईयर्स की हो जाएगी? अगर तुम्हारी उम्र 2 साल है, एक साल के बाद कितने ईयर्स के हो जाओगे सर? 3 ईयर्स के हो जाएंगे। मैं भी तो ये कह रहा हूँ 3 ईयर्स के हो जाएंगे, है ना। और 3 ईयर्स के बाद इसकी एफ एल सी हो जाएगी 5500। कितनी काउज है अपने पास? 200 इंटू 5500, वैल्यू आ जाएगी 11 लैक्स। तो आपको 1 लाख का गेन बुक करना पड़ेगा, तो 1 लाख प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा और बैलेंस शीट में आप दिखाओगे 11 लैक्स के ऊपर। सिंपल, क्लियर है वाला पार्ट? यस। उसके बाद ग्रांट मिला, नॉन रिफंडेबल है, मतलब अनकंडीशनल ग्रांट है, सीधा डे वन पे जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। उसके अलावा ये मेंटेन एनिमल्स का खाना पीना, छह, छह लाख का खाना खा रहे भाई, 6 लाख का खाना खा रहे, और 4 लाख फार्मर की फीस, भाई फार्मर ही बन जाते, <laughs> सीए नहीं है फिर भी ज्यादा मिल रहा है उसको, जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। एनीवेज फिर बोलता है 1 अक्टूबर को मेरे घर आई एक नन्ही परी, है 100 काफ बॉर्न हुए, तो बॉर्न तो फ्री में होते बराबर, बट आप उसको रिकॉर्ड करोगे F E L C T S पे, तो जब फ्री में बॉर्न हुए बिना किसी खर्चे के, तो ये जितना भी बॉर्न का वैल्यू है ये सब आपका गेन हो जाएगा। तो आपका 1 अक्टूबर का वैल्यू क्या है? 1200, नहीं 1 अक्टूबर को तो न्यू बॉर्न, न्यू बॉर्न देखो सॉरी 1100, तो 100 into eleven hundred that is equal to one point one lakhs. ये आपके प्रॉफिट एंड लॉस में भी जाएगा और बैलेंस शीट में तो आप इस पर रिकॉर्ड नहीं करोगे, बैलेंस शीट में आप किस पर रिकॉर्ड करोगे, ईयर एंड की वैल्यू पे, दैट इज थर्टीन हंड्रेड। तो हंड्रेड इंटू थर्टीन हंड्रेड, तो दो सौ का गेन भी होगा ना आपको, ट्वेंटी का जो गेन है ये भी प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। टोटल पीएनएल में गया वन पॉइंट थ्री लैक्स और बैलेंस शीट में भी दिखेगा आपके वन पॉइंट थ्री लैक्स, ठीक है, ध्यान रखना। चलो और क्या बोला है फिर बोलता दूध, दूध बचा है, दूध, तो दूध तो आपके इन्वेंट्री में दिखेगा और दूध की वैल्यू किधर है, दूध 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 दिखा देना दूध को भी, ठीक है। चलो और दिखा देंगे। इसका देखो कैसे प्रेजेंटेशन करना है, देख लो, आपको दिखाता हूँ प्रेजेंटेशन इसका। ये देखो पीपी दिखाया है ना, फिर थ्री ईयर वाली काउ दिखाई, सिक्स मंथ्स वाली काउ दिखाई, देखो वन पॉइंट थ्री याद है, इस पे गेन देखो वन पॉइंट थ्री का, इलेवन लैक्स वाले पे गेन वन लाख का हुआ था, ये वाला ग्रांट इधर आ गया, दूध, दूध फ्री में मिला तो दूध का गेन भी रहेगा और इन्वेंट्री में भी दिखेगा ऐसा, और बाकी जो एक्सपेंस है वो ब्रीडिंग कॉस्ट इधर। तो ये मैंने प्रॉफिट लॉस बनाया, ये मैंने बैलेंस शीट बनाया, सिंपल। क्लियर वाला पार्ट खत्म हो गई कहानी इसकी। चलो तो ये अच्छा क्वेश्चन था, देख लेना। उसके बाद अपने पास अच्छा और कौन सा क्वेश्चन है, illustration number six, again a very good question. देखो फोर्टी वन में गिनती के तीन चार क्वेश्चन है, करके चले जाना भाई साहब, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपको हमने बता दिया, कंसेप्ट तो आपने ऑलरेडी सारे कर लिए, ठीक है, क्वेश्चन आपको बता दिया मैंने। अब एक क्वेश्चन ये रहा, <coughs> X Y limited is a farming entity where cows are milked on daily basis, रोज काउ से दूध निकालते हैं, ठीक है। आगे milk is kept in cold storage immediately. फिर बोलता है ऑन फर्स्ट अप्रैल एक्स वाई, ये ऐड नहीं है, हैड है, had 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 a herd of 500 cows of three years old. तो जब डे वन पे काउस थी थ्री इयर्स ओल्ड, तो थ्री इयर्स ओल्ड डे वन पे वैल्यू थी twenty seven thousand, cost to sell one thousand. तो उनकी वैल्यू कितनी थी डे वन पे, फाइव हंड्रेड इंटू ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ये उनकी वैल्यू थी। रिकॉर्ड मत करना, ये ऑलरेडी थी आपके पास, ये आपकी ओपनिंग इन्वेंट्री में पड़ी है। देखो मैंने दिखाया हुआ भी इधर दिखाता हूँ, चलो आपको, ये देखो मेरे पास थ्री इयर्स की काउ थी पाँच सौ छब्बीस हजार रुपये की, टोटल इतना हो गया, ठीक है। चलो फिर क्या बोलता है, बोलता है छह महीने बाद, छह महीने बाद सिक हो गई, सिक है ना, और ट्वेंटी काउस डाइड, माय गॉड बड़ा दुख हुआ, गए तो लॉस हो गया ना आपके लिए। तो जब काउस डाई हो रही है तो काउस बाहर जाएगी। जिंदगी में कोई भी चीज बाहर जब जाती है तो कैरिंग अमाउंट पे जाती है। तो कैरिंग अमाउंट कैसे निकालोगे, प्रोपोर्शनेट बेसिस पे। पाँच सौ का इतना वैल्यू तो ट्वेंटी का कितना वैल्यू, तो इस वैल्यू इस पे बाहर कर देना। तो बस एंट्री का मारोगे, देख लो ये एंट्री आएगी आपकी, बायोलॉजिकल एसेट फाइव पॉइंट टू टू डेबिट करना पीएनएल, लॉस हो गया आपका पूरा का पूरा, ठीक है। फिर बोलता है फर्स्ट अक्टूबर को ट्वेंटी रिप्लेसमेंट काउस वर परचेस्ड। फिर अपने मोहल्ले में ऐश्वर्या आई है ना, <laughs> देखेगा ओ ओ है, बोलता है ट्वेंटी का ट्वेंटी, फिर रिप्लेस भी कर दी, कितने में खरीदा, ट्वेंटी वन थाउजेंड में खरीदा, ठीक है। तो these twenty cows were all one year old when they were purchased. तो और इसका F E L cost to sell भी था कितना, कॉस्ट टू सेल भी था वन थाउजेंड रुपीज। तो आपका पैसा खर्चा कितना हुआ देखो, आप एंट्री कैसे मारोगे, आप बोलोगे पे तो इतना किया है ट्वेंटी वन थाउजेंड बराबर, लेकिन आप रिकॉर्ड करोगे F E L C T S पे विच वाज ट्वेंटी थाउजेंड, तो बाकी आपका हो गया प्रॉफिट लॉस, सिंपल। ठीक है, तो आपके पास अभी डेटा में क्या बचा, मतलब आपके बैलेंस में क्या बचा आपके पास, एक तो आपके पास है ये वाली थ्री ईयर ओल्ड काउ जो फोर ईयर की हो जाएगी, और एक आपके पास है वन ईयर वाली काउ जो वन पॉइंट फाइव एस की हो जाएगी छह महीने के बाद। ठीक है, क्या बोलते हैं फिर, बस कुछ नहीं करना आपको, you can assume fair value of three point five year cow is twenty seven thousand. ठीक है, प्रिपेयर नेसेसरी एंट्रीज, खत्म हो गया। तो आपको बस ईयर एंड पे क्या करना है, इनको रीमेजर करना है। जो फोर एट्टी का बाकी है इसकी एफ एल सी गिर जाती है, ट्वेंटी फाइव फोर हंड्रेड हो जाती है, तो आपको बुक करना पड़ेगा लॉस। तो मैं बुक करता हूँ लॉस, देखो P N L to biological asset, और ईयर एंड पे इसको भी रीमेजर करेंगे। वन ईयर वाली काउ ट्वेंटी की थी, छह महीने के बाद ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड गेन हो जाता है इसके ऊपर, तो गेन बुक करेंगे, बस asset to profit and loss gain, simple. Clear है वाला पार्ट क्या? परफेक्ट, शानदार, मजा आ गया। ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये अपना क्वेश्चन हो जाता है, सिंपल सा क्वेश्चन था वो। ये आता है इलस्ट्रेशन नंबर सेवन, सबसे शानदार क्वेश्चन है ये वाला, मेरे दिल के काफी करीब है ये क्वेश्चन। ठीक है, क्या बोलता है सुन लो। बोलता है company X purchase hundred goat auction for one lakh on thirtieth September eleven, subsequent transportation cost were one thousand, transportation cost कितना है one thousand, that is similar to the cost X would have to incur to sell the goat at the auction. ठीक है, तो सौ गोट परचेस किया, वन लाख इसकी कॉस्ट थी, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वन लाख है, similar to the cost X would have to incur to sell the goat. मतलब ये जो वन थाउजेंड कॉस्ट है ना, ये परचेजर भी इंकर करेगा और ये सेलर भी इंकर करेगा, दोनों इंकर करेंगे ये। और फिर बोलता है टू परसेंट सेलिंग फीस भी इंकर करना पड़ेगा सेलर को, तो ये सिर्फ और सिर्फ सेलर इंकर करेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसका आप अकाउंटिंग कैसे करोगे देख लो, जो कॉस्ट परचेजर भी इंकर करेगा वो आपके कैश बैंक में आएगी, बराबर, और जो परचेजर सेलर दोनों इंकर करेगा वो आपके यहां से फेयर वैल्यू से कम हो जानी चाहिए। तो वन थाउजेंड आप यहां से कम करोगे और टू परसेंट भी आप कम करोगे, तो आपका ये हो गया बायोलॉजिकल एसेट का F E L C T S, और ये कैश बैंक हो गया, डिफरेंस आएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, ध्यान रखना। फिर क्या बोलता है, ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च उनकी मार्केट वैल्यू बढ़ गई, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट अभी भी इंकर करना पड़ेगा वन थाउजेंड, ये सेलिंग फीस और टू परसेंट भी सेलिंग फीस, तो आपका F E L C T S कितना हो जाएगा, नीचे दिखाया हुआ है देखो मैंने, ये आपका हो गया नाइन्टी सेवन थाउजेंड डे वन का F E L C T S, year end का F E L C T S कितना हो जाएगा आपका one lakh ten minus one minus two thousand two hundred, ये कैसा है twenty two hundred, two percent of one lakh ten thousand. तो ये आपका F E L C T S year end का गेन है ना, तो बुक करेंगे गेन, कितना गेन बुक करेंगे, biological asset to profit and loss, ये गेन बुक करेंगे, खत्म कहानी। फिर क्या बोलता है, फिर बोलता है फर्स्ट जून को एटीन गोट आपने बेच दी ट्वेंटी थाउजेंड में, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंकर किया वन फिफ्टी, मतलब नेट पैसा कितना आया अपने पास नाइनटीन एट फिफ्टी नेट पैसा आया। तो आप पहले तो कैश बैंक डेबिट करोगे कि इतना पैसा आ गया, अच्छा मैंने और कुछ भी इंकर किया क्या, अच्छा टू परसेंट ऑक्शनल फीस भी इंकर किया, तो ट्वेंटी थाउजेंड का टू परसेंट कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड रुपीज, तो फोर हंड्रेड माइनस करोगे तो कितना बचेगा नाइनटीन फोर फिफ्टी, तो इतना आपके पास तो पैसा आ जाएगा नाइनटीन फोर फिफ्टी। अब जब बायोलॉजिकल एसेट बाहर करोगे, बाहर जाने वाली चीज ऑलवेज एट कैरिंग अमाउंट, तो देख लो 100 गोट का वैल्यू इतना था तो एडिंग का कितना, ये कैरिंग अमाउंट हो गया, तो इस पे बाहर कर दिया, डिफरेंस जाएगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। फिर क्या बोलता है, सबसे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है पूरे क्वेश्चन का ये वाला, सबसे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है ये वाला। क्या बोलता है, 15 सितंबर को fair value of remaining goat was 82 280, बराबर 42 goat was slaughtered on that date with a slaughtering cost of 4200, ठीक है। ये फेयर वैल्यू किसी काम की नहीं है मेरे। The total market price of carcasses, मतलब बेसिकली आपका इस दिन पे स्लॉटर करने के बाद ये वो बन जाएगा मटन, है ना, तो ये इन्वेंट्री बन जाएगी आपके लिए कैरकेसेस का, मतलब वो एकदम मस्त टेस्टी वाले स्लॉटर करने के बाद जो वैल्यू बचेगी, मतलब जो इन्वेंट्री बचेगा उसका फेयर वैल्यू इतना है। तो मैंने बताया था ना, जब 41 से 2 में जाओगे तो 15 सितंबर की जो एफवीएल सीटीएस है वो 2 के लिए बनेगी उसकी कॉस्ट। तो 15 सितंबर की एफवीएल सीटीएस कितनी है, 48,300 minus I guess 420 transportation cost. Slaughter cost को आप अलग से बुक करते हो, ये कॉस्ट टू सेल नहीं है, ये कॉस्ट ऑफ कन्वर्जन है, इसको आप अलग से बुक करोगे। तो कॉस्ट टू सेल कितना हो गया आपका 420, तो कितना हो गया आपका नेट वैल्यू 48,300 माइनस 420, 48,300 माइनस 420, तो कितना हो गया 47880 आपकी वैल्यू हो गई, बराबर। तो 47880 पे आप क्या करोगे, आप जाओगे इन्वेंट्री में, लेकिन जब बायोलॉजिकल एसेट बाहर करोगे, अब यही कैच है इधर सुनना, इन्वेंट्री में आप जा रहे हो इस वैल्यू पे, लेकिन जब यहां से 41 से बाहर जाओगे तो 41 से बाहर तो उसकी कैरिंग अमाउंट पे जाओगे ना बाहर, तो अपन प्रोपोर्शन निकालेंगे। 82 गोट्स की ये वैल्यू थी तो 42 की कितनी, तो ये प्रोपोर्शन कैरिंग अमाउंट पे आप बाहर जाओगे, डिफरेंस आएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, ये ध्यान रखना। और जो स्लॉटर कॉस्ट है वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर देना। और फिर ईयर एंड पे क्या करना, जो भी बचा हुआ गोट पड़ा आपके पास, कितने गोट पड़े, 100 में से 18 बेच दिए, 42 स्लॉटर कर दिए, बचे 40, तो 40 को आप रीमेजर करोगे, जो भी गेन आएगा वो बुक कर देना लास्ट में। तो इसमें जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट है ना वो इधर आता है, देखो फिर गरीबी दिखा रहा है, फुल हो गया, हाँ इधर आता है ये 15 सितंबर को जो भी हुआ वो, तो प्लीज उतना पार्ट करके जाना, उतने पार्ट में दिक्कत होगी, बाकी पार्ट में आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। I hope this is clear to everyone. Yes perfect. चलो मेरे ख्याल से वी कैन प्रोसीड फर्दर, आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद और कौन से क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन नंबर 9 है, वो आप सिर्फ रिफर कर लेना एक बार, एलडीआर नहीं है बट रिफर कर लेना। इसमें बोलता है कौन से कौन से चीजें 41 के स्कोप में आती है। जैसे देखो क्या बोलता है, वो जू में जो एनिमल्स है क्या वो एग्रीकल्चर कर रहे हैं क्या, नहीं तो 41 का स्कोप में नहीं है। फिशिंग कर रहे हो एग्रीकल्चर है क्या वो, नहीं, तो वो 41 का स्कोप में नहीं है। ऐसा फिश फार्मिंग कर रहे हो, हाँ फार्मिंग इज एग्रीकल्चर, ऐसा तो वो बताता है 41 में है कि नहीं, वो देख लेना बस ऐसा एक बार, ठीक है। चलो उसके अलावा और कुछ काम का है नहीं, तो मेरे ख्याल से ये वाला फिर गरीबी दिखा रहा है, हाँ। फिर उसके हिसाब से ये वाला इंडेक्स भी अपना क्या हो जाता है, समाप्ति की, समाप्ति की घोषणा इस इंडेक्स की भी कर देते हैं। शेरा शेरा ओ मेरे शेर, खत्म।
किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, सरक सरक इसी का नाम है। <laughs> चलो हाँ, समझ रहे हो तुम तो इसको भी। निम्बड़ा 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 निम्बड़ा, अरे कच्चा कच्चा छोटा छोटा निम्बड़ा लाई दो, अरे लाई दो लाई दो लाई दो, अरे लाई दो लाई दो लाई दो, नींबू लाई दो, जा खेत से हरियाणा निम्बोड़ा लाई दो, निम्बोड़ा लाई दो, अरे नींबू लाई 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 दो, नींबू लाई दो सर, आज तो नींबू लाके दे ही दो सर। है? <laughs> चलो हो गया। तो 16 38 40 36 105 41 2, 16 38 40 36 105 41 2, नहीं 41 हो गया। अब एक 2 भी कर लेते हैं क्या? तो एक 2 कर लोगे ना तो एक 2 2 2 2 2 2 2 2 हो जाएगा, 2 2 2 2 2 2, वो फ्लो में आ जाएगा ना पूरा। तो एक 2 कर ही लेते हैं भाई साहब, है ना। चलो आ जाओ, एक 2 कर लेते हैं भाई, मैं, मैं नहीं रुक रहा तुम्हारे साथ। 2 करके फिर एक जेवन भोजन करेंगे, ठीक है। चलो आओ 2 कर लाते, बहुत सिंपल है। मतलब 2 आपका है ना, आपका 2 मतलब ऐसे चालू होते खत्म हो जाएगा, चालू क्या एक खत्म, लो 2 हो गया, ऐसा ऐसा हो जाएगा 2। आ जाओ, चलो <coughs> क्लियर क्या, आ जाओ। ओके, इंड एस 2, इन्वेंटरी, टोरी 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 टोरी, इंड एस 2, ठीक है। आ जाओ, क्या बोलता है सुन लेना। सबसे पहला बोलता है डेफिनेशन, इन्वेंट्री में क्या क्या आता है। बोलता है held for sale in ordinary course of business, जब आपका धंधा है बेचना खरीदना वो आपकी इन्वेंट्री होती है। जैसे फिनिश गुड्स, डब्ल्यू आई पी भी हो सकता है, और जो फिनिश गुड बनाने में आरएम यूज करते हो रॉ मटेरियल, वो भी हो सकता है, तो वो भी इन्वेंट्री होता है आपके लिए। मेजरमेंट कैसे करोगे, कॉस्ट या एनआरवी विच एवर इज लोअर, ठीक है। उसके अलावा कॉस्ट में क्या क्या आएगा आपके, है ना। आप बोलते हो ना कॉस्ट या एनआरवी विच एवर इज लोअर, तो आप बात करेंगे कॉस्ट में क्या क्या आता है, ठीक है। तो डिपेंड करता है आप इन्वेंट्री, आप ट्रेडर हो कि मैन्युफैक्चरर हो। अगर आप ट्रेडर हो तो जो जितने में खरीदोगे वो आपकी कॉस्ट है। अगर आप मैन्युफैक्चरर हो तो आरएम खरीदोगे, फिर कन्वर्ट करोगे, फिर एफजी बनाओगे, तो जो कन्वर्जन कॉस्ट है वो भी आपके कॉस्ट में आ जाता है। तो देखो क्या बोलता है, कॉस्ट ऑफ परचेस, उसमें वही है purchase price, non refundable tax, directly actual expense. फिर आएगा कन्वर्जन कॉस्ट, उसमें direct material, direct labour, direct expense और ओवरहेड्स भी आते हैं। अब वेरिएबल ओवरहेड्स है तो variable overheads always depend on actual capacity, तो जितना आपने मैन्युफैक्चर किया है उतना multiply by the per unit variable overhead, वो आपका रहेगा वेरिएबल ओवरहेड्स, सिंपल। लेकिन अगर कोई फिक्स्ड ओवरहेड्स है तो उसको हम कॉस्ट में कैसे कंसिडर करेंगे, तो देखना पड़ेगा। अभी फिक्स्ड तो फिक्स्ड होते हैं, इट इज इररिस्पेक्टिव कि आपने कितना मैन्युफैक्चर किया, ये तो लगने वाला खर्चा है। तो उस केस में स्टैंडर्ड सुना, मैं आपको शॉर्टकट देता हूँ एक। आप पहले ये देखना एक्चुअल ज्यादा है कि नॉर्मल ज्यादा है, है ना। तो अगर actual capacity is more than normal capacity, तो आप फिक्स्ड ओवरहेड्स का पर यूनिट निकालने के लिए total fixed overheads divide by actual capacity करना। लेकिन अगर एक्चुअल कम है नॉर्मल ज्यादा है, तो इस केस में total fixed overheads डिवाइड बाय नॉर्मल कैपेसिटी करना। सर डिवाइड क्यों करेंगे? क्योंकि अपने को पर यूनिट चाहिए रहता है फिक्स्ड ओवरहेड्स भी। सर क्यों चाहिए पर यूनिट? क्योंकि अपने जितने भी इन्वेंट्री में यूनिट्स पड़े हैं उससे मल्टीप्लाई करेंगे ना अपन फिर इसको, इसलिए। तो फिक्स्ड ओवर, तो वेरिएबल के अंदर always based on actual capacity, तो total variable overheads divide by actual capacity करना, तो आपको मिलेगा पर यूनिट। लेकिन फिक्स्ड वाले केस में मैं बोल दूं नॉर्मल या एक्चुअल व्हिचएवर इज हायर से डिवाइड कर देना, तो आप लिख सकते हो नॉर्मल या actual which ever is higher, इससे अपन डिवाइड करेंगे, सिंपल, पर यूनिट निकालने के लिए, ठीक है, ध्यान रखना, खत्म कहानी। उसके बाद क्या क्या चीजें कॉस्ट में नहीं आती है, तो बोलते हैं एबनॉर्मल खर्चे, स्टोरेज वाले खर्चे, एडमिन वाले खर्चे, सेलिंग के खर्चे, इंटरेस्ट वाले खर्चे, ये सब नहीं आएगा कुछ भी, ध्यान रखना। उसके अलावा allocation of cost of joint products and by products, एकदम सिंपल है। कभी कभी क्या होता है, आप साथ में एक नहीं दो चीजें मैन्युफैक्चर कर रहे हो। सपोज मेरा जो प्रोसेस है उसमें चीज और बटर साथ में बनता है, है ना, तो मेरे को टोटल कॉस्ट पता है इसकी, बट मुझे इसकी इंडिविजुअल कॉस्ट नहीं पता, तो मैं कैसे एलोकेट करूंगा, उसको बोलते हैं जॉइंट प्रोडक्ट्स। तो उस केस में आप इन दोनों के सेल्स के रेशियो में एलोकेट कर देना, बराबर, जितना भी सेल्स, सेल्स मतलब इसका जितना भी यूनिट्स बनाया, units into the selling price, उस रेशियो में आप दोनों में एलोकेट कर देना, सिंपल। अच्छा, अगर कोई भी बाय प्रोडक्ट है आपके इसमें, तो उस केस में टोटल कॉस्ट में से पहले बाय प्रोडक्ट की एनआरवी माइनस करना, और फिर जो नेट बचता है ना, नेट जो नेट बचता है उस नेट खर्चे को आप बांटना between the joint products in the ratio of selling price, समझ रहे हो? तो अगर बाय प्रोडक्ट नहीं है तो डायरेक्टली टोटल कॉस्ट को बांट देना, अगर बाय प्रोडक्ट है तो टोटल में से पहले एनआरवी और बाय प्रोडक्ट माइनस करना, फिर जो नेट है उसको बांटना चीज और बटर के अंदर, सिंपल, बराबर, यही था इसके अंदर। उसके बाद agriculture produce from biological asset after the point of harvest, मैंने बताया था ना, आप इंडेस 41 से जब इंडेस 2 में आते हो तो 41 की जो F V L C T S है, F V L C T S, वो इंडेस 2 की बन जाती है कॉस्ट, सिंपल। उसके अलावा कॉस्ट फॉर्मूला अपने को पता है यार, वो फीफो और वेटेड एवरेज है, बराबर। अगर इन्वेंट्री इंटरचेंजेबल नहीं है, मिक्सअप नहीं होती है, तो एक ही मेथड है, स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन। और अगर आप कॉस्ट पता ही नहीं कॉस्ट कितनी है, मालूम ही नहीं कि कितना खर्च आता है बनने में, तो उस केस में दो मेथड अपने पास और, स्टैंडर्ड कॉस्ट और रिटेल मेथड। स्टैंडर्ड कॉस्ट में we will use standard costing का टेक्निक, और रिटेल मेथड में अपन बैक कैलकुलेशन मारते हैं कि मेरी सेलिंग प्राइस कितनी है और मेरा एक्सपेक्टेड जीपी मार्जिन कितना एक्सपेक्टेड, तो आपको मिलेगा कॉस्ट, ध्यान रखना, सिंपल, बराबर। आगे बढ़ जाते हैं। ये अपन ने सारी कॉस्ट की बात करी कि कॉस्ट में क्या क्या आता है। फिर आता है अपने एनआरवी में क्या क्या आ सकता है, है ना, what will form part of NRV, net realisable value. तो जैसे आपने बताया मेजरमेंट किस पे होता है, कॉस्ट है एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर, तो कॉस्ट की सारी बातें हो गई। अब एनआरवी की बात करते हैं। अब एनआरवी तीन चीजों का निकल सकता है, या तो एफजी का निकल सकता है, या डब्ल्यूआईपी का निकल सकता है, या फिर रॉ मटेरियल का निकल सकता है। अगर एफजी की बात करें तो एनआरवी मतलब selling price minus cost to sell, simple. WIP की बात करें, इसकी बात मैंने एक जगह की थी अभी recently, selling price minus cost of completion भी करना, माइनस कॉस्ट ऑफ सेल भी करना। ऐसा क्यों सर? क्योंकि जो सेलिंग प्राइस है ये सेलिंग प्राइस ऑफ एफजी का ले रहे हो, लेकिन अपने को एनआरवी डब्ल्यूआईपी का चाहिए, तो cost of completion cost of selling दोनों माइनस करना पड़ेगा आपको, तब जाके आपको मिलेगी एनआरवी, सिंपल। क्लियर हो ये बात? उसके बाद आरएम वाले केस में एनआरवी क्या होगा? तो देखो आरएम को आप बेचने वाले हो क्या? आरएम को आप सेल करने वाले हो क्या? नहीं, आरएम को तो अपन यूज करने वाले इन एफजी, बराबर। तो इसको किस पे मेजर करेंगे? It is dependent on FG. अगर आपका एफजी इज सोल्ड अबोव और एट और अबोव कॉस्ट, अगर आपका एफजी कॉस्ट मतलब प्रॉफिट में बिकता है आपका एफजी, तो आरएम को आप कॉस्ट में मेजर करने का। लेकिन अब if your FG is sold below cost, FG आप सस्ते में बेच रहे हो, लॉस में बेच रहे हो, तो इट इज पॉसिबल कि आपका आरएम भी इंपेयर हो सकता है। तो आपको आरएम को मेजर करने का रिप्लेसमेंट कॉस्ट, ये क्वेश्चन में दिया हुआ रहता है, ध्यान रखना, सिंपल है। उसके बाद writing down of inventory to NRV and reversal write down. जैसे आपका कॉस्ट 100, एनआरवी 90, तो विच एवर इज लोअर, तो आप 90 में मेजर करोगे तो आपको लॉस बुक करना पड़ेगा 10 रुपए का। कैसे बुक करोगे? PNL to inventory, simple. Future में इसका रिवर्सल पॉसिबल है, लेकिन जितना लॉस बुक किया उतना रिवर्सल पॉसिबल है, खत्म कहानी। उसके बाद डी रिकग्निशन ऑफ इन्वेंट्री, या तो इसको आप बेचोगे, बेचोगे तो इन्वेंट्री की पता एंट्री कैसे होती है। नॉर्मली सपोज आपकी इन्वेंट्री की कैरिंग अमाउंट थी 90, सेलिंग प्राइस वाज 100, तो ये की तरह ये एंट्री मत मानना cash bank to inventory to profit and loss, ऐसी एंट्री नहीं आती है। आप पहले इन्वेंट्री को सीओजीएस में ट्रांसफर करते हो, तो आप बोलते हो सीओजीएस टू इन्वेंट्री, ये कॉस्ट पे बाहर होएगा 90 90, और फिर आप रेवेन्यू बुक करते हो कि कैश बैंक आया टू रेवेन्यू सेल्स 100 100। तो आपका जब प्रॉफिट एंड लॉस बनाओगे तो आपका एक तरफ दिख रहा है रेवेन्यू 100 रुपया और एक तरफ आपका दिख रहा है सीओजीएस 90 रुपीज, आपका जीपी के फॉर्म में 10 रुपया दिखता है फिर उस केस में। तुमको समझा क्या? तो या तो आप इन्वेंट्री को बेच सकते हो, या फिर कभी-कभी क्या होता है इन्वेंट्री को अपन पीपीई में यूज कर लेते हैं। तो अगर आपने इन्वेंट्री को पीपीई में यूज किया तो फिर उस केस में आप इन्वेंट्री को क्या करोगे, पीपीई के कॉस्ट में ऐड कर दोगे, तो आपकी एंट्री होगी पीपीई टू इन्वेंटरी। तो आपने जितना भी पीपीई था वो इन्वेंट्री कॉस्ट में ऐड कर दिया, फिर बाय वे ऑफ डेप्रिसिएशन वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। सिंपल, खत्म कहानी। ये आपके सारे कंसेप्ट खत्म हो जाते हैं। अब क्वेश्चंस करते हैं। इन्वेंट्री के अंदर भी ज्यादा कुछ ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बेसिक बेसिक सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है, करके चले जाने का, छोड़ने का नहीं उसको, ठीक है। आ जाओ, तो जो बता दो, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको। हम्म। सबसे पहला जो अच्छा क्वेश्चन है वो है इलस्ट्रेशन नंबर 16, ठीक है। एक सेकंड देखना तो मुझे कुछ छूटा क्या बीच में, अरे नहीं, पहले 8 ले लो, एट, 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 पहले 8 ले लो, इलस्ट्रेशन नंबर 8, ये आपके लिए एलडीआर क्वेश्चन रहता है, ठीक है। 8, अब इसमें क्या बोलता है सुन लो। आपने इतने खर्चे किए, खर्चे करके आपने तीन चीजें बनाई, MP1, MP2 और बाय प्रोडक्ट। अब इसमें एक छोटा सा हिडन एडजस्टमेंट भी है। देखो क्या बनता है, MP1 तो बनता है, MP2 भी बनता है और बाय प्रोडक्ट भी बनता है, अपार्ट फ्रॉम स्क्रैप। तो यहां स्क्रैप भी बनता है, तो यहां एक नहीं, there are two by products.
कितने बाय प्रोडक्ट्स है इधर? दो बाय प्रोडक्ट है। अपने को दिखने में लगेगा एक है, लेकिन एक्चुअली एक नहीं, दो बाय प्रोडक्ट है इधर, ध्यान रखना, ठीक है। तो एक ठीक है, तो अभी कैसे करेंगे, अपने को फिर सेलिंग प्राइस दिया हुआ है M P one M P two का, ठीक है, और बाय प्रोडक्ट का भी अपने को कॉस्ट ये दिया हुआ है। तो बाय प्रोडक्ट का तो अपन एनआरवी कंसिडर करेंगे। बाय प्रोडक्ट का प्रॉफिट कितना उससे फर्क नहीं पड़ता, अपने को एनआरवी चाहिए। तो by product was two thousand units into twenty, तो कितना आपको मिलेगा फोर्टी थाउजेंड। ये कमाने में खर्चा कितना लग गया, एट थाउजेंड टू थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड खर्चा लग गया आपका। तो कितना हो गया बाय प्रोडक्ट का वैल्यू थर्टी थाउजेंड। उसके अलावा स्क्रैप है, स्क्रैप का वैल्यू दिया हुआ है फाइव थाउजेंड, इसका एनआरवी है। तो उस केस में आप कैसे करोगे देख लो, इसका भी आपको सोल्यूशन में दिखा देता हूँ, चलो फटाफट से, ताकि आपको ईजी हो जाए। हम्म, ये रहा, ये देखो टोटल कॉस्ट इतना आ गया, उसमें से आप एनआरवी ऑफ बाय प्रोडक्ट और एनआरवी ऑफ स्क्रैप माइनस करोगे, नेट कॉस्ट मिलेगा। नेट कॉस्ट को बांटोगे एमपी वन एमपी टू में in the ratio of sales, तो आपने सेल्स के रेशियो में इसको बांट दिया, बराबर। तो फिर आपको जब बांटोगे सेल्स के रेशियो में तो आपको मिलेगा एक्चुअल कॉस्ट। अब ये टोटल कॉस्ट मिला एमपी वन एमपी टू का, अपने को टोटल नहीं पर यूनिट चाहिए, बिकॉज जितना बनाया सबका सब इन्वेंट्री में नहीं आपके पास, बराबर। तो आप divide by number of units करना, आपको मिलेगा पर यूनिट। अब इसमें से कितना बचा इन्वेंट्री में, तो 250 बचा एमपी वन का, 100 बचा एमपी टू का। तो बस जितना भी आपका पर यूनिट कॉस्ट आया उसको आप नंबर ऑफ यूनिट से मल्टीप्लाई कर देना, आपको मिलेगा क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू, सिंपल, बराबर। तो इस तरीके से आपको क्या मिलेगा, इस तरीके से आपको मिल जाएगा ये एमपी वन एमपी टू के सारे फिगर्स। क्लियर है वाला पार्ट क्या? यस, आगे बढ़ जाते हैं। फिर अपना अगला क्वेश्चन आता है इलस्ट्रेशन नंबर 16। 16 तो शानदार क्वेश्चन है, मतलब वो तो बवाल क्वेश्चन है, मतलब ये ऐसा क्वेश्चन है जो आपको पौने दो बजे दिख सकता है, है ना। ऐसा क्वेश्चन अब तक आया भी नहीं है, ये करके जाना अच्छे से। क्या बोलता है सुन लो। बोलता है अपने पास ओपनिंग इन्वेंट्री है एफजी का, आरएम का, परचेज है आपके पास लेबर, फिक्स्ड ओवरहेड्स, ये फिक्स्ड वाले हैं, सेल्स भी आपके पास है, क्लोजिंग इन्वेंट्री है दोनों का, ठीक है। अच्छा, अब एक बात ध्यान रखना, ये जो सेल्स है आपके पास, ये सेल्स किसका होएगा? आप आरएम नहीं बेचते हो, आप एफजी बेचते हो, तो सेल्स ये एफजी का होएगा, ध्यान रखना, ठीक है, okay. The expected production for the year was 15,000 kgs. Due to fall in market, sales price was 20 per kg, replacement cost is 9.5 per kg. You are required to calculate closing inventory as on that date. अब अपन को क्या क्या चाहिए? सबसे पहले टोटल कॉस्ट निकालनी पड़ेगी। अब आरएम का आपने ये जो परचेज होगा, आप परचेज एफजी नहीं करते, परचेज आप आरएम करते हो। कितना खर्चा किया? 1 लाख रुपीस। अब हमको जब कॉस्ट ऐड करते हैं ना अपन, तो आरएम जितना परचेज किया उसकी कॉस्ट नहीं ऐड करते, अपन आरएम कंज्यूम की कॉस्ट ऐड करते हैं। कंज्यूम मतलब opening plus purchase minus closing, तो opening plus purchase minus closing, तो आपको मिलेगा कितना कंज्यूम किया आपने आरएम, 10,200 यूनिट्स।
और अगर आपको चाहिए पर यूनिट कितना था आरएम का, तो रुपीज टेन क्लियरली दिख रहा है आपको, तो रुपीज टेन। तो आपका आरएम का कितना खर्चा ऐड करोगे आप, वन लाख टू थाउजेंड। आपको अगर समझ में आ रहा है तो देखो इधर मैंने किया भी ऐसा कि जब अपन ने आरएम ऐड किया है तो we have added one lakh two thousand. ये क्रिटिकल है, ये भूलोगे आप, भूल से वन लाख ऐड कर दोगे। Labour is a variable overhead, पूरा ऐड कर देना। अब ये ओवरहेड जो है ये वाला, ये, ये जो है फिक्स्ड ओवरहेड्स है, तो किससे डिवाइड करने का इसको, इसको अपन कंसिडर करेंगे नॉर्मल या एक्चुअल, विच एवर इज हायर। अब एक्चुअल कितना है, एक्चुअल प्रोडक्शन कितना किया, तो वो कैसे देखेंगे हम लोग। अपने पास एफजी का सेल्स है, एफजी का क्लोजिंग है, एफजी का ओपनिंग है, तो करंट टाइम में कितना प्रोड्यूस किया तो वो निकालना पड़ेगा अपने को। तो वो देखो निकाला हुआ है इधर, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ एफजी नहीं, हम्म, ये रहा एफजी का प्रोडक्शन, वर्किंग नोट नंबर वन इधर फॉलो किया, ये रहा opening plus production minus closing is equal to sales. Purchase मत बोलो, प्रोडक्शन बोल दो। अब बैलेंस फिगर लेना ना इसको, ओपनिंग है, क्लोजिंग है, सेल्स है, बराबर। तो ये मिलेगा बीच का फिगर टेन थाउजेंड टू हंड्रेड। इत्तेफाक की बात है कि ये भी टेन थाउजेंड टू हंड्रेड ही है, बराबर। तो आपका normal was fifteen thousand, actual is ten thousand two hundred, तो नॉर्मल या एक्चुअल विच एवर इज हायर, तो सेवेंटी फाइव डिवाइड बाय फिफ्टीन थाउजेंड लेंगे ना अपन, तो मिलेगा पर यूनिट। और प्रोड्यूस कितना किया आपने, सिर्फ इतना ही प्रोड्यूस किया, तो मल्टीप्लाई इससे करना, तो आप सिर्फ फिफ्टी वन थाउजेंड का टोटल कॉस्ट कैपिटलाइज कर सकते हो। बैलेंस जो ट्वेंटी फोर थाउजेंड है वो आपके प्रॉफिट लॉस में जाएगा, ये ध्यान रखना है आपको। फिक्स्ड वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद और क्या ऐड करते हैं अपन, बाकी कुछ ऐड नहीं करेंगे। टोटल कॉस्ट मिलेगा इससे आपको, टोटल कॉस्ट आपको मिलेगा एफजी का two twenty nine five hundred divide by the FG produced. जितना एफजी सेल्स किया उससे फर्क नहीं पड़ता है, कितना प्रोड्यूस किया था प्रोडक्शन से फर्क पड़ता है, इतना प्रोड्यूस किया था अपन ने, तो आपको मिलेगा कॉस्ट पर यूनिट। एफजी को अपन मेजर करेंगे कॉस्ट या NRV whichever is lower. Selling price का ट्वेंटी रुपीज दिया हुआ है, तो एफजी को अपन किस पे मेजर करेंगे, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव या ट्वेंटी विच एवर इज लोअर, तो ट्वेंटी पे मेजर करेंगे। उसके अलावा अब क्योंकि एफजी सोल्ड बिलो कॉस्ट, तो RM will be measured at replacement cost, तो आरएम का रिप्लेसमेंट कॉस्ट भी इसलिए दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, नाइन पॉइंट फाइव, तो उस पर मेजर करना है इसको नाइन पॉइंट फाइव पे, खत्म। समझा ये वाला क्वेश्चन? ये दो क्वेश्चन बड़े क्रिटिकल थे, सिक्सटीन वाला भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। उसके बाद मेरे ख्याल से लेट मी सी इलस्ट्रेशन ट्वेंटी वन है। Twenty one is very similar to what we just did, फर्क इतना इसमें से देख लो। अपने को अगेन पर यूनिट का कॉस्ट चाहिए इन्वेंट्री का, है ना, टोटल कॉस्ट कितना देना है। तो अपने पास देखो यहां दिया हुआ फुल कैपेसिटी, फुल कैपेसिटी किसी काम की नहीं होती, अपने को देखना था नॉर्मल या एक्चुअल। तो normal is this much, this much, actual is this much. तो अपन कौन सा कंसिडर करेंगे, normal actual whichever is higher. तो वेरिएबल जो प्रोडक्शन है उसको तो डिवाइड अपन एक्चुअल से करते सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, लेकिन जो फिक्स्ड ओवरहेड्स है, फिक्स्ड किधर है ये वाले, इसको डिवाइड करोगे आप एक्चुअल ओवरहेड से, एक्चुअल सॉरी नॉर्मल से, नॉर्मल हायर है ना, नॉर्मल से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा पर यूनिट। अब जितने भी आपके यूनिट्स बचे इन्वेंट्री के अंदर उससे मल्टीप्लाई कर देना, सिंपल है, तो आपको कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री मिल जाएगी, ध्यान रखना। तो variable will be divided by actual, fixed divide by normal actual whichever is higher.
पर यूनिट मिलेगा, multiply by the number of units, तो आपका काम बन जाएगा। I hope this is clear to everyone. खत्म कहानी, ठीक है। उसके बाद और क्या है इसके अंदर, तो ये एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। अच्छा, एक इलस्ट्रेशन नंबर 23 भी है, इसमें मुझे सिर्फ एक कंसेप्ट बताना है। जैसे अगर आप किसी इन्वेंट्री को पीपी में कंज्यूम कर लेते हो तो आप जो भी इन्वेंट्री कॉस्ट है वो पीपी में होता है कैपिटलाइज, ऐसा ही होता है। अब इसका एक और इंटरप्रिटेशन है, कभी-कभी आप किसी पीपी को यूज करते हो to manufacture inventory, to manufacture inventory, तो जो पीपी का डेप्रिसिएशन है, डेप्रिसिएशन वो आप इन्वेंट्री के कॉस्ट में ऐड करते हो, इन्वेंट्री के कॉस्ट में ऐड करते हो, ध्यान रखना। तो जब आप पीपी को यूज कर रहे हो इन्वेंट्री बनाने के लिए तो पीपी का डेप्रिसिएशन इन्वेंट्री कॉस्ट में ऐड कर देना, बस इतना ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो ये इसी चीज के ऊपर है, इसमें जितने भी खर्चे दिखे सब कैपिटलाइज कर देना। सिर्फ ध्यान रखना जब भी आपको डेप्रिसिएशन दिखे डेप्रिसिएशन तो वो भी आपको कैपिटलाइज करना है इन्वेंट्री कॉस्ट में, ये ध्यान रखना, ठीक है। और अगर आपने कोई भी इंटरेस्ट वगैरह भरा है, जैसे बोलता है कि मैंने ये असेट खरीदने के लिए कुछ लोन वगैरह लिया, तो इंटरेस्ट वाला हमेशा जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, लोन रेजिंग फीस वगैरह ये इंटरेस्ट है, ये प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, ध्यान रखना बस। क्लियर, खत्म कहानी। तो ये सिंपल है और कुछ नहीं है इसके अंदर। लेट मी सी, और अपन कुछ बोल सकते हैं क्या इसके अंदर? um, एक और क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर 3, ये आपसे एक बार रीड कर लेना, मतलब सिंगल स्टार है, एलडीआर जैसा नहीं बोलूंगा, एक सिंगल स्टार है, तो एक बार देख लेना बस। उसके अलावा हाँ, ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4, एलडीआर नहीं कहूंगा लेकिन एक सिंगल स्टार इसको भी कहूंगा। अब इसमें क्या बोलते हैं पहले वाले केस में, अब पहले वाला केस तो सिंपल है, उसमें बोलता है कि अपने को कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री निकालनी है। अब इन्वेंट्री कॉस्ट के समय पे अपने को यह बोला हुआ है कि जब इन्वेंट्री बेचोगे ना तो डिलीवरी कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा, है ना, ये सब इंकर करना पड़ेगा, डिलीवरी कॉस्ट। तो जो डिलीवरी कॉस्ट है, मतलब जब बेचोगे तब डिलीवरी कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा, ये कॉस्ट ऑफ मेकिंग नहीं, ये कॉस्ट ऑफ सेलिंग है। तुम समझ रहे हो क्या? तो कॉस्ट ऑफ सेलिंग आपकी कॉस्ट का पार्ट नहीं बनता है, कॉस्ट ऑफ मेकिंग आपकी कॉस्ट का पार्ट बनता है। तुम समझ रहे हो? तो जो भी आप सेलिंग कॉस्ट इंकर करोगे, 2000 हो गया, ये 3000 और सेलिंग कॉस्ट हो गया, ये आपके कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। लेकिन जब इन्वेंट्री को बनाना है उसमें जो भी खर्चे लगे वो आपके कॉस्ट का पार्ट बनेगा। जैसे वन लाख थर्टी हो गया, ये 20 नॉन रिफंडेबल हो गया। फिर देखो दो तरह के डिलीवरी होते हैं, एक इन्वेंट्री आपको मिलने वाला डिलीवरी कॉस्ट है ना, और एक होता है आप जब कस्टमर को भेजोगे इन्वेंट्री तो उसका डिलीवरी कॉस्ट। एक होता है कैरेज इनवर्ड, एक होता है कैरेज आउटवर्ड। अगर बचपन में नाम सुना रहेगा ये, तो कैरेज इनवर्ड जो होता है वो आपके कॉस्ट में ऐड होता है इन्वेंट्री के, लेकिन जो कैरेज आउटवर्ड होता है जो आप कस्टमर को भेजोगे तो वो वाला जो कॉस्ट है डिलीवरी वो कभी कैपिटलाइज नहीं होता है। तो जो आपके पास आ रहा है ना इन्वेंट्री कंपनी के पास, उसमें जो आप डिलीवरी पे कर रहे हो वो कॉस्ट में ऐड होगा, उसको बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, वो कंसिडर होता है, ध्यान रखना। तो ये पहले वाला पार्ट था, ठीक है। यस, सेकंड पार्ट, अब है ना ये वाला पार्ट मस्त है। सेकंड वाला पार्ट क्या बोलता है सुनो, company A incurred 20,000 as cost of restoring the site.
on which PP was located. अब नॉर्मली अपन बोलते हैं रिस्टोरिंग है तो पीपी में ऐड कर दो, लेकिन क्या बोलता है सुनना, this item was used for manufacturing of goods and the requirement for restoring will arise due to manufacturing of goods. मतलब जो ट्वेंटी थाउजेंड है आपके पास पीपीई है इसलिए आपको इंकर नहीं करना पड़ रहा है, इस पीपीई से आप इन्वेंट्री बना रहे हो और क्योंकि आप इन्वेंट्री बना रहे हो, इन्वेंट्री बनाने पे की वजह से ये खर्चा राइज हो रहा है। तो अब ये खर्चे को मैं पीपी के कॉस्ट में कैपिटलाइज करूं या इन्वेंट्री कॉस्ट में कैपिटलाइज करूं? तो ऐसे खर्चे को आप पीपी नहीं इन्वेंट्री कॉस्ट में कैपिटलाइज करोगे। क्यों? क्योंकि ये खर्चा इन्वेंट्री बनाने की वजह से अराइज हो रहा है। बस इतना आपको ध्यान रखना है। तो वो यही दिया हुआ है सब चीज, एक ज्ञान इतना सारा दिया हुआ है आपको, बट मैंने आपको लॉजिक पूरा शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दिया। क्लियर है वाला पार्ट? यस। इसी के साथ खत्म, खत्म भाई साहब, खत्म। गो गोवा गॉन, सरक सरक सरक। आपका बताओ क्या, शायद एक वन वन सिक्स जो लीजेज है वो अपन कल करने वाले हैं, वो एक असेट, वो एक इंडेक्स छोड़ के अपन ने सारे असेट बेस्ड इंडेक्स कंप्लीट कर लिए। तुमको पता है ये चीज, मात्र तीन घंटे में विद क्वेश्चंस, वो भी क्वेश्चन में भी जो भी इंपॉर्टेंट है बताया, उसको रिवाइज भी करवाया, उसको सॉल्व भी करवाया, कंसेप्ट भी बताया। तुम देख रहे हो, शुरू हमने किया था, है ना, सबको काम पे लगा दिया मैंने। तुमको समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? मैराथन हर टाइम लेता हूं मैं, विद क्वेश्चन लेता हूं मैं, सबको काम पे लगा दिया मैंने, अब सब ले रहे हैं। तुम समझ रहे हो, तुम्हारा भाई तारा भाई जोगिंदर। हाँ चलो एनीवेज, तो आई होप तुमको मजा आ रहा है, ठीक है। और मैडम भी लाइव है, क्या बात कर रहे हो? एक सेकंड देखना तो जरा मेरे को, क्या बात कर रहे हो? अरे मैडम का मैसेज छूट गया मेरे से। अरे माझी बाइको पण आहे, है? <laughs> मतलब मेरी वाइफ भी आई है देखो। एनीवेज चलो <coughs> मजा आ गया। यस, तो मेरे ख्याल से we deserve a good break. हावड़े ऐसा मत खाना, हावड़े ऐसा मत खाना, लिमिट में खा कर आना, ठीक है, लिमिट में खाना। तो अपन छोटा सा ब्रेक लेते हैं, लंच लंच करके अपन रिज्यूम करते हैं। इज्जत से बताओ कितना ब्रेक चाहिए, ज्यादा बड़ा ब्रेक मत, मत ब्रेक लो, मैं आपको वापस ब्रेक दूंगा बाद में। तो बताओ कितने समय में आओगे, जल्दी बताओ। हाफ एन आवर, ए फोर्टी फाइव मिनट्स का तुम्हारा माथा खराब है क्या? फोर्टी फाइव मिनट्स, चुपचाप थर्टी मिनट्स में आ जाना। One thirty five P M we will resume, we will resume at one thirty five P M. चुपचाप आ जाना, ठीक है, ज्यादा चूचा ऊंचा मत करने का, ठीक है। चलो, तो आई होप आपको मजा आ रहा है, आई होप आपके लिए हेल्पफुल है ये, ठीक है। तो thank you so much everyone. और बाकी जैसे मैंने बताया Telegram ज्वाइन कर लो, वहां मैं नोट्स वगैरह शेयर कर दूंगा आपको जो भी रेलेवेंट है। और चैनल को सब्सक्राइब के बिना देख रहे हो ना, ये वापस से बता रहा हूं, सब्सक्राइब के बिना देख रहे हो ना, पांच मार्क एग्जाम में है। <laughs> चलो ठीक है, तो see you after the break guys. अच्छे से लंच करो, लिमिट में खाना, ठीक है। और अपन ने काफी सारे इंडस्ट को क्या कर दिया अपन ने, सरक सरक सरक, तो और भी करेंगे शानदार, ठीक है। तो see you after the break, take care everyone, bye bye, see you after the break. चलो बाय बाय। 135 को मिलेंगे, ठीक है, 135 को।
आ गए, आ गए, चलो लेट्स रिज्यूम गाइस। तो शुरू करते हैं क्या? अरे ज्यादा आवाज हो गया, चलो रुको। यस, मेरे ख्याल से let's start, we are good to go. अभी क्या चालू करने वाले हो सर आप? Now we are going to start with Ind AS 12, अपना प्यारा राज दुलारा इनकम टैक्सेस। ऑप्शन में छोड़ के मत जाना, इसको करना करना चाहिए, मतलब अभी तो क्या ही पढ़ोगे, पढ़ा हुआ पढ़ा हुआ रहना चाहिए आपका ये, ठीक है। चलो <coughs> तो शुरू कर देते हैं, एक बार खोल लूं इंड एएस 12, आ जाओ। इंड एएस 12 एकदम बेहतरीन तरीके से सरका दूंगा, इतना मस्त पढ़ाऊंगा तुमको इंड एएस 12, मजा आ जाएगा तुमको, ठीक है। हाँ, और ये वाला इंड एएस 12 के नोट्स वगैरह सब खोल लेते हैं अपन। किधर गया मेरा बाबू, मेरा बाबू इंड एएस 12 किधर गया, गुम गया। आ, ये, ए, चलो, so let's start the revision of Ind AS 12। ए नहीं नहीं नहीं, 3 2 1 एंड गो। सबसे पहले when we talk about Ind AS 12, नाम क्या है इसका? इनकम टैक्सेस, बराबर। इनकम टैक्सेस के दो हिस्से होते हैं, एक होता है करंट टैक्स, एक होता है डिफर्ड टैक्स, दोनों मिला के बनता है इनकम टैक्स, ठीक है। अब ना what is the meaning of current tax? जो भी आपके टैक्सेबल प्रॉफिट, आपको पता है ना अकाउंट्स का प्रॉफिट अलग होता है, टैक्स का प्रॉफिट अलग होता है, तो जो भी आपके टैक्सेबल प्रॉफिट पे आपको टैक्स पे करना है उसको बोलते हैं करंट टैक्स, बराबर। अच्छा, ना what is the meaning of deferred tax? Logically जाए तो डिफर्ड टैक्स का मतलब क्या होता है? जो आपके अकाउंटिंग प्रॉफिट और जो आपके टैक्सेबल प्रॉफिट दोनों के जो टैक्स का डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं डिफर्ड टैक्स, ये लॉजिकली होता है। लेकिन इन इंड एएस 12 हम डिफर्ड टैक्स निकालते हैं by using balance sheet approach. We compute the carrying amount of the asset and we compute tax base of the asset. अगर दोनों में डिफरेंस है तो अपन डिफर्ड टैक्स निकालेंगे, ठीक है। तो करंट टैक्स का मतलब समझा आपको, ठीक है। अब करंट टैक्स के कुछ प्रोविजन है बेसिक बेसिक जो काम के उसकी बात करते हैं। सबसे पहला, अगर करंट टैक्स अनपेड है उसको बोलते हैं current tax liability, basically provision for tax. और अगर करंट टैक्स एडवांस में आपने पे किया, एडवांस टैक्स जैसा होता है, उसको बोलते हैं एडवांस टैक्स या करंट टैक्स असेट, ध्यान रखना। उसके अलावा आप करंट टैक्स असेट और करंट टैक्स लायबिलिटी को ऑफसेट करके दिखा सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेन आते हैं अपने मेन डिस्कशन पे, वो है डिफर्ड टैक्स का डिस्कशन। डिफर्ड टैक्स के अंदर अपने पास कौन सा अप्रोच फॉलो करना है अपने को? We want to follow the balance sheet approach. इसका मतलब अपने को हर आइटम के लिए दो चीजें निकालनी होती है, एक होता है करंट टैक्स, एक होता है टैक्स, सॉरी, एक होता है कैरिंग अमाउंट, एक होता है tax base. What is the meaning of carrying amount? जो भी आपके अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स के हिसाब से जो वैल्यू है उसको बोलते हैं कैरिंग अमाउंट। और टैक्स बेस क्या होता है? अगर ये सेम अकाउंटिंग आप टैक्सेशन के हिसाब से करते तो आपकी वैल्यू क्या होती है, उसको बोलते हैं टैक्स बेस, बराबर। अगर ये दोनों में कोई भी डिफरेंस है तो उस डिफरेंस पे अपन टैक्स रेट मल्टीप्लाई करते हैं और अपने को मिल जाता है डीटीए या डीटीएल। अब डीटीए है कि डीटीएल है, ई हमका कैसे मालूम पड़ेगा? तो सिंपल है, आपको मैंने एक हिंट दिया था, वो हिंट क्या था आपको याद है? Always try to bring carrying amount towards tax base, always try to bring carrying amount towards tax base. आप जो भी ये करोगे उससे आपको मैंने मालूम पड़ेगा करंट टैक्स असेट है कि सॉरी डिफर्ड टैक्स असेट है कि डिफर्ड टैक्स लायबिलिटी है, बराबर। चलो एग्जांपल दो सर, एग्जांपल एग्जांपल देता हूं। सपोज एक पीपीई था, है ना, तो डिफरेंस कैसे आता है ये देखना। पीपी का कैरिंग अमाउंट टेन सीआर है, ठीक है, तो डे वन पर तो दोनों का वैल्यू सेम रहेगा टैक्स बेस में और कैरिंग अमाउंट में। अब लाइफ अकाउंट्स में चार साल है, टैक्स में फाइव ईयर्स है, तो जब लाइफ अकाउंट्स में फोर ईयर्स है तो अकाउंट्स में आपका कैरिंग अमाउंट कितना बचेगा ईयर के एंड पे? सेवन पॉइंट फाइव बचेगा। लेकिन टैक्सेशन के बुक्स में कैरिंग अमाउंट कितना बचेगा? एट बचेगा, तो ये टैक्स बेस हो जाएगा, बराबर। अब carrying amount seven point five, tax base eight. मैंने क्या हिंट दिया? Always try to bring carrying amount towards tax base. तो ये मेरा कैरिंग अमाउंट है, ये मेरा टैक्स बेस है। सपोज जिस हाथ में रिमोट है वो टैक्स बेस है, ठीक है। तो carrying amount towards tax base, मुझे कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है और ये पीपीई है, पीपीई एज एन असेट, असेट का कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है, तो अपन एक और असेट ही क्रिएट करेंगे, तो therefore we will create a DTA, simple, ध्यान रखना, बराबर। तो ऐसे ही अपन हर आइटम के केस में चेक करते हैं कि डीटीए बनाए कि डीटीएल बनाए। क्वेश्चन अपन करने वाले, इसके ऊपर चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस एक बात और मुझे बतानी है, जो भी जब भी आप डीटीए बनाते हो तो डीटीए के डिफरेंस का नामकरण पता है क्या होता है? डिडक्टेबल टेम्पररी डिफरेंस। और जब भी डीटीएल बनाओगे, डीटीएल के डिफरेंस का नाम होता है टैक्सेबल टेम्पररी डिफरेंस। ये पहला चीज। सेकंड चीज, जब भी आप इसकी एंट्री मारोगे, जैसे इस केस में आप एंट्री क्या मारोगे, डीटीए क्रिएट करना तो डीटीए तो डिफर्ड टैक्स एक्सपेंस, एक्चुअली बोलने को एक्सपेंस है लेकिन जाएगा प्रॉफिट लॉस में एज एन इनकम, मतलब एक्सपेंस में नेगेटिव होकर दिखेगा, ठीक है। अब ये प्रॉफिट लॉस में क्यों गया? क्योंकि ये जो डिफरेंस था इसका रीजन वाज डेप्रिसिएशन, है ना, क्योंकि अकाउंट्स में डेप्ट अलग है और टैक्स में डेप्रिसिएशन अलग है। लेकिन जब सपोज लैंड की बात करूंगा तो लैंड में कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस डिफरेंट क्यों होता है? क्योंकि because of revaluation gain. Suppose आपने अकाउंट्स में रिवाल गेन बुक किया है लेकिन टैक्सेशन में ऐसा कोई गेन बुक नहीं करते, बराबर। तो इसका जो डिफरेंस है it is because of revaluation gain. तो जब रिवैल्यूएशन गेन ओसीआई आर या एनआर में जाता है तो डिफर्ड टैक्स का सेकंड इफेक्ट भी प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं ओसीआई में जाएगा। बस इतना आपको ध्यान रखना है। तो एक तो डिफर्ड टैक्स जाएगा बैलेंस शीट में, second effect profit and loss या ओसीआई। तो देखना पड़ेगा डिफरेंस का रीजन क्या है। इफ डिफरेंस का रीजन इज किसी प्रॉफिट एंड लॉस का आइटम तो ये जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। इफ डिफरेंस का रीजन इज ओसीआई का आइटम तो ये जाएगा ओसीआई के अंदर, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सब आपको मैंने बातें बता दी।
अब वो ज्ञान दिया हुआ है कि कैरिंग अमाउंट का मतलब क्या होता है, टैक्स बेस का मतलब क्या होता है। मैंने बताया था फॉर्मेट, फॉर्मूला वगैरह को याद करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ हिंट याद रखना। Always try to bring carrying amount towards tax base, आपको इजीली मिल जाएगा वो वैल्यू, ठीक है। उसके बाद डिफरेंस कैसे मिलेगा, <coughs> जब कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस का डिफरेंस है, उसमें कुछ आ रहा है डिफरेंस, तो आपको डिफरेंस आएगा, या तो डीटीए होगा या फिर डीटीएल होगा। उसके अलावा एक और चीज, कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी होता है जो डिफरेंस है दोनों के बीच में, जो कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस के बीच में डिफरेंस है, this difference is other than temporary difference. क्या है ये, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो कभी-कभी होता है other than temporary difference. Sir example, example अगर बात करें सपोज फाइन्स एंड पेनल्टीज या agriculture income, fines and penalties का कभी भी आपको एक्सपेंस टैक्स में अलाउ नहीं होता है। एग्रीकल्चर इनकम कभी भी टैक्स में टैक्सेबल नहीं होती है। तो अगर कोई डिफरेंस आता है which is other than temporary, मतलब वो डिफरेंस कभी रिवर्स नहीं होने वाला है, ऐसे डिफरेंस को आप कंक्लूड करते हो carrying amount is equal to tax base, और ऐसे डिफरेंस पे आप कभी भी डीटीए डीटीएल क्रिएट नहीं करोगे। Very good answer Shivam, Ritesh, Pranav, Shreya, Sanket, Aditi, Vora, Naitik, very good. सब सबको समझा ये वाला पार्ट मैंने क्या बोला? यस, चलो शानदार। उसके बाद ये आपको ज्ञान की मैंने बातें बता दी, ठीक है। डीटीएल के ऊपर टैक्सेबल टेम्पररी डिफरेंस क्रिएट होता है और डीटीए के ऊपर डिडक्टेबल टेम्पररी डिफरेंस क्रिएट होता है, ये भी आप ध्यान रखना। <coughs> उसके अलावा अब एक कैच, वो कैच क्या है, अगर आप कभी भी डीटीए बुक करने वाले हो, अगर आप कभी भी डीटीए बुक करने वाले हो तो डीटीए सिर्फ तभी बुक करना जब आप उसको फ्यूचर में यूज कर पाओ। और डीटीए को फ्यूचर में आप तीन चीजों के अगेंस्ट यूज कर सकते हो। जब डीटीए का रिवर्सल है, जब डीटीए का रिवर्सल है उस समय कोई डीटीएल का रिवर्सल है क्या, पहला ये चीज चेक करना। दूसरा, profitability of probability of future profits, अगर जिस साल डीटीए का रिवर्सल है क्या उस ईयर में आपको कोई प्रॉफिट्स एक्सपेक्टेड है क्या? If the answer is yes तो ये आप डीटीए आज बुक करना। या फिर जिस साल डीटीए का रिवर्सल है उस साल का टैक्स प्लानिंग करके आप कोई प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो क्या? अगर ये कर सकते हो तो ही आज डीटीए बुक करना। अगर ये तीनों में से कोई भी एक एग्जिस्ट करता है तो ही आप आज डीटीए बुक करोगे। अगर तीनों में से एक भी एग्जिस्ट नहीं करता तो आप डीटीए आज बुक नहीं कर सकते हो, ध्यान रखना। परफेक्ट आंसर है। Again Ritesh, Sanket, Rashi, very good. Is this clear to everyone? Yes. उसके बाद determine the tax rates for deferred tax. इतना क्रिटिकल पॉइंट नहीं है, इसको सिर्फ ऊपर से देख लोगे तो भी चल जाएगा। सिर्फ उसमें ये ध्यान रखना कि डिफर्ड टैक्स का बेनिफिट आपको फ्यूचर में मिलता है। डीटीएल का मतलब होता है फ्यूचर में ज्यादा टैक्स भरना पड़ेगा, डीटीए का मतलब होता है फ्यूचर में कम टैक्स भरना पड़ेगा। तो यहाँ जब टैक्स रेट लोगे तो फ्यूचर के टैक्स रेट ले लेना, बस इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके डिटेल में घुसने का आपको जरूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई क्वेश्चन नहीं है उसके ऊपर। आगे बढ़ जाते हैं, कैलकुलेशन ऑफ डिफर्ड टैक्स, ठीक है। डिफर्ड टैक्स असेट कैसे निकालेंगे? डिफरेंस का amount into tax rate, liability भी सेम, डिफरेंस का अमाउंट इंटू टैक्स रेट, वो तो अपने को पता ही था। उसके आगे अकाउंटिंग फॉर डिफर्ड टैक्स अभी अपने को ऑलरेडी आता है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया ना, अगर आइटम पीएनएल का है तो डिफर्ड टैक्स का सेकंड इफेक्ट पीएनएल में, अगर आइटम ओसीआई का है तो डिफर्ड टैक्स का सेकंड इफेक्ट भी ओसीआई में, अगर आइटम इक्विटी का है इसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं है, बट बाई चांस अगर हुआ तो डिफर्ड टैक्स का सेकंड इफेक्ट भी इक्विटी में जाएगा। अब आता है ये वाला part, deferred tax arising on business combination, है ना, ये बढ़िया पार्ट है। इसमें क्या बोलता है ध्यान से सुनना। <coughs> वो बोलता है अगर डिफर्ड टैक्स कोई भी बिजनेस कॉम्बिनेशन में अराइज होता है, सर ये कब होता है? इसका सिंपल सा एग्जांपल है, आपकी कैरिंग अमाउंट पता है क्या होती है? बिजनेस कॉम्बिनेशन में you acquire everything at fair value, तो आपकी कैरिंग अमाउंट होती है फेयर वैल्यू। लेकिन आपका टैक्स बेस क्या होता है? आपका टैक्स बेस होता है ओल्ड वाला कैरिंग अमाउंट, जो सेलिंग कंपनी का उसमें बुक वैल्यू है, सेलिंग कंपनी का जो बुक वैल्यू है वो आपकी आपकी टैक्स बेस होती है। तो अगर फेयर वैल्यू अलग है और टैक्स बेस अलग है तो कुछ डिफरेंस आएगा और डिफर्ड टैक्स निकल कर आएगा। तो अगर बिजनेस कॉम्बिनेशन की वजह से ऐसा कोई डिफर्ड टैक्स आता है तो इस डिफर्ड टैक्स को आप प्रॉफिट एंड लॉस में एडजस्ट नहीं करोगे, इस डिफर्ड टैक्स को आपको गुडविल से एडजस्ट करना है। और गुडविल से एडजस्ट करने के लिए पता है इसको कहां इंक्लूड कर लेना, इसको आप अपने आईएनए, आइडेंटिफाइबल नेट असेट, पता है अपन बिजनेस कॉम्बिनेशन वगैरह पढ़ते हैं उसमें स्टेप नंबर फोर होता है, ये देखो कैसे इंटरलिंकेज करवा के दे रहा हूं तुमको। तो उसके स्टेप नंबर फोर आईएनए में अपन इसको इंक्लूड कर लेंगे, ये जो भी डिफर्ड टैक्स है, डिफर्ड टैक्स है बिकॉज ऑफ बिजनेस कॉम्बिनेशन। जैसे आप आईएनए का पार्ट बनाओगे ना, ऑटोमेटिकली वो गुडविल से एडजस्ट हो जाएगा, automatically it will be adjusted against goodwill. इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बस तो बोलता है देखो यही सेम चीज यहां डिस्कस की है बिजनेस कॉम्बिनेशन वाले केस में, fair value becomes carrying amount और old book value becomes a tax base. Difference आएगा तो आईएनए का पार्ट बनाओ, ऑटोमेटिकली गुडविल से एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, और एक और बात ध्यान रखना, from exam point of view या इंडिया पॉइंट ऑफ व्यू, गुडविल के ऊपर भी डिफरेंस आ सकता है ना, बिकॉज गुडविल अराइज तो हुआ है लेकिन पुराने बुक्स में उसका टैक्स बेस जीरो था, तो इस पे जो डिफरेंस है ये कभी रिवर्स नहीं होता है। तो हम बोलते हैं this is other than temporary difference. तो गुडविल के ऊपर जो भी डिफरेंस है वो कभी भी क्रिएट करने का जरूरत आपको नहीं है, ध्यान रखना। उसके अलावा असेट एक्विजिशन, वो बोलता है जब भी आप असेट एक्वायर करते हो, जैसे आपने पीपी एक्वायर किया, तो कोई भी डिफरेंस डे वन पे नहीं आता है। डे वन पे मैं बोलूं कैरिंग अमाउंट और टैक्स बेस सेम ही होता है, until and unless it is not a business combination. Business combination में डे वन पे अलग हो सकता है, क्यों? डे वन पे carrying amount is fair value, tax base is old carrying amount. But अगर वो बिजनेस कॉम्बिनेशन नहीं है और नॉर्मल क्वेश्चन है तो उस केस में डे वन पे दोनों सेम ही होता है, तो डे वन पे कोई भी डिफर्ड टैक्स वगैरह नहीं आता है, ठीक है। उसके अलावा शेयर बेस्ड पेमेंट के लिए अपन डायरेक्टली क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। बट शेयर बेस्ड पेमेंट में एक बात ध्यान रखना, आपको दो तीन चीजें याद रखनी है। अब इसका जो कंसेप्चुअली मत जाना, इसको याद कर लेना। शेयर बेस्ड पेमेंट के अंदर कैरिंग अमाउंट आप हमेशा जीरो अज्यूम करना, पहली चीज। टैक्स बेस क्या रहेगा, जो भी शेयर बेस्ड पेमेंट का आप खर्चा निकालते हो एज पर अकाउंट्स, उसको आप टैक्स बेस मान लेना। क्या बोला मैंने, carrying amount always zero, tax base will be the accounts वाला एक्सपेंडिचर। दोनों का डिफरेंस जो भी रहेगा उस पर हमेशा डीटीए ही बनेगा। और लास्ट ईयर में जितना भी डीटीए क्रिएट किया था आपने ऊपर ऊपर, लास्ट ईयर में सबका सब क्या कर देना, रिवर्स कर देना। इतना आपको ध्यान रखना है, बराबर। वापस से कैरिंग अमाउंट हमेशा जीरो मानना, टैक्स बेस क्या मानोगे, जो भी आपका अकाउंट का खर्चा है वो टैक्स बेस मानोगे। इसके ऊपर हमेशा डीटीए ही क्रिएट करना, और जितना भी DTA over the period create करोगे last year of share based payment में सबका सब क्या कर देना, रिवर्स कर देना। इसके ऊपर क्वेश्चन कराऊंगा आपको। उसके अलावा Temporary difference with investment in subsidiary branches associate joint venture. Maximum लोग को यहां दिक्कत होती है। सुन लो इसका मतलब क्या है। वो बोलता है जब भी, भी आपकी सब्सिडरी प्रॉफिट कमाती है तो आपका कैरिंग अमाउंट बढ़ जाता है, लेकिन टैक्स बेस उतना का उतना ही रह जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपने इन्वेस्टमेंट एक्वायर किया सौ रुपए में, अब सब्सिडरी ने प्रॉफिट कमाया, मैंने उस प्रॉफिट में अपना हिस्सा रिकॉर्ड किया तो मेरा कैरिंग अमाउंट हो गया वन ट्वेंटी फाइव, एग्जाम्पल ले रहा हूं, तो डिफरेंस आ गया ट्वेंटी फाइव का <coughs> और ये इन्वेस्टमेंट है, तो इस पे डीटीएल क्रिएट होएगा। वाई? कैरिंग अमाउंट ज्यादा, टैक्स बेस कम, कैरिंग अमाउंट कम करना है, इन्वेस्टमेंट का कैरिंग अमाउंट कम करना है, कैरिंग अमाउंट कम करना है तो लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा। थर्टी परसेंट लेंगे तो कितना आएगा, सेवन पॉइंट फाइव का डीटीएल आ जाएगा। अब नॉर्मली अपन डीटीए क्रिएट करेंगे, नॉर्मली अपन डीटीए डीटीएल क्रिएट करेंगे, normally you will create the DTL, except, except वो बोलता है अगर दो कंडीशन मीट हो जाए तो आप कोई डीटीएल मत क्रिएट करना। पहली कंडीशन, ये देखो ये डीटीएल क्यों क्रिएट किया, क्योंकि ये डिफरेंस रिवर्स हो सकता है। कैसे रिवर्स होगा? जब सब्सिडी डिविडेंड बांटेगी तब ये डिफरेंस रिवर्स हो जाएगा, या फिर जब आप इस इन्वेस्टमेंट को सेल कर दोगे तब ये डिफरेंस रिवर्स हो जाएगा, बराबर। अगर मैं बोल दूं पेरेंट हम है, हम सब्सिडरी को डिविडेंड बांटने देंगे ही नहीं, that profits will not be distributed, और हम इस इन्वेस्टमेंट को बेचेंगे ही नहीं। जब पेरेंट ऐसा ठान लेता है कि neither we will let the subsidiary distribute any dividend और हम ना ही उस इन्वेस्टमेंट को बेचेंगे, जब ये दोनों कंडीशन मीट हो जाए तो फिर यही डिफरेंस आपके लिए अदर देन टेम्पररी बन जाता है। मतलब रिवर्सल के अगर दोनों दरवाजे आप बंद कर दोगे तो ये डिफरेंस बन जाएगा अदर देन टेम्पररी, उस केस में कोई डिफर्ड टैक्स आप क्रिएट नहीं करोगे, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। अच्छा, यही सेम चीज एसोसिएट और जेवी में एप्लीकेबल है, बस फर्क इतना है एसोसिएट और जेवी वाले केस में पेरेंट अकेला कंट्रोल नहीं करता है, तो यहां डिविडेंड नहीं बांटने के लिए बाकी लोग के साथ एग्रीमेंट करना पड़ेगा, डिविडेंड नहीं बांटने देने के लिए बाकी शेयर होल्डर का एग्रीमेंट करना पड़ेगा that that dividend will not be distributed, और ऑफकोर्स आप उस इन्वेस्टमेंट को नहीं बेचोगे। अगर इसमें भी दोनों कंडीशन मीट हो जाए तो आप एसोसिएट और जॉइंट वेंचर वाले केस के इन्वेस्टमेंट में भी कोई डिफर्ड टैक्स क्रिएट नहीं करोगे। ध्यान रखना मैक्सिमम केसेस में you will create a deferred tax, बस ये दो कंडीशन मीट हो जाए तो मत क्रिएट करना, दैट्स इट, ध्यान रखना। वो भी इतना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्रिटिकल नहीं है, दैट्स इट, खत्म हो गया। ये इंड एएस ट्वेल्व के सारे कंसेप्ट हो जाते हैं आपके खत्म। कंसेप्चुअली इतना ही पढ़ के जाना, ज्यादा आपको डीप में जाने का जरूरत नहीं। क्यों? डीप में जाओगे तो क्वेश्चन सॉल्विंग के अंदर जाना, ठीक है, ध्यान रखना। और मैं ना आपको आज जब लास्ट में छोड़ूंगा तो I will also guide you कि आपको आज का टारगेट क्या होना चाहिए रात को मैराथन कंडक्ट करने के बाद। मतलब ये नहीं कि आज आकाश सर के बाद मैराथन देखा और सो गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैराथन खत्म होने के बाद भी आपको मैं चार चैप्टर का टारगेट देने वाला हूं, वो कंप्लीट करना है और जैसे मैं बताऊंगा वैसे करना है, ताकि आपके एग्जाम के दिन आपको कोई भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखना, ठीक है। चलो <coughs> अब अपन करते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चन में मेन अपन काफी सारा डिस्कशन करने वाले हैं, आ जाओ। अरे बाबा ये क्या हो गया इसको, ये देखो फिर गरीबी दिखा रहा है। अरे हाँ बाबा गरीब है हम लोग, क्या करें, चलो ठीक है आ जाओ इधर। अब आता है सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर टू। सुनना क्या बोलता है, शानदार क्वेश्चन है। वो बोलता है अपने पास है लीज लायबिलिटी और आरओयू असेट। अरे सर ये तो वन वन सिक्स आ गया। कोई बात नहीं, अपने को आता है वन वन सिक्स, थोड़ा बहुत तो अपने को पता ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सुन लो क्या बोलता है। तो वो बोलता है अपने पास है आरओयू और लीज लायबिलिटी 30 करोड़ पे करना है over the period of 5 years. तो जब आप इसका निकालोगे प्रेजेंट वैल्यू 30 करोड़ फॉर 5 इयर्स, तो वो कितना आता है? टैक्स लॉ परमिट्स, हाँ ठीक है, तो आपको 120 सी, अच्छा उसका बोला हुआ है present value of lease liability, sorry दिया हुआ है, ऑलरेडी दिया हुआ है। तो डे वन पे आपका आरओयू कितना है? डे वन पे आपका आरओयू का कैरिंग अमाउंट इज 120 और टैक्स बेस, टैक्स बेस कितना है? टैक्स बेस शून्य है, शून्य। वाई? क्योंकि ये जो आरओयू वगैरह है ये सिर्फ आप अकाउंट्स में रिकॉर्ड करते हो, आप टैक्स में कभी भी रिकॉर्ड नहीं करते हो, बराबर। तो डिफरेंस आएगा। अब बताओ डिफरेंस कितना आएगा आपका? डिफरेंस आपका आ जाएगा 120 का, इस पे आप डिफर्ड टैक्स क्रिएट करोगे, लेकिन डे वन का मत करो, आपको चाहिए तो आप डायरेक्टली ईयर एंड का भी कर सकते हो, बिकॉज पूछा ईयर एंड का है, ठीक है। बट ठीक है, आप डे वन का भी निकालो, ईयर एंड का भी निकालो तो भी चलेगा, बट मैं डायरेक्टली ईयर एंड पे जाता हूँ। चलो आरओयू ईयर एंड पे कितना हो जाएगा? अब मैं डे वन की बात नहीं, अब मैं ईयर एंड की बात करता हूँ। तो अगर मैं आरओयू ईयर एंड की बात करूं तो ईयर एंड पे मैं डिप्रिशिएट करूंगा, 5 इयर्स लाइफ है, तो it will be how much? 120 divide by 5, तो 120 डिवाइड बाय 5 24 30 आएगा, सॉरी वन नहीं, 120 डिवाइड बाय 5 24 आएगा, माइनस 120 कितना आएगा? 96। तो ये कैरिंग अमाउंट आपका हो जाएगा और आपका टैक्स बेस कितना हो जाएगा? आपका टैक्स बेस विल बी 0, ठीक है। डिफरेंस आएगा, इस पे आप डिफर्ड टैक्स क्रिएट कर देना। कितना डिफर्ड टैक्स आएगा? Carrying amount 96, tax base 0, carrying amount towards tax base, carrying amount कम करना है और एसेट का कैरिंग अमाउंट कम करना है, तो लायबिलिटी क्रिएट कर देना। तो कितना आएगा? इंटू थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट ही है ना, यस, तो कितना आएगा? 28.8 का। Similarly what about lease liability? Year end पे आप इसके लिए पता है एलएटी बनाते हो, एलएटी मतलब year opening interest repayment closing बनाते हो ना, तो ईयर वन के एंड का जो एलएटी है वो सपोज मैं ले लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ मैं यहाँ से, इट इज कमिंग टू 99.6, तो लायबिलिटी हो गई 99.6, टैक्स बेस तो अभी भी जीरो है, तो कैरिंग अमाउंट ज्यादा टैक्स बेस कम, कैरिंग अमाउंट कम करना है, लेकिन अब लायबिलिटी का कैरिंग अमाउंट कम करना है, लीज लायबिलिटी, लायबिलिटी का कैरिंग अमाउंट कम करना है, तो I will get an asset. तो असेट कितने का क्रिएट करेंगे अपन? 99.6 into 30%, that is 29.88। ये डीटीएल था और ये वाला डीटीए था। नेट में आप क्या बुक कर रहे हो? 1.08 का डीटीए। बस ये वाला उसके ऊपर क्वेश्चन है, खत्म हो गई कहानी। मैंने आपको सिंप्लीफाइड वे बताया, इन्होंने थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड वे बताया है, बट ठीक है, आपको जो भी जनता है वैसा कर सकते हो। खत्म हो गई इसकी कहानी, आगे बढ़ जाते हैं। वो था इलस्ट्रेशन नंबर 2। अब बनाएंगे क्वेश्चन नंबर 3 के ऊपर। अब 3 में क्या करना देख लो। वो 3 में बोलता है हमारे पास शेयर्स है 12 करोड़ के, ये एसबीपी वाला है। तो एसबीपी वाले में आपको पता है मैंने बताया था क्या करना। एसबीपी वाले में हमेशा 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 नहीं, एसबीपी वाला नहीं, सॉरी एसबीपी वाला नहीं है, ये दूसरा वाला, एसबीपी वाला बाद में इसके, सॉरी ये वाला कौन सा है? बोलता है 12 करोड़ में एक्वायर किया 80% में, ठीक है। पेमेंट किया पीसी का 25 सीआर का, ओके, 80% के लिए 25 सीआर पे किया। आगे क्या बोलता है, मार्केट वैल्यू दिया हुआ है फॉर दिस पर्पस 2 रुपीज, ठीक है। अ, उसके बाद फर्स्ट अप्रैल नेट असेट्स दिया हुआ है अपने को, उसका बुक वैल्यू 23 सीआर दिया हुआ है। अब कुछ कुछ असेट ऐसे है जिसका बुक वैल्यू अलग है और फेयर वैल्यू अलग है, तो मैं बोलूं ये असेट पे आपको डिफर्ड टैक्स क्रिएट करना पड़ेगा।
ये असेट पे आपको डिफर्ड टैक्स क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो पीसी इतना प्लस एनसीआई, एनसीआई आप कैसे निकालोगे? <coughs> तो इसमें बोला हुआ है कि एनसीआई कौन से मेथड से यूज करना है, यस बोलता है एनसीआई फेयर वैल्यू पे यूज करना है। तो फेयर वैल्यू मतलब क्या, तो 12 करोड़ रिप्रेजेंट्स 80%, 12 करोड़ शेयर्स इज फॉर 80% ना, तो 20% के लिए कितना होगा तो आप बताओगे, 20 इंटू 12 डिवाइड बाई 80, तो इट विल बी 3 करोड़। 3 करोड़ हर एक शेयर का वैल्यू 2 है, 2 रुपीज दिया हुआ है ना, तो कितना हो गया 6 रुपीज हो गया, तो मेरे को मिल गया 6 रुपीज एनसीआई, ठीक है, यस। उसके बाद 31 नेट असेट्स कैसे लिखोगे, बुक वैल्यू दिया हुआ है आपको, बुक वैल्यू के अलावा जो भी असेट्स है जिसको आप बुक वैल्यू के बदले फेयर वैल्यू पे टेक ओवर कर रहे हो उसका सिर्फ इंक्रीमेंटल अमाउंट लेना। जैसे 15 के बदले 18 आना चाहिए तो 3 रुपया, क्यों 23 में बुक वैल्यू ऑलरेडी आ गया ना, आपको अभी सिर्फ फेयर वैल्यू गेन लॉस लेना चाहिए, तो फेयर वैल्यू गेन वगैरह ले लिया अपन ने, क्लियर है वाला पार्ट, ठीक है। तो ऐसे प्रॉपर्टी प्लांट इन्वेंट्री सब पे ले लिया। अब इन्हीं तीन के ऊपर डिफर्ड टैक्स का इंपैक्ट भी आपको लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा आपको, डिफर्ड टैक्स का इंपैक्ट भी लेना पड़ेगा। तो कैसे निकालोगे, देखो मैंने लिखा है प्रॉपर्टी का जो फेयर वैल्यू है वो बनेगा कैरिंग अमाउंट, जो पुराना कैरिंग अमाउंट है वो बनेगा टैक्स बेस। डिफरेंस आएगा 3 रुपए का, डिफर्ड टैक्स आप निकालोगे 0.6 का। कैसे है लाइबिलिटी, कैरिंग अमाउंट ज्यादा है, टैक्स बेस कम है, कैरिंग अमाउंट कम करना है और असेट का कैरिंग अमाउंट कम करना है, तो लाइबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा। ऐसे तीनों केस में डिटेल आएगा, टोटल डिटेल 1.1। इसको क्योंकि ये बिजनेस कॉम्बिनेशन में अराइज हो रहा है, इसको गुडविल से एडजस्ट करना है। गुडविल से एडजस्ट करने के लिए किसका पार्ट बना लो, इसको आईएनए का पार्ट बना लो, बराबर। तो आईएनए में डिटेल इंक्लूड किया तो माइनस किया तो इतना आ गया, ऑटोमेटिकली गुडविल से एडजस्ट हो जाएगा ये चीज, ध्यान रखना। तो ये था अपना क्वेश्चन नंबर 3 जो कि अपन ने खत्म कर लिया है, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, फिर आता है अपना क्वेश्चन नंबर 4। हाँ ये है शेयर बेस्ड पेमेंट वाला, यस। तो क्या बोलते हैं सुन लो, मैंने क्या बताया था शेयर बेस्ड पेमेंट के अंदर, एसबीपी के अंदर मैंने बताया था आप कैरिंग अमाउंट हमेशा जीरो मानना, टैक्स बेस क्या मानोगे, जो भी अकाउंट्स का खर्चा है वो मानना। तो फर्स्ट ईयर में अगर अपन देखें तो अकाउंट्स का खर्चा है 0.8, टोटल 1.6 है 2 साल का, तो पर एनम इज 0.8, तो डिफरेंस आया इतने का, और हमेशा डीटीए ही आएगा, मैंने बताया था, ध्यान रखना, ठीक है, ये याद कर लो चाहिए तो। तो कैसे आएगा, डिफरेंस इनटू टैक्स रेट। अब ये वेस्टिंग पीरियड 2 साल का ही है, तो एक और चीज मैंने क्या बताई थी आपको, last year of the vesting में जितना भी डीटीए क्रिएट किया है वो बस रिवर्स करना है। लास्ट ईयर में आप एक्स्ट्रा डीटीए कुछ बुक नहीं करोगे, जितना क्रिएट किया वो सिर्फ रिवर्स करना है। तो डीटीए जितना भी क्रिएट किया था लास्ट ईयर में सब कुछ जीरो हो चुका है, तो लास्ट ईयर में आपको डीटीए रिवर्स करना है, दैट्स इट। इतना आप याद करके जाओ, आपके लिए ये वाला क्वेश्चन हो जाएगा। काफी लोग इसमें घुस जाते हैं ना कंसेप्चुअली, तो निकल नहीं पाते हैं। फिलहाल के लिए याद कर लो, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। बस आगे बढ़ जाते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर 5, शानदार क्वेश्चन है, देख लो क्या बोलता है ये वाला पार्ट। वो बोलता है पीबीटी दिया हुआ है 1000, टैक्सेबल प्रॉफिट 104, ठीक है। अपने को चाहिए क्या इसके अंदर? अपने को वो बोलता है तुम निकालोगे सबसे पहले करंट टैक्स और डिफर्ड टैक्स, उसके अलावा रिको बना के दोगे। रिको एक तो नंबर्स में भी चाहिए और रिको आपको टैक्स रेट का भी चाहिए। अब ये रिको कैसे बनेगा देख लो। सबसे पहले करंट टैक्स कैसे निकलता है, जो भी टैक्सेबल प्रॉफिट है उस पर निकलता है। तो क्वेश्चन में 104 का टैक्सेबल प्रॉफिट था तो उस पर मैंने करंट टैक्स निकाला। अच्छा, अब डिफर्ड टैक्स कैसे निकालोगे? तो दो, दो एडजस्टमेंट है डिफर्ड टैक्स के। पहला है अपना ये एक मशीन थी, तो मशीन का ये आपका कॉस्ट था डे वन पे, तो आपको दो महीने से करना है डेप्रिशिएट इसको अकाउंट्स के अंदर। टैक्स वाला बोलता है कि छह महीने से डेप्रिशिएट करना पड़ेगा, बराबर। तो यू विल डेप्रिशिएट फॉर कितना टैक्स में, टैक्स में विल डेप्रिशिएट फॉर सिक्स मंथ्स और अकाउंट्स में करोगे दो महीने से, तो अकाउंट्स में ये वैल्यू हो गई, टैक्स में ये वैल्यू हो गई, डिफरेंस आ गया, डीटीएल आ जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद एक और चीज दी गई है डोनेशन, है ना, डोनेशन। अब डोनेशन का कभी भी आपको टैक्स में बेनिफिट नहीं मिलता है, मतलब टैक्सेशन में एक्सपेंस नहीं मिलता डोनेशन का आपको। तो डोनेशन पर जो भी डिफरेंस आएगा it is other than temporary, बराबर, तो नो डीटीए डीटीएल। अब इसकी वजह से आपका डिफर्ड टैक्स आप सिर्फ इस पे निकालोगे डीटीएल, ठीक है। तो आपका टोटल टैक्स एक्सपेंस कितना हो गया, करंट टैक्स 26 का, डिफर्ड टैक्स 1 का, तो टोटल हो गया आपका 27, है ना। आइडियली पता क्या होना चाहिए था, आइडियली आपका टैक्स एक्सपेंस करंट और डिफर्ड गिन के पता है कितना आना चाहिए, जो भी आपका अकाउंट्स का प्रॉफिट है इनटू टैक्स रेट 25 आना चाहिए था, लेकिन वो 27 आ रहा है। अब ये 25 के बदले 27 क्यों आ रहा है, इसका रिको देना है, और इसका एक ही रीजन है, डोनेशन। डोनेशन पे आपने डिफर्ड टैक्स इंपैक्ट कंसिडर नहीं किया ना, because difference was other than temporary, उसकी वजह से वो जो डिफरेंस है वो आता है, 27 के बदले 25 नहीं आता है, इसलिए, बराबर। तो आपको इसी का रिको देना है कि आना 25 चाहिए था, क्योंकि डोनेशन पे दो का बेनिफिट, दो रुपए का बेनिफिट नहीं मिला तो 27 आया। Same applies to rate, 25% आना चाहिए था, डोनेशन पे 2% आपको बेनिफिट नहीं मिला तो आपको 27% आ गया, ऐसा। तो ये रिको वगैरह आपको बना के देना चाहिए उसके अंदर। ये था आपका इलस्ट्रेशन नंबर 6, खत्म हो जाता है ये वाला पार्ट। उसके बाद और जो काम के क्वेश्चन है वो आपके आते हैं, यस इलस्ट्रेशन नंबर 9, शानदार क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। पहला पार्ट तो बड़ा सिंपल है, वो बोलता है आपकी परचेस किया था 2 लाख रुपए में, है ना, और आज एफवीटी ओसीआई की वजह से फेयर वैल्यू हो गई टू लाख फोर्टी, तो कैरिंग अमाउंट आपका हो गया 2.4 लाख, टैक्स बेस आपका हो गया 2 लाख, ठीक है। तो आपको डिफरेंस कितने का आ गया, 40,000 का। तो आपको डीटीए डीटीएल निकाल के देना है। बताओ डीटीए की डीटीएल, कैरिंग अमाउंट ज्यादा टैक्स बेस कम, और ये इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट में कैरिंग अमाउंट कम करना तो लाइबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, कितने का, एट द रेट कितना परसेंट दिया हुआ है, 25% दिया हुआ है, तो कितना आएगा, 10,000 का डीटीएल आ जाएगा। ऐसे फटाफट से आंसर करते हुए चैट बॉक्स के अंदर अमाउंट के साथ, ताकि आपका रिवीजन होता हुआ चले। अब इस क्वेश्चन में खास बात यह है कि करंट टैक्स भी पूछा है लेकिन डिफर्ड टैक्स भी पूछा है। अब करंट डिफर्ड टैक्स तो आपने निकाल लिया, करंट टैक्स कैसे निकालेंगे? अगर कोई भी रियलाइज्ड प्रॉफिट होगा, अगर आपने कुछ सामान बेचा वगैरह है तो उस पर करंट टैक्स आ जाएगा, ध्यान रखना। तो यहाँ आपने कुछ बेचा बेचा वगैरह नहीं है तो करंट टैक्स नहीं आएगा। अब ये वाला केस, अपन ने 64 का गुड्स 80 में बेचा लेकिन अपने ही सब्सिडरी को बेचा, बराबर, तो ये इंटर कंपनी ट्रांजेक्शन हो गया।
अब होएगा क्या सुनना, वो बोलता है ईयर एंड पे 40% गुड्स बिक चुके हैं, इसका मतलब अपने बुक्स में कितने परसेंट गुड्स बाकी है, अपने बुक्स में से 60% गुड्स पेंडिंग है, ठीक है। अब अकाउंट्स में क्या होता है, अकाउंट्स के अंदर हम यूआरपी एलिमिनेट करते हैं, मतलब हम प्रॉफिट एलिमेंट नहीं देखते, हम सिर्फ कॉस्ट पे रखते हैं अकाउंट्स के अंदर, लेकिन टैक्स में ऐसा कोई एलिमिनेशन नहीं होता है। तो देखो फर्क क्या पड़ता है इससे, आपकी जो इन्वेंट्री है वो अकाउंट्स में पता है किस वैल्यू पे दिखेगी, जितना भी आपका कॉस्ट था उसके 60% पे दिखेगी, जितना भी पेंडिंग इन्वेंट्री है। लेकिन टैक्स के बुक्स में जो भी आपका सेलिंग प्राइस था उसके 60% में दिखेगी। तुम समझ रहे हो क्या? तो अकाउंट्स में आपने कॉस्ट का 60% दिखाया, टैक्स में क्योंकि यूआरपी एलिमिनेट नहीं करना है तो सेलिंग प्राइस का 60% दिखाया, बराबर। तो इस पे जो भी डिफरेंस आएगा 9600। अब कैरिंग अमाउंट कम है, टैक्स बेस ज्यादा है, तो कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है। Inventory is an asset, asset का कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है, तो you will create a deferred tax asset, simple है वाला पार्ट, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये डीटीए हो गया। उसके अलावा इस पे क्या कोई करंट टैक्स आएगा? कहता आंसर इज यस। जो 64 का माल 80 में बेचा तो 16,000 इज द रियलाइज्ड प्रॉफिट, है ना, मतलब वो जितना भी करंट टैक्स, मतलब क्या, जो करंट में आपने सेल किया, तो 64 का माल बेचा 80 में, 16 इज द रियलाइज्ड प्रॉफिट, उस पर 25%, तो मेरे ख्याल से आएगा वो 4000 रुपीज। तो बी वाले पार्ट का आंसर एक और आता है, आ, ये डीटीए और realised profit current tax will be 4000, that's it, clear. उसके बाद सी वाला पार्ट, वो बोलता है 2 लाख कस्टमर से रिसीव किया, ठीक है। अब अकाउंट्स में क्या होता है, अकाउंट्स में ये जो इनकम है इसमें से बोलता है कि सिर्फ 1,20,000 ही करंट ईयर में अक्रू हुई है, है ना। तो अकाउंट्स में आप क्या करोगे पता, अकाउंट्स में, अकाउंट्स में आप बोलते हो पैसा आ गया 2 लैक्स, टू रेवेन्यू 1.2 लैक्स, और बाकी आप बोलते हो advance income, it is like a liability 80,000, ये आप अकाउंट्स में बोलते हो। लेकिन टैक्स में पता है आप क्या बोलते हो, टैक्स में बोलते हो जब पैसा आया तब का रेवेन्यू, खत्म कहानी, 2 लाख 2 लाख, जब पैसा तब का रेवेन्यू। तो इसका मतलब एक एडवांस इनकम क्रिएट हो रहा है जिसका carrying amount is 80,000 but tax base is 0। तो इस पे भी आपको डिफर्ड टैक्स क्रिएट करना पड़ेगा। अब कैरिंग अमाउंट ज्यादा है, टैक्स बेस कम है, तो कैरिंग अमाउंट कम करना है, लेकिन लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी कम करना है, लाइबिलिटी कम करना है तो असेट क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैं I will create a DTA। अच्छा, इस पे करंट टैक्स कितना आएगा? करंट टैक्स मतलब जितना भी आपने टैक्स में प्रॉफिट बुक किया, वो टैक्स में आपने पूरा रेवेन्यू 2 लाख का प्रॉफिट बुक किया है, बराबर। तो ये इस पे आप पूरा करंट टैक्स निकालोगे 25% का, that will be, uh, 50,000 I guess. तो 50,000 आप निकाल लोगे, तो ये आ गया आपका 50,000 टैक्स लाइबिलिटी। और डीटीए कितना आया था आपका 20,000, that's it. I hope this is clear to everyone. Very good answer Arushi, Saddam Hussain very good, Vineet very good, Sujata very good, Ritesh very good, Harshita very good, Drishti very good, Sanket शानदार, चलो मजा आ गया, ठीक है। तो ये अपने क्वेश्चन हो गए दो, बढ़िया बढ़िया। फिर इलस्ट्रेशन नंबर 15, ये कौन से उसके ऊपर बेस्ड है? मैंने बताया था ना डीटीए सिर्फ तब क्रिएट करना जब उस समय डीटीएल का रिवर्सल हो। तो आप देखना इसका सोल्यूशन देखो डायरेक्टली, आपका डीटीएल कितना ये देखो, डे 1 पे इतना डीटीएल क्रिएट हो रहा है, इसका रिवर्सल कैसे है? 3 साल में रिवर्स होगा।
डे वन पे इतना डीटीए क्रिएट हो रहा है और ये चार साल में रिवर्स होगा। तो ये जो तीन साल का रिवर्सल है डीटीए का, उसके अगेंस्ट आपका डीटीएल रिवर्सल भी है, लेकिन ये जो लास्ट का डीटीए रिवर्सल है उसके अगेंस्ट डीटीएल रिवर्सल भी नहीं है और क्वेश्चन में बोला गया था कि इसके अगेंस्ट कोई फ्यूचर प्रॉफिट्स वगैरह भी नहीं है, तो इस डीटीए के लिए आप यूज नहीं कर पाओगे इसको, तो आप इतना डीटीए बुक ही नहीं कर सकते, आप सिर्फ इतना ही डीटीए बुक करोगे। ये सिर्फ डीटीए बुक करते समय चेक करना है, डीटीएल तो आप पूरा पूरा ही बुक करोगे। तो इसमें से आप सिर्फ 900 का बुक कर सकते हो, 300 आप सिर्फ डिस्क्लोज करोगे, बुक नहीं करोगे, क्योंकि उसके अगेंस्ट कोई डीटीएल रिवर्सल नहीं है। सिंपल। ये था इलस्ट्रेशन नंबर 15, खत्म हो गया। फिर आता है आपका इलस्ट्रेशन नंबर 16, ये भी एक शानदार क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा क्वेश्चन करके, सुनना क्या बोलता है। बोलता है, अच्छा एक और चीज मैं बताना भूल गया आपको, अगर आपके पास कोई भी कैरी फॉरवर्ड टैक्स लॉस पड़ा है, इसका मतलब क्या होता है आपको पता है ना, अपन टैक्सेशन में पढ़ते हैं कि इसको एट ईयर्स तक वी कैन कैरी फॉरवर्ड, तो कैरी फॉरवर्ड टैक्स लॉस का आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलता है, तो टैक्स लॉस के ऊपर भी आप डीटीए क्रिएट करते हो। सेम अप्लाइज टू मैट, अगर मैट का कोई क्रेडिट पड़ा है आपके पास तो उसके ऊपर आप डीटीए बुक करते हो। बस फर्क इतना होता है, टैक्स लॉस पर बेनिफिट कितना मिलेगा। सपोज लॉस आपके पास वन लाख का पड़ा है तो वन लाख का thirty percent is your DTA. MAT वाले केस में सपोज मैट इज टेन थाउजेंड, तो ये ten thousand is already the amount of tax, तो इसका थर्टी परसेंट मत करना, ये टेन थाउजेंड ही आपका डीटीए होता है उस केस में, ठीक है, ध्यान रखना। ये सबसे पहले एकदम सही जवाब दिया, जयेश ने सही जवाब दिया था एकदम करेक्ट, ठीक है। अब ये समझ गया। अब क्या बोलता है सुनो, बोलता है हमारे पास लॉस पड़ा है थर्टी थाउजेंड का, लेकिन हमारे पास फ्यूचर में कोई भी प्रॉफिट्स नहीं होने वाला है, तो आइडियली टैक्स लॉस पे आप डीटीए क्रिएट करते हो इनटू जो भी रेट रहेगा, ट्वेंटी परसेंट का रेट है इस क्वेश्चन में, है ना, ट्वेंटी परसेंट। लेकिन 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 बोलता है फ्यूचर में प्रॉफिटेबिलिटी एक्सपेक्टेड नहीं है, तो आप डीटीए क्रिएट नहीं कर सकते। ये पहला वाला पार्ट का आंसर, शानदार answer Anjali, very good. Second वाले पार्ट का बात करते हैं, बोलता है आप कोई प्रोविजन क्रिएट करोगे, कितने का प्रोविजन क्रिएट करोगे आप, ट्वेंटी लैक्स का। अब प्रोविजन तो अकाउंट्स में क्रिएट होता है ट्वेंटी लैक्स का, टैक्स में कोई प्रोविजन क्रिएट नहीं होता, जब खर्चा आ रहा जाएगा तब बुक करने का, तो टैक्स बेस जीरो हो जाता है इसका, तो प्रोविजन है ये, तो कैरिंग अमाउंट ट्वेंटी है, टैक्स बेस जीरो है, है ना, carrying amount towards tax base, carrying amount कम करना है लेकिन लाइबिलिटी कम करना है, तो you will create a DTA. Very good answer Neha, very good Anjali, very good Nidhi, तो डीटीए आ जाएगा इस केस में। तुम समझ रहे हो तुम लोग क्या शानदार आंसर कर रहे हो भाई साहब, तो डीटीए आ गया, देख लो। अच्छा अगला बात करते हैं, फिर आता थर्ड वाला पार्ट, बोलता है डेवलपमेंट कॉस्ट है वो अपन ने अकाउंट्स में कैपिटलाइज किया है, लेकिन टैक्सेशन में आपको मिल गया फुल डिडक्शन, तो अकाउंट्स में आपने कैपिटलाइज किया है, लेकिन कैपिटलाइज किया था आपने ऑन फर्स्ट जैन, तो तीन महीना एमोटाइज भी करना पड़ेगा, तो एमोटाइज करने के बाद अकाउंट्स में आपकी वैल्यू आती है फिफ्टीन पॉइंट टू, लेकिन टैक्स में आपको पूरा बेनिफिट आज ही मिल गया है, बराबर, तो टैक्स बेस आपका हो जाता है जीरो, तो कैरिंग अमाउंट fifteen point two, tax base zero, carrying amount कम करना है, असेट कम करना है, तो लाइबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, खत्म कहानी, वेरी गुड, खत्म कहानी। आगे बढ़ जाते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपके लिए यही वाला पार्ट है।
कौन सा ये वाला पार्ट, ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के थोड़ा लिंक्ड है। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। वो बोलता है अपन ने बोरिंग लिया वन सी आर का, ठीक है, और अपन ने टू लाख रुपीस का ट्रांजैक्शन कॉस्ट इंकर किया, ठीक है। <coughs> इंटरेस्ट फ्री लोन है, कोई लोन नहीं है। और जब रीपे करोगे तो कितना रीपे करना है आपको, one thirty forty three eight hundred आपको रीपे करना है, ठीक है। अब टैक्स में क्या होता है पता है क्या, टैक्स में आपका लोन ईयर एंड पे भी फेस वैल्यू पे रहता है, लेकिन अकाउंट्स में क्या होता है, अकाउंट्स में आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के स्टेप्स फॉलो करने होते हैं और एलएटी का जो ईयर वन के एंड का क्लोजिंग है वो निकालना होता है। तो मैं स्टेप्स फॉलो करता हूँ कि ये मेरा step one cash flows, step two is fair value of financial liability. कोई मैंने आपको सिखाया फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में, जब कोई रिलेशनशिप नहीं होता, जब कोई सीएफआई नहीं होता है, तो आप फेयर वैल्यू डायरेक्टली जो भी डे वन का टीपी है वो मान सकते हो। टीपी मतलब ट्रांजैक्शन प्राइस, तो TP was one CR, but इस केस में ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी था। In case of financial liability अपन उसको माइनस करते हैं, तो आपका डे वन का फेयर वैल्यू इज 98 लैक्स, ठीक है। ई I R ten percent आपको देखो दिया हुआ है, तो जब एल ए टी बनाओगे तो 98 अक्रू कराओगे इंटरेस्ट, रीपेमेंट कुछ है नहीं बिकॉज इंटरेस्ट फ्री है, क्लोजिंग आपका इतना आ जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा कैरिंग अमाउंट। तो लाइबिलिटी का कैरिंग अमाउंट रहेगा एलएटी का क्लोजिंग, टैक्स बेस रहेगा फेस वैल्यू, बराबर। तो कैरिंग अमाउंट इधर है, टैक्स बेस नीचे, कैरिंग अमाउंट कम करना है, लाइबिलिटी का कैरिंग अमाउंट कम करना है, तो असेट क्रिएट करना पड़ेगा, तो डीटीए क्रिएट करेंगे, खत्म कहानी। क्लियर है क्या वाला पार्ट? शानदार, ठीक है। सेवेंटी, ये अपन ने कौन सा क्वेश्चन किया पता है? इलस्ट्रेशन नंबर 16, एग्जाम में कभी भी प्रकट हो सकता है, ध्यान रखना। चार, चार पॉइंट है, दो दो मार्क के ईच पॉइंट, आठ मार्क का क्वेश्चन आ जाएगा एग्जाम में, ठीक है। चलो उसके बाद अपना अगला क्वेश्चन इज 18। 18 बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, सुन लो क्या बोलता है। बोलता है हमने जो भी डीटीए क्रिएट किया है, डीटीएल क्रिएट किया है, वो एज पर 40% क्रिएट किया है। कल को अगर 40 के बदले रेट 45% हो जाए तो आपका डिफर्ड टैक्स कितना हो जाएगा? तो देखो एकदम सिंपल है, this DTA is as per 40%, तो एज पर 45% कितना? अच्छा एक और चीज, इस डीटीए में 28,000 का जो डीटीए है वो ओसीआई वाला डीटीए है और रिमेनिंग 52 का पीएनएल वाला डीटीए है, ये भी बोला हुआ है। तो आप कैसे करेंगे सर? तो ऐसे केस में एक सेकंड, कहाँ गया है, फिर गरीबी दिखा रहा है ये, हाँ ये रहा। तो देख लो कैसे करना है, इधर दिखाता हूँ आपको। जैसे आउट ऑफ 80 28 का वॉज ऑफ ओसीआई, तो ये एज पर 40% था ना, तो 45 का कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, है ना। तो देखो 28 के बदले 31,500 हो गया, तो बढ़ गया ना। तो इसका जो इंपैक्ट है डीटीए टू डिफर्ड एक्सपेंस, ये जाएगा ओसीआई के अंदर। 52 था एज पर 40, तो 45% के हिसाब से कितना हो जाएगा, इतना बढ़ रहा है, तो डीटीए टू एक्सपेंस ये जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। सिमिलरली फॉर डीटीएल, डीटीएल था this as this was as per 40%, 45 होता तो कितना होता, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, बढ़ रहा है, तो deferred expense to DTL, simple. I hope this is clear to everyone. खत्म हो गई कहानी इसकी, सिंपल सा क्वेश्चन है ये। उसके बाद लेट मी सी, 19 एलडीआर नहीं है, बस 19 में एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जब आपको दो दो टैक्स रेट दे दे, एक एच का और एक एस का, तो मैं टैक्स रेट कौन सा यूज करूंगा? तो ओरिजिनली ये असेट सेलिंग कंपनी के होते हैं, ओरिजिनली वो तो परचेजिंग कंपनी से एक्वायर करता है, but originally they belong to selling company, तो टैक्स रेट भी सेलिंग कंपनी का लेना भाई साहब, बस इतना ध्यान रखना आप, ठीक है। और इस केस में जब बुक वैल्यू और टैक्स बेस दोनों दिया हुआ है तो बुक वैल्यू इग्नोर करो, टैक्स बेस कंसिडर करना, ठीक है, ध्यान रखना। आगे आ, उसके बाद था अपने पास क्वेश्चन नंबर 2, शानदार क्वेश्चन, सबसे शानदार क्वेश्चन है इंड एस 12 का। ध्यान से देखना क्या बोलता है ये वाला पार्ट, ठीक है। सबसे पहले बोलता है हमारे पास मैट था 2016 में, मैट था 8.5 का, 17 में हो गया 9.75 का। तो एक्चुअली आपके पास डीटीए 31 मार्च 16 में कितना था, 8.5 का। मैट के केस में मल्टीप्लाई बाय टैक्स रेट मत करना, यही आपके इसका अमाउंट है, टैक्स का अमाउंट है। अब 31 मार्च 17 को वो हो गया डीटीए 9.75। तो आप जब एंट्री मारोगे तो आप पूरे 9.75 की एंट्री नहीं मारोगे, आप सिर्फ इंक्रीमेंटल एंट्री मारोगे। तो आप एंट्री मारोगे DTA to deferred tax expense जो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में, दैट विल बी 1.25 1.25, ध्यान रखना, only incremental entry will be pass. तो डीटीए कितना होगा, 1.25 का हो जाएगा, पहला चीज। सेकंड चीज, ये सेकंड वाला पार्ट, ये शानदार पार्ट है, क्या बोलता है सुनना, बोलता है असेट को आप रिवैल मॉडल पर रख रहे हो, 31 मार्च 16 को फेयर वैल्यू था 40, टैक्स बेस था 22, ठीक है। तो आपको अभी इस क्वेश्चन में कैसे करना होता है ये भी देख लो। आपको है ना, जब आप रिवैल करते हो, रिवैल्यूएशन परफॉर्म करते हो, तो आपको कैरिंग टोटल दो नहीं तीन कॉलम बनते हैं, एक कैरिंग अमाउंट बिफोर रिवैल्यूएशन, एक कैरिंग अमाउंट आफ्टर रिवैल्यूएशन और एक टैक्स बेस। सर ऐसे तीन कॉलम क्यों बनते हैं? बिकॉज नॉर्मली ऐसे केस में डिफरेंस के एक नहीं दो रीजन होते हैं। थोड़ा बहुत होता है difference because of revaluation gain और थोड़ा बहुत होता है difference because of profit and loss, मतलब डेप्रीसिएशन, बराबर। तो जितना डिफरेंस बिकॉज ऑफ डेप्रीसिएशन है उतना deferred tax profit and loss में जाएगा, और जितना deferred tax because of revaluation है उतना डिफर्ड टैक्स आपका ओसीआई में जाएगा, बराबर। इसलिए आपको दो नहीं तीन कॉलम बनाने पड़ते हैं, carrying amount before reval, carrying amount after reval और टैक्स बेस। इस फर्स्ट ईयर में टैक्स बेस दिया हुआ है और ये वाला वैल्यू दिया हुआ है, लेकिन कैरिंग अमाउंट बिफोर रिवैल्यूएशन नहीं दिया हुआ है। तो इस केस में अजम्पशन लेना पड़ता है कि जो आपका टैक्स बेस था वही आपका कैरिंग अमाउंट बिफोर रिवैल्यूएशन था, ठीक है। अब टोटल डिफरेंस कितने का, 18 का है। अपने को निकालना होता है difference because of two reasons, because of depreciation कितना, ये डिफरेंस निकालने के लिए you will compare this carrying amount before reval and tax base. Sir ऐसा क्यों? अपने को चाहिए डिफरेंस बिकॉज ऑफ डेप्रीसिएशन, तो भूल जाओ कि रिवैल्यूएशन हुआ था, भूल जाओ देयर वाज एनी रिवैल्यूएशन, तो you will compare these two, तो कोई डिफरेंस नहीं आता बिकॉज आपने इसी को यही अज्यूम किया है। Second, now you will compare difference because of revaluation, तो you will compare these two amounts before reval after reval, तो 18 का डिफरेंस है। तो मैं बोलूं इस केस में पहले साल में तो पूरा पूरा डिफरेंस बिकॉज ऑफ रिवैल्यूएशन, तो पूरा पूरा डीटीएल जो भी है वो जाएगा ओसीआई के अंदर, पहला पार्ट सिंपल खत्म। उसके बाद जब आप सेकंड ईयर में आओगे तो सेकंड ईयर में कुछ इंफॉर्मेशन दी जिसकी वजह से कैरिंग अमाउंट बिफोर रिवैल्यूएशन 20 हो गया, Carrying amount after revaluation 45 हो गया और टैक्स बेस आपका 20.75 हो गया। अब डिफरेंस होगा 24.25। अब कैसे निकालेंगे? अगेन डिफरेंस के दो रीजन, एक डेप्रिसिएशन एक रीवैल्यूएशन। बिकॉज ऑफ डेप्रिसिएशन कितना, तो भूल जाओ कोई रीवैल्यूएशन हुआ था, भूल जाओ देयर वाज एनी रीवैल्यूएशन, भूल जाओ देयर वाज एनी रीवैल्यूएशन, बराबर। तो फिर कैसे करोगे आप, 20 और 20.75 विल कंपेयर। तो आपका कैरिंग अमाउंट 20 है, टैक्स बेस 20.75 है, कैरिंग अमाउंट कम है, टैक्स बेस ज्यादा है, carrying amount towards tax base, carrying amount increase करना है तो डीटीए आएगा 0.15 का, बराबर। ये जाएगा आपका प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। और जब आपको चाहिए डिफरेंस बिकॉज ऑफ रीवैल्यूएशन तो you will ignore the tax base, just see before reval after reval, difference is 25। तो इसकी वजह से कैरिंग अमाउंट ज्यादा है और ये वाला कैरिंग अमाउंट कम है, तो कैरिंग अमाउंट कम करना है तो डीटीएल आता है। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जहां डेप्ट की वजह से डिफरेंस आया उस पर डीटीए आया और इसकी वजह से डिफरेंस आया उस पर डीटीएल आया। यही मिस्टेक होती है जनरली, ध्यान रखना, थोड़ा डीटीए आ रहा है थोड़ा डीटीएल आ रहा है। तो नेट नेट में देखे तो वन पॉइंट कितना, नहीं सॉरी, हाँ 1.25 का डीटीएल नेट में आ रहा है if I am not wrong, but gross gross में देखे तो 1.15 का डीटीए आ रहा है और 1.4 का डीटीएल आ रहा है। तो इस क्वेश्चन को आप जरूर से प्रैक्टिस करना, मैंने पूरा सोल्यूशन वगैरह अच्छे से करके दिया हुआ है और ये बोर्ड नोट्स मैं Telegram पे डाल रखे हैं, देख सकते हो आप। Is this clear to everyone? क्या हीरो लोग? यस, ध्यान रखना। तो ये शानदार क्वेश्चन था, करके जाना है आपको। उसके अलावा क्वेश्चन नहीं है, एक क्वेश्चन 5 है जो है ना आपके नवंबर 22 के एग्जाम में आया था, तो ये मैं नहीं करवा रहा हूँ वैसे, बट आप, आपको करना है तो मैंने आरटीबी नवंबर 22 करवाई थी, उसमें करवाया था ये, यूट्यूब पर सर्च करोगे तो मिलेगा। बट टू बी ऑनेस्ट अब आ गया तो वापस आने का चांस थोड़ा कम है। ऐसे होते क्वेश्चन रिपीट, हाँ, बट इसका थोड़ा कम है चांस, तो बट ठीक है, एक बार देख लोगे तो चल जाएगा, इतना कुछ है नहीं उसके अंदर, खत्म। तो ये आपको क्या खत्म होता है भाई साहब, एक शानदार इंडेस, इंडेस 12 अपन ने एकदम बेहतरीन तरीके से क्या कर दिया है, सरका दिया इसको। इंडेस 12 को भी समाप्ति की घोषणा कर दी इसकी भी, ठीक है। चलो शानदार, अब आगे बढ़ते हैं। अब एक बड़ा इंडेस, फिर कुछ छोटे इंडेस, फिर एक बड़ा इंडेस, फिर कुछ छोटे इंडेस, फिर एक बड़ा इंडेस, फिर कुछ छोटे इंडेस। तो 12 बड़ा था, ये बड़ा कर लिया, अब दो तीन छोटे निपटा लेते हैं, आ जाओ। अब अपन अगला करेंगे इंडेस नंबर 8। देखो स्मॉल स्मॉल जो इंडेस है ना, ये आप मेरे साथ करोगे जल्दी हो जाएंगे, अकेले में थोड़ा टाइम लग जाता है ना, है ना बनी, बनी समय लग जाता है ना बनी, है ना। तो एक बार हो जाए क्या, सुनो तो सही, 12 के लिए, 12 के लिए, अरे इंडेस 12 हमारे दिमाग से जाए जाए जाए, ए, जाए, दिमाग से तो ना जाए, सर से मुरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक। चलो एनीवेज <laughs> आ जाओ। आ, अब करेंगे अपन इंडेस 8 कर लेते हैं, आ जाओ। शानदार इंडेस है ये वाला भी। पानी पी लूं? पी लो सर। हाँ सर, दिमाग में आए सरक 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 ऐसे।
कितना भी कर लो कुछ ना कुछ छूट ही जाता है बनी। ये सिद्धांत, सिद्धांत मुझे याद है, अपने क्लास का स्टूडेंट है, टाइम पास कर रहे थे आके। चलो आ जाओ, करें continue. Yes, Ind AS number 8, accounting policies, changes in accounting estimates and errors. ठीक है, सबसे पहला what is the meaning of accounting policies. इसमें ना देखो कंसेप्ट पढ़ो, दो ढंग के क्वेश्चन है, वो दो क्वेश्चन करके चले जाना, उसमें से एक आएगा एग्जाम के अंदर। ठीक है, चलो फटाफट पढ़ते हैं। अभी अकाउंटिंग पॉलिसी का मतलब अपने को दिया हुआ है, आपको से एग्जाम्पल याद रखना है। अकाउंटिंग पॉलिसी के अंदर एग्जाम्पल लोगे तो इन्वेंट्री के अंदर क्या होता है, फीफो या वेटेड एवरेज, ये चूज करना is a policy. Basis of measurement बराबर कॉस्ट या रिवैल्यूएशन, ये चूज करना भी पॉलिसी होता है। ठीक है, मतलब जो भी प्रिंसिपल्स, बेसिस, कन्वेंशन आप यूज करते हो उसको बोलते हैं अकाउंटिंग पॉलिसी। अब किसी भी पॉलिसी को हम सिलेक्ट करके कैसे अप्लाई करें, कौन सी पॉलिसी अप्लाई करनी चाहिए, तो अगर इंड एएस ने ज्ञान दिया है, if Ind AS is available follow the Ind AS, if Ind AS is not available तो जजमेंट यूज करने का। ठीक है, आगे जो भी पॉलिसी चूज करोगे कंसिस्टेंसी अप्लाई करने का, सिमिलर ट्रांजैक्शन पे सेम पॉलिसी। लेकिन कैटेगराइजेशन अगर कोई इंड एएस अलाउ करता है तो आप कैटेगरी वाइज अलाउ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल इंड एएस 16 जो है, इंड एएस 16 ये नहीं बोलता है कि इस दुनिया के सारे पीपी पे कॉस्ट या फिर सारे पीपी पे रिवैल, वो ऐसा नहीं बोलता है। 16 बोलता है पीपी के अंदर जो भी सेम क्लास है उस पे सेम मॉडल, मतलब अलग अलग क्लास पे अलग अलग मॉडल चल जाती है। मतलब if that specific Ind AS permits categorization तो आप भी कैटेगरी वाइज अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है वाला पार्ट खत्म। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है चेंजेस इन पॉलिसी। देखो फ्लो समझो, पहले बोलता है पॉलिसी क्या होती है, फिर बोलता है अप्लाई कैसे करें, फिर बोलता है अप्लाई किया तो कंसिस्टेंटली अप्लाई करो, फिर आता है फोर्थ पॉइंट चेंज, क्या हम पॉलिसी को चेंज कर सकते हैं क्या? द आंसर इज यस, दो केस में, अगर इंड एएस ने बोला तब, या फिर if you feel that it will result in more relevant reliable information तब। ठीक है, मतलब वॉलंटरीली आप चेंज कर सकते हो। कुछ केसेस में, ये दो केसेस में इसको चेंज इन पॉलिसी नहीं बोलेंगे, है ना। ये पढ़ने से बेटर आपका एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल आपके पास इंड एएस 16 में थे आप, तो 16 में आप रीवैल मॉडल फॉलो कर रहे थे, यूज किया यूज किया यूज किया। अब आपने बोला कि चलो इसको रेंट पे देते हैं, तो इंड एएस 40 में आ गए। 40 में क्या था, जो यहाँ की जो कैरिंग अमाउंट है वो बन जाएगी यहाँ की कॉस्ट, और एक बार 40 में आने के बाद आपको यही मॉडल फॉलो करना पड़ेगा, है ना। You can not change to fair value model under 40। तो अब अपने रीवैल मॉडल से कॉस्ट मॉडल पे चले गए। क्या ये चेंज इन पॉलिसी हुआ क्या? नहीं, ये चेंज इन पॉलिसी नहीं है। This is first time adoption of policy. Why? क्योंकि आप 16 से 40 में आए ना, आप किसी नए इंडेक्स में आए, नए इंडेक्स में आने की वजह से आपको पॉलिसी चेंज करनी पड़ी, तो ये चेंज इन पॉलिसी नहीं होता है। हाँ, अगर आप 16 में रहते रहते रिवैल से कॉस्ट पे जाते तो वो होता चेंज इन पॉलिसी। ठीक है, ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगर आपने कभी पॉलिसी चेंज की है तो उसका आप एप्लीकेशन कैसे करोगे, अप्लाई कैसे करना है? तो पूछता है आपने पॉलिसी क्यों चेंज करी, इंडेक्स के कहने पे चेंज करी क्या? तो आप बोलते हो हाँ मैंने इंडेक्स के कहने पे चेंज करी। तो पूछने का क्या उस इंडेक्स ने चेंज का इफेक्ट देना सिखाया, मतलब the change in policy resulting from Resulting from application of Ind AS and that Ind AS provide specifically transition provision. मतलब Ind AS ने आपको ट्रांजिट करना सिखाया है, तो Ind AS के कहने पे चेंज किया और Ind AS ने चेंज का इफेक्ट देना सिखाया, तो फॉलो द Ind AS। अच्छा, Ind AS के कहने पे चेंज किया लेकिन Ind AS ने चेंज का इफेक्ट देना नहीं सिखाया, तो आपको पॉलिसी अप्लाई करनी पड़ेगी रेट्रोस्पेक्टिवली। और अगर आपने चेंज खुद से किया है, याद है एक और तरीका था चेंज करने का, if you feel you will result in more relevant level information, तो अगर वैसे चेंज किया है तो again you will give the effect retrospectively. अब रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट देने का मतलब क्या होता है? तो स्टैंडर्ड बोलता है whenever you are giving retrospective effect, आपको बैलेंस शीट में एक एक्स्ट्रा बैलेंस शीट का कॉलम बना के देना पड़ेगा, और वो होता है डे वन का प्रीवियस ईयर। सपोज आपका करंट ईयर इज 21 22, तो आपका प्रीवियस ईयर क्या हो गया 2021, और प्रीवियस ईयर का डे वन दैट इज 1/4/20। इस दिन का भी आपको एक ओपनिंग बैलेंस शीट बना के देना पड़ेगा। तो रेट्रोस्पेक्टिव के अंदर जो भी प्रीवियस ईयर के फिगर्स है वो प्रीवियस ईयर के कंपैरेटिव में चेंज कर देंगे, जो भी प्रीवियस ईयर के पहले के फिगर्स है उसका इफेक्ट अपन ओपनिंग बैलेंस शीट में देंगे। इसके ऊपर दो क्वेश्चन अपन वो करेंगे, चिंता मत करना, ठीक है। उसके बाद फिर वो बताया हुआ है लिमिटेशन वगैरह कि कभी कभी रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन पॉसिबल नहीं होता है, जब से पॉसिबल है तब से कर लेना, और क्या, खत्म कहानी। फिर आते हैं अकाउंटिंग एस्टिमेट के ऊपर, ये पॉलिसी की बारी थी, ठीक है। फिर आता है अकाउंटिंग एस्टिमेट के ऊपर। एस्टिमेट क्या होता है? जहां जजमेंट इन्वॉल्व है उसको एस्टिमेट बोलते हैं, ठीक है। अब क्या एस्टिमेट भी चेंज हो सकता है क्या? यस, नया इंफॉर्मेशन आया, ज्यादा एक्सपीरियंस आया, न्यू डेवलपमेंट आया, तो it can change. But the more important part is अगर चेंज हुआ तो इसका अकाउंटिंग प्रोस्पेक्टिवली होता है। You can not give the effect retrospectively, you should give the effect prospectively. मतलब जिस दिन से चेंज हुआ उस दिन के बाद के फिगर चेंज हो गया, पहले का कुछ चेंज नहीं करने का, ठीक है। उसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अगर एस्टिमेट चेंज हुआ तो क्या प्रायर पीरियड के फिगर चेंज कर सकते हो क्या? मैंने अभी बताया नहीं कर सकते, it is not a prior period, error थोड़ी ना ही है। उसके अलावा change in the basis of measurement, जैसे रीवैल्यूएशन मॉडल या कॉस्ट मॉडल, ये चूज करना, ये पॉलिसी है कि एस्टिमेट है, तो ये पॉलिसी है, आपने देखा था ना पॉलिसी के एग्जांपल में। उसके अलावा कभी कभी किसी ट्रांजेक्शन के लिए समझ नहीं आ रहा है कि ये पॉलिसी है कि एस्टिमेट है, तो उसको क्या ट्रीट करना, उसको एस्टिमेट ट्रीट कर लेना, ठीक है। इतना काम का बात नहीं है, बट ठीक है, आगे बढ़ जाना। फिर आता है errors. Now what is the meaning of error? Error मतलब गलती, गलती, omission and misstatement of one or more prior period. गलती भी कब की होनी चाहिए? करंट ईयर की नहीं, प्रीवियस ईयर की होनी चाहिए, या प्रीवियस ईयर के पहले की होनी चाहिए। क्यों? अरे करंट ईयर की गलती करंट ईयर में मालूम पड़ जाए तो गलती तो ना रही। तुम समझ रहे हो कि अगर सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो उसको भूला नहीं बोलते, वैसे ही बोलता है गलती होनी चाहिए प्रीवियस ईयर उसके पहले की। गलती क्यों होती है? Because of failure to use और misuse the reliable information जो उस समय थी आपने लेकिन यूज नहीं करी। अब एरर के टाइप्स क्या क्या होते हैं? मैथमेटिकल एरर, 10 को 1 गिन लिया, 1 को 10 गिन लिया। Mistake in apply policy, asset liability को ऑफसेट नहीं करना था कर दिया। Misinterpretation of facts, adjusting को नॉन एडजस्टिंग मान लिया, वाइस वर्सा। या फिर ओमिशन, कोई चीजें रिकॉर्ड करना ही भूल गए, या फिर फ्रॉड, चोरी चकारी, है ना।
ये सब एरर होता है। लेकिन एरर का इफेक्ट कैसे देना है, देखो अगर वो बोलता है एरर कब का है, अगर एरर प्रीवियस ईयर का है तो प्रीवियस ईयर के कंपेरेटिव में चेंज कर देने का, है ना। अगर एरर प्रीवियस ईयर के भी पहले का है तो फिर आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बना के वहाँ चेंज करना पड़ेगा। सिंपल, पहला चीज। सेकंड चीज, अब एक और एरर का बात करता है, that is error of classification. What is the meaning of classification का एरर? मतलब आपने किसी चीज को करंट के बदले नॉन करंट में दिखा दिया, कोई फाइनेंस एक्सपेंस को आपने अदर एक्सपेंस में दिखा दिया, उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन का एरर। अमाउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ क्लासीफाई रॉन्ग हेड में कर दिया है। तो उस केस में अगर क्लासिफिकेशन का एरर बैलेंस शीट के आइटम का है, भले वो प्रीवियस ईयर का हो, लेकिन अगर क्लासिफिकेशन का एरर किसी बैलेंस शीट का आइटम में हुआ है तो आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बना के देना पड़ेगा, भले ही एरर सिर्फ प्रीवियस ईयर का हो फिर भी। लेकिन अगर क्लासिफिकेशन का एरर आपके प्रॉफिट एंड लॉस के आइटम का है, है ना, तो उस केस में आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बना के देगा, देने का जरूरत नहीं है। ध्यान रखना, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके ऊपर कोई तो थियरी क्वेश्चन भी आते हैं। तो ये आपके इंड एएस 8 के हो गए सारे कंसेप्ट खत्म। अब अपन आएँगे इसके क्वेश्चंस की तरफ, फटाफट से आ जाओ। इंड एएस 8 के क्वेश्चन को अपन अभी कर देते हैं, कर देते हैं, कर देते हैं, सरक सरक सरक, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, फटाफट से आ जाओ। तो इसमें ना दो क्वेश्चन काम के हैं, मतलब एग्जाम के पहले ये दो क्वेश्चन देख के चले जाना, बाकी क्वेश्चन आपके कंसेप्ट से बन जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो काम का है वो इलस्ट्रेशन नंबर 17 है। सुनना क्या बोलता है, बोलता है हम इन्वेंट्री वैल्यूएशन कर रहे थे, पहले हम फीफो फॉलो कर रहे थे, अब हमको फीफो नहीं पसंद, अभी तो हम जाएँगे वेटेड एवरेज के अंदर। ऐसे ही बोलता है ना, prior to the change FIFO follow कर रहे थे, अब हमको चाहिए वेटेड एवरेज, ठीक है, वेटेड एवरेज चाहिए अभी। तो उस केस में क्या करेंगे, पॉलिसी का चेंज है तो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट देना पड़ेगा। अब आपको 2 साल के प्रॉफिट एंड लॉस का कॉलम दिया हुआ है। देखो प्रॉफिट एंड लॉस में कोई ओपनिंग वाला नहीं बनता है, ओपनिंग बनता है तो बैलेंस शीट के लिए बनता है। प्रॉफिट एंड लॉस में दो ही कॉलम बनेगा, करंट ईयर प्रीवियस ईयर। सिर्फ प्रीवियस ईयर में यू विल राइट रीस्टेटेड। अब सर चेंज का इफेक्ट कैसे रहेगा, देखो क्या बोलता है वो। वो बोलता है कि अगर आप वेटेड एवरेज ही फॉलो करते हैं तो उस केस में आपकी थर्टी फर्स्ट मार्च 11 के जो क्लोजिंग इन्वेंट्री है वो 10 लाख से ज्यादा होती है ना, इस साल की इन्वेंट्री 15 से ज्यादा होती, 13 की इन्वेंट्री 20 से ज्यादा होती। तो इसको आप कैसे सॉल्व करने का है, तो इसका मैंने आपको एक हिंट दिया था, वो स्वाति ने एकदम करेक्ट आंसर किया है। वो हिंट था कि आप छोटा छोटा ट्रेडिंग अकाउंट प्रिपेयर कर लो, ठीक है। For example I show it to you, trading account कैसे बनाएँगे दिखाता हूँ रुको आपको। ये देखो फिर गरीबी दिखाता रहता है। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने का तरीका आपको दिखाता हूं मैं। ये देखो, हम्म, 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 ये रहा देखो। जैसे फॉर एग्जांपल ट्रेडिंग अकाउंट बनाओगे तो अगर आपका इस साल का क्लोजिंग इन्वेंट्री ज्यादा होता तो आपका जीपी ज्यादा होता इतने से। अगर इस साल का क्लोजिंग ज्यादा है तो नेक्स्ट ईयर का ओपनिंग भी ज्यादा होता, और फिर क्लोजिंग बोला 15 से ज्यादा है तो जीपी पे इंपैक्ट सिर्फ 5 का आता। इस साल का क्लोजिंग ज्यादा है तो अगले साल का ओपनिंग इतना ज्यादा होता, क्लोजिंग इतने से ज्यादा है, बताया हुआ क्वेश्चन में जीपी आता है इंपैक्ट का 5 का। तो अब इसका इंपैक्ट क्या होता, अगर आपके प्रीवियस और करंट ईयर में क्लोजिंग और ओपनिंग चेंज हो जाते तो आपका सीओजीएस भी चेंज होता। तो सीओजीएस चेंज होके देखो ओपनिंग का होता है पॉजिटिव इंपैक्ट, तो जितना भी ओपनिंग ज्यादा है उतना ऐड करना, जितना क्लोजिंग ज्यादा है उतना माइनस करना, बिकॉज इसका फॉर्मूला क्या होता है, opening plus purchase minus closing. तो क्लोजिंग माइनस करते हैं तो क्लोजिंग जितना भी बड़ा वो माइनस कर देना, आपको मिलेगा रिवाइज्ड सीओजीएस, बराबर। तो अगर आपके सीओजीएस चेंज होता तो आपका जीपी भी दोनों साल में चेंज हो जाता, बराबर। एक्सपेंस आपको दिया हुआ है, प्रॉफिट भी आपको मिल जाता। अब इस क्वेश्चन में एक और चीज बोला हुआ है कि statement of changes in equity का भी एक्सट्रैक्ट बना के दो। अब यहां का आपको रिटेन अर्निंग्स का प्रीवियस ईयर के डे वन का बैलेंस दिया हुआ है 423, तो मैं बोलूं प्रीवियस ईयर के डे वन का इंपैक्ट प्रॉफिट एंड लॉस में तो नहीं आया, लेकिन आपके एसओसी में आना चाहिए क्योंकि वो बैलेंस शीट का आइटम है। तो प्रीवियस ईयर के डे वन पे आपका जीपी भी 10 से ज्यादा होना चाहिए था, बराबर। तो आपने जीपी पहले 10 से बढ़ाया, उसके अलावा आपको मिला रीशेडेड प्रॉफिट प्रीवियस ईयर के डे वन का, फिर जो दो साल के करेक्ट प्रॉफिट है वो आप रिकॉर्ड करोगे तो आपको मिलेगा आज का करेक्ट वाला retained earnings. Simple, that's it. I hope this is clear to everyone. वो, वो था क्वेश्चन नंबर 17 if I am not wrong. Yes, ये 17 होना चाहिए, 13 नहीं, 17, 17। अब आप बनाएंगे इलस्ट्रेशन नंबर 18 के ऊपर, second important question of this chapter, illustration number 18। देख लो क्या बोलता है वो। वो बोलता है कि हमारे पास during 14-15 Cherry Limited discovered that some products had been sold during 13-14 which were incorrectly included in the inventory at 6500. इसका मतलब आपका प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड। अगर आपका प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इन्फ्लेटेड है, क्यों? क्योंकि आपने कुछ माल बेचा और इन्वेंट्री से बाहर ही नहीं किया, तो आपका इसका मतलब है प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड। अगर आपका प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड तो आपका करंट ईयर का ओपनिंग इज आल्सो इन्फ्लेटेड। जब ऐसा हो जाए तो आपके करंट ईयर के सीओजीएस में चेंज आएगा ना। तो देखो मैंने यहाँ निकल के दिया हुआ है कि चेंज कैसे आएगा, मैंने पहले बताया हुआ है प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग इज इन्फ्लेटेड बाय 6500। तो जब क्लोजिंग ज्यादा था, जो कि ज्यादा नहीं होना चाहिए था, तो आप क्लोजिंग कम करोगे, क्लोजिंग कम करोगे तो जीपी भी कम होएगा। सिमिलरली करंट ईयर का ओपनिंग इज इन्फ्लेटेड, तो ओपनिंग अगर कम करोगे तो आपका जीपी बढ़ेगा। ओपनिंग कम करने का मतलब एक्सपेंस कम करना होता है, तो जीपी बढ़ जाता है। तो again here you will compare the correct COGS, COGS में फर्क पड़ेगा, बस पीबीटी मिलेगा, टैक्स लगाना, पैट मिल जाएगा आपको। इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो इस क्वेश्चन में आपको नंबर ऑफ शेयर्स वगैरह भी दिया हुआ है, तो आपको ईपीएस भी निकालना पड़ेगा करेक्ट वाला। तो जितना भी प्रॉफिट आएगा डिवाइड बाय द शेयर्स 5000, तो आपको करेक्ट ईपीएस भी मिलेगा 2 साल का। बस यहां भी आप एसओसी का एक्सट्रैक्ट बना के देना, यहाँ एसओसीई में दो कॉलम आएंगे, एक कैपिटल का और एक अदर इक्विटी का। तो जो भी करेक्ट वाला प्रॉफिट है बस वो रिकॉर्ड कर लेना। तो जो करेक्ट प्रॉफिट है sixteen eight hundred nine nine four five zero, तो करेक्ट प्रॉफिट आप रिकॉर्ड कर लेना nine four five zero sixteen eight hundred, that's it. ये दो क्वेश्चन इंड एस एट में आप सॉल्व करके चले जाना, ये दो क्वेश्चन से क्वेश्चन आना होगा तो आ जाएगा, बराबर। बाकी सब मेरे ख्याल से इतना क्रिटिकल कुछ है नहीं उसके अंदर। यस, ठीक है। <coughs> Question number 2 you can just read.
एक रीडिंग दे सकते हो। एमटीपी नवंबर 21 का क्वेश्चन है, एलडीआर नहीं है, बस एक स्मॉल रीडिंग देने में कोई हार्म नहीं है इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। तो बस वही क्वेश्चन है। उसके अलावा जैसे 8 मैंने बताया, 2 क्वेश्चन करना और एक क्वेश्चन को रीड दे देना, उतना भी ज्ञान आपका काम एग्जाम के पहले हो जाता है भाई साहब। Is this clear to everyone? Yes. तो आपको ऐसा स्मॉल स्मॉल ट्रिक्स मालूम पड़ेगी, वरना तुम पढ़ने बैठोगे खुद से, तुम सब पढ़ते हुए चले जाओगे बेवकूफों की तरह। क्लियर है वाला पार्ट? यस। तो इंड एएस 8 8 8 क्या कर दिया? शलक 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 शल शे मुली चलली जाए, शलक शलक शलक, है, सरक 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 हो गया भाई साहब। चलो पानी पी लेते एक बूंद, हाँ मजा आ गया। चलो अब आएँगे अगले इंडेक्स पे। अगले इंडेक्स पे आते हैं, that is Ind AS 10, events after the reporting period. अच्छा कौन से कौन से इंडेक्स कर लिए? 16, 38, 40, 36, 105, 41, 2, 12, 8, ये 9 इंडेक्स कर लिए। अब अपन आ रहे हैं इंडेक्स 10 के ऊपर, that is events after the reporting period. We will try our best, आज के दिन 7 बजे का टाइम है अपने पास, जितना कर सके पूरा अपन कंप्लीट करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। चलो तो events after the reporting period बड़ा ही सिंपल इंडेक्स है। सुनना, इसका लॉजिक पहले समझ लो, क्या है इसका लॉजिक। सपोज आपका करंट फाइनेंशियल ईयर इज 21-22, ठीक है। सपोज आपका आ, लेकिन ये साल का जो फाइनेंशियल्स है वो अप्रूव कब होता है? आपका अप्रूव होता है वो 14 अगस्त को, मैंने ऐसा मान लिया। तो जो भी पीरियड्स होते हैं 31 मार्च से लेकर 14 अगस्त तक, इसको कहते हैं events after the reporting period. क्या कहते हैं इसको? Events after the reporting period. सबको समझ में आता है ये वाला पार्ट? बस इतना सिंपल सा लॉजिक है इसका, खत्म कहानी, आगे बढ़ जाते हैं। वो यही बोलता है इवेंट्स दैट ऑकर बिटवीन, और ये इवेंट्स फेवरेबल भी हो सकते हैं, अनफेवरेबल भी हो सकते हैं, that occur between end of reporting period and the date when FSR approve, उसको बोलते हैं events after the reporting period. आगे बढ़ जाते हैं, फिर आते हैं टाइप्स ऑफ इवेंट्स। या तो हो सकता है एडजस्टिंग इवेंट या फिर हो सकता है नॉन एडजस्टिंग इवेंट। सर इसका मतलब क्या होता है? एडजस्टिंग का मतलब ऐसे इवेंट जो आपको यहां मालूम पड़े, इन इसके बीच में मालूम पड़े, लेकिन इसकी कंडीशन पहले भी एग्जिस्ट करती थी, है ना, उसको बोलते हैं adjusting event. Provides evidence of condition that existed at the balance sheet date, है ना। और नॉन एडजस्टिंग के अंदर क्या होता है, आपको मालूम पड़ा इवेंट बाद में, यहां आपको इवेंट मालूम पड़ा इधर, इसकी कोई भी कंडीशन यहां एग्जिस्ट नहीं करती थी, उसको बोलते हैं नॉन एडजस्टिंग इवेंट। अगर एडजस्टिंग इवेंट है तो क्या करेंगे, प्रीवियस के फाइनेंशियल में जाके एडजस्ट करेंगे, और अगर नॉन एडजस्टिंग है तो सिर्फ और सिर्फ मटेरियल होगा तो डिस्क्लोज कर देंगे। बस इतना आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा स्पेशल केसेस, डिविडेंड, सुनना, सपोज इस साल का प्रॉफिट है, आपने डिविडेंड नेक्स्ट ईयर अनाउंस किया है, ठीक है, तो इसका आप हमेशा नॉन एडजस्टिंग ट्रीट करोगे और इसका आप सिर्फ डिस्क्लोजर दोगे नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर। इसको हम पहले प्रपोज डिविडेंड कहा करते थे। प्रपोज डिविडेंड आप बैलेंस शीट में कभी रिकॉर्ड नहीं करते हो, ध्यान रखना। उसके अलावा अगर कोई भी ऐसा इवेंट है जो आपका गोइंग कंसर्न अजम्पशन अफेक्ट करता है, if the going concern assumption is affected, you will treat it like adjusting event even if it is non adjusting. Suppose fire लग गया फिफ्थ अप्रैल को, तो अप्रैल में फायर लगा, तो फायर लगने के बाद ना बताएगा आपको कि मैं लगने वाला हूं, लग गया बराबर, तो फायर लगी, इसकी एग्जिस्ट कंडीशन तो नहीं थी पहले अपने पास फिर भी, लेकिन फायर लगने के बाद अगर गोइंग कंसर्न अजम्पशन अफेक्ट हो गया तो you will treat like adjusting event और अपने सारे figures you will not prepare on accrual basis, you will prepare the balance sheet on realization या लिक्विडेशन बेसिस, ध्यान रखना। अगर गोइंग कंसर्न अजम्पशन अफेक्ट नहीं होता है तो अगर मटेरियल है तो डिस्क्लोज कर देना, मटेरियल नहीं है तो डिस्क्लोज करने का जरूरत नहीं है। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है ये वाला part, long term loan arrangement वाला part. Now what is the meaning of this, इसका चलो अपन एग्जांपल समझने का ट्राई करते हैं। Let me take one good example for this. देखो क्या बोलता है, लॉन्ग टर्म लोन अरेंजमेंट, ठीक है। इसका थोड़ा सा लिंकेज इंड एएस 1 के साथ है। अब मैंने इंड एएस 1 आपको पढ़ाया नहीं है, मैं बाद में पढ़ाऊंगा आपको इंड एएस 1, बट समझ लो आपको पता है इंड एएस में कंसेप्ट है ब्रीच वाला, उससे थोड़ा लिंकेज है, बट अभी एक बार फिलहाल नहीं लिंक करेगा तो भी चल जाएगा। सुन लो क्या बोलता है। सपोज आपके पास एक लोन था जो आपने इस दिन पे लिया, 10 ईयर्स का लोन था, 10 ईयर्स का था तो नॉन करंट लोन था, ठीक है। अब मैं कहता हूं फोर्टीन को ब्रीच हो गया, ब्रीच हो गया तो लोन बन गया करंट। क्या बन गया लोन? करंट बन गया। अच्छा, अब थर्टी फर्स्ट मार्च को अगर आपने कुछ भी ग्रेस पीरियड का बात नहीं किया है तो लोन करंट ही रहेगा, ठीक है। Loan will stay as current only thirty first March को, क्योंकि ब्रीच किया आपने, ना कोई कंडीशन रिमूव करने का बात किया और ना ही कोई ग्रेस पीरियड मांगा, तो लोन करंट ही रह जाएगा। अब होता क्या है, after the year end but before the date of approval of FS, year end था थर्टी फर्स्ट मार्च, अप्रूवल हुआ फोर्टीन अगस्त को, इन दोनों के बीच में ऑन फिफ्थ में हमने क्या किया, कंडीशन रिमूव करवा दी। ये जो ब्रीच हुआ ना, ये कंडीशन, ये कंडीशन रिमूव करवा दी, या फिर ग्रेस पीरियड 12 महीने से ऊपर का ले लिया हमने, बराबर। तो इस इवेंट को इंड एएस में कहते हैं, भले ही इसकी कोई भी कंडीशन पहले एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, फिर भी आप इसको एडजस्टिंग मानोगे एज पर इंड एएस। मतलब एडजस्टिंग मानने का मतलब है कंडीशन रिमूव हो गई तो लोन नॉन करंट बन गया ना, तो आप ईयर एंड पे भी इसको नॉन करंट ही मानोगे, ऐसा है, बस ध्यान रखना। तो अब इंड एएस 10 और इंड एएस 1 में फर्क क्या है? इंड एएस 1 में जो ग्रेस पीरियड है वो हम ईयर एंड के पहले ले लेते हैं, है ना, बैलेंस शीट के पहले ले लेते हैं बात बात। इंड एएस 10 में जो ग्रेस पीरियड की बातें हैं या जो भी कंडीशन रिमूव करने की बातें हैं वो ईयर एंड से लेकर अप्रूवल ऑफ एफएस के बीच में आती है, ध्यान रखना, ठीक है, ठीक है। तो अगर ऐसी कोई भी कंडीशन रिमूव हुई है जिसकी वजह से लोन नॉन करंट बन जाता है तो इसको एडजस्टिंग इवेंट मान लेना और ईयर एंड पे भी इसको नॉन करंट ही बोल देना, फिर बस इतना आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा एक और एक्स्ट्रा केस है विच इज फॉर इन्वेंटरीज, ठीक है, इन्वेंट्री का केस एक्स्ट्रा ध्यान रखना। मैंने समरी बना के रखा है, ये आपको है ना बहुत काम आएगी समरी इन्वेंट्री के लिए, ध्यान रखना, ठीक है। अब वो क्या बोलती है समरी, ध्यान से सुनना। इन्वेंट्री वाले केस में अगर NRV falls after the reporting period, भले ही इसके गिरने की कोई भी कंडीशन एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, फिर भी आप इसको एडजस्टिंग मानोगे, ठीक है। तो इसमें तीन केस है। सपोज एनआरवी गिरी ईयर एंड के बाद, अगर इसकी कंडीशन बैलेंस शीट पे एग्जिस्ट कर रही थी तब तो एडजस्टिंग ही होगा।
अगर इसकी एनआरवी गिरने की कंडीशन बैलेंस शीट पे एग्जिस्ट नहीं कर रही थी और फिर भी ईयर एंड के बाद एनआरवी गिर गई तो भी आप एडजस्टिंग मानोगे। लेकिन इसमें एक और केस है, अगर एनआरवी गिरती है due to some water leakage या फिर ड्यू टू अ फायर, और वो फायर आपके ईयर एंड के बाद ऑकर हुआ था, तो फिर एनआरवी का गिरना is a non adjusting event. ध्यान रखना ये वाला पार्ट। आपको जब मैंने पढ़ाया था तो बताया भी था ये चीज कि वापस से इन्वेंट्री की एनआरवी गिर जाती है, एनआरवी गिरने की कंडीशन ईयर एंड पे एग्जिस्ट कर रही थी, एडजस्टिंग इवेंट। अच्छा, एनआरवी गिर जाती है, कंडीशन एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, ऐसे ही गिर गई एनआरवी, है ना, एडजस्टिंग इवेंट। अच्छा, एनआरवी गिर जाती है, क्यों गिरी? क्योंकि ईयर एंड के बाद फायर या वाटर लीकेज हुआ, तो नॉन एडजस्टिंग इवेंट। ये समरी ध्यान रखना बस, ठीक है, क्लियर, खत्म हो गया बस। इंड एएस 10 में पढ़ने वाले पार्ट इतने ही है आपके लिए। अब सीधा आप आओगे जब मार के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन के अंदर भी यहाँ भी गिनती के तीन चार दो तीन एक क्वेश्चन है जो बताऊंगा आपको, करके चले जाना वो वाले क्वेश्चन, ठीक है, बताता हूँ रुको। सबसे पहला जो आपको करने वाला क्वेश्चन है, अम, नहीं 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 नहीं, that is this question, illustration question number 2, MTP RTP past paper का सेक्शन है, है ना। ये इलस्ट्रेशन नंबर 2 क्या बोलता है, ध्यान से सुनना। ये वही वाला पार्ट है जहां इन्वेंट्री की वैल्यू ईयर एंड के बाद गिर जाती है, अपने को एडजस्टिंग मानना होता है उसको। सुनो क्या बोलता है, बोलता है अपने पास 10 लैक्स कॉस्ट था, 12 मिलियन इसकी सेलिंग प्राइस थी, तो अपने कॉस्ट पे रखा, ठीक है। आगे फिर बोलता है 15 अप्रैल को ईयर एंड के बाद एनआरवी हो गई 7.5, ठीक है, तो ईयर एंड के बाद गिरी, ऐसा बोला क्या वाटर की वजह से, फायर की वजह से गिरी? नहीं, नॉर्मली गिरी, एडजस्टिंग इवेंट मानना है। तो आप इन्वेंट्री को राइट डाउन करोगे 2.5 से और रिकॉर्ड करोगे 7.5 के ऊपर, मतलब 10 के बदले आप 7.5 पे रिकॉर्ड करोगे, पहला चीज। सेकेंड ईयर में अगले साल इन्वेंट्री की वैल्यू वापस से बढ़ गई, तो आप, आपको पता है मैंने इंड एएस 2 में कंसेप्ट करवाया था, अगर इन्वेंट्री की वैल्यू दोबारा बढ़ जाती है तो जो आपने पहले का लॉस बुक किया हुआ है उतना आप रिवर्स कर सकते हो। तो कैरिंग अमाउंट 7.5 से एनआरवी 10.5 होगी, तो रिवर्सल 3 का दिख रहा है, लेकिन आप 3 नहीं कर सकते, मैक्सिमम जितना बुक किया उतना रिवर्स कर सकते हो, तो आप कितना 2.5 का रिवर्सल कर सकते हो, तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट हो जाएगी 10 मिलियन। तो ये क्वेश्चन एलडीआर क्यों है, है बड़ा सिंपल, लेकिन ये क्वेश्चन है इंड एएस 2 प्लस इंड एएस 10, दोनों का कॉम्बिनेशन क्वेश्चन है ये, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। I hope you understand this point. खत्म कहानी, आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 3, अगेन अ शानदार क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज्यादा लाइकली होते हैं, रीजन बीइंग 4 केस, हर केस का दो दो मार्क, 8 मार्क का क्वेश्चन। क्या बोलता है देख लो, देखो 2 बार मॉक टेस्ट में आया और एक बार एग्जाम में भी आया हुआ है। सबसे पहले बोलता है हमने एक आर्बिट्रेशन अवार्ड जीता जिसकी कंडीशन पहले एग्जिस्ट कर रही थी, है ना, और ये फेवरेबल इवेंट है, इसलिए हमने इसको कंसिडर नहीं करा है। भाई events after the reporting period में फेवरेबल और अनफेवरेबल दोनों कंसिडर होते हैं, तो ये एडजस्टिंग इवेंट ही होगा। सिर्फ फेवरेबल है इसका मतलब ये नहीं कि नॉन एडजस्टिंग है ये। Events after the reporting period में फेवरेबल अनफेवरेबल दोनों कंसिडर होते हैं।
बराबर। अच्छा, उसके बाद दूसरा वाला पार्ट, इन्वेंट्री है। इन्वेंट्री की वैल्यू ईयर एंड के बाद गिर जाती है, फाइव थाउजेंड से हो गई फोर थाउजेंड, फर्क नहीं पड़ता, इट इज एडजस्टिंग इवेंट। उसके बाद डेटर्स है, डेटर्स पे हमने पहले केस किया था ईयर एंड के पहले, बाद में हो गया इंसॉल्वेंट। तो पहले केस चल रहा था, इंसॉल्वेंसी इज एन, अपने को एडिशनल इंफॉर्मेशन मिला, इसकी कंडीशन पहले भी एग्जिस्ट कर रही थी, तो ये भी एडजस्टिंग इवेंट। आखिर में आता है ये वाला पार्ट, बोलता है कि हम रिस्ट्रक्चरिंग करने वाले हैं, बराबर, बट इसका कोई फॉर्मल प्लान रेडी नहीं है, और ये हमने अनाउंस वगैरह भी कब किया, ईयर एंड के बाद किया हुआ है, subsequent to the year end, है ना। सोच रहे रिस्ट्रक्चरिंग करेंगे तो इसका एक प्रोविजन बनता है, लेकिन ये अनाउंस भी ईयर एंड के बाद किया हुआ है और कोई फॉर्मल प्लान वगैरह भी नहीं बनाया है, तो ये एक नॉन एडजस्टिंग इवेंट होगा। सिर्फ मटेरियल होगा तो आप क्या कर सकते हो, उसको डिस्क्लोज कर सकते हो, दैट्स इट, खत्म कहानी। तो ये चार पार्ट का क्वेश्चन हो गया अपना। अब आता है एक शानदार question, that is question number four. आधे लोग का ये इसी क्वेश्चन में दिमाग खराब होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं रिवाइज करने का ट्राई करता हूँ आपको, बट राइटिंग प्रैक्टिस देखो लिखा भी है मैंने, please write and practice in all revisions, writing practice is going to be the key in this question. सुनना क्या बोलता है वो, मैं आपको है ना पढ़ाता हूँ क्वेश्चन में क्या बोलता है। बोलता है पहले हमारे पास एक असेट था वन फोर सिक्सटीन से, ठीक है, और इसमें ईयर एंडिंग दिसंबर है, ठीक है। तो वन फोर सिक्सटीन का आपके पास असेट था, ठीक है, और वन फोर सिक्सटीन से आपके पास असेट था, वन वन सिक्सटीन से सॉरी, तो ईयर एंडिंग थर्टी फर्स्ट दिसंबर नाइनटीन पर आ जाते हैं फिर इन लोग, ठीक है, नाइनटीन आपका ईयर एंड हो गया। अब बोलता है कि ईयर एंड के बाद, ईयर एंड के बाद कुछ वाटर लीकेज वगैरह हो गया, कुछ वाटर लीकेज वगैरह हो गया। और वाटर लीकेज क्यों हुआ? बिकॉज एक स्ट्रक्चरल फॉल्ट था जो पहले से एग्जिस्ट करता था, एक स्ट्रक्चरल फॉल्ट था जो पहले से एग्जिस्ट करता था, उसकी वजह से वाटर लीकेज हो गया, ठीक है। इसका मतलब वाटर लीकेज भले ही जैन में हुआ है, लेकिन इसकी कंडीशन पहले एग्जिस्ट करती थी, क्योंकि स्ट्रक्चरल फॉल्ट मतलब डे वन से वो फॉल्ट था, उस डे वन की फॉल्ट की वजह से बाद में वाटर लीकेज हुआ। तो ये भले ही आपको लगता है कि वाटर लीकेज बाद में हुआ, but it was due to a structural fault. तो ये जैन में जो इवेंट हुआ it is an adjusting event. तो वो बोलते हैं एडजस्टिंग इवेंट है ना, तो आपको इंपेयरमेंट टेस्टिंग करनी पड़ेगी। तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग मैं दो हज़ार बीस में नहीं करूंगा, मैं ट्वेंटी नाइनटीन में करूंगा, ईयर के एंड पे, बराबर। तो इंपेयरमेंट टेस्टिंग के लिए इन्होंने रिकवरेबल अमाउंट आपको दिया हुआ है। आपको क्या क्या चाहिए, आपको है ना कैरिंग अमाउंट भी चाहिए रहता है, बराबर। तो देखो इन्होंने निकाला हुआ है, दिखाता हूँ कैसे निकाला हुआ है, ये रहा, देखो मैंने टाइम बना के किया हुआ है पूरा क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। क्या बोलता है देख लो, क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर ट्वेंटी सिक्सटीन में परचेस किया, मतलब बनाया वगैरह जो भी किया, फिर ट्वेंटी नाइनटीन में इस साल, अब ये ईयर एंड है, दो हज़ार बीस में डैमेज वगैरह हुआ due to structural fault, that means it existed from day one, तो एडजस्टिंग इवेंट है। तो इंपेयरमेंट टेस्ट इसी साल के एंड पे करनी पड़ेगी। तो इंपेयरमेंट टेस्ट का दो अमाउंट चाहिए, कैरिंग अमाउंट और रिकवरेबल अमाउंट। कैरिंग अमाउंट निकालना ही यहाँ थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है, क्यों? आपको डे वन पर लाइफ दिया हुआ है, तो आपने कितने साल विल डेप्रिशिएट, 2016, 2017, 2018, 2019, 4 साल डेप्रिशिएट करना है। तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने 3 साल डेप्रिशिएट किया है based on the old life, फिर एक रिवाइज लाइफ दिया था 17 इयर्स का, है ना। तो रिवाइज लाइफ पे डेप्रिसिएशन 2019 में चार्ज कर दिया। एक्चुअली रिवाइज लाइफ पे डेप्रिसिएशन 2020 से आना चाहिए, but they have considered from 2019। बस वो एक छोटा झोल है इसके अंदर। तो आप 3 साल पहले के डिप्रिशिएट करोगे एज पर 30 इयर्स, एंड 2019 में you will depreciate as per this remaining revised life. ये एक नया पार्ट है, आपको याद रखना है, ये वाला पार्ट याद रख के जाना। तो आपको कैरिंग अमाउंट मिलेगा, रिकवरेबल अमाउंट दिया हुआ है, इंपेयरमेंट लॉस है, बुक कर लेना, सिंपल है, बराबर। ये पहला पार्ट हो गया क्वेश्चन का, ये पहला पार्ट था। उसके अलावा बोलता है कि वाटर लीकेज की वजह से हमारी इन्वेंट्री भी डैमेज हो गई। ये सेकंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन है, this is part 2 of the question. Water leakage की वजह से इन्वेंट्री डैमेज हुई, इन्वेंट्री डैमेज स्ट्रक्चरल फॉल्ट की वजह से नहीं हुई, जो वाटर लीकेज हुआ ना जैन में उसकी वजह से हुई। तो मैंने बताया था ना, इन्वेंट्री के प्राइस में अगर वाटर लीकेज या फायर की वजह से चेंज हो रहा है तो नॉन एडजस्टिंग इवेंट होता है। तो इन्वेंट्री का जो वैल्यू चेंज हुई, it is a non adjusting event, ध्यान रखना, सिंपल, बराबर। बस आपको 3 चीजें पूछी है। सबसे पहले एंट्रीज वगैरह बताओ, उसके अलावा डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट दो पहले वाले पार्ट का, फिर इन्वेंट्री का बात करके बता दो, ठीक है। अच्छा, एक और चीज पूछा है, will your answer be different if there was no structural fault and damage to warehouse had caused by the event after 31 December 19। बोलता है अगर स्ट्रक्चरल फॉल्ट नहीं होता तो क्या आपका आंसर डिफरेंट होता? मैं बोलूं हाँ डिफरेंट होता। अगर स्ट्रक्चरल फॉल्ट नहीं होता तो हम इंपेयरमेंट टेस्टिंग 31 दिसंबर को करते ही नहीं, तो हम इस दिन पे इंपेयरमेंट टेस्टिंग करते ही नहीं। देखो मैंने तीनों पार्ट का आंसर आपको दिख के दिया हुआ है। If damage to warehouse was not due to structural fault, non adjusting event होता उस केस में। अच्छा, वाटर लीकेज का भी inventory damage is a non adjusting event, ध्यान रखना। तो ये जो एक क्वेश्चन है ना, शानदार क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन बहुत ही क्रिटिकल है, अच्छे से आपको करके जाना ही पड़ेगा ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। एलडीआर मतलब एलडीआर स्क्वायर है ये क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन एक बार जैन 21 में आया था, लोग हिल गए थे ये क्वेश्चन देखकर, तो करके जाना भाई, तभी तो नया क्वेश्चन था, अभी आपको पता है तो करके जाना चाहिए आपको। चलो उसके अलावा लेट मी सी, एक ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5। अब इसमें भी सेम है, बोलता है इन्वेंट्री थी, इन्वेंट्री का, इन्वेंट्री की वैल्यू गिर गई, एनआरवी गिर गई, बट एनआरवी क्यों गिरी? Because of a fire damage. मैंने बताया था इन्वेंट्री की एनआरवी अगर फायर डैमेज या वाटर लीकेज की वजह से गिरती है ईयर एंड के बाद, तो उस केस में it is a non adjusting event. But इस क्वेश्चन में अकाउंटेंट ने, अकाउंटेंट है तो रायता फैलाई गई, अकाउंटेंट ने एडजस्टिंग मान लिया, नहीं बाबा नहीं, ये नॉन एडजस्टिंग इवेंट होता है, नॉन एडजस्टिंग इवेंट, बस बस इसी के ऊपर है ये वाला पार्ट, तो आप एडजस्ट नहीं करोगे, सिंपल है मेरे ख्याल से।
इंडेस 10 को भी हमने क्या कर दिया है, क्या कर दिया है, अरे क्या कर दिया है सर, सरक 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 उधर सरक, इंडेस 10 सरक सरक कर दिया इसको भी, है ना, शानदार, चलो बहुत ही बढ़िया। तो एक दो मिनट का ब्रीदर ले लो, अपना क्या है पानी खत्म हो गया है तो जरा पानी भर के आता हूँ, वाटर लीकेज होगा तो पानी यहाँ खत्म हो गया भाई साहब, है तो पानी भर के आया, फिर अपन एक और नया इंडेक्स शुरू करेंगे। Let's take a two minute का ब्रीदर, ठीक है, चलो दो मिनट का ब्रीदर ले लो, मैं आया, आ जाओ। अच्छा है सर, अमेजिंग, अच्छा है। ए मजनू चल गाड़ी निकाल फटाफट। ओ हीरो लोग चलो कंटिन्यू करें क्या हीरो लोग? यस। क्या इंडेक्स 10 का भी तुमको चाहिए ना? चलो मैं इंडेक्स 10 लिख के रख दूं, लास्ट क्वेश्चन का तुमको चाहिए रहेगा ना, इंडेक्स 10 का लिख दूं।
Ind AS 10 last question, ठीक है। चलो क्लियर, यस, कंटिन्यू करेगा हीरो लोग, यस, मजा आ गया। आगे बढ़ जाते हैं। अब अपन करेंगे 8 कर लिया, 10 कर लिया, अब 37 कर लेते हैं, ठीक है। 37 पे आ जाओ, चलो, क्योंकि वो 8 10 37 वो थोड़ा ऐसे फ्लो में जाता है अपने लिए, तो इसलिए अपन को साथ में कर लेना चाहिए उसको, है ना। यस आ जाओ, चलो इंड एएस 37 शुरू करें क्या? ओ आए अशरफ अली, ये कौन सा सनी देओल था पता नहीं। एनीवेज इंड एएस 37 पे आ जाओ, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। इसके अंदर भी आपको सारे कंसेप्ट कराऊंगा, कंसेप्ट फोकस करना और जितने मैं क्वेश्चन बताऊं उतने कर लेना, काम बन जाएगा आपका, ठीक है। चलो हंसो मत तुम लोग, ठीक है। ये क्या होता था सर को, मैं तो ऐसा ही हूँ, थोड़ी सनकी खोपड़ी है मेरी। एनीवेज आ जाओ इधर। 37 नाम क्या है? प्रोविजंस, कंटिंजेंट लाइबिलिटीज और कंटिंजेंट असेट्स, ठीक है। क्या बोलते हैं सुन लो। सबसे पहला पॉइंट है डेफिनेशन। डेफिनेशन के अंदर सबसे पहले दिया हुआ है लाइबिलिटी का डेफिनेशन। सुनना, लाइबिलिटी का डेफिनेशन क्या बोलता है? बोलता है present obligation, past event where outflow is probable, outflow of resources, बराबर present obligation, past event, outflow of resources. अब आइडियली हमको पढ़ना होता है प्रोविजन का डेफिनेशन, बिकॉज नाम क्या है provision, contingent liability, contingent assets. लेकिन हम पहले लाइबिलिटी के बारे में पढ़ते हैं, उसका रीजन आपको समझेगा बाद में। अब क्या बोलता है प्रेजेंट ऑब्लिगेशन। सबसे पहले समझते हैं what is the meaning of obligation. तो बोलता है obligation can be of two types, it can be either legal obligation. Legal का मतलब होता है it arises from a contract या फिर लेजिस्लेशन या लॉ, या फिर होता है कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है पास्ट प्रैक्टिस, पॉलिसी या specific statement which has created a valid expectation. For example, मैं हर बार मैराथन लेता हूं, तो आपके माइंड में था ना एक्सपेक्टेशन कि सर ये बार भी लेंगे, कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। आज समझ आ गया सर? हाँ, तो उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन। तो ऑब्लिगेशन होता है दो तरह का, एक होता है लीगल, एक होता है कंस्ट्रक्टिव, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है प्रोविजन का definition. A liability with uncertain timing और अमाउंट इज अ प्रोविजन। मतलब लाइबिलिटी में कब भरना है उसकी अनसर्टेनिटी है, या कितना भरना है उसकी अनसर्टेनिटी है, तो वो बन जाएगा प्रोविजन, ठीक है। तो प्रोविजन का रिकग्निशन क्या बोलता है? It is a present obligation, past event, outflow of resources, but reliable estimate. क्योंकि एस्टिमेट लगता है प्रोविजन में तभी तो वो प्रोविजन है। अगर एस्टिमेट नहीं लगता, एग्जैक्टली पता होता तब वो लाइबिलिटी बन जाती ना। ध्यान रखना है वाला पार्ट, ठीक है। उसके अलावा जो काम की बात है वो करता हूं। अगर कोई भी अमाउंट आप अवॉइड कर सकते हो तो उसका प्रोविजन नहीं बनाते हो। एग्जाम्पल, ऐसा कोई खर्चा है जो आप फ्यूचर में अवॉइड कर सकते हो, एग्जाम्पल इंस्पेक्शन वाला खर्चा, ठीक है। इंस्पेक्शन का जो खर्चा है सपोज गवर्नमेंट बोलता है फाइव इयर्स के बाद इंकर करना है, but I can avoid this expense. कैसे सर? एयरक्राफ्ट को बेचकर, प्लेन पे करना इंस्पेक्शन, मैंने वो असेट ही बेच दिया पांच साल के पहले, तो करना पड़ेगा ही नहीं inspection. If that expense can be avoided तो आप उस पर कोई भी प्रोविजन वगैरह बुक नहीं करोगे। उसके अलावा अगर कोई नया लॉ आने वाला है लेकिन अब तक वो नहीं आया है, तो वो नए लॉ का प्रोविजन से तब बुक करना जब वो लॉ वर्चुअली सर्टेन है। अगर वो लॉ के सिर्फ बातें चल रही है कि आएगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, तू होती तो क्या होता, तू होती तो वैसा होता, भाई है क्या नहीं ना, तो कोई प्रोविजन की बात नहीं करने का, ध्यान रखना। आगे जब प्रोविजन रिकॉर्ड करोगे तो मेजरमेंट किस पे करेंगे, जो काम की बात है उस पे करते हैं। सबसे पहले बेस्ट एस्टिमेट बोलता है, प्रोविजन का आपको एस्टिमेट निकालना पड़ता है। अब एस्टिमेट कैसे निकालेंगे, तो अगर लार्ज पॉपुलेशन ऑफ आइटम्स है तो प्रोबेबिलिटी कंसिडर करना पड़ेगा हर एक आइटम का, लेकिन अगर सिंगल आइटम है तो we will consider the most likely outcome. इसका मतलब क्या होता है सर, सपोज आपको वारंटी क्लेम्स आ सकता है, तो आपने वन लाख प्रोडक्ट सेल किए और आने की प्रोबेबिलिटी टेन परसेंट, तो you will consider the probability also. But suppose आपको कोई रिवर कंटेमिनेट किया, उसको क्लीन करवाना है, तो या तो क्लीन करवाओगे तो ट्वेंटी थाउजेंड लगेगा या फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लगेगा, मतलब दो कॉन्ट्रैक्टर है, या तो ट्वेंटी वाले को पकड़ेंगे, ट्वेंटी फाइव वाले को पकड़ेंगे, तो we will consider the most likely outcome, ऐसा ध्यान रखना, ठीक है। उसको बोलते हैं बेस्ट एस्टिमेट। फिर आता है प्रेजेंट वैल्यू। क्या प्रोविजन को प्रेजेंट वैल्यू पर रख सकते हो क्या? The answer is yes. Example, अरे अपन करते तो है इंडेक्स टेन के, इंडेक्स सिक्सटीन के अंदर प्रोविजन फॉर डीकमीशनिंग, मतलब जहां जिस प्रोविजन में टाइम वैल्यू इज मटेरियल उसको आप प्रेजेंट वैल्यू पे ला सकते हो, ठीक है। उसके अलावा तीसरा पॉइंट, रिस्क एंड अनसर्टेनिटीज क्या कंसिडर करनी चाहिए? The answer is yes. अगर सपोज फॉर एग्जांपल, मैंने एग्जांपल देता हूं क्लास के अंदर, सपोज सैमसंग है, सैमसंग, सैमसंग का एक फोन ब्लास्ट हो गया, तो उसको पता है ना फोन ब्लास्ट होने के बाद वारंटी क्लेम ज्यादा आएंगे, तो क्या इस रिस्क को कंसिडर करना चाहिए क्या प्रोविजन बनाते समय? The answer is yes, आपका प्रोविजन का अमाउंट बढ़ना चाहिए, बराबर। आगे फ्यूचर इवेंट्स है ना, अगर फ्यूचर में ऐसे कोई इवेंट्स है जिसकी वजह से आपका प्रोविजन का अमाउंट गिर सकता है, तो क्या मैं उस फ्यूचर इवेंट को कंसिडर करूंगा क्या? तो वो बोलता है इसको आप कंसिडर तब करना जब एविडेंस अवेलेबल है। सपोज ऐसा लगता है कि टेक्नोलॉजी आएगी उससे आपका प्रोविजन गिर जाएगा, तो अगर टेक्नोलॉजी आ चुकी है तो प्रोविजन गिराना, अगर वो अब तक अंडर कंस्ट्रक्शन है, आ भी सकती है नहीं भी आ सकती है, कोई एविडेंस अवेलेबल नहीं है, तो आप कोई भी प्रोविजन को चेंज नहीं कर सकते। उसके अलावा असेट को बेचकर जो भी पैसा आने वाला है उसको आप कभी भी प्रोविजन में कंसिडर नहीं करोगे। इसका मतलब फॉर एग्जाम्पल सपोज आप कंपनी बंद करने वाले हो, क्लोजर कॉस्ट अगर टेन लैक्स और प्रॉपर्टी बेच के दो लाख रुपए आने वाला है, तो आप नेट प्रोविजन एट लाख का नहीं बुक करोगे, आप प्रोविजन दस लाख के बनाओगे, इसको आप कंसिडर नहीं करते प्रोविजन बनाते समय, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा यूज ऑफ प्रोविजन, प्रोविजन जिस पर्पस के लिए क्रिएट किया उसी पर्पस के लिए यूज करना, अगर प्रोविजन रिक्वायर्ड नहीं है तो रिवर्स कर देना, ठीक है। और प्रोविजन क्योंकि एस्टिमेट होता है तो एवरी ईयर के एंड पे रिव्यू करने का, और अगर प्रोविजन को आपने डिस्काउंट कर रखा है तो उसको अनवाइंडिंग भी आपको करना पड़ेगा। उसके अलावा फ्यूचर ऑपरेटिंग लॉसेस, अगर आपको लगता है कि आपके बिजनेस में आपको फ्यूचर में लॉस होने वाला है तो उसका आप प्रोविजन नहीं बनाओगे। सर क्यों नहीं बनाएंगे? क्योंकि this loss can be avoided by closing the business. तुम समझ रहे हो क्या?
फ्यूचर लॉसेस में एक तो पास्ट इवेंट नहीं होता है, प्लस ऑब्लिगेशन नहीं है because we can avoid the same by closing the business, तो इसका कोई प्रोविजन बनता नहीं है। उसके बाद में आता है कंटिंजेंट लायबिलिटी। क्या कंटिंजेंट लायबिलिटी का क्या करते हैं हम लोग? कंटिंजेंट लायबिलिटी का सर तीन डेफिनेशन है, बराबर? कौन से कौन से तीन डेफिनेशन है? वो बोलता है अगर पॉसिबल ऑब्लिगेशन है, बात खत्म, कंटिंजेंट लायबिलिटी। पहला definition possible obligation contingent liability. दूसरा डेफिनेशन, अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है arising out of past event but outflow is not probable, outflow probable नहीं है but amount can be estimated, outflow probable नहीं है ना तो कंटिंजेंट है। तीसरा, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है पास्ट इवेंट, आउटफ्लो भी प्रोबेबल है बट अमाउंट एस्टिमेट नहीं कर सकते, कंटिंजेंट। मतलब मैं बोल दूं जैसे जैसे आपके प्रोविजन के एक एक कंडीशन ब्रीच होते हैं वो कंटिंजेंट लायबिलिटी बन जाता है, बराबर। और अगर कंटिंजेंट लायबिलिटी है तो क्या करने का, उसको मैक्स टू मैक्स डिस्क्लोज करने का, इतना ध्यान रखना बस, ठीक है। जो काम की बात है उतनी कर रहा हूं। उसके बाद contingent asset, what is the meaning of contingent asset? अगर जैसे आप पे किसी ने केस किया तो it can be liability for you, but अगर आप किसी पे केस कर रहे हो और आपको पैसा मिलने वाला है तो it can be contingent asset, possible asset होता है ये, है ना, जिसका आउटकम ही पता नहीं है, it is dependent on uncertain future events, ठीक है। अब कंटिंजेंट असेट है तो क्या किया जाए? अगर कंटिंजेंट असेट वर्चुअली सर्टन है, मतलब पक्का पक्का मिलने ही वाला है, तब तो वो कंटिंजेंट रहा नहीं ना, तब तो वो असेट बन गया। तो कंटिंजेंट असेट अगर वर्चुअली सर्टन होता है तो it is not a contingent asset anymore, it has become an asset, तो उसको रिकॉर्ड कर लेने का। उसके अलावा अगर inflow is probable but not virtually certain, in short अगर परसेंटेज वाइज बताऊं तो अगर मोर देन 95% चांस है तो वो असेट हो गया। अगर 50 से लेकर 95% चांस है, मतलब सर्ट, वर्चुअली सर्टन नहीं है बट प्रोबेबल तो है, तो उसको आप डिस्क्लोज कर सकते हो। लेकिन अगर लेस देन 50% चांस है, इनफ्लो इज नॉट प्रोबेबल, तो उस केस में आप डिस्क्लोज या रिकॉर्ड कुछ भी नहीं कर सकते, बस इतना आप ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, फिर आता है रीएम्बर्समेंट। अगर किसी भी खर्चे के लिए आपको रीएम्बर्समेंट प्रॉमिस्ड है तो आप खर्चा कैसे बुक करते हो? एक्सपेंस टू प्रोविजन। तो अगर इस एक्सपेंस टू प्रोविजन के लिए आपको रीएम्बर्समेंट प्रॉमिस किया है तो आप रीएम्बर्समेंट का इनकम और असेट बुक कर सकते हो। कैसे बुक करोगे? तो आप एंट्री मारोगे reimbursement asset to reimbursement income, reimbursement asset to reimbursement income, you can book this, simple, clear है यहां तक। उसके अलावा रीएम्बर्समेंट से तब बुक करने का जब वो वर्चुअली सर्टन हो। अगर वर्चुअली सर्टन नहीं है तो डिस्क्लोज कर देना उसको, if not virtually certain disclose it, if it virtually certain you can record it, बराबर। उसके अलावा ध्यान रखना, जब आप प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सपेंस और इनकम दिखाओगे तो नेट ऑफ चलता है, प्रॉफिट एंड लॉस में नेट ऑफ चलता है, सॉरी प्रॉफिट एंड लॉस में चलता है, लेकिन बैलेंस शीट में नेट ऑफ नॉई चलबे, बैलेंस शीट में अलग अलग दिखाना पड़ता है, ध्यान रखना। देखो इन पीएनएल Can be netted off and presented. Reimbursement separate asset in balance sheet, ध्यान रखना। क्लियर? बस खत्म इतना, इतनी बात। आगे onerous contract. What is the meaning of onerous contract? Onerous का मतलब होता है जब आपके unavoidable cost are going to exceed the benefits. For example, अगर मुझे पता है कि मुझे बैच कंडक्ट करनी है, लेकिन बैच में मुझे रेंट लगेगा, बुक्स का खर्चा लगेगा, अब ये सारा खर्चा जितना मैं इनकम कमाने वाला हूं उससे ज्यादा है, तो उसको बोलते हैं ओनरस कॉन्ट्रैक्ट। तो ओनरस कॉन्ट्रैक्ट अगर होने वाला है तो उसका प्रोविजन आज ही बुक कर लेने का। अब प्रोविजन का अमाउंट क्या रहने वाला है? प्रोविजन का अमाउंट या तो आपका जो नेट लॉस है वो रहने वाला है, या फिर अगर कैंसिल करके पेनल्टी भर के निकल सकते हो तो अमाउंट ऑफ पेनल्टी, दोनों में से whichever is lower. For example, मेरे कॉस्ट लगेंगे वन हंड्रेड लैक्स, बेनिफिट होएगा सिर्फ नाइनटी लैक्स का, तो लॉस कितना है टेन लैक्स का, पेनल्टी इज फिफ्टीन लैक्स, तो मैं फुलफिल कर लेगा विच एवर इज लोअर, ऐसा तो विच एवर इज लोअर लेने का उस केस में। क्लियर है वाला पार्ट। फिर आता है रीस्ट्रक्चरिंग। रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब होता है, आपने कभी सुना रहेगा बचपन में इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, बराबर, उसको बोलते हैं रिस्ट्रक्चरिंग। मतलब आप बिजनेस करने का तरीका चेंज करते हो या फिर स्कोप ऑफ बिजनेस चेंज करते हो, उसको बोलते हैं रिस्ट्रक्चरिंग। तो रिस्ट्रक्चरिंग पे क्या आपको कोई प्रोविजन बुक करना चाहिए? The answer is yes, only when there is an obligation. और ऑब्लिगेशन कब आता है? जब आपने एक तो प्लान बना लिया है और उसके अलावा आपने इस प्लान को या तो इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया है या फिर उसको अनाउंस कर दिया है, बराबर। प्लान रेडी है एंड या तो इंप्लीमेंट करना शुरू या फिर अनाउंस कर दिया है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा? रिस्ट्रक्चरिंग का प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा। अब प्रोविजन का अमाउंट में क्या क्या आएगा वो दिया हुआ है। It will include only the necessary cost, है ना, that is expected to arise from restructuring. इसका मतलब जब रिस्ट्रक्चर करते हो तो दो चीज करते हो, एक तो पुराना वाला धंधा कुछ बंद करते हो और एक नया शुरू करते हो। तो जो भी पुराना बंद करते हो ना, उसका जो खर्चा है उसका प्रोविजन बनाओगे, लेकिन जब नया कुछ शुरू करोगे उसमें मार्केटिंग करोगे, नया सिस्टम खरीदोगे, नए एम्प्लॉयज को रिलोकेट करोगे, ये सब प्रोविजन में आपके नहीं आ सकता, बराबर, ध्यान रखना, डज नॉट इंक्लूड दिस। इसके ऊपर एक क्वेश्चन है वो कराऊंगा तो आपको समझ जाएगा, ध्यान रखना। क्लियर है वाला part? Yes, this was restructuring. इसी के साथ थर्टी सेवन के जितने भी रेलिवेंट कंसेप्ट्स हैं सारे के सारे हो गए, गो गोवा गॉन, खत्म कहानी। अब आओ क्वेश्चंस के ऊपर। अगेन इसके अंदर भी ज्यादा कुछ क्वेश्चंस वैसे है नहीं, अगर कंसेप्ट ढंग से पढ़े हुए हैं तो क्वेश्चंस आपसे छोटे छोटे ऐसे इजीली बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे दो चार एक क्वेश्चन है जो मेरे को लगता है एग्जाम में आ सकता है। थर्टी सेवन इज वन इंडिया जो बहुत रेयरली पूछता है ऐसा, बहुत रेयरली, लेकिन तुम्हारे टाइम में अगर आना होगा तो जो मैं एक दो क्वेश्चन बता रहा हूं ना उसमें से आएगा, ठीक है। तो देख लो मैं कौन से बता रहा हूं। हम्म, हाँ, सबसे पहले इलस्ट्रेशन नंबर एटीन, इलस्ट्रेशन नंबर एटीन सुन लो क्या बोलता है। वो बोलता है एक तो हम करने वाले हैं रिस्ट्रक्चरिंग, मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूं। We are going to discontinue the business, restructuring करने वाले हैं, ठीक है। आगे पब्लिक अनाउंसमेंट आपने कब कर दी? फेब में ही कर दी, मतलब ईयर एंड के पहले ही कर दी। अब कर दिया अनाउंसमेंट तो अपने को प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा। अब बोलता है इसकी वजह से, अच्छा एक और चीज बोलता है कि आ, अपने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है ये कब ऑथराइज होते हैं? फिफ्टींथ मई को ऑथराइज होते हैं, मतलब यहाँ थर्टी सेवन के साथ इंडेक्स टेन भी आने वाला है। Events after the reporting period adjusting है कि नॉन एडजस्टिंग है, ध्यान रखना। अब वो बोलता है ये जब धंधा बंद कर रहे हो तो 540 lakhs you will incur for termination of old employees, ये आपके प्रोविजन का पार्ट बनेगा। उसके अलावा बोलता है रीलोकेशन ऑफ एम्प्लॉइज, मैंने बताया था रीलोकेशन वगैरह पार्ट नहीं बनता है, तो ये आपके उसका पार्ट नहीं बनेगा। ये 540 का जो खर्चा है इसका भी एक्चुअल पेमेंट बताया हुआ है, actual termination payments totalling to 520 were made on fifteenth May. जिस दिन फाइनेंशियल अप्रूव हुआ, जिस दिन फाइनेंशियल अप्रूव हुआ उस दिन एक्चुअल में पेमेंट कितना किया आपने 520, तो ये तो इंड एएस 10 के हिसाब से एडजस्टिंग इवेंट हो गया आपका, तो आप 540 कंसिडर नहीं करोगे, आप 520 कंसिडर करोगे, पहली चीज। सेकंड, फिर बोलता है अपन एक प्रॉपर्टी लीज पे ली थी, अब धंधा बंद कर रहे हैं तो प्रॉपर्टी का लीज रेंट अपने को फ्री में भरना पड़ेगा, तो हमको लगा था 430 भरना पड़ेगा। फिफ्टींथ मई को, मतलब जिस दिन एफएस अप्रूव हो रहा है उसी लास्ट दिन पे आपने पेमेंट 410 का किया है, तो हम 410 कंसिडर करेंगे। मतलब यहाँ इंड एएस 37 का आप जब कंसेप्ट लिखोगे एग्जाम में तो 37 का आपको रिस्ट्रक्चरिंग का डेफिनेशन, प्रोविजन का डेफिनेशन लिखना पड़ेगा, साथ साथ में आपको इंड एएस 10 का जो events after the reporting period है उसका एडजस्टिंग का भी डेफिनेशन देना पड़ेगा, और फिर बताना पड़ेगा प्रोविजन पता है कितने का बनेगा, 520 प्लस 410, दैट इज मेरे ख्याल से 930 का प्रोविजन आपका बनने वाला है, if I am not wrong, if I can see 930 lakhs का प्रोविजन बनेगा। तुम समझ रहे हो? और तुमको ये मत बोलना कि तुम ये सब लिख, सर एग्जैक्टली लिख कर आए क्या, आईसीएआई की थियरी तुम तो ना एग्जैक्टली रिप्लिकेट कर सकते हो, लेकिन ओन वर्ड्स में तो प्रॉपर रेफरेंसिंग, ओन वर्ड्स में जो कीवर्ड्स है उसका तो लिख सकते हो ना आप यार। 10, 37, रिस्ट्रक्चरिंग, प्रोविजन, डेफिनेशन वगैरह थोड़ा बहुत लिखोगे काम बन जाएगा आपका, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये एक क्वेश्चन है जो आ सकता है एग्जाम के अंदर। उसके अलावा एक और क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन नंबर 1, सुनना क्या बोलता है इसमें। बोलता है QA delivered manufacture products to customer के। अब हुआ क्या, क्यूए कंपनी था बीच वाला, अब के ने क्यूए पे केस कर दिया, ठीक है, के ने क्या किया, क्यूए पे केस किया, और क्यूए ने अपने सप्लायर पे केस कर दिया। तो एक तरफ हम क्यूए के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, क्यूए, क्यूए पे केस किसने किया, के ने, तो क्यूए को इसका बनाना पड़ेगा प्रोविजन, वो अपना आगे देखेंगे प्रोविजन बनेगा क्या बनेगा। सेकेंडली क्यूए ने भी किसी पे केस किया तो उसको शायद कंटिंजेंट असेट हो सकता है ना इसके लिए, क्योंकि अगर QA will pay to K तो QA will also reimburse from F, है ना ऐसा, बट वो रीएम्बर्समेंट नहीं है क्योंकि वो वर्चुअली सर्टेन नहीं होता है, बराबर। तो एक तरफ QA will book a provision और एक तरफ QA will book a contingent asset, ये ध्यान रखना है आपको। ये मैंने क्वेश्चन का समरी बताया आपको। अब हुआ क्या, वो बोलता है प्रोविजन क्रिएट करना है। अब प्रोविजन कैसे क्रिएट करना है ये देख लो। बोलता है जिस दिन केस वगैरह हुआ उस दिन एस्टिमेट था कि 5 करोड़ का रहेगा, एस्टिमेट रिवाइज हुआ 31 मार्च को 5.2 क्रिएट करना पड़ेगा। फिर बोलता है फिफ्टींथ मई को मालूम पड़ा कि, अ, 5.25 होएगा, और अल्टीमेटली सेटल कब हुआ है, 1 जून को 5.3 में। अब आप बोलोगे ये एडजस्टिंग है कि नॉन एडजस्टिंग है, तो आपको देखना पड़ेगा फाइनेंशियल अप्रूव कब हुए। क्वेश्चन में बोला गया फाइनेंशियल अप्रूव हुए 26 अप्रैल को, 26 अप्रैल को अप्रूव हुए, तो फिफ्टींथ मई की भी इंफॉर्मेशन इररिलेवेंट हो गई, और फर्स्ट जून की भी इंफॉर्मेशन इररिलेवेंट हो गई, तो सिर्फ ईयर एंड तक की इंफॉर्मेशन कंसिडर करोगे। इसका मतलब प्रोविजन कितने पे क्रिएट करेंगे? प्रोविजन अपन 5.2 पे क्रिएट करेंगे। तुम समझ रहे हो इन्होंने कहां फंसाया अपने को? अपने को ऐसा लड्डू दिखाया, बोला देख इंड एएस 10, इंड एएस 10, फिर बोला इंड एएस 10 तो एप्लीकेबल ही नहीं है क्योंकि एफएस तो पहले अप्रूव हो गए। समझेगा तुम? तो ईयर एंड तक की जो रिवाइज्ड इंफॉर्मेशन है उसी को यूज कर सकते हो तुम। तो फर्स्ट वाला आंसर इज द की, बराबर। उसके अलावा वो तुमसे ये भी पूछता है कि क्या तुम कोई कंटिजेंट जो what will the accounting treatment of action of QA against supplier F, जो सप्लायर एफ पे तुमने केस किया है उसके जो पैसा मिलने वाला है उसका हम रीएम्बर्समेंट नहीं, क्योंकि वो सर्टन नहीं है, जीतोगे तो मिलेगा, तो उस पहले हम सिर्फ कंटिजेंट असेट दिखाएंगे। तो मैंने वो ज्ञान दिया हुआ है, दो, दो लाइन में दिया हुआ है कि shall not recognise a contingent asset, contingent asset से डिस्क्लोज करेंगे, है ना। Yes, it may be disclosed, that's it, खत्म। तो ये एक क्वेश्चन था, दो क्वेश्चन ये हो गए। उसके बाद हाँ ये आया ना क्वेश्चन शानदार, ओहो आरटीपी मई 22 का क्वेश्चन है ये। मतलब है ना 37 अगर टेस्ट करना हुआ तो एक तो जो दो क्वेश्चन बताया वो, या फिर जो ये वाला क्वेश्चन है ये, मतलब इतने सारे क्वेश्चन में आपको मैं फिल्टरिंग करके दे रहा हूं, उसमें मुझे ये वाला लगता है कि हाँ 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 एग्जाम में दिख सकता है तुमको। क्या बोलता है सुन लो, बोलता है तुम 6 महीने की वारंटी देते हो, ठीक है, तुम्हारा ग्रॉस मार्जिन 40% है, ठीक है, तुमने प्रोविजन क्रिएट किया 30,000 का, और प्रोविजन तुमने कैसे क्रिएट किया, 1% ऑफ ग्रॉस मार्जिन पे, ठीक है। अब तुमने ये वारंटी का प्रोविजन क्रिएट किया है, ठीक है। अब वो क्या बोलता है, it is expected that 1% of the equipment sold have been returned as faulty. 1% of sales faulty return होने वाले हैं within the warranty period. Ideally company ने पता है क्या किया है, कंपनी ने प्रोविजन बनाया है 1% ऑफ जीपी। अपने को जीपी पे 1% नहीं बनाना था, अपने को सेल्स पे 1% का प्रोविजन बनाने का था। तो आप सर इसको कैसे करेंगे, तो इसको है ना आपको रिवर्स कैलकुलेशन बहुत सारा मारना पड़ता है। सबसे पहली बात, आपका provision was 1% of GP, this 1% provision is 30,000, तो आपका जीपी कितना, तुम समझ रहे हो क्या? तो 30,000 डिवाइड बाय 1% करोगे तो आपका, सॉरी, आपका जीपी आएगा 30 लैक्स। अब आप इस जीपी से ढूंढोगे सेल्स, जीपी इज 40%, तो सेल्स कितना, तो 30 lakhs divide by 40% that is 75 lakhs. इससे आपको मिलेगा सेल्स, है ना, इससे क्या मिलेगा आपको, सेल्स मिलेगा, ठीक है। अब ये सेल्स 12 मंथ्स की है, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो वारंटी पीरियड सिर्फ और सिर्फ 6 महीने का होता है। इसका मतलब जो फर्स्ट 6 मंथ्स की सेल है उस पे तो वारंटी खत्म भी हो चुकी है, उसकी तो वारंटी खत्म भी हो चुकी है साल के एंड तक। क्यों? अरे पहले छह महीने की सेल्स पे जब छह महीने का वारंटी दिया आपने तो साल के अंदर तो वारंटी खत्म भी हो गई, तो आपको सिर्फ लास्ट सिक्स मंथ्स की सेल देखनी है, दैट इज 37.5 लैक्स। इसका वन परसेंट का वारंटी बनना चाहिए, दैट इज 37,500। इतना इतना प्रोविजन फॉर वारंटी बनना चाहिए। अब कितना बनाया कंपनी ने? कंपनी ने बना रखा है थर्टी थाउजेंड का, तो आप कितने का एक्सेस बनाओगे? आप सिर्फ सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रोविजन बनाओगे। ऐसा तुम समझ रहे हो? ये देखो इधर मैंने करके दिया हुआ है, देखो वारंटी थर्टी परसेंट है, one percent of gross margin, gross margin मिला, ग्रॉस मार्जिन से सेल्स मिला। अब सेल्स मानते इवनली अक्रू, पहले छह महीने के सेल्स पे वारंटी लैप्स हो चुकी है, इस पे कोई वारंटी नहीं बनना चाहिए। आखिरी छह महीने के सेल्स पे वारंटी है इतनी वन परसेंट की, थर्टी थाउजेंड ऑलरेडी क्रिएटेड है, तो आपको एक्स्ट्रा प्रोविजन इतने का क्रिएट करना पड़ेगा। ये आपका पहला केस है, ठीक है, फर्स्ट केस जहां वारंटी छह महीने की थी। अब यहाँ सेकंड केस भी बोला हुआ है, had the warranty been of two years instead of six months, तो क्या फर्क पड़ता? अगर वारंटी छह महीने दो साल की होती तो क्या होता? तो बस इतना फर्क पड़ता, फिर वारंटी आखिरी छह या पहले छह पे नहीं, पूरे सेवेंटी फाइव लैक्स का वन परसेंट बनती, दैट इज सेवेंटी फाइव थाउजेंड। उसमें से कितना बना चुके, थर्टी थाउजेंड का बना चुके हैं, तो कितने की बनानी पड़ती? फोर्टी फाइव की एक्स्ट्रा बनानी पड़ती। तुम समझ रहे हो? देखो इधर सेकंड केस में, केस टू, अगर वारंटी पीरियड दो साल होता तो सेल्स पूरे सेल्स पे वन परसेंट का बनता, सेवेंटी फाइव बनानी पड़ती, थर्टी बन चुके तो फोर्टी फाइव की एक्स्ट्रा बनानी पड़ती। शानदार क्वेश्चन है, क्योंकि शानदार क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा सा स्लो गया इस क्वेश्चन में, ध्यान रखना, ठीक है। चलो बढ़िया, उसके बाद आएगा अपना आखिरी क्वेश्चन। ये मैं एलडीआर तो नहीं बोलूंगा, लेकिन एक सिंगल स्टार बोलूंगा, है ना। सिंगल स्टार क्या बोलते हैं सुन लो, बोलते हैं एक ओनरस कॉन्ट्रैक्ट है, बराबर। तो पता है ओनरस कॉन्ट्रैक्ट में अपन प्रोविजन क्रिएट करते हैं। अब क्वेश्चन ने क्या किया है, वो बोलता है हमने प्रोविजन तो क्रिएट किया है, लेकिन प्रोविजन क्रिएट करते समय admin, finance, R and D, sales overhead, ये खर्चे कंसिडर नहीं किए प्रोविजन के अंदर, ये खर्चे हमने प्रोविजन में कंसिडर नहीं किए हैं। मैं बोलूं करने भी नहीं चाहिए, करने भी नहीं चाहिए आपको कंसिडर। कंपनी ने जिंदगी में पहली बार सही किया है, कंसिडर करने भी नहीं चाहिए आपको इसको। आगे फिर बोलते हैं मटेरियल कॉस्ट है, लेबर कॉस्ट है, मटेरियल ओवरहेड्स है, ये हमने कंसिडर किए हैं, ठीक है। तो ये कंसिडर करने के बाद आपका कॉस्ट कुछ इतना आता है जो भी है ये, ठीक है। Whether company's treatment of cost creation for provision towards onerous is in line with the provision for Ind AS. अब ये जिंदगी का पहला क्वेश्चन है जहां जो भी मैनेजमेंट ने किया है वो सही है। नॉर्मल अपने को आदत है गाली देने की कि जो क्या गलती किया रहेगा। एक ऐसा केस है जहां सही किया हुआ है, तो याद रखना थर्टी सेवन का अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ गया तो एक याद रखना मेरी बात कि आकाश सर ने कहा था एक ही ऐसा केस है जहां सही किया हुआ है, और वो ये है। तो देखो नीचे बोला भी है, HVCR has correctly measured the cost for creation of provision for onerous, है ना, और वो करेक्ट है कि period cost will not be considered. Period cost मतलब वही एडमिन, सेलिंग, ओवरहेड्स वगैरह, वो सब कंसिडर नहीं करना, वो सही बोल रहा है वो चीज, ध्यान रखना। तो इसी के साथ थर्टी सेवन, थर्टी सेवन की भी चुनरी, उसकी भी चुनरी, सर से सर से जो सर की रे धीरे धीरे, पागल हुआ रे मैं धीरे धीरे, तेरी चुनरिया सर से गई। कैसे गई, कैसे गई? सरक सरक सरक। वाह वाह वाह, पूरा माहौल बना के रखा है भाई साहब, मजा आ गया एकदम, फील आ गई। चलो तो अपना ट्वेल्व एट टेन थर्टी सेवन, चार को अपन ने खत्म कर दिया इसको। और एक और इंडेक्स कर ले गया, एक और इंडेक्स करते फिर आपको छोटा सा ब्रीदर ब्रेक देता हूं, ठीक है। चलो शानदार, आ जाओ। अब कौन सा करें, अब वन कर लेते हैं, वन वन कर लेते हैं, वन वन से आना होगा, छोटा क्वेश्चन आएगा, मैं बताऊंगा वन में उतना ही पढ़ के चले जाना, ठीक है। वैसे काफी लोग वन छोड़ के जाते हैं, लेकिन जितना बता रहा हूं उतना पढ़ के चले जाना। आ जाओ, फिर अपन इसके बाद कुछ और इंडेक्स करते, चिंता मत करो, आ जाओ। तो वन के अंदर सुनो, तीन चीजें पढ़ के जानी है। सबसे पहला डेफिनेशन ऑफ करंट असेट, है ना, क्या है डेफिनेशन, फटाफट से पढ़ लेते हैं। बोलता है if it is expected to be realised in normal operating cycle, current है। चारों में से कोई भी एक मीट करना है, ठीक है। Second, expected to be realised in twelve months, current होगा। या फिर हेल्ड फॉर ट्रेडिंग है तो भी करंट होगा, या फिर कैश और कैश इक्विवेलेंट है तो भी करंट होगा। अब इसके अंदर एक लाइन लिखी हुई है, unless it is restricted from being used for at least twelve months. अब कैश और कैश इक्विवेलेंट का एग्जांपल लेते हैं सेविंग्स अकाउंट। सपोज मेरा सेविंग्स अकाउंट है तो it is a current asset, लेकिन सपोज इस, इसको फ्रीज कर लिया है दो साल के लिए, तो अगर आपका सेविंग्स अकाउंट दो साल के लिए फ्रीज है, मतलब दो साल के लिए आप इसको यूज नहीं कर सकते, बस। तो अगर ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन है तो ये करंट नहीं, फिर नॉन करंट होगा। लेकिन अगर रिस्ट्रिक्शन नहीं है ऐसा कुछ भी तो करंट होगा, कहानी खत्म, बराबर। उसके बाद आता है, ये था करंट असेट, फिर आता है करंट लाइबिलिटी। चार condition, expected to be realised in normal operating cycle, दूसरा है due to be settled in twelve months. अब लाइबिलिटी में वर्ड ड्यू है, है ना, due to be settled in twelve months, मतलब यहां एक्सपेक्टेशन मत देखना कि हम एक्सपेक्ट कब करते पे करना, ये देखना ड्यू कब है, है ना। If it is due to be settled in twelve months from the end of reporting period, current है। हेल्ड फॉर ट्रेडिंग है तो करंट लाइबिलिटी है, या फिर it does not have an unconditional right to defer the settlement for at least twelve months. Sir इसका मतलब क्या है ये समझा दो, सिंपल है। सपोज मेरे, मैंने बैंक से लोन लिया और ये लोन नौ महीने के अंदर पे करना है। अब बैंक इतना अच्छा है, बोलते हैं कि आकाश कंदोई तुम बड़े प्यारे लड़के हो, तुम बड़े क्यूट लड़के हो आकाश कंदोई, तो तुम्हारे पास ये ऑप्शन है, तुम, तुम्हारे पास खुद के पास ऑप्शन है, तुम चाहो तो नौ महीने नहीं नौ साल के बाद पे करना। अब बताओ अगर ऐसा ऑप्शन मेरे पास है तो ये loan will be non current, but अगर ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं होता, ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं होता तो लोन क्या होता, करंट। बस वो क्वेश्चन यही कर रहा है, if you do not have an unconditional right to defer the settlement, अगर ऐसा राइट आपके पास नहीं था तो लोन करंट होगा। If it does not have an unconditional right, नहीं है तो करंट, और अगर होता तो नॉन करंट। सिंपल। क्यूट नहीं बोलने का वैसे, क्यूट नहीं बोलने का, ठीक है, हंसो मत तुम लोग।
क्यूट नहीं बोलने का। अब ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा तीसरा पॉइंट कौन सा इंपॉर्टेंट है, and that is the concept of breach, breach of long term loan arrangement, ठीक है। ये वाला पॉइंट इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। अब वो क्या बोलता है, ध्यान से सुनना। ब्रीच के अंदर वो बोलता है अगर आपने सपोज लोन लिया लंबा वाला, लंबा लोन लिया आपने, टेन इयर्स का लोन लिया, टेन करोड़ रुपीस का, है ना, तो लोन क्या रहेगा, नॉन करंट रहेगा। अगर आपने ईयर एंड के पहले, ईयर एंड के पहले सपोज फोर्टीन फेब को, चौदह फेब को आपने कंडीशन दी, loan was conditional, condition breach कर दी, ब्रीच करते लोन क्या बन जाता है, करंट बन जाता है, ये पता है आपको। अच्छा, ब्रीच करने पे आप जाते हो कटोरा लेकर, बोलते हो ग्रेस पीरियड दे देना। अगर ब्रीच करने के बाद ग्रेस दिया और ग्रेस लेस देन ट्वेल्व मंथ्स है, loan will stay at current only. अच्छा, ब्रीच होने के बाद ग्रेस दिया और ग्रेस पीरियड मोर देन और इक्वल टू ट्वेल्व मंथ्स है, या तो एग्जैक्टली ट्वेल्व मंथ्स है या मोर देन ट्वेल्व मंथ्स है, तो लोन वापस से बन जाएगा नॉन करंट। दूसरा चीज। तीसरा चीज, अगर ब्रीच होने के पहले ही, ब्रीच होने के पहले ही ग्रेस मांग लिया, ब्रीच होने दिया ही नहीं आपने, ब्रीच होने के पहले ही आपने ग्रेस मांग लिया, तो the loan will retain its original classification. मतलब अगर ग्रेस पीरियड मांगा है बिफोर ब्रीच, तो उस केस में लोन नॉन करंट ही रहेगा। उस केस में वो ब्रीच एक महीने का, सॉरी ग्रेस एक महीने का और दो महीने का फर्क नहीं पड़ता, it will stay at non current, ध्यान रखना। तो तीन केस की बात करी मैंने, ब्रीच हो गया, ब्रीच होने के बाद ग्रेस मांगा less than twelve months, loan will current, loan will be current. Breach होने के बाद ग्रेस मांगा, grace more than twelve months, तो loan will be non current. Breach होने के पहले ग्रेस मांगा, loan will stay at non current only, simple, ध्यान रखना, ठीक है। ये तीन पॉइंट अगर आपको समझते हैं तो इंड एएस वन का आपका काम हो जाता है। अब इंड एएस वन में वैसे क्वेश्चन मैं बता दो, कुछ कुछ करके जाना, ठीक है। um, सबसे पहला जो क्वेश्चन आपको करके जाना चाहिए वो ये वाला क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन नंबर थर्टीन। फटाफट से क्विकली एक बार डिस्कस कर लेता आपके साथ क्वेश्चंस भी मैं फटाफट से। देखो देखो क्या बोलता है, सुन लो। बोलता है लोन फैसिलिटी है बैंक के पास, लोन नौ महीने का है, ठीक है, और आप चाहो तो this is unconditionally roll into a new facility of five years. Unconditional defer हो गया लोन, नौ महीने के बदले हो गया पांच साल का, तो लोन हो गया नॉन करंट, पहला part. Second, will the answer be different if the new facility is agreed upon after the reporting date. अगर ये रोल ऑन अगले साल होता तो करंट ईयर में तो ये करंट ही रहता, फिर तो करंट रहता करंट ईयर में। तीसरा, will the answer to A be different if the existing facility is from one bank and the new facility is from another bank. मतलब ये नौ महीने का लोन सपोज येस बैंक के साथ है और ये पांच साल का हिस्सा, पांच साल का नया लोन तुमने लिया है एचडीएफसी से, तो ये जो लोन है येस बैंक वाला, ये तो करंट ही होता है ना भाई साहब। हाँ। चौथा, will the answer to A be different if the new facility is not yet tied up with the existing bank but entity has the potential to refinance. बोलते हैं ऐसा कोई राइट तुमको मिला नहीं है, तुमसे सोच रहे हो पोटेंशियल है कि मिल सकता है, अभी मिल सकता है तो उससे क्या होता है, मिला तो बात कर, नहीं मिला ना अब तक तो करंट ही रहेगा वो, सिंपल, ध्यान रखना। क्लियर। थर्टीन वाला क्वेश्चन काम का है। फिर आता है इलस्ट्रेशन नंबर फोर्टीन, ठीक है, सुन लो क्या बोलता है। बोलता है लोन लिया, प्रमोटर को इतना पैसा लाके देना था, नहीं लाके दिए, ब्रीच कर दिया। ट्वेंट अगले दिन ब्रीच होने के बाद ग्रेस मांगा टिल जून, मतलब दो या तीन महीने का ग्रेस मांगा, मई सॉरी अप्रैल मई जून, तीन महीने का ग्रेस मांगा। ब्रीच होने के बाद ग्रेस मांगा और लेस देन ट्वेल्व मंथ्स का है, बताओ लोन क्या रहेगा? परफेक्ट आंसर करंट रहेगा। Very good answer Vivek, Aditi, Drishti, Siddharth, Sanket, Neha, very good, ठीक है। अच्छा ब्रीच, अच्छा अब सेकंड पार्ट में पता है क्या बोलता है? बोलता है ब्रीच होने के पहले ही फेब में ही गुलाब का फूल लेकर चले गए और बोले ब्रीच होने देंगे ही नहीं। ब्रीच होने के पहले ग्रेस मांग लिया, तो ब्रीच होने के पहले ग्रेस कितना भी हो, ब्रीच होने के पहले मांगा ना तो नॉन करंट ही रहेगा, सिंपल, खत्म। आगे बढ़ जाते हैं आगे। उसके बाद अच्छा एक इलस्ट्रेशन ट्वेंटी है, ये भी शानदार क्वेश्चन है। इसका वो तीन कंसेप्ट से कोई लेना देना नहीं है, इसमें सिर्फ ये बताना है कि कौन सी चीजें प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगी और कौन सी चीजें ओसीआई में जाएगी, ठीक है। तो वो अपने को मालूम होना चाहिए। तो मैं एक बार फटाफट से आपसे डिस्कस कर लेता हूँ। Remeasurement of defined benefit plans, ये तब कर पाओगे जब सारे इंडेक्स आते हो, ठीक है। तो इंडेक्स नाइनटीन का जो actual gain loss on DBO and plan asset होता है उसका नेट को बोलते हैं रीमेजरमेंट गेन लॉस, वो आपका ओसीआई में जाता है। Current service cost profit and loss में जाता है। Change in reval surplus, PPE का जो रिवैल्यूएशन गेन वगैरह है वो ओसीआई में जाता है। उसके अलावा translating the monetary asset, monetary asset को जो गेन लॉस होता है वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है। लेकिन जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ट्रांसलेट करते हो तो वो ट्रांसलेशन गेन लॉस ओसीआई में जाता है। उसके अलावा gain loss in equity instruments designated at fair value through OCI, खुद ही बोलते हैं ओसीआई वाला, तो ओसीआई में जाता है। इनकम टैक्स एक्सपेंस और share based payment expense profit and loss में जाता है, ठीक है। चलो शानदार, बढ़िया। अच्छा मैंने आपके लिए एक और वैसे वीडियो बनाया हुआ है, मैं परसों अपलोड कर दूंगा। ओसीआई आर में क्या क्या आता है और ओसीआई एनआर में क्या क्या आता है, उसका समरी मैंने दिया हुआ उसके अंदर, ठीक है। कभी कभी कंफ्यूजन होता है कि आर में क्या आता है, एनआर में क्या आता है, है ना। और फिर मैंने उसके अंदर ये क्वेश्चन वापस से रिवाइज करवाया हुआ है, तो सात या आठ या दस मिनट का क्वेश्चन है, वो भी डाल दूंगा मैं दो दिन बाद, ताकि आपको काम आ जाएगा वो चीज, ठीक है। वो बाद में देखना, पहले पूरा पढ़ लो फिर डाल फिर डाल के देख लेना, पता है, डाल दूंगा मैं, चिंता मत करो। आगे बढ़ जाते हैं। फिर और कौन से काम के क्वेश्चन है? अम, एक ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, एलडीआर तो नहीं बोलूंगा लेकिन एक सिंगल स्टार बोलूंगा इसको, इसको एक बार जरूर देख लेना क्वेश्चन नंबर वन को, सिंपल है वाला पार्ट, इसमें सिर्फ डी वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। डी वाला पार्ट इंपॉर्टेंट क्यों बता दूं मैं आपको, सुनना। स्पेयर्स बोला है, स्पेयर्स अपन ने इंड एएस सिक्सटीन में पढ़ रखा है कि जब भी स्पेयर्स होता है ना अपने पास, तो अगर वो स्पेयर्स पीपी का डेफिनेशन मीट करता है तो वो नॉन करंट होगा, लेकिन स्पेयर्स इन्वेंट्री भी हो सकता है, तो अगर वो इन्वेंट्री है तो करंट होगा। तो आपके एग्जाम में दोगलाबंदी करके आंसर करके आना है, ध्यान रखना, ठीक है। वो ध्यान यहाँ दिया हुआ है वैसे। फिर आता है क्वेश्चन नंबर टू, काम का क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना क्या बोलता है वो। यहाँ भी वही है, बैंक से लोन लिया, ब्रीच कर दिया, मतलब वो था कुछ आ, पे, अच्छा पहले कंडीशन लोन था, पहले बार पार्ट में बोलता है देर इज नो ब्रीच, कोई ब्रीच नहीं हुआ पहले वाले पार्ट में, तो जब ब्रीच नहीं है तो लोन नॉन करंट ही रहेगा। दूसरा बोलता है ब्रीच किया, ब्रीच किया, ग्रेस पीरियड मांगा, अब ग्रेस पीरियड एग्जैक्टली 12 मंथ्स का मांगा, एग्जैक्ट 12 मंथ्स। तो जब ग्रेस पीरियड आप एग्जैक्ट 12 मंथ्स का मांगते हो तो loan will be non current only. मैंने बताया था जब एग्जैक्ट 12 मंथ्स हो और मोर देन 12 मंथ्स हो तो नॉन करंट ही होता है। अच्छा, तीसरे वाले पार्ट में बोलता है ब्रीच तो किया, ब्रीच तो किया लेकिन ग्रेस पीरियड नहीं मांगा, वेवर क्लॉज नहीं मांगा, ग्रेस पीरियड नहीं मांगा, तो उस केस में करंट हो जाएगा वो, सिंपल। तो ये वाला क्वेश्चन था। उसके बाद मेरे ख्याल से इस चैप्टर का आखिरी अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। इसमें ना क्या बोलता है, बहुत सारे अलग अलग तरह के डिपॉजिट्स वगैरह है, तो बोलता है बताओ करंट है कि नॉन करंट है। इसमें मोस्टली जो दिक्कत है वो सी वाले पार्ट में आती है, बिकॉज इसमें सी वाले में कुछ वियर्ड सा अजम्पशन लिया हुआ है, बट मैं जो आईसीएआई ने किया उसकी बात करता हूँ सीधा सीधा, ठीक है, ध्यान से सुनना। बोलता है अपने पास डिपॉजिट है 2 करोड़ का, has made a deposit, made मतलब it is an financial asset, ठीक है। अब वो बोलता है 70% जो डिपॉजिट है वो 14 मंथ्स में मिलेगा, है ना, अपना ऑपरेटिंग साइकिल 15 मंथ्स है, तो ये 14 मंथ्स में पैसा वापस मिलेगा तो ये करंट होगा। 30% 17 मंथ्स में मिलेगा तो ये नॉन करंट होगा। इन्होंने जो भी किया है बता देना सही क्या गलत क्या है, बट ये करेक्ट आंसर है, पहला चीज। सेकंड चीज बोलता है trade receivable are due after 14 months, है ना, expect to receive the amount within operating cycle, operating cycle में पैसा आ जाएगा, तो बताओ क्या रहेगा, ये करंट ही रहेगा ना, करंट रहेगा, बराबर क्या कंपनी ने। आगे ये सी वाला पार्ट, अब वो बोलता है रिसीव्ड अ डिपॉजिट, जब आप डिपॉजिट रिसीव कर रहे हो तो आपके लिए लाइबिलिटी है, ठीक है। मैं बता रहा हूं इसमें इन्होंने क्या किया है, आईसीएआई ने। वो बोलता है देखो भाई डिपॉजिट आपने रिसीव किया है, 3 crore is receive from X, 1 crore receive from Y, these are payable on completion of contract. However, if the contract is cancelled within the contract term of 18 months, the deposit becomes repayable immediately. The company is positive about the contract with X but not about the contract with Y. इस केस में आईसीएआई बोलता है कि तुम्हारा पॉजिटिवनेस नेगेटिवनेस गया भाड़ में। बोलता है कैंसिलेशन में पूरा रीपे करना पड़ेगा, तो आज से करंट बोलो, तो आईसीएआई बोलता है पूरा करंट, तो आपने को भी पूरा करंट करके याद करना है, इसको ध्यान रखना। आगे 14 पॉइंट, वो बोलता है हमने 1 करोड़ का एडवांस दिया है फॉर परचेज ऑफ मशीनरी। जब आप परचेज ऑफ मशीन के लिए एडवांस देते हो ना, तो it is a capital advance, तो it is always non current. उसके अलावा आपने एक मशीन बेची है, मशीन बेच दी, बेचने पे जब पैसा आने वाला है, अब वो कैपिटल इनकम नहीं है, वो नॉर्मल इनकम है, अब वो पैसा 10 महीने में आने वाला है, तो ये इनफ्लो जो आने वाला है वो आपके लिए करंट ही रहेगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये एक शानदार क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3 का, जो सॉरी इंड एएस 1 का क्वेश्चन नंबर 3 जो आपको करके जाना चाहिए, ठीक है। आ सकता है एक बार एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर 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 मेरे ख्याल से बस इंड एएस 1 को भी अपन ने कहां भेज दिया, गोवा भेज दिया, गो गोवा गॉन हो गया इंडेस वन भी। तो Ind AS one is also now done and dusted मेरे शेरा, मेरे शेर, खत्म हो गया इंडेस वन। तो ब्रेक के बाद भी अपन ने और कितने पांच इंडेस और कर लिए, twelve eight ten thirty seven one, तो और, और मजा आ गया अपने को जिंदगी का, ठीक है, यस गुड। तो मेरे ख्याल से now we should take a small break, ज्यादा बड़ा नहीं लेंगे, स्मॉल ब्रेक लेंगे और उसके बाद फिर अपन एक बड़ा इंडेस और उठा लेंगे। मेरा मन है कि जब बड़े की बात करूं मैं तो बड़े बड़े में जो आपको ज्यादा तकलीफ देता है उसको उठा लूं, तो आपकी तकलीफ का राज तो थर्टी थ्री है ना, तकलीफ का राज तो इंडेस थर्टी थ्री है, है ना, थर्टी थ्री कराऊंगा, चिंदी पिंदी करा के ना मजा है, बड़ा बड़ा कराओ ना सर तो थर्टी थ्री कराऊंगा और उसके बाद फिर फ्लो में अपन और इंडेक्स पकड़ लेंगे, ठीक है। तो कितने समय का ब्रेक लेते हैं, मेरे ख्याल से ten fifteen minutes is a good margin. तो we will resume sharp at three forty P M, तभी रिज्यूम कर लेना। अच्छा ब्रेक, ब्रेक के पहले लाइक किए बिना जा रहे हो तो लाइक दबा देना, सब्सक्राइब भी कर लेना, Telegram भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो अपन मिलेंगे थर्टी थ्री फोर्टी को, थर्टी थ्री इंडेस थर्टी थ्री से अपन करेंगे रिज्यूम, ठीक है। चलो तो see you after the break, bye bye everyone, take care.
चलो हीरो लोग शुरू हो जाए क्या? शुरू, चलो शुरू हो जाते भाई साहब। <coughs> चलो तो लेट मी स्टार्ट। अभी अपन एक नया प्यारा प्यारा इंडेक्स शुरू करेंगे and that is going to be Ind AS 33। रुको चलो मैं खोल लूँ, मैं 33 खोल लूँ क्या मैं? आ जाओ, इंड एएस 33। आप भी बुक्स ओपन करके रखो 33 वाली, ये लो 33 ये रहा, और क्वेश्चन भी खोल लेते हैं उसका, ये रहा 33।
फिर गरीबी दिखा रहा है, बात बात पे गरीबी दिखाता है यार, ये गलत कर रहा है ये मेरे साथ सर। चलो शुरू कर देगा, लेट्स स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट। चलो आओ। So we are starting in 3 2 1 and go. सबसे पहले इंड एएस 33 अर्निंग्स पर शेयर की बात करता हूं। ईपीएस के अंदर दो तरह के ईपीएस होते हैं, एक होता है बेसिक ईपीएस, एक होता है डायलूटेड ईपीएस, डायलूटेड ईपीएस, बराबर क्या। तो इस बात ध्यान रखना, ईपीएस के अंदर वर्ड बाय वर्ड कंसेप्ट पढ़ने का जरूरत नहीं है, ज्यादा फोकस क्वेश्चंस पे करना, लेकिन जो भी रेलिवेंट कंसेप्ट आपको बताता हुआ चलता हूं फटाफट से। सबसे पहले when you talk about basic EPS, basic का फॉर्मूला क्या होता है, ये डे की तरह PAT divide by number of shares मत बोलना, it is profit available for equity holders divide by weighted average number of equity shares, ऐसा बोलना। अब पहले बात करते हैं न्यूमरेटर की, न्यूमरेटर में क्या क्या आता है। तो if we start with EBIT, तो EBIT minus interest, interest EIR वाला माइनस करना। We learn in financial instrument था कि ईआईआर वाला इंटरेस्ट क्या होता है, तो वो वाला माइनस करना। फिर मिलेगा ईबीटी, ईबीटी में से आप टैक्स माइनस करना, मिलेगा पैट, पैट में से विल डिडक्ट प्रेफरेंस डिविडेंड, है ना। अब प्रेफरेंस डिविडेंड के अंदर दो तरह का होता है प्रेफरेंस डिविडेंड, एक होता है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस डिविडेंड, एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव। तो क्यूमुलेटिव का मतलब होता है अगर पिछले साल का डिविडेंड आपने पे नहीं किया तो नेक्स्ट ईयर पिछले साल और करंट ईयर दोनों का पे करोगे, इसलिए क्यूमुलेटिव वाले केस में आप अक्रूवल बेसिस पे डिविडेंड माइनस करोगे, और नॉन क्यूमुलेटिव वाले केस में आप कैश बेसिस पर, मतलब अगर करंट ईयर में पे किया तो ही माइनस करना, वरना माइनस मत करना। बट उतना रेलिवेंट नहीं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट है नहीं क्वेश्चन के अंदर। आगे फिर आता है settlement payment. Now what is the meaning of settlement payment? It means ऐसे पेमेंट जो आपने डे वन पे प्रॉमिस नहीं किए थे, ऐसा प्रीमियम डिस्काउंट जो डे वन पे प्रॉमिस नहीं किया था, बाद में अचानक आपने पे करने का सोच लिया, उसको बोलते सेटलमेंट पेमेंट। तो वो क्योंकि आपने डे वन पे प्रॉमिस नहीं किया था तो वो ईआर के अंदर तो नहीं आया, बट आपको वो यहां से माइनस करना पड़ेगा। अरे यस और नो फटाफट बता दे चलो, यस। उसके अलावा अगर ऐ-, ऐसी कोई भी इनकम एक्सपेंस है जो आपके प्रॉफिट लॉस का पार्ट बननी चाहिए बट आपने रिकॉर्ड नहीं करा है, तो भी माइनस कर देना, तो आपको मिलेगा profitable level of equity share holders divide by weighted average number of shares. Weighted average का मतलब होता है अगर आपने साल के बीच में कोई शेयर इशू किए तो उसको आपको वेट देना पड़ेगा, सिंपल कहानी खत्म, ठीक है। उसके बाद, अ, अपन आएंगे, ये अपना नॉर्मल फॉर्मूला था बेसिस का। उसके बाद आएंगे बोनस इशू के ऊपर। अब बोनस में क्या होता है सुनना। बोनस के अंदर कंपनी बोलता है, <coughs> बोनस के अंदर कंपनी बोलता है कि हम, अ, जितने भी होल्डर्स है उनको फ्री में शेयर्स देंगे, बराबर। तो इसलिए बोनस में एक अजम्पशन रहता है। बोनस का अजम्पशन क्या होता है कि जो बोनस फैक्टर है, है ना, जो बोनस फैक्टर है that was outstanding from Earliest reporting period. The bonus factor will be outstanding from earliest reporting period, है ना। अब इसका मतलब क्या है, तो मैंने नोटबुक में आपके लिए बढ़िया से एग्जांपल लिखा था, चलो आपको वो एग्जांपल दिखाता हूं फटाफट से, ठीक है। ये देखो बोनस शेयर्स, फॉर एग्जांपल एक बढ़िया वाला एग्जांपल लेता हूं, जैसे ये वाला है, फाइव लैक्स के ओपनिंग शेयर्स थे, ठीक है, न्यू इशू किया टू पॉइंट फाइव लैक्स का, बोनस कितने रेशियो में दिया, वन इस टू टू के रेशियो में अपन ने बोनस प्रॉमिस किया है। तो नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, बोनस कितना देने वाले हैं, टोटल सेवन पॉइंट फाइव लाख शेयर्स थे, उसमें आप बोनस दोगे three point seven five lakh shares, है ना। ओपनिंग शेयर्स पे आप इतना बोनस दोगे, न्यू इशू पे आप इतना बोनस दोगे। अब स्टैंडर्ड क्या बोलता है, बोनस के केस में अजम्पशन ये होता है कि bonus shares were outstanding from the earliest reporting period. ऐसा मत बोलना, आप पूरे three lakh seventy five day one से थे ये नहीं कह सकते। क्यों? थ्री लाख सेवेंटी फाइव किस पे दिए, ओपनिंग पे दिए और न्यू इशू पे दिए। देखो ओपनिंग के जो बोनस है वो डे वन से हो सकते हैं, लेकिन न्यू इशू पे जो बोनस है वो डे वन से नहीं हो सकते ना, वो मैक्स टू मैक्स इस दिन से हो सकते हैं। तो स्टैंडर्ड बोलता है आप ऐसे केस में निकालने का बोनस फैक्टर। अब बोनस फैक्टर कैसे निकलता है देख लो। बोनस फैक्टर सिंपलिस्टिक तरीके से अगर आप निकालना चाहो तो आप निकालोगे one plus the bonus ratio, उसको बोलते हैं बोनस फैक्टर, बराबर। तो जैसे one plus one by two, मेरा bonus ratio one plus one by two था ना, तो इधर टू यहां ले जाने का बोलेगा थ्री बाई टू, ऐसा थ्री बाई टू। अगर one plus one by three होता तो आप बोलते ये थ्री ले जाओ इधर तो होएगा फोर बाई थ्री, मतलब थ्री ऐड कर देना उधर, ऐसा। तो वैसा आप बोनस फैक्टर निकालोगे। तो मेरे को आया बोनस फैक्टर थ्री बाई टू, इसको ऐसे फ्रैक्शन में रखना, ठीक है, इसको डेसिमल मत लेकर आना, keep it as a fraction only. अब मानना कि bonus factor was outstanding from the earliest reporting period, जब से वो शेयर आया तब से बोनस फैक्टर भी था। इसका मतलब डे वन पे जो शेयर थे इसको आप ट्वेल्व बाई ट्वेल्व करोगे, उसके पहले आप थ्री बाई टू भी कर लेना बोनस फैक्टर की वजह से। जब से शेयर तब से उस पर बोनस फैक्टर। ये टू पॉइंट फाइव लाख शेयर्स आपने जुलाई में इशू किया था ना, तो जुलाई से ये शेयर्स थे, इस पे बोनस भी उसी दिन से था। बायबैक के समय कोई बोनस था ही नहीं, तो बायबैक तो नॉर्मल आपने कर दिया। तो जब से वो शेयर आया तब से वो बोनस, बोनस फैक्टर भी रहेगा, बस बोनस का ही अजम्पशन होता है। I hope this is clear to everyone. अरे यस और नो, परफेक्ट। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है राइट इशू। फिर कौन सा आता है? Right issue. राइट इशू का मतलब क्या होता है? राइट इशू का मतलब होता है कि जब भी, भी आप अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को शेयर्स सस्ते में देने का प्रॉमिस करते हो उसको बोलते हैं राइट इशू। सपोज आपका मार्केट में प्राइस चल रहा है ट्वेंटी रुपीज, आपने बोला एग्जिस्टिंग वालों को कि मैं तेरे को ट्वेंटी नहीं फिफ्टीन में दूंगा, ले ऐसा। तो आपने एग्जिस्टिंग वालों को सस्ते में देने का प्रॉमिस किया ना, उसको बोलते हैं राइट शेयर्स। तो राइट शेयर्स में आइडियली एक नहीं दो एलिमेंट होते हैं। एक तो वो एलिमेंट जिसके लिए आप पैसा रिसीव कर रहे हो, सेकंड क्योंकि आप एग्जिस्टिंग वालों को सस्ते में दे रहे हो तो there is some bonus element also. तो इसके अंदर टोटल तीन स्टेप फॉलो करना है आपको। कितने स्टेप? तीन step. Exam point of view से तीन स्टेप याद रखो, आपका क्वेश्चन बहुत बेहतरीन तरीके से सॉल्व होएगा। पहला, compute the ex right price. <coughs> अब ये गिवन नहीं होता है क्वेश्चन में, निकालना पड़ता है। कैसे निकालोगे?
जितने भी शेयर्स थे राइट के पहले multiply by the cum right price plus right shares into right price divide by total number of shares. जितने भी ये शेयर्स थे प्लस राइट शेयर्स थे डिवाइड उससे करो, जो भी आपको अमाउंट आएगा वो रहेगा आपका एक्स राइट प्राइस। जैसे इस मैंने क्वेश्चन लिया इलस्ट्रेशन नंबर 6, उसमें ये सारी फिगर्स थी। राइट के पहले 18 लाख शेयर्स थे, कम राइट प्राइस 60 दिया हुआ था, राइट में आपने 4.5 लाख शेयर्स दिए और right price was 30, divide by 18 plus 4.5 will be 22.5, बराबर। तो ये जो करोगे आपको मिलेगा एक्स राइट प्राइस। ये आपकी एक्स राइट प्राइस हो गई, ये आपकी कम राइट प्राइस हो गई, बराबर। स्टेप नंबर 1 होता है निकालो ex right price. Step number 2 होता है निकालो बोनस फैक्टर। अब बोनस फैक्टर कैसे निकालते हैं? It is nothing but cum right price divide by ex right price. बड़ा अमाउंट डिवाइड बाय छोटा अमाउंट, बड़ा नंबर 60 होता है, छोटा नंबर 54 होता है, तो आपको मिलेगा बोनस फैक्टर। इसको ऐसे फ्रैक्शन में रखो, बराबर क्या, 60 बाय 54। अब आपको स्प्लिट मारना है। मैंने क्या बताया, राइट में दो हिस्से होते हैं, एक वो एलिमेंट जिसके लिए आपको पैसा मिला है और एक फ्री वाला एलिमेंट, बोनस एलिमेंट। तो आप कैसे निकालोगे बोनस एलिमेंट, कैसे निकालोगे? सिंपल है, देखो मैं आपको ना इसी क्वेश्चन का रेफरेंस लेके बता रहा हूं, ठीक है। तो आपने राइट में कितने शेयर्स दिए, 4.5 शेयर्स दिए, ठीक है, 4.5 लाख शेयर्स दिए। तो अभी आप क्या करो, 18 लाख जो ओपनिंग शेयर्स थे, ओपनिंग शेयर्स थे ना 18 लाख, 18 लाख पे आप बोनस फैक्टर लगाओ 60 बाय 54 का, तो आपको आएगा 20 लाख। इसमें से जो ओपनिंग था माइनस कर दो, 18 लाख माइनस कर दो, तो जो 2 लाख मिला ना, ये आपके बोनस शेयर्स है। क्या है आपका ये बोनस शेयर? सर बोनस कैसे है ये? क्योंकि आपने इसको बोनस फैक्टर से मल्टीप्लाई किया ना, तो ये बोनस शेयर्स मिल गया। तो out of 4.5 lakh 2 lakh are bonus shares. इसको आप मानोगे outstanding from the earliest reporting period. और जो बैलेंस शेयर्स है 2.5 लाख, इसको आप मानोगे इशूड फॉर कंसिडरेशन। तो इस पे जिस दिन राइट इशू किया उतने महीने का वेट्स लगाओगे, ऐसा करना है, बराबर। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे निकालना हुआ बेसिक ईपीएस, तो देखो कैसे निकालोगे। जो भी प्रॉफिट है वो ऊपर लिखोगे, डिवाइड बाय जब से शेयर्स तब से उसका bonus factor 12 by 12 plus 2.5 lakhs जो हमने बोला ना कैश के लिए इशू किया था, इस पे आप वेट्स लगाओगे। तो ये जब भी, भी आपने दिया सपोज जुलाई में दिया रहेगा तो 9 बाय 12 का वेट लगाओगे, ऐसा ध्यान रखना। ये तो मैं आपको सिर्फ कंसेप्ट समझा रहा हूं, जब क्वेश्चन कराऊंगा तो वो क्लैरिटी आपको आ जाएगी, चिंता मत करना। इसका मतलब वापस से राइट में कितने स्टेप्स, 3 स्टेप। पहला कंप्यूट करो एक्स राइट प्राइस। कैसे कंप्यूट करेंगे, मैं बोलूं क्वेश्चन में जितनी इंफॉर्मेशन सब यूज कर लो। बिफोर राइट के पहले कितने शेयर्स थे into cum right price plus right shares into right price divide by total number of shares, बराबर इससे मिला ex right price. Step number 2 compute bonus factor, cum right divide by ex right, ऐसे ही रखो उसको। फिर ओपनिंग शेयर्स पे ये फैक्टर लगाओ, आपको मिलेगा बोनस शेयर्स। तो ओपनिंग शेयर्स पे मैंने ये फैक्टर लगाया, 20 मिला, ओपनिंग माइनस करो, मिलेगा बोनस शेयर्स। टोटल में से बोनस इतना तो कैश के लिए जितना उतना जो बैलेंस बचा वो, ये जो 2 लाख है outstanding from the earliest reporting period 2.5 lakhs के ऊपर आप लगाओगे, जितने महीने में इशू किया उतने महीने का वेट्स। कहानी हो गई खत्म। ये आपके लिए था कौन सा वाला क्वेश्चन, ये आपके लिए था राइट शेयर्स वाला क्वेश्चन, ध्यान रखना। उसके बाद राइट वाला, राइट वाला केस अपना हो गया। उसके बाद आप आओगे अगला केस पे, that is डायलूटेड ईपीएस। कौन सा? डायलूटेड ईपीएस। अब डायलूटेड के अंदर क्या होता है सुनो, ये बेसिक का हो गया, बेसिक में नॉर्मल है, बेसिक ईपीएस, बोनस और राइट शेयर, ये तीन केस आते हैं। फिर आता है डायलूटेड ईपीएस। डायलूटेड में क्या होता है? डायलूटेड का मतलब होता है पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स का इफेक्ट कंसिडर करना। इसका मतलब अपना नॉर्मल बेसिक ईपीएस क्या होता है? Earnings available for equity holders divide by weighted number of equity shares. अब डायलूटेड में क्या करते हैं अपन, कुछ होते पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स। पोटेंशियल का मतलब होता है वो आज इक्विटी नहीं है लेकिन फ्यूचर में इक्विटी बनने की क्षमता रखते हैं। Convertible debentures, convertible bonds, convertible preference shares, ESOPs, share warrants, ये सब आज इक्विटी नहीं है लेकिन फ्यूचर में दे कैन बिकम इक्विटी। तो फ्यूचर में क्योंकि ये इक्विटी बन सकते हैं, तो अगर ये आज ही से इक्विटी होते तो इंपैक्ट क्या होता? तो अगर सपोज कन्वर्टेबल डिबेंचर है, अगर ये आज ही इक्विटी होता तो इसको अपने को इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता, तो अपना प्रॉफिट बढ़ जाता। अच्छा, अगर ये आज ही इक्विटी होता तो शेयर्स भी बढ़ जाते, बराबर। तो ये अगर आज से इक्विटी होता तो न्यूमरेटर पर जो इंपैक्ट है वो कंसिडर करो, डिनोमिनेटर पर जो इंपैक्ट है वो कंसिडर करो, और फिर आप निकालोगे डायलूटेड ईपीएस। ऐसा होता है। तो मैंने एग्जांपल लिया हुआ इधर एक कि सपोज एट, एट परसेंट कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है, है ना, फाइव थाउजेंड डिबेंचर्स है, फाइव थाउजेंड डिबेंचर्स है, थर्टी परसेंट टैक्स रेट है। <coughs> तो कैसे डायलूटेड कैसे निकालोगे आप? पहले आपको बेसिक पूछा, बेसिक आया आपका दस रुपया। अब डायलूटेड कैसे निकालोगे? टेन लैक्स प्लस अगर ये डिबेंचर आज ही इक्विटी होता तो इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता, तो आपका इंटरेस्ट कितना बचता? फाइव थाउजेंड डिबेंचर है, सौ रुपए का डिबेंचर है, इंटू एट परसेंट, फोर्टी थाउजेंड आता। लेकिन इंटरेस्ट अगर नहीं भरना पड़ता तो उस पर टैक्स का बेनिफिट भी नहीं मिलता, तो आप नेट ऑफ टैक्स लोगे seventy percent, that is twenty eight thousand. तो आप न्यूमरेटर में ट्वेंटी एट ऐड करोगे, डिवाइड बाय, अगर ये आज ही इक्विटी होता तो five thousand debentures would have been fifty thousand equity shares, है ना। तो वो न्यूमरेटर में आप ऐड, डिनोमिनेटर में आप ऐड कर दोगे, तो ये आप न्यूमरेटर में ऐड करोगे, डिनोमिनेटर में ऐड करोगे, आपका आएगा सिक्स पॉइंट एट फाइव। अगर ये बेसिक से कम है तभी इसको डायलूटेड बोलेंगे, तो इसको रिपोर्ट करने का। अगर ये बेसिक से ज्यादा होता, if it are more than basic, तो it would have become anti dilutive, इसको आप फिर उस केस में रिपोर्ट नहीं करते। तो मेरा बेसिक टेन था, ये उससे कम है ना, तो ये डायलूटेड है, तो इसको अपन रिपोर्ट करेंगे, सिंपल। क्लियर है वाला पार्ट, खत्म कहानी। अच्छा एक और चीज, सपोज कोई कोई पोटेंशियल इक्विटी शेयर आपने करंट ईयर के साल के बीच में इशू किया है, तो उस केस में जब सेविंग्स इन इंटरेस्ट निकालोगे, तो सपोज आपने जुलाई में इशू किया, तो सेविंग्स इन इंटरेस्ट सिर्फ नौ महीने का लेना। उसके अलावा जब नीचे नंबर ऑफ शेयर्स लोगे तो भी वेटेड करके लेना, नौ महीने का लेना सिर्फ, ध्यान रखना ये, ठीक है। चलो, तो ये डायलूटेड ईपीएस की मैंने बात कर ली। अब डायलूटेड ईपीएस में एक और क्वेश्चन ऐसा है जिधर there can be multiple potential equity shares, मतलब एक ही एक ही कंपनी के अंदर मल्टीपल अलग अलग नेचर के पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स है, जैसे वारंट्स भी है, जैसे प्रेफरेंस शेयर्स भी है, जैसे डिबेंचर्स भी है, ऐसे तीन अलग टाइप के पोटेंशियल इक्विटी शेयर है। तो ऐसे केस में आप डायरेक्टली डायलूटेड ईपीएस निकाल नहीं सकते हैं, उस केस में कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं आपको। अब वो स्टेप्स कैसे रहेंगे ध्यान से सुनना। <coughs> तो बोलता है एक लिमिट, देखो एक क्वेश्चन कर लो, आपको बहुत अच्छा समझ जाएगा। पैट दिया हुआ है, टैक्स रेट दिया हुआ है, डीडीटी वैसे तो अबॉलिश हो चुका है रियल लाइफ में, बट दिया हुआ है।
Equity shares 50,000, new issue 30,000 है। AK Limited has issued 40,000 share warrants which shall be allotted shares in 2013. 40,000 share warrants है। अब वारंट्स के केस में एक और बात ध्यान रखो, वारंट्स के केस में आप सिर्फ फ्री वाला कंपोनेंट ही कंसिडर करते हो। फॉर एग्जांपल आपका मार्केट प्राइस इज 20, ये वारंट्स में आपको शेयर्स फ्री में नहीं देने, 15 रुपए में दोगे, तो फ्री कंपोनेंट कितना हो गया? 40,000 इंटू 5 रुपया divide by 20, the free component is 5 rupees. तो इसका आप इक्विवेलेंट निकालोगे, कितना आएगा? 10,000 वारंट्स, 10,000 शेयर्स। तो आप डिनोमिनेटर में सिर्फ इतना ही कंसिडर करोगे, न्यूमरेटर में इसका कुछ भी नहीं आता है, ध्यान रखना। सिमिलरली प्रेफरेंस शेयर्स के लिए बोलते हैं 9% कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स है, इतने में कन्वर्ट होंगे और डिबेंचर आपको दिया हुआ है। Calculate basic and diluted EPS. तो बेसिक सिंपल है, अपने को पैट दिया हुआ था, उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड और डीडीटी माइनस किया तो आपको बेसिक आ गया। अब डायलूटेड आप डायरेक्टली मत निकालना, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको 3 स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। जब जब क्वेश्चन में मल्टीपल पोटेंशियल इक्विटी शेयर है, आपको 3 स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहला, you will find the incremental EPS. कैसे निकालोगे? हर एक पोटेंशियल इक्विटी शेयर को आप इंडिविजुअल इवैल्यूएट करना। कैसे? वारंट्स के इक्विटी बनने से न्यूमरेटर पे क्या इंपैक्ट है और डिनोमिनेटर पे क्या इंपैक्ट है। कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स के इक्विटी बनने से न्यूमरेटर में कितना सेविंग है, डिनोमिनेटर पे क्या इंपैक्ट है। डिबेंचर्स के, डिबेंचर्स के इक्विटी बनने में न्यूमरेटर में कितना सेविंग है, डिबेंचर्स में कितना इंपैक्ट है। ऐसा आप इंडिविजुअली इवैल्यूएट करोगे, ठीक है। तो आपने इंडिविजुअली इवैल्यूएट कर लिया, फिर ये स्टेप नंबर 1 हो गया, उसको बोलते हैं इंक्रीमेंटल ईपीएस। सेकंड, रैंकिंग करोगे। रैंकिंग कैसे करोगे? Most dilutive to least dilutive, छोटे से बड़ा, ध्यान रखना, ठीक है। तो छोटा है तो उसका रैंकिंग नंबर 1 आएगा, ठीक है। फिर कंक्लूजन, अब ये कैसे करेंगे? एक एक एलिमेंट को इंडिविजुअली इवैल्यूएट करना। पहले बेसिक का न्यूमरेटर डिनोमिनेटर लिखो, बेसिक इतना आ गया। फिर इसमें जो रैंकिंग नंबर 1 था उसको ऐड करो, तो वारंट्स पहला था तो वारंट्स को ऐड किया, <coughs> टोटल मारो, ईपीएस मिलेगा। अब बताओ ये डायलूटिव है कि एंटी है, तो पिछले वाले से कंपेयर करना, तो मैं बोला पिछले वाले से कम ही है तो डायलूटिव है। फिर अगला रैंकिंग में क्या था? प्रेफरेंस, तो उसको ऐड कर, ठीक है, तो उसको ऐड किया, ठीक है, टोटल निकालो, फिर निकालो ईपीएस। अब इसको बेसिक से नहीं, इसको इसके पिछले वाले से कंपेयर करो, कम है ना, डायलूटिव है। फिर रैंकिंग में अगला कौन सा था? कन्वर्टेबल डिबेंचर, इसको ऐड करो, बराबर। अब इसको कंपेयर कर पिछले वाले से, अब ये पिछले वाले कंपेरिजन में ज्यादा आ गया, ज्यादा, तो ये एंटी है, मतलब आपका डिबेंचर इज एंटी डायलूटिव। तो आप जब डायलूटेड ईपीएस निकालोगे तो आप सिर्फ वारंट्स और प्रेफरेंस कंसिडर करोगे, इसको कंसिडर नहीं करोगे, बिकॉज ये वाला पोटेंशियल इक्विटी एंटी डायलूटिव है, तुम समझ रहे हो। तो मैंने बेसिक लिया, उसमें वारंट्स और प्रेफरेंस शेयर का इफेक्ट कंसिडर किया, तो आपका डायलूटेड ईपीएस आया 10.81 का, तुम समझ रहे हो। तो इसलिए अपने को इंडिविजुअल इवैल्यूएट करना है, अलग अलग इवैल्यूएट करना है, बराबर। क्या साथ में नहीं कर सकते, कंबाइन करके नहीं कर सकते कभी से भी। तो 3 स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहले वापस से पहला स्टेप क्या था? कैलकुलेट इंक्रीमेंटल ईपीएस, दूसरा रैंकिंग दो, मोस्ट डायलूटिव से लीस्ट डायलूटिव, और तीसरा कंक्लूजन, एक एक करके ऐड करके कंसिडर करो और पिछले वाले से कंपेयर करो, ठीक है, ध्यान रखना। अच्छा, काफी लोग बोले सर इसका भी बोर्ड नोट शेयर कर देना, तो मैं लिख लेता हूँ, चलो इसका भी बोर्ड नोट चाहिए आपको तो मैं अपने Telegram पे डाल दूंगा इसका भी बोर्ड नोट्स, ठीक है, खुश।
इंडिया 33 मैं लिख के रख रहा हूं, मैं सब शेयर कर दूंगा, चिंता मत करो, ठीक है। जो मैं कर सकता हूं वो मैं कर दूंगा। जैसे आप बोलोगे किताब कर दो सर पूरी, तो किताब कॉपीराइट है वो नहीं कर सकता, जितना मैं कर सकता हूं उतना मैं करूंगा, चिंता मत करो, ठीक है। चलो आगे, ये हो गया डायलूटेड ईपीएस। तुमको समझता है क्या? तो ये तुमको अगर बेसिक बेसिक चीज समझ गई ना, एक बोनस का क्वेश्चन, एक नॉर्मल बेसिक ईपीएस वाला क्वेश्चन, एक राइट साइड का क्वेश्चन और एक डायलूटेड वाला क्वेश्चन, ये समझ गया तो काम बन जाएगा। ये बेसिक कंसेप्ट ध्यान रखो, बाकी सारे कंसेप्ट अपन क्वेश्चन में कवर कर लेंगे। तो कंसेप्चुअली इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कंसेप्ट कंसेप्ट में इतना करके जाओ, कहानी खत्म हो जाती है इसकी। अब अपन क्वेश्चंस पे आते हैं। अब क्वेश्चंस अपन सारे बहुत सारे करेंगे इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। तो सबसे पहले जो काम का क्वेश्चन है वो आपके लिए आएगा, आम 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 आम, देखना तो मुझे जरा, नहीं नहीं नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं। अम, एक क्वेश्चन नंबर 8 है, इसको मैं सिंगल स्टार दूंगा, इसे रेफर कर लेना एक बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सॉरी 7 है, सेवन, सेवन, ये बोनस वाला एक क्वेश्चन है कुछ तो, मतलब बोनस का क्वेश्चन नहीं है एक्चुअली, बोनस देने वाला है मैनेजमेंट को, वैसा उस वाला क्वेश्चन है, तो एक स्टार मार्क कर देना इसको, ठीक है। सीधा आओगे क्वेश्चन नंबर 9 पे, इलस्ट्रेशन नंबर 9 पे, शानदार क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा तुमको क्वेश्चन करने में, ठीक है। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। एट थर्टी फर्स्ट, एट थर्टी जून, यहाँ ईयर एंड ही थर्टी जून है, ठीक है, वो भी एक नया पार्ट है इसमें। वन लाख फिफ्टी ऑर्डिनरी शेयर्स थे 1 रुपीज के ईच, ठीक है। और बोलते हैं कन्वर्टेबल लोन स्टॉक था, कन्वर्टेबल लोन स्टॉक था ट्वेल्व लाख फिफ्टी का, ठीक है। Each rupees hundred may be converted at any time during this years. अब कन्वर्जन का रेशियो दिया हुआ है, यहाँ कन्वर्ट करोगे तो 135 के रेशियो में कन्वर्ट करोगे, इसको कन्वर्ट करोगे तो 130 के रेशियो में करोगे, इसको करोगे तो ऐसा करोगे, इसको करोगे तो ऐसा करोगे, ठीक है। अब ऐसे केस में हम कौन सा वाला कन्वर्जन रेशियो लेंगे, जो भी हाईएस्ट नंबर ऑफ शेयर्स में रिजल्ट करता है ना वो लेने का, क्योंकि अपने को चाहिए मोस्ट डाइल्यूटिव, ठीक है। तो इसमें ये वाला कंसिडर करना है आपको, ध्यान रखना, ठीक है। तो यू विल कंसिडर दिस वाला कन्वर्जन रेशियो, 135 वाला कन्वर्जन रेशियो। तो फिर आप कैसे लोगे, बोलता है हर 100 रुपए का, हर 100 रुपया इतने में कन्वर्ट होएगा, तो twelve lakh fifty into one thirty five divide by hundred, उतना आप कंसिडर करना, ठीक है। 135 कन्वर्जन रेशियो आप कंसिडर करोगे। आगे फिर बोलता है लोन स्टॉक्स, अच्छा ये इशू कब किया था आपने, ये आपने फर्स्ट अक्टूबर में इशू किया था, ईयर एंडिंग जून है, अक्टूबर में इशू किया। तो जब आप करंट ईयर में सेविंग्स वगैरह निकालोगे, सेविंग्स इन इंटरेस्ट, तो आप पूरे 12 महीने के मत निकालना, जून जुलाई अगस्त सितंबर, मेरे ख्याल से नहीं, सॉरी जुलाई अगस्त सितंबर, 3 महीने का मत निकालना, मतलब savings in interest first year में नाइन बाई ट्वेल्व का रहेगा, और जो नीचे weighted average number of shares आएंगे उसमें भी इंटू नाइन बाई ट्वेल्व करना मत भूलना फर्स्ट ईयर में, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। उसके बाद और क्या बोला हुआ है, <coughs> फिर यह भी बोला हुआ है कि there is some losses also, कोई डेरिवेटिव लॉसेज है हर साल में, 2 साल का आपको दिया हुआ है मेरे हिसाब से, अपने को 2 इयर्स का पूछा है, तो फर्स्ट ईयर में नाइन बाई ट्वेल्व का आएगा, सेकंड ईयर में नाइन बाई ट्वेल्व वगैरह नहीं आएगा, सेकंड ईयर में ट्वेल्व बाई ट्वेल्व भी आएगा। अब 2 साल में कुछ लॉस हुआ है, और एक खास बात यह है कि इस लॉस पे कोई भी टैक्स कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है। इसका मतलब ये जो लॉस है आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से माइनस करना है ना, समझ रहे हो तुम, क्योंकि इस पे आपको कोई टैक्स बेनिफिट नहीं है, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से ये लॉस माइनस करना, ध्यान रखना। आगे फिर बोलता है, अ, profit before interest and fair value movements आपको दिया हुआ है, ठीक है, तो आप निकाल लेंगे, रेट 33% दिया हुआ है। तो अभी कैसे करना है ध्यान से सुनना, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। हम्म, हम्म, हम्म। यहाँ मेरे पास सोल्यूशन है, सोल्यूशन दिखाऊंगा, बेटर समझेगा आपको, मेरे ख्याल से यही वाला है। हाँ ये देखो इलस्ट्रेशन नंबर 9, 2 साल का पूछा है, ठीक है। तो अभी ना इसका एक फॉर्मेट होता है, कैसे करने का, न्यूमरेटर में बहुत सारे एडजस्टमेंट है ना, तो बेसिक लिखो, न्यूमरेटर फिर डिनोमिनेटर, फिर डायल्यूटेड लिखो, तो इसमें न्यूमरेटर फिर डिनोमिनेटर, फिर ए डिवाइड बाय बी करोगे तो आंसर आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल बेसिक है, न्यूमरेटर में क्या क्या आएगा, आपको दिया हुआ profit before interest tax and fair value movements. पहले आप इंटरेस्ट माइनस करो, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में वो इशू अपन अक्टूबर में किया था, तो फर्स्ट ईयर में सिर्फ 9 महीने का इंटरेस्ट माइनस करोगे, सेकंड ईयर में पूरा 12 महीने का आएगा, ध्यान रखना। फिर पहले टैक्स माइनस करोगे 33%, उसके बाद पैट में से आप फेयर वैल्यू लॉस माइनस करोगे, ठीक है, आपको मिलेगा क्या, अ, ये आपको न्यूमरेटर मिलेगा, प्रॉफ ये numerator earnings available for equity share holders. फिर आपको जो डिनोमिनेटर वो दिया हुआ है 15 लाख 15 लाख, बेसिक ईपीएस आपको मिल गया। डायलूटेड कैसे निकालोगे, डायलूटेड के अंदर start with the earnings available for equity holders, है ना, ये किया, add the effect of potential equity share. अगर वो कन्वर्टेबल ऑन इक्विटी होता तो इंटरेस्ट बचता आपका। अब इंटरेस्ट कितना बचता, यहां पहले वाले साल में सिर्फ 9 महीने का बचता, तो 9 महीने का इंटरेस्ट वो 75,000, बट नेट ऑफ टैक्स बचता तो 75 इंटू 67%। सेकंड वाले ईयर में भी, सेकंड वाले ईयर में पूरा 12 महीने का बचता, बराबर, लेकिन नेट ऑफ टैक्स तो 1 लाख इंटू 67%, तो ये आ जाता। उसके बाद fair value loss net of tax मत लेना, बिकॉज इस लॉस पे आपको कोई टैक्स बेनिफिट मिला ही नहीं था, तो वो एड बैक कर देना, बिकॉज अगर ये पोटेंशियल इक्विटी शेयर इक्विटी होता तो ये लॉस भी नहीं होता आपको, ठीक है। तो ये आपका आ गया न्यूमरेटर फॉर, uh, डायलूटेड ईपीएस। अब चाहिए डिनोमिनेटर फॉर डायलूटेड ईपीएस, कैसे, variance plus effect of potential equity share. Variance तो लोगे फर्स्ट ईयर में, जब पोटेंशियल इक्विटी शेयर लोगे तो 135 के कन्वर्जन रेशियो मिला 9/12, बाय 9/12 बिकॉज वो उतने ही मंथ्स फर्स्ट ईयर में आउटस्टैंडिंग था, सेकंड ईयर में पूरे 12/12 के लिए लोगे आप। तो ये आपको ए मिला था न्यूमरेटर, बी मिलेगा denominator, A divide by B आप करोगे तो डायलूटेड ईपीएस आपको मिल जाएगा। ये फॉर्मेट से सॉल्व करना आपको एकदम आसानी से स्मूथली जाएगा। वापस से फॉर्मेट क्या था, पहले बेसिक ईपीएस लिखो, बेसिक में दो चाहिए, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, तो पहले निकालो न्यूमरेटर उसको बोल दो ए, फिर निकालो डिनोमिनेटर उसको बोल दो B, A divide by B basic, फिर डायलूटेड ईपीएस, न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में जो भी इफेक्ट वगैरह ऐड करो इसको बोल दो ए, फिर डिनोमिनेटर उसमें पोटेंशियल इक्विटी ऐड करो उसको बोल दो B, A divide by B denominator. Confirm कर लेना कि ये बेसिक से कम है ना, बेसिक से कम है तो ही डायलूटेड होगा, ध्यान रखना। क्लियर है वाला पार्ट खत्म। <coughs> उसके अलावा लेट मी सी, ये था क्वेश्चन नंबर 9, शानदार क्वेश्चन।
फिर क्वेश्चन नंबर 10, अगेन अ वेरी गुड क्वेश्चन, क्या बोलता है ध्यान से सुनना। ये अपने ऑप्शन वगैरह दिया था, याद है वारंट्स वगैरह वाला पार्ट, ये वारंट्स वाला पार्ट है। तो हमारे पास पहले 40 लाख इक्विटी शेयर्स है और हमने कितने वारंट्स दिए हैं, कितने ऑप्शन है, 6,30,000 ऑप्शन है। अब कितने में देने वाले हो ऑप्शन, फ्री में नहीं दे रहे हो आप, 70 रुपीज में देने वाले हो। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है, वारंट्स में हम सिर्फ फ्री कंपोनेंट कंसिडर करते हैं, तो 6,30,000 इंटू, अब फर्स्ट ईयर में आपका मार्केट में रेट था 120, तो फ्री कंपोनेंट कितना हो गया, 70 और 50 का डिफरेंस, दैट इज 70 और 120 का difference, that is 50 divide by 120, this is the free component. ये फर्स्ट ईयर में 17 में, 18 में आपका फ्री कंपोनेंट कितना रहेगा, 6,30,000 इंटू, अब नेक्स्ट ईयर ये तो सेम रहेगा लेकिन मार्केट प्राइस कैन चेंज ना, तो फ्री कंपोनेंट विल बी 90, तो 90 डिवाइड बाय 160 ऐसा, क्योंकि दोनों साल आपका फ्री कंपोनेंट अलग अलग है, तो इफ नंबर ऑफ शेयर्स का जो इंपैक्ट है वो अलग अलग होगा हर साल के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखो मैंने ऐसा किया हुआ है, वारंट्स का फर्स्ट ईयर में free component was 50, second year में इट वाज 90 बाय 160, ध्यान रखना। Accordingly will find the diluted EPS, simple. तो इसलिए ये एलडीआर था, मतलब यही वाले पार्ट के लिए एलडीआर है, दैट्स इट। तो मैंने वो भी डिस्कस कर लिया आपके साथ। आगे बढ़ जाए, यस। फिर आएगा अपना इलस्ट्रेशन नंबर 11, तो चिंदी है, 12 आता है, 12 ये वो वाला कंसेप्ट है जिसके ऊपर मैं डायरेक्टली क्वेश्चन में डिस्कशन करूंगा, ध्यान रखना, ठीक है। कैसे करना है सुन लेना। ये यही क्वेश्चन में आधे लोग को तो तकलीफ होती है, तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा इसको राइट एंड प्रैक्टिस घर पे जरूर करना, ठीक है। लिख के करोगे तो मजा आएगा, वरना मजा नहीं आएगा इसके अंदर। तो क्या बोलता है सुन लो, वो बोलता है 10 लाख शेयर्स है, ठीक है। फिर बोलता है एक्स्ट्रा शेयर इशू करेंगे। इस एक्चुअली ये पता है कौन से कंसेप्ट पे बेस्ड है, कंटिजेंटली इशूएबल शेयर्स के ऊपर बेस्ड है, ध्यान रखना, ठीक है। किस पे बेस्ड है, कंटिजेंटली इशूएबल शेयर्स पे बेस्ड है। कंटिजेंटली इशूएबल मतलब कि कुछ कंडीशन मीट का तो ही शेयर इशू करेंगे। तो बोलता है 5000 शेयर इशू करेंगे जब जब आप एक नया रिटेल साइट ओपन करोगे, जब जब क्या करेंगे, नया रिटेल साइट ओपन करेंगे तब तक शेयर इशू करेंगे, ठीक है। कितने इशू करेंगे, 5000। उसके अलावा जब भी आप 20 लाख के ऊपर प्रॉफिट कमाओगे तो एवरी 1000 रुपीज पे 1000 शेयर देंगे, ये बोला है, ठीक है। ये वाले शेयर्स कब देंगे, साल के एंड पे देंगे। लेकिन ये जो 5000 है, जैसे स्टोर खुला तब आपको शेयर दे देंगे, ध्यान रखना। आगे <coughs> फिर आपको प्रॉफिट का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। प्रॉफिट का जो इंफॉर्मेशन है वो क्यूमुलेटिव दिया हुआ है क्वार्टर वाइज। तो फर्स्ट क्वार्टर में 11 लैक्स था, सेकेंड क्वार्टर में टोटल वाज 23 लैक्स। तो ये टोटल दो क्वार्टर का है, आपको सिर्फ सेकंड क्वार्टर का चाहिए तो डिफरेंस निकालो। फर्स्ट क्वार्टर में 11 था, सेकंड क्वार्टर में 23 था, तो सेकंड क्वार्टर कितना हो गया, 12 लैक्स इंक्रीमेंटल ऐसा। तो आपको वैसे हर क्वार्टर का निकालना पड़ेगा। तो क्वार्टर थ्री में लॉस था, क्वार्टर फोर में प्रॉफिट अगेन हो गया। Calculate basic and diluted EPS. अब क्या करना है सुन लो। इन्होंने सबसे पहले स्टोर कब कब खोला है वो देखो, एक तो फर्स्ट मई को खोला है और एक फर्स्ट सितंबर को खोला है। अब एक बात ध्यान रखना, क्वेश्चन में बोला नहीं है लेकिन यहाँ डायलूटेड और बेसिक क्वार्टरली भी निकालना है और एनुअली भी निकालना है। ये जब एग्जाम आएगा तो बता के आएगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो अब सबसे पहले क्या करेंगे अपन, सबसे पहले देखो बेसिक ईपीएस दो चीज चाहिए, एक चाहिए न्यूमरेटर, एक चाहिए डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर तो अपन ने छाप लिया, यहां से अपने को मिल जाएगा न्यूमरेटर प्रॉफिट कितना है ईच क्वार्टर का, और एनुअल का लिख दो।
फिर आएगा डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर में क्या लोगे, जितने भी शेयर्स पहले से थे टेन लैक्स, तो वो लिख दिया डिनोमिनेटर में। अब रिटेल साइड की वजह से, पहले बेसिक की बात करो, ठीक है, तो रिटेल साइड की वजह से बेसिक में कितना ऐड होएगा, तो पहला स्टोर आपने कब खोला है, मई में खोला है, दिसंबर ईयर एंड है, तो पहले क्वार्टर में आपने कोई भी स्टोर नहीं खोला है, जैन फेब मार्च, जैन से फेब, जैन से मार्च, सॉरी जैन से मार्च में कुछ भी नहीं खोला आपने, तो पहले क्वार्टर में इसका कुछ भी नहीं आएगा। सेकंड, फिर आएगा अप्रैल से जून, तो आपने साइट कब खोली है, फर्स्ट मई को, बराबर, तो फर्स्ट मई को आपने फाइव थाउजेंड शेयर इशू किया ना, तो बेसिक में कितने महीने के लिए आएगा, मई और जून, दो महीने के लिए बेसिक में आएगा। तो आप बोलोगे five thousand into two by three, निकालोगे देखो इतना ही आएगा। उसके अलावा तीसरे क्वार्टर में, अब जो आपने इस क्वार्टर में इशू किया वो तो अगले क्वार्टर में पूरे क्वार्टर आउटस्टैंडिंग होगा ना, तो five thousand into three by three plus क्या आपने नेक्स्ट क्वार्टर में कुछ नया इशू किया क्या, सितंबर में इशू किया, तो अगला क्वार्टर कब होता है, जुलाई से सितंबर, तो फर्स्ट सितंबर को इशू किया, तो five thousand into one by three भी आप करोगे तो करके देखो इतना ही आएगा। अब जो यहां इशू किया और जो यहां इशू किया वो नेक्स्ट क्वार्टर में तो पूरे तीन महीने के लिए होगा ना, तो five thousand into three by three plus five thousand three by three, ten thousand आ जाएगा, बराबर। ये आपका ईच क्वार्टर का हो गया, आई होप आपको इतना समझ जाता है। फिर आता है फुल ईयर का। फुल ईयर के लिए क्वार्टर में क्या हुआ छोड़ दो, ईयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो कब कब आपने खोला था। एक तो मई में खोला था, तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, एट मंथ्स। तो फुल ईयर के लिए मैं बोलूंगा five thousand into eight by twelve plus एक खोला आपने सितंबर में, तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, फोर मंथ्स, तो मैं बोलूंगा five thousand into four by twelve, कितना हो गया फाइव थाउजेंड, करके देख लो भाई, तुम समझे क्या। तो ये आपका हो गया बेसिक का डिनोमिनेटर में रिटेल साइड की वजह से जितने भी शेयर्स देने हैं वो। उसके बाद जब आप अर्निंग्स एक्स्ट्रा कमाओगे तभी भी शेयर्स देने हैं ना, लेकिन एक्स्ट्रा अर्निंग्स पे शेयर देने ही कब है, ईयर के एंड पे देने हैं। तो अगर ईयर के एंड पे कुछ इशू भी किया तो वो बेसिक में नहीं आएगा ना, क्योंकि वो लास्ट डे पे इशू किया, जो लास्ट डे पे इशू किया तो बेसिक में आएगा ही नहीं। <coughs> तो बेसिक के शेयर्स कितने होंगे आपके, सॉरी अर्निंग्स की वजह से बेसिक में कुछ भी नहीं आएगा। Is this clear to everyone क्या? यस, पानी पी लो। क्लियर है क्या यहां तक? यस सर क्लियर है। तो बस टोटल मारो डिनोमिनेटर का, फिर numerator divide by denominator, you will get the basic EPS. Basic clear है यहां तक? अगर बेसिक आपको समझता है तो डायलूटेड तो इससे भी इजी है, डायलूटेड तो इससे भी इजी है। सुनना क्या है वो। अब डायलूटेड में फर्स्ट क्वार्टर में क्या आपने कोई भी साइट खोला?
फर्स्ट क्वार्टर में क्या आपने कोई भी साइड खोला? नहीं, तो बेसिक में भी नहीं आएगा, डाइल्यूटेड में भी नहीं आएगा, पहली चीज। सेकेंड चीज, सेकेंड क्वार्टर में आपने कब खोला था? फर्स्ट मई को, बराबर। तो आपने क्या बोला था? Five thousand into two by three, ये तो बेसिक में आ गया था, तो जितने महीने बेसिक में आया ना उसके remaining months it will come in diluted, ऐसा याद रखने का। तो टू मंथ्स के लिए बेसिक में था, तो वन मंथ के लिए it will be in diluted, तो पूरा फाइव थाउजेंड आ ही जाएगा ऑटोमेटिकली। टू मंथ्स के लिए बेसिक में, बाकी वन मंथ डाइल्यूटेड के अंदर। अच्छा, यहां थर्ड क्वार्टर की बात करते हैं, जो यहां आपने खोल लिया था वो तो आ जाएगा थ्री बाय थ्री, मैं यहां ऊपर लिखता हूं, ठीक है। जो फाइव थाउजेंड पहले खोला उसका थ्री बाय थ्री आ जाएगा, प्लस जो आपने सितंबर में खोला वो वन बाय थ्री के लिए बेसिक में आएगा। अब जितने महीने बेसिक में आया वो ठीक, बाकी किस में आएगा? डाइल्यूटेड में। तो five thousand into two by diluted, मतलब अल्टीमेटली वो पूरे क्वार्टर के लिए आ ही जाएगा ना। अल्टीमेटली जब भी, भी आपने खोला है, इन शॉर्ट पूरे क्वार्टर के लिए कंसिडर कर ही लेना। तो आपने इस क्वार्टर, इस क्वार्टर में खोला ना, तो कभी भी खोला थोड़ा महीना बेसिक बाकी डाइल्यूटेड है, तो पूरा आ ही जाएगा। इस महीने खोला तो पहले तो फाइव थाउजेंड जो था वो तो आएगा, नया खोला उसका भी आ जाएगा, यहां भी पूरा आ जाएगा, सिंपल। फुल ईयर के लिए लॉजिक कैसे लगाएंगे सर? मई में खोला था ना, तो फाइव थाउजेंड इंटू मई से लेकर दिसंबर, ये बेसिक में आया था, तो जितने महीने बेसिक में आया वो ठीक, बाकी फोर बाय टू डाइल्यूटेड में आएगा। सितंबर में खोला था तो five thousand into four by twelve basic में आया, बाकी एट बाय ट्वेल्व कम डाइल्यूटेड, तो पूरा साल के लिए ले ही लेना उसको। तो उल्टा डाइल्यूटेड इजी है, ऐसा मानो जब खोला पूरा आएगा, जब खोला पूरा आएगा, देखना ही मत कब खोला, ऐसा तुम समझ रहे हो। आपको मैंने छोटा सा हिंट दे दिया भाई साहब, क्वार्टर इजी है। आगे फिर आता है अर्निंग्स कंटिजेंसी। अब अर्निंग्स कंटिजेंसी वाले में बेसिक की तरह ये मत नहीं कब शेयर इशू किया, ये देखना कंडीशन कब मीट हुआ। जिस साल कंडीशन मेट उस साल आपको कुछ ना कुछ शेयर देने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने वो क्या बोला था, सेकेंड क्वार्टर तक, सेकेंड क्वार्टर तक कितने से प्रॉफिट एक्सीड हुआ है। पहले क्वार्टर में तो एक्सीड नहीं हुआ ट्वेंटी लैक्स के ऊपर, सेकेंड क्वार्टर में थ्री लैक्स से एक्सीड हो गया। हर हजार रुपए पे हजार शेयर थे, तो थ्री लाख से एक्सीड हुआ तो थ्री लाख शेयर देना पड़ेगा, ले लेना थ्री लाख शेयर्स। किधर गया देखो थ्री लाख शेयर्स। अच्छा, फिर थर्ड क्वार्टर में वापस से मीट नहीं हुआ तो नहीं लेंगे। फोर्थ क्वार्टर में नाइन लाख से मीट हुआ तो ले लेंगे नाइन लाख पूरा फोर्थ क्वार्टर में। और फुल ईयर वाले में देखना लास्ट साल के एंड तक मीट हो गया ना, मीट हो गया, इशू क्या नहीं किया, फर्क, इशू किया या नहीं किया फर्क नहीं पड़ता, पूरे साल के लिए कंसिडर कर लेना ऐसा। तो ये उल्टा डाइल्यूटेड में ज्यादा इजी है, उसमें मंथ्स का वर्किंग का जरूरत ही नहीं है, ऐसे होएगा एग्जाम के अंदर, बट एक बार प्रैक्टिस तो लगेगी आपको भाई साहब, ठीक है। ये था रिटेल वाला कंटिजेंसी, थोड़ा सा डिटेल में देने का कोशिश किया क्योंकि मुझे पता है आपको सबसे ज्यादा तकलीफ इधर ही होती है, ठीक है। चलो आई होप इट हेल्प्स. आगे बढ़ जाते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर थर्टीन, ये एक नए कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है जो मेरे ख्याल से एक बार टेस्ट ऑलरेडी हो चुका है। सुनना क्या बोलता है वो, बड़ा सिंपल सा पार्ट है।
जब आपके पास कंटिन्यूइंग और डिसकंटिन्यूइंग दोनों का प्रॉफिट लॉस होता है तो उस केस में आपको एक नहीं तीन ईपीएस प्रेजेंट करने होते हैं। जैसे आप बेसिक दिखाओगे तो बेसिक आपको कंटिन्यूइंग का भी दिखाना है, डिसकंटिन्यूइंग का भी दिखाना है और कंबाइंड का भी दिखाना है। अब जब आप बेसिक दिखाओगे तो आपको डायलूटेड भी दिखाना पड़ेगा। अब डायलूटेड कब दिखाओगे? सपोज बेसिक 10 है और डायलूटेड 6 है तो इट इज डायलूटिव ना, तो you will you will report this क्योंकि कम है बेसिक से। अगर आपका कंटिन्यूइंग वाला रिपोर्टेबल है, अगर आपका कंटिन्यूइंग वाला रिपोर्टेबल है तो डिसकंटिन्यूइंग और कंबाइंड का भी डायलूटेड रिपोर्ट करना ही पड़ेगा। क्या बोला मैंने? अगर आपका कंटिन्यूइंग वाला रिपोर्टेबल है तो डिसकंटिन्यूइंग और कंबाइंड का भी डायलूटिव आपको रिपोर्ट करना ही पड़ेगा, even if they are anti dilutive, even if they are what, even if they are anti dilutive. इतना आप ध्यान रखना। तो अगर ये एंटी भी निकल जाते ना ये दोनों, तो भी आप इसको रिपोर्ट करोगे। लेकिन अगर सपोज इसका बेसिक 12 आ जाता, सपोज सॉरी इसका बेसिक 10 आता और डायलूटिव 12 आता, तो आप इसका डायलूटिव रिपोर्ट नहीं करते। अगर आपने कंटिन्यूइंग वाले का डायलूटिव रिपोर्ट नहीं किया है तो इनका भी डायलूटिव आप रिपोर्ट नहीं करोगे। इन शॉर्ट, अगर कंटिन्यूइंग का डायलूटिव रिपोर्ट हो रहा है तो डिसकंटिन्यूइंग और कंबाइंड दोनों का डायलूटिव रिपोर्ट होएगा, और अगर कंटिन्यूइंग का डायलूटिव रिपोर्ट नहीं हो रहा है तो इसका भी डायलूटिव रिपोर्ट नहीं होएगा। बस इसी तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है, बस इतना ही इस क्वेश्चन के अंदर करके चले जाना, कहानी खत्म है इसकी, सिंपल है। आगे आते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 14। 14 से बेटर आपको क्वेश्चन करवाता है एक, चलो 14 भी करवा देता हूं आपको। ये एक शानदार क्वेश्चन है जिधर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स भी कवर्ड है और जिधर 33 भी कवर्ड है, बराबर। एफ आई और 33 का साथ में एक तड़का लग के आता है इसके अंदर। सुन लो क्या बोलता है वो, बोलता है अपने पास 2000 कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है, ठीक है, 3 साल का टर्म है, 1000 बॉन्ड का है, प्रोसीड्स 2 लाख रुपए, ठीक है, इंटरेस्ट है 6%। अब मैंने क्या बताया था आपको, नॉर्मली जितने भी अपन ने क्वेश्चन किए वहां कूपन और ईआईआर अपन सेम मानते थे, लेकिन अगर आपको ईआईआर कंसिडर करना, सॉरी इंटरेस्ट कंसिडर करना होता है तो ईआईआर वाला कंसिडर करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर डायलूटिव ईपीएस में कुछ सेविंग्स एंड इंटरेस्ट भी होगा तो भी ईआईआर वाला इंटरेस्ट सेव होगा, बराबर। तो यहां इंटरेस्ट आप directly face value into coupon नहीं कर सकते, आपको फेयर वैल्यू इंटू ईआईआर करना पड़ेगा। बेसिकली आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के स्टेप कंसिडर करने पड़ेंगे। देखो क्या बोलता है, entity has given an option, मतलब ऑप्शन होल्डर के पास है। जब ऑप्शन होल्डर के पास होता है तो उस केस में आपके लिए principal is a financial liability, ध्यान रखना। सर ये सब कहां बताओगे आप? अरे अपन कल करेंगे ना फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, जिसको नहीं आता वहां क्लियर हो जाएगा, चिंता मत करो, बट सुनते हुए चलो। फिर बोलता है मार्केट प्राइस वगैरह दिया हुआ है, calculate basic diluted EPS. Basic तो सिंपल है, प्रॉफिट डिवाइड बाय शेयर्स, तो कितना आएगा, जो भी आता है आपको अमाउंट आ जाएगा। फिर कन्वर्टेबल बॉन्ड्स आउटस्टैंडिंग, वो बोलता है each bond will be converted into 250 shares, तो इंटू 250 करोगे तो आपको मिलेगा डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट which is equal to five lakhs if I am not wrong, बराबर। अब ये तो डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट है, न्यूमरेटर पे इंटरेस्ट का सेविंग कितना आएगा वो भी तो निकालना होता है अपने को। तो न्यूमरेटर में इंटरेस्ट का सेविंग का देखो कहां बात किया हुआ है, आज अपन करते हैं ये वाला पार्ट। ये देखो इधर फोर्टीन है ना इलस्ट्रेशन, यस। कैसे करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको <coughs> स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। This is a compound financial instrument, ठीक है। तो आप कैश फ्लोज निकालोगे, कैश फ्लोज में इंटरेस्ट और प्रिंसिपल दोनों आप कंसिडर करोगे। उसके बाद क्योंकि कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है तो आपका फेयर वैल्यू क्या रहेगा, fair value will be equal to present value of future cash flows, बराबर। It will be equal to present value of future cash flows. तो निकालोगे आप जितने भी कैश फ्लोज है उसको ईआर पे डिस्काउंट करोगे, आपको मिलेगा फेयर वैल्यू, ठीक है। बैलेंस बचेगा आपका इक्विटी कंपोनेंट। अब आपको क्या करना है, ईआर अपने को नाइन परसेंट दिया हुआ है, आप बनाओगे एलएटी। एलएटी में ओपनिंग में अपन लिखते हैं फेयर वैल्यू, इंटरेस्ट लेते हैं ईआर वाला, बराबर। ये जो फर्स्ट का इंटरेस्ट है यही आपका है सेविंग्स इन इंटरेस्ट। अगर ये बॉन्ड्स अगर ये बॉन्ड्स इक्विटी शेयर होता तो आपका इतना इंटरेस्ट का सेविंग होता। और मैंने ईयर वन का ही क्यों लिया है, बिकॉज ये बॉन्ड्स करंट ईयर में इश्यू हुआ था, इसलिए मैंने ईयर वन का लिया हुआ है, ध्यान रखना। तो आइडियली ये क्वेश्चन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का भी है, तो अगर आपको एफआई आता है तो ये समझा होगा मैंने क्या बताया आपको अभी, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये आपका हो गया इंटरेस्ट का सेविंग। तो आप जब न्यूमरेटर में एड बैक करोगे तो you will add back how much, this much only, ठीक है। बाकी डिनोमिनेटर में आप लोगे और आपको मेरा डायलूटेड ईपीएस आपको मिल जाएगा। Is this clear to everyone? Yes, कहानी हो गई खत्म। चलो आगे बात करते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर फोर्टीन था, फिर आता है इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टीन। ये एक और शानदार क्वेश्चन है भाई साहब। क्या बोलता है सुनना, बोलता है अपने पास दो क्लास ऑफ शेयर्स है, है ना, एक नॉन कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स है और एक ऑर्डिनरी शेयर्स है, ठीक है। अब आइडियली बोलने को प्रेफरेंस शेयर्स है, लेकिन इसको प्यार से पार्टिसिपेटिंग शेयर्स भी बोलते हैं, participating equity shares. Sir participating कहां से हो गया? क्योंकि एक बार इसको डिविडेंड मिल गया ना पांच रुपए का, फिर भी ये खुश नहीं है। वो बोलता है कि एक बार मुझे डिविडेंड चाहिए, फिर तुम ऑर्डिनरी वाले को दे दो, फिर जो बचा हुआ पैसा है उसमें मुझे वापस से थोड़ा और पैसा चाहिए। तो ये एक बार डिविडेंड लेने के बाद फिर से कटोरा लेकर आ जाते हैं, उनको बोलते हैं पार्टिसिपेटिंग इक्विटी शेयर्स, बराबर। तो अब इस क्वेश्चन में करना कैसा, सुन लो क्या बोलता है। बोलता है पहले पांच रुपए इनको दो, फिर दो रुपए इनको दो, फिर जो प्रॉफिट बचता है उसमें fifty percent of any additional dividend payable on an ordinary shares, fifty percent of any additional dividend payable on an ordinary share. What is the meaning of this? इसका मतलब ये नहीं कि बचाव प्रॉफिट का फिफ्टी फिफ्टी करोगे, ये मतलब नहीं होता है। वो बोलता है जितना भी ऑर्डिनरी को दोगे उसका फिफ्टी परसेंट देना पड़ेगा प्रेफरेंस वालों को। सपोज ऑर्डिनरी को आपने एक रुपया दिया तो प्रेफरेंस वाले को वापस से पॉइंट फाइव दोगे। ये इसका मतलब नहीं है कि फिफ्टी फिफ्टी दोगे, एक रुपया ऑर्डिनरी को गया तो पॉइंट फाइव प्रेफरेंस को जाना चाहिए, उसका ये मतलब होता है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, आज मैंने करा रखा है, आपको दिखाता हूँ मस्त वाला। आ, मामा मामा किधर गया, सबसे लास्ट क्वेश्चन आता है मेरे हिसाब से मेरे इसमें तो ये ये रहा, ये रहा, ये रहा, देखो सपोज आपका टोटल प्रॉफिट आपने इतना कमाया था वन लाख रुपीस, ठीक है। अब उसमें प्रेफरेंस वालों को आपने दे दिया पांच रुपया फाइव थाउजेंड शेयर्स के लिए, ऑर्डिनरी वालों को दिया दो रुपया दस हजार शेयर के लिए, तो ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी आपने दे दिया, बचा कितना फिफ्टी फाइव। फिफ्टी फाइव का आधा आधा मत करना बेवकूफों की तरह, ये की तरह कर मत देना। वो बोलता है ऑर्डिनरी को एक रुपया गया तो मुझे पॉइंट फाइव चाहिए। उसके अलावा दोनों के नंबर ऑफ शेयर्स भी अलग अलग है, ऑर्डिनरी के शेयर्स टेन थाउजेंड है, प्रेफरेंस वाले के शेयर्स फाइव थाउजेंड है, बराबर। तो आप क्या करोगे, आप एक रेशियो बनाओगे, इसके point five into five thousand shares, इसका one into ten thousand shares, ratio बनेगा two thousand five hundred is to ten thousand का। आप जो बचा हुआ पैसा है वो इस रेशियो में बांटोगे। सर ये रेशियो ऐसा अजीब सा क्यों आया? क्योंकि दोनों के नंबर ऑफ शेयर्स भी अलग अलग है ना, इसलिए। तो इसको मिलेगा इलेवन थाउजेंड, इसको मिलेगा फोर्टी फोर थाउजेंड, बराबर, सिंपल। तो दोनों को टोटल का पैसा कितना मिला? प्रेफरेंस को पहले ट्वेंटी फाइव मिला था, अब इलेवन मिला, थर्टी सिक्स टोटल मिल गया। तो प्रेफरेंस का ईपीएस कितना हो गया? Thirty six divide by five thousand, seven point two. और ऑर्डिनरी वाले को पहले ट्वेंटी मिला, अब इनको फोर्टी फोर मिला, तो sixty four, sixty four divide by ten, it is six point four. ये आपको निकाल के देना होता है। तो ये वाला क्वेश्चन भी करके जाना भाई, ठीक है, ध्यान रखना। खत्म हो गया। इसको बोलते हैं पार्टिसिपेटिंग इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है, खत्म। फिर अपना आता है अगला question, that is illustration number nineteen. दिखने में ये पिद्दी सा क्वेश्चन है लेकिन शानदार क्वेश्चन है। क्यों ऐसा क्या बोलता है देख लो फटाफट से। Jan first shares in issue दस लाख है, फाइव थाउजेंड कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है वन लाख के, टर्म्स ऑफ कन्वर्जन क्या है one twenty ordinary shares of rupees hundred each, ठीक है। अब वो बोलता है थर्टी फर्स्ट मार्च को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड बॉन्ड्स ने कन्वर्ट कर लिया इक्विटी शेयर्स के अंदर, प्रॉफिट आपको दिया हुआ है टू लाख रुपीज, टैक्स है थर्टी परसेंट। अब आपको बोलता है बेसिक निकालो। देखो बेसिक तो सिंपल है, बेसिक में तो अपन क्या करेंगे, टू लाख डिवाइड बाय मेरे ख्याल से वो दस लाख जो भी है वो कर देंगे, if I am not wrong, बराबर। <coughs> अच्छा नहीं नहीं, बेसिक में टू डिवाइड बाय टेन नहीं करेंगे, नहीं, वो बोलता है ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स कब कन्वर्ट हो गए, थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो मैं बोलूँ नाइन मंथ्स के लिए this would have been under basic, तो twenty five thousand into one twenty by hundred into nine by twelve, इसका जो भी आंसर आएगा इतने समय के लिए ये बेसिक में आएंगे। देखो यहाँ किया हुआ भी है, तो ये बेसिक में आ जाएगा। तो आपका बेसिक में नंबर ऑफ शेयर्स इतना हो गया, प्रॉफिट इतना हो गया। अब आपका निकलेगा बेसिक ईपीएस, तुम समझे क्या? तो ये बेसिक वाला पार्ट हो गया। तो मैंने यहाँ कर रखा है, आपको दिखाता हूँ चाहिए तो। आ, म, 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 किधर गया ये, दिखे तो मजा आए, मिल तो नहीं रहा है मेरे को। मैं ऐसे ही बता दूं क्या आपको, वो ढूंढने में समय लग जाएगा। डायरेक्टली बता दूं क्या आपको, समझ रहा ना मैं जैसे बता रहा हूं ये वाला? हाँ ऐसे ही करो ना फिर। अच्छा उसके बाद अब बोल डायलूटेड निकालो। अब डायलूटेड में क्या होएगा सुनना, जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड बॉन्ड्स है ये तो one twenty five by hundred into, ये तो पूरे बारह महीने के लिए डायलूटेड में होंगे, ये जो 25,000 है, ये 25,000 into one twenty five by hundred into ये पहले तीन महीने के डायलूटेड के अंदर होंगे, डायलूटेड में ये आ जाएगा आपका, बराबर, ये डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट आ जाएगा। उसके अलावा जब आप इंटरेस्ट का सेविंग्स निकालोगे, इंटरेस्ट का सेविंग्स, तो ये 75,000 बॉन्ड्स पे पूरे 12 महीने का इंटरेस्ट बचेगा और 25,000 पे तीन महीने का इंटरेस्ट बचेगा। बस इतना आप ध्यान रखना, सिर्फ ऐसे ही निकाला हुआ है। देखो 25 पे तीन महीने का बचेगा और वो 75 पे पूरे 12 महीने का बचेगा इंटरेस्ट, और डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट आपको जैसा मैंने बताया वैसा हो जाएगा। Is this clear to everyone? Yes, clear है क्या ये वाला पार्ट? ये क्वेश्चन नंबर 19 पिद्दी सा क्वेश्चन है लेकिन शानदार क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। अरे क्लियर है कि नहीं, फटाफट से बताओ ना ये वाला पार्ट। यस, चैट बॉक्स में टाइप करो यस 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 करके, यस। चलो शानदार यार, 2300 लाइक कर दिया तुमने, मजा आ गया एकदम ही, फील आ गई भाई साहब। चलो ठीक है, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर, अभी अगला क्वेश्चन है twenty, sorry twenty one, twenty one. ओहो शानदार क्वेश्चन 21 भी। 21 is related to right shares, ठीक है, राइट शेयर्स का क्वेश्चन है ये। तो इसमें अपना राइट का भी वो हो जाएगा। राइट में पता है तीन स्टेप थे, पहले फटाफट से मेरे को स्टेप बता दो। स्टेप नंबर 1 क्या था सर? याद करो याद करो याद करो सर, वो था एक्स राइट प्राइस। हाँ याद आ गया सर। तो हम निकालते थे ex right price, step number 1। अच्छा स्टेप नंबर 2 क्या था सर हमारा? 2 सर हम निकाल हम निकालते थे बोनस फैक्टर। हाँ sir bonus factor, very good. और स्टेप नंबर 3 क्या था? फिर हम बाइफिकेट करते थे between bonus element and between cash element, ऐसे ही करते थे। अरे शानदार आंसर, मजा आ गया। अब पहले क्या हुआ है सुनना, यहां 2 नहीं 3 साल है, ठीक है। बोलता है ये वाले साल में राइट इशू हुआ है, ठीक है। तो जिस साल राइट इशू हुआ, कब हुआ राइट इशू? तो बोलता है राइट इशू हुआ है 1 मार्च को। तो वेट्स आएगा 10 महीने का मेरे हिसाब से, दिसंबर ईयर एंड है। अब कैसे निकालेंगे सुनना। बोलता है एक्सरसाइज प्राइस 5 रुपया है, right shares one is to five के रेशियो में, मतलब टोटल 500 शेयर्स थे तो राइट शेयर आप सौ, सौ शेयर देने वाले हो। तो कैसे करेंगे सुन लो। सबसे पहले 500 इंटू कम right price plus 100 into right price divide by total number of share 600। कितना आता है बता फटाफट से। तो मैं बोलूंगा 500 इंटू 11, 500 इंटू 11 एम प्लस और 100 into 5 M plus M R C divide by 600। मेरे ख्याल से कितना आता है? It is coming to 10। ये एक्स्ट्रा प्राइस हो गया आपका। फिर बोनस फैक्टर चाहिए 11 डिवाइड बाय 10, ऐसे ही रखो। अब आपको चाहिए बाइफर्केशन, तो ओपनिंग शेयर्स कितने थे? ओपनिंग शेयर्स थे 500, इस पे लगाओ 11 बाई 10, तो माइनस 500, ओपनिंग वापस माइनस करो तो कितना आएगा 50। तो टोटल 100 शेयर में से 50 इज बोनस और बाकी 50 है कैश। ये कैश वाले पे आप लगाओगे 10 बाई 12 का वेट्स, इस पे आप लगाओगे 12 बाई 12 का वेट, सिंपल। ये कब करोगे आप? ये करोगे इस वाले साल में 2011 में। तो अब कैसे करना देख लो, फटाफट से सिखाता हूं आपको, सुन लो। मेरे ख्याल से मुझे मिल जाएगा इधर किधर ये वाला पार्ट।
अपना आ गया बोनस वाला, ये रहा। देखो अपन ने निकाला एक्स राइट बराबर, बोनस फैक्टर निकाला और स्प्लिट मार दिया फिफ्टी फिफ्टी का, यहां तक अपन ने किया था। उसके बाद अब आपको टोटल कितने ईपीएस निकालने हैं, प्रीवियस का दो ईपीएस निकलेगा, प्रीवियस है तो दो हज़ार दस का। पहले आप निकालोगे नॉर्मल बेसिक ईपीएस बराबर, फिर आप निकालोगे प्रीवियस ईयर का रजिस्टर्ड ईपीएस। प्रीवियस ईयर के रजिस्टर्ड में सिर्फ बोनस का इंपैक्ट आएगा five hundred into eleven by ten बराबर। फिर निकालोगे करंट ईयर का ओरिजिनल ईपीएस, करंट ईयर में एक ही ईपीएस आएगा ओरिजिनल वाला। देखो इसमें आप राइट का जो बोनस है वो भी लोगे और जो कंसिडरेशन में इशू किया वो भी कंसिडर करोगे। फिर अगले साल का भी पूछा है, नेक्स्ट ईयर में जो आपका प्रॉफिट होगा इसमें आपका जो बोनस है वो ट्वेल्व बाई ट्वेल्व के लिए आएगा, और जो आपने कैश के लिए इशू किया तो वो करंट ईयर में it would have been for ten ten months, but next year तो ये पूरे बारह महीने के लिए हो जाएगा ना यार। तो नेक्स्ट ईयर वगैरह बहुत सिंपल है, तो इसमें इंपॉर्टेंट सिर्फ ये बीच वाला साल है दो हज़ार ग्यारह का, बाकी सिंपल है, ध्यान रखना। क्लियर? तो ये आपका था इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी वन जो अपन ने सरका दिया इसको शानदार तरीके से। फिर आता है एक और बढ़िया क्वेश्चन। देखो मैं आपको ऑनेस्टली बोलता हूँ, ईपीएस एक ऐसा इंडेक्स है जिसका क्वेश्चन एकदम शानदार है। मतलब आप बोलोगे ना कि सर क्या क्वेश्चन है, मतलब आप ऐसा अप्रिशिएट कर सकते हो इस क्वेश्चन को, तो इसलिए ये शानदार क्वेश्चन है और इसलिए अपने को समय देने में कतराना नहीं चाहिए इसको, ठीक है, ध्यान रखना। चलो आ जाओ इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी टू क्या बोलता है सुन लेना। बोलता है ग्रुप का बेसिक ईपीएस निकालो, सब्सिडरी का बेसिक निकालो और दोनों का डायलूटेड भी निकाल के बताओ, ठीक है। अब कैसे करना ध्यान से सुनना। वो बोलता है <coughs> पेरेंट का प्रॉफिट दिया हुआ है, सब्सिडरी का प्रॉफिट वगैरह दिया हुआ है, सब्सिडरी के शेयर्स भी दिए हुए, तो पहले सब्सिडरी का कर लेते हैं। सब्सिडरी का बेसिक भी चाहिए और डायलूटेड भी चाहिए। कैसे करोगे सब्सिडरी का? सब्सिडरी का प्रॉफिट था फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड पैट है, इसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड पहले माइनस करना, चार सौ है प्रेफरेंस शेयर, वन रुपी डिविडेंड, तो आप बोलोगे माइनस फोर हंड्रेड, कितना बचा five thousand, divide by number of shares that is one thousand, तो कितना आ गया आपका बेसिक फाइव। सब्सिडरी का बेसिक ईपीएस ऐसे हो गया। फिर आएगा सब्सिडरी का डायलूटेड ईपीएस, कैसे निकालोगे? वारंट्स है वन फिफ्टी के, एक्साइज प्राइस दस रुपया, मार्केट प्राइस बीस रुपया, तो इसका फ्री कंपोनेंट लोगे तो वो सेवेंटी फाइव वारंट्स आएंगे, बराबर। उसके अलावा प्रेफरेंस शेयर चार सौ है, कन्वर्टेबल इनटू वन शेयर, तो चार सौ इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे, यही है, ठीक है। तो जब आप सब्सिडरी का डायलूटेड निकालोगे तो कैसे निकालोगे? आपका ये सेविंग्स हो जाता तो आपका प्रॉफिट होता फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड ही, डिवाइड बाय डिवाइड बाय आप बोलते हैं वन थाउजेंड थे पहले से, seventy five because of warrants and four hundred because of preference, तो करके देख लो, तो मेरे ख्याल से one thousand one four seven five आएगा, तो five thousand four hundred divide by one four seven five, तो five thousand four hundred divide by one four seven five will be equal to three point six six. ये आपका डायलूटेड ईपीएस हो गया। बेसिक से कम है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यहां तक I hope सबको क्लियर है, ठीक है। ये आपका बेसिक वाला काम हो गया, मिटा रहा हूं मैं ये सब, ठीक है, ताकि आपको मैं जगह बना सकूं वापस से। ये मैंने कर दिया सब्सिडरी का बेसिक और डायलूटेड। अब मुझे ग्रुप का पूछा है, मजा ग्रुप वाले में ही है। पहले ग्रुप का बेसिक निकाल लेते हैं। ग्रुप का बेसिक मतलब पेरेंट का प्रॉफिट। अब जब ग्रुप का निकालोगे ना तो नंबर ऑफ शेयर सिर्फ और सिर्फ पेरेंट के लेना, ठीक है। तो ग्रुप का जब बेसिक निकालोगे तो ग्रुप के बेसिक में क्या आएगा देख लो, ट्वेल्व थाउजेंड था, excluding any earnings paid by the subsidiary, है ना, डिवाइड बाय 10,000 शेयर्स। लेकिन आप और भी कुछ ऐड करोगे, सब्सिडरी के सॉरी पेरेंट के पास 400 में से 300 प्रेफरेंस शेयर्स है, तो आउट ऑफ 400 रुपीज का डिविडेंड जो सब्सिडरी ने पे किया रहेगा 300 तो पेरेंट के पास गया रहेगा। उसके अलावा देखो सब्सिडरी का प्रॉफिट वाज 5400, प्रेफरेंस को 400 रुपया दिया, 300 आ गया पेरेंट के पास, बचा हुआ 5000, इसमें से 80% स्टेक पेरेंट के पास है, out of 1800 shares are with parent, तो इसका भी 80% पेरेंट को बिलोंग करता है, तो कितना 4000 पेरेंट को बिलोंग करता है, प्लस 4000। तुम समझा मैंने क्या बोला? तो कितना आएगा 12,000 प्लस 300 प्लस 4000 डिवाइड बाय सिर्फ और सिर्फ किसका लोगे, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट के शेयर, तो कितना आएगा मेरे ख्याल से 1.63 आ जाता है। सबको ये वाला पार्ट समझता है, पहला चीज तो ये भी क्लियर हो गया ग्रुप का बेसिक। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप का डायलूटेड ईपीएस, ठीक है। देखो पेरेंट के द्वारा इशू किया गया कोई भी पोटेंशियल इक्विटी शेयर नहीं है, सिर्फ फर्क यह है कि सब्सिडरी के पोटेंशियल अगर रियल में इक्विटी होते तो पेरेंट के पास 800 नहीं थोड़े ज्यादा ऑर्डिनरी शेयर्स होते। सर ऐसा कैसे, बताता हूं मैं आपको। डायलूटेड की जब बात करेंगे ना तो हम मानते हैं ग्रुप के सारे डायलूटेड, सारे पोटेंशियल इक्विटी शेयर ईपी, सारे पोटेंशियल इक्विटी शेयर इक्विटी शेयर ही होते। हाँ भाई मैं भूल गया क्या बोल रहा था मैं। हाँ अगर अपन ग्रुप का डायलूटेड निकालते तो हम मानते इस ग्रुप के सारे पोटेंशियल इक्विटी शेयर होते इक्विटी शेयर। इसका मतलब ये भी होता 400 इक्विटी शेयर, ये भी होता 75 इक्विटी शेयर, बराबर। उसके अलावा मेरे पास सब्सिडरी के 800 नहीं 30 वारंट्स के 15 इक्विटी शेयर और आते हैं और 300 प्रेफरेंस शेयर के 300 इक्विटी शेयर और आते हैं। इसका मतलब मेरे पास 800 प्लस 15 प्लस 300 इतने शेयर्स होते हैं सब्सिडरी के, out of how many, out of 1000 plus 75 plus 400। पहले मैं बोला था ना 80% स्टेक है, मेरा सब्सिडरी का स्टेक रिवाइज हो जाता, क्योंकि अब मेरे पास 1000 में से 800 नहीं है, अब मेरे पास इतने में से इतने हैं, तो आइडियली वो ऐसा आता कुछ triple one five divide by one four seven five, है ना, तो आपका स्टेक चेंज हो जाता triple one five divide by one four seven five, तो it would have been 75.59% stake. ये आपका पहले जो 80% स्टेक था ना, अभी वो इतना हो जाता 75.59% स्टेक। पहले आप रिवाइज स्टेक निकालोगे, अब डायलूटेड ईपीएस कैसे निकालोगे? आपके पास सबसे पहले 12,000 की अर्निंग्स थी, शेयर्स चेंज नहीं होने वाले, आप सिर्फ और सिर्फ पेरेंट के आउटस्टैंडिंग शेयर लेते हो इसके अंदर, पहला चीज। सेकंड चीज, आपके पास अगर डायलूटेड होता तो सब्सिडी का टोटल प्रॉफिट में आपके पास 75.59% हिस्सा होता, तो आप वो रिकॉर्ड करोगे 5400 into 75.59% that is equal to 4082 ले लो बस, तो plus 12,000 divide by 10,000 which is equal to 1.61।
ये एक शानदार क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन इंसान तभी कर सकता है जब घर पे प्रैक्टिस करके गया हो। और अगर आपको लगता है ना कि ये क्वेश्चन अभी भी डिफिकल्ट लगता है, एक आइडिया दूं क्या आपको, स्टार मारो, ये वीडियो यूट्यूब पे रहने वाला है, जब भी वापस सेल्फ स्टडी करोगे ना, मेरा ये पार्ट वापस से सुन लेना, आपको जो मजा आ जाएगा ना, आपको अंदाजा भी नहीं है। ठीक है, चलो शानदार तरीके से हो गया, शानदार है करण, आशीष, प्रियांशी, सुमित, अ, संकेत, आशीष, क्या बात है, क्या बात है, ऋतिक, अरे ऋतिक भी इधर
आला जादू आ गया वहाँ।
चलो ठीक है, आओ, आओ इधर आओ, आगे बढ़ते हैं। <coughs> ठीक है, illustration number 23, again a very शानदार क्वेश्चन, सुन लो क्या बोलता है। एक हिंट देता हूं आपको, आपको यहाँ बहुत सारे प्रॉफिट दिया हुआ है, पेरेंट का प्रॉफिट दिया हुआ है, एनसीआई का हिस्सा दिया हुआ है, टोटल दिया हुआ है, ओसीआई का प्रॉफिट दिया हुआ है, सब दिया हुआ है। ये सारे में से एक ही प्रॉफिट रेलिवेंट है, खुद का प्रॉफिट। ओसीआई वाला कंसिडर नहीं करते हैं, एनसीआई का भी कंसिडर नहीं करते हैं, तो ओसीआई एनसीआई दोनों को इग्नोर करने का, सिर्फ खुद का देखने का, 39,000। आगे फिर आपके पास बोला हुआ है कि पहले इतने शेयर्स थे, फिर ड्यूरिंग द आपने इतने इशू किए, ठीक है, तो इस पे आप वेट्स लगा देना। कभी इशू किया जुलाई में, तो इस पे नौ बाय बारह का वेट्स आ जाएगा मेरे हिसाब से, if, if the year ending is March, perfect. आगे फिर बोलता है 8 लैक्स इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स थे, है ना, ये इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स है, ये कोई पोटेंशियल इक्विटी शेयर नहीं है, ये normal equity, normal preference shares है। तो इसका क्या करना है सर, इसका सिर्फ डिविडेंड अगर कुछ पे करेगा तो माइनस करना, वरना कुछ करने का जरूरत नहीं है, है ना। आगे फिर आपको इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट वाला इंफॉर्मेशन है, क्या बोलता है सुनो, 18 करोड़ कन्वर्टेबल डिबेंचर्स थे, है ना, 6% के, रीपेबल ऑन 31 मार्च 15, मतलब 4 साल का टेन्योर था, क्योंकि अब चल रहा है थर्टी फर्स्ट, सॉरी इशू कब किया था अपन ने, फर्स्ट अप्रैल 11 को इशू किया, 31 मार्च 15 पे रिडीम होएगा, 4 साल का टेन्योर है। Interest payable annually, the holder can elect to exchange the convertible debentures. वापस से होल्डर के पास ऑप्शन है, सीएफआई का इंस्ट्रूमेंट है ये, तो इसमें भी क्या करना पड़ेगा, इसमें भी आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की तरह एलएटी करके इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। लेकिन खास बात यह है, आपने इशू किया था 11 में, अब चल रहा है 13, तो एलएटी का कौन सा ईयर का इंटरेस्ट मैं कंसिडर करूंगा, ईयर 1 का कंसिडर करूंगा क्या? नहीं, ईयर 2 का जो भी इंटरेस्ट आएगा ना वो आपको कंसिडर करना है। ईयर 2 का जो भी इंटरेस्ट आएगा वो आपका होगा savings in interest for diluted EPS, ध्यान रखना। तो ये एक शानदार क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है। क्लियर है वाला पार्ट क्या? यस। उसके बाद हाँ डिविडेंड बताया हुआ है, देखो ऑर्डिनरी पे डिविडेंड इतना दिया, एनीवेज चलो, और कुछ बोला हुआ है नहीं, ठीक है। अच्छा ऑर्डिनरी पे डिविडेंड इतना दिया, ऑर्डिनरी का मुझे करना ही नहीं है कुछ भी, है ना, आपको सिर्फ प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड कंसिडर करना है। प्रेफरेंस शेयर का जो डिविडेंड है अपन माइनस करते हैं, अपने को चाहिए होता है profit available for equity holder, उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करते हैं, इक्विटी डिविडेंड माइनस अपन नहीं करते उसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये वाला पार्ट अपना हो जाता है। तो इसका सोल्यूशन अगर आपको देखना है मैं दिखाता हूँ। क्वेश्चन नंबर क्या है ये, 23 है ना, चलो दिखाता हूँ आपको क्वेश्चन नंबर 23 का सोल्यूशन।
क्वेश्चन 23, 23, 23, ये रहा 23, देख लो। मैंने क्या बोला, इग्नोर ओसीआई एंड एनसीआई, सिर्फ पेरेंट का लोगे, प्रेफरेंस जो माइनस करोगे, earnings available for equity holders मिलेगा। इस न्यूमरेटर निकालोगे, सॉरी डिनोमिनेटर निकालोगे तो बेसिक ईपीएस मिल जाएगा। उसके बाद diluted EPS, numerator earnings available for equity holders plus effect of potential equity share, वो कंसिडर करोगे। इसमें आप जब सेविंग्स इन इंटरेस्ट लोगे तो सेकेंड ईयर का जो एलएटी है, एलएटी के सेकेंड ईयर का जो इंटरेस्ट है वो आपका सेविंग्स होगा, वो भी नेट ऑफ टैक्स लेना, नेट ऑफ टैक्स, बराबर। बस फिर डिनोमिनेटर आपको मिल जाएगा, निकाल लेना डायलूटेड ईपीएस, ठीक है, ध्यान रखना। चलो क्लियर है वाला पार्ट। ये था इलस्ट्रेशन नंबर 23, शानदार क्वेश्चन करके जाना। उसके अलावा लेट मी सी और कौन सा क्वेश्चन जो आप कर सकते हो। एक क्वेश्चन नंबर 3 है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने एग्जाम्पल के फॉर्म में करवा दिया। पता है कौन सा एग्जाम्पल? मैंने आपके लिए डायलूटेड, डायलूटेड ईपीएस का एग्जाम्पल लिया था, जहां there were multiple potential equity share. पता है 3 स्टेप थे, पहले इंक्रीमेंटल ईपीएस निकालो, फिर रैंकिंग दो, फिर आप एक एक करके चेक करोगे, ये वो वाला इससे कवर हो जाता है, बराबर। एग्जैक्टली सेम से नंबर अलग है, करके चले जाना वो वाला पार्ट। उसके बाद मेरे ख्याल से और कुछ भी नया नहीं है। अच्छा ये क्वेश्चन नंबर 5 भी है, इसको मैं सिंगल स्टार दूंगा। पता है कौन सा क्वेश्चन है? मैंने अभी आपको कराया ना, ग्रुप का भी बेसिक निकालो, सब्सिडरी का भी बेसिक निकालो, ग्रुप का डायलूटेड निकालो, सब्सिडरी का डायलूटेड निकालो, तो उसका एक थोड़ा सा इजियर पार्ट है ये, इजियर वे आउट, ठीक है। तो आरटीपी नवंबर 22 में था, क्योंकि मैंने वो क्वेश्चन करवा दिया आपको। कौन सा करवाया? 22 था कि 23 था वो बता दो, रुको, 22 वाला, इस, इसका ऐसा क्वेश्चन है ये वाला जो आप सिंगल स्टार बताया ना, क्वेश्चन नंबर 5 आरटीपी नवंबर 22 का। तो प्रैक्टिस के लिए वो करके चले जाना, क्योंकि सिमिलर है, मैं वापस सॉल्व नहीं करा रहा, लेकिन करके चले जाना ये वाला पार्ट, ठीक है, ध्यान रखना। परफेक्ट। तो उसके अलावा मेरे ख्याल से और कुछ नहीं है। हाँ, फाइनली क्या खत्म होता है इतना मेहनत मुशक्कत के बाद, क्या खत्म करते हैं अपन इंड एएस 33 का सुपर क्विक रिवीजन, बराबर। जहां मैंने ज्यादा फोकस बोला भी आपको किस पे करना है, आपको क्वेश्चंस पे जितना ज्यादा फोकस हो सके वो आपको करने की जरूरत है, बराबर। मजा आ गया भाई साहब। और 33 में समय देना बनता भी है, पता है क्यों? क्योंकि यही वो इंडेक्स है जो आपको अनकंफर्टेबल फील करवाता है। तो जो चीज अनकंफर्टेबल फील करवाती है उसमें समय देने में भाई साहब कोई हार्म नहीं है अपने को, तो अपन ने उसमें अच्छा खासा समय दे दिया, इसलिए अपन ने ब्रेक के बाद एक बड़ा इंडेक्स लिया था। Is this clear to everyone? Yes. लेकिन शानदार तरीके से आपने इसको कवर कर लिया है। चलो अब कुछ छोटे मोटे इंडेक्स हो जाए, चलो तो अब अपन करेंगे इंडेक्स 20, आ जाओ इंडेक्स 20 करेंगे, ठीक है। शानदार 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 इंडेक्स 20। पहले अरे वो तो किया ही नहीं अपन ने, इस 33 में तो बड़ा सड़क बनता है भाई साहब, है ना। सर से ए डोला रे डोला रे डोला रे डोला है डोला दिल डोला मंडोला रे डोला, नट जाने दो नजरिया गिर जाने दो बिजरिया। ए कहां चले गया मैं? सुनो, सर से सर से मोरी चुनरी जाए जाए जाए, सर से मोरी चुनरी जाए, आहा सरक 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 भाई साहब। चलो आ जाओ, अब आएंगे अपन इंडेक्स 20 पे। छोटे मोटे थोड़ा एक, एक इंडेक्स निपटाते हैं अपन।
इंडेक्स 20 ये रहा मेरा इंडेक्स 20 प्यारा प्यारा। अब इंडेक्स 20 में मेजरली आपको जो बोर्ड नोट्स है मेरे काफी काम आने वाले हैं, तो इंडेक्स 20 मैं लिख लेता हूं इधर, इंडेक्स 20 आ जाओ। चलो इंडेक्स 20 ये रहा। सो शुरुआत करते फटाफट से इसकी, इजी इजी इंडेक्स है, निपटा दो फटाफट से, ठीक है। देख लो क्या बोलता है। सबसे पहले इंडेक्स 20, इंडेक्स 20 का कोई नाम पूछे तो सिर्फ ये डे की तरह गवर्नमेंट ग्रांट मत बोल के आना, बड़ा नाम है accounting for government grant and disclosure of government assistance. समझा? सिर्फ ये मत बोलना गवर्नमेंट ग्रांट, अय्यर, चिन्नास्वामी अय्यर, चिन्नास्वामी मुत्तुस्वामी वेणुगोपाल अय्यर, है ना, तिरुचिपल्ली इत्तेपल्ली चिन्नास्वामी मुत्तुस्वामी वेणुगोपाल अय्यर, ये वैसा ही है accounting for government grant and disclosure of government assistance, ठीक है। तो क्या बोलता है गवर्नमेंट ग्रांट का मतलब क्या होता है? जब गवर्नमेंट आपको किसी फॉर्म में असिस्टेंस देता है in return for certain compliances, बोलता है कंडीशन मीट करो आपको ग्रांट देंगे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं गवर्नमेंट ग्रांट। हंसो मत तुम लोग, ठीक है, आप ध्यान दो इधर। आगे ग्रांट को कभी बुक करोगे? जब आपको लगता है कि उसकी कंडीशन आप कंप्लाई करोगे, और सेकंड रीजनेबल एश्योरेंस है कि ग्रांट मिल जाएगा। भारत देश है, बोलते ना वादे किए लेकिन ग्रांट दिया ही नहीं, ये बना के चले गए, अरे डिक्की चूना लगा गई वैसा, तो you should have a reasonable assurance कि ग्रांट मिलेगा, है तो ही बुक करना। आगे ठीक है, अकाउंटिंग फॉर गवर्नमेंट ग्रांट। अब अकाउंटिंग कैसे करेंगे? तो अकाउंटिंग के लिए आपको मेरे बोर्ड नोट्स देखने चाहिए, ठीक है। मैंने एकदम शानदार बोर्ड नोट्स बनाया है, सुन लो क्या बोलता है। अकाउंटिंग फॉर गवर्नमेंट ग्रांट किस तरीके से करेंगे अपन? अकाउंटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको यह चेक करना होता है कि वो मॉनेटरी ग्रांट है कि नॉन मॉनेटरी ग्रांट है। मॉनेटरी का मतलब आपको ग्रांट कैश में मिलेगा, नॉन मॉनेटरी का मतलब आपको काइंड में मिलेगा। अगर आपको कैश में मिल रहा है, सॉरी, अगर आपको काइंड में मिल रहा है, काइंड में नॉन मॉनेटरी ग्रांट मिल रहा है, तो it can lead to a depreciable asset या फिर it can be for a non depreciable asset, ठीक है। अगर आपको नॉन मॉनेटरी ग्रांट मिलता है फॉर डिप्रिशिएबल असेट, इसका मतलब कोई मशीन आपको फ्री में दे दिया, तो दो मेथड है, या तो नॉमिनल वैल्यू पे रिकॉर्ड करो एक रुपया दस रुपया सौ रुपया, या फिर ग्रांट और असेट दोनों को फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करो। तो ग्रांट को आपने रिकॉर्ड किया टेन सीआर पे, पैसा तो भरा है नहीं आपने, तो पूरा का पूरा बुक करोगे डीजीजी में, डिफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट में बुक करोगे टेन सीआर में। अब जिस रेशियो में आप आ, मशीन को डिप्रिशिएट करोगे उसी रेशियो में ये डिफर्ड इनकम को आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते हुए चलोगे, सिंपल, क्योंकि डिप्रिशिएबल असेट है, पहला चीज। दूसरा, अगर ये ही फ्री में आपको लैंड मिली होती which is a non depreciable asset, तो फिर क्या करते हैं उस केस में? तो उस केस में अगर नॉन डिप्रिशिएबल असेट पे आपको ग्रांट मिलता फ्री में, तो दो मेथड है आपके पास, या तो आप उसको नॉमिनल वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, या फिर आप फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे लैंड टू डीजीजी। अब दिक्कत ये कि लैंड तो डिप्रिशिएट नहीं होती है, तो डीजीजी प्रॉफिट एंड लॉस में कब जाएगा? तो उस केस में देखना पड़ेगा, in case of non depreciable asset you will see whether the grant is unconditional और कंडीशनल। अगर ग्रांट अनकंडीशनल है तो सारा ग्रांट जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, लेकिन अगर ग्रांट कंडीशनल है, if the grant is conditional, तो उस केस में आप क्या करोगे? उस केस में What you will have to do is conditional grant मतलब देखना पड़ेगा कंडीशन कितने इयर्स की है। If the condition is of 5 years तो आप डीजीजी को 5 साल में ट्रांसफर करके प्रॉफिट एंड लॉस में। अगर कंडीशन 10 इयर्स की है तो 10 इयर्स में ट्रांसफर करना इन प्रॉफिट एंड लॉस, ध्यान रखना। अच्छा, उसके अलावा मैंने प्रेजेंटेशन में बात भी की है कि जब बैलेंस शीट में आप दिखाओगे मशीन और डीजीजी अलग अलग दिखाना, लेकिन जब प्रॉफिट लॉस में दिखाओगे तो जो ग्रांट की इनकम है और डिप्रिसिएशन एक्सपेंस है आप नेट ऑफ करके भी दिखा सकते हो, आप अलग अलग भी दिखा सकते हो, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। ये था नॉन मॉनेटरी ग्रांट के बारे में। फिर आता है मॉनेटरी ग्रांट, मतलब आपको पैसा मिला है, पैसा। It can be for 3 things, for depreciable asset, for non depreciable asset, या फिर grant for any expense incurred, that is revenue nature वाला ग्रांट, ठीक है। क्लियर? यस, आगे बढ़ते हैं। यस, तो अब मॉनेटरी ग्रांट है, कैश में मिला है फॉर डिप्रिशिएबल असेट। तो जब डिप्रिशिएबल असेट में आपको कोई भी ग्रांट मिलता है तो उस केस में आपको, मैंने एग्जांपल लिया हुआ है, सपोज मशीन की वैल्यू 10 सीआर, ठीक है, और गवर्नमेंट ग्रांट, गवर्नमेंट ग्रांट सपोज आपको दिया 3 करोड़ का, कैश में दिया, मॉनेटरी तो कैश में देगा। तो अब इसको रिकॉर्ड करने के दो तरीके, देखो दो ही तरीके होते हैं, या तो इस, इस ग्रांट को एसेट की कॉस्ट एडजस्ट कर देना, या फिर आप मशीन और ग्रांट दोनों को फेयर वैल्यू पे अलग अलग रिकॉर्ड कर लेना। अब कॉस्ट एडजस्ट करोगे, इसका मतलब मशीन 10 सीआर की, ग्रांट 3 सीआर का, तो मशीन नेट में 7 सीआर पे रिकॉर्ड होएगा, बराबर, और डिप्रिशिएट भी आप 7 सीआर को करना। अच्छा, एक और तरीका यह है कि आप असेट को 10 पे रिकॉर्ड करोगे, ग्रांट को अलग से दिखाओगे फेयर वैल्यू में कैश बैंक टू डीजीजी। अब you will depreciate machine also, और ग्रांट को भी in the ratio of depreciation आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते हुए चलोगे। देखो नेट इफेक्ट सेम ही आने वाला है, बात है प्रेजेंटेशन तरीके की, ठीक है, वो अलग रहेगा। आगे फिर आते हैं नॉन मॉनेटरी ग्रांट का नॉन डिप्रिशिएबल असेट। लैंड मिला, लैंड के अगेंस्ट 3 करोड़ आपको कैश दे दिया। दो तरीके, या तो कैश को, या तो जो मॉनेटरी ग्रांट है असेट की कॉस्ट से एडजस्ट कर लो, मतलब आप नेट लैंड को ही नेट 7 सीआर में रिकॉर्ड करोगे, बराबर। या फिर मेथड नंबर टू, मेथड नंबर 2, आप ग्रांट को अलग से रिकॉर्ड करोगे 3 सीआर पे। अब the again the problem is land तो डिप्रिशिएट होता नहीं है, तो डीजीजी का क्या करे? अरे अभी तो बताया था ऊपर, अगर ग्रांट अनकंडीशनल है तो डे 1 पे profit and loss, but if the grant is conditional तो उस केस में जितने साल की कंडीशन है उतने साल में ग्रांट को प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर देना, सिंपल, खत्म हो गई कहानी। उसके अलावा अगर आपको ग्रांट मिला है फॉर एनी एक्सपेंडिचर इंकर्ड, तो उस केस में क्या किया जाए? तो सिंपल है, चेक करना ग्रांट आपको कितने साल के एक्सपेंडिचर रीइंबर्स करने के लिए मिला है। अगर ग्रांट मिला है टू रीइंबर्स 1 ईयर का एक्सपेंस, तो गवर्नमेंट ग्रांट भी आप एक साल में ट्रांसफर करना प्रॉफिट एंड लॉस में। अगर ग्रांट मिला है टू रीइंबर्स 3 इयर्स के एक्सपेंस, तो ग्रांट को भी आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करना over the period of 3 years. अगर ग्रांट मिला है to reimburse any past expense, तो गवर्नमेंट ग्रांट को आप आज तुरंत ही प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर देना। मतलब in short government grant profit and loss में तो जाएगा, कब जाएगा वो देखना है। और सिंपल सा मैचिंग कंसेप्ट है, जितने साल का खर्चा उतने साल में ग्रांट ट्रांसफर कर देना प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। सिंपल होगी कहानी इसकी। फिर आता है आखिरी पर, that is refund of government grant. अगर गवर्नमेंट ग्रांट कभी रिफंडेबल हो गया तो क्या किया जाए? तो उस केस में पहले यह देखना जब ग्रांट मिला था तब क्या किया था। अगर जब ग्रांट मिला था तब आपने तुरंत का तुरंत सारा प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर दिया था, तो ग्रांट का रिफंड भी प्रॉफिट एंड लॉस से ही पे करना। तो सपोज जब ग्रांट मिला था तो एंट्री क्या हमारी रहेगी, कैश बैंक टू पीएनएल। तो जब रिफंड करोगे तो entry reverse, PNL to cash bank. अच्छा, जब ग्रांट मिला था तब डीजीजी में ट्रांसफर किया था और डीजीजी से प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर रहे थे, तो जब रिफंड करने की बारी आएगी तो जब पे करोगे तो पहले जितना बैलेंस बचा है डीजीजी में उतना आप डेबिट करना डीजीजी, बैलेंस आप ट्रांसफर कर देना प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। सो फॉर एग्जांपल मेरे, मेरे को रिफंड करना है थ्री सीआर, डीजीजी के अंदर बैलेंस बचा सिर्फ वन पॉइंट टू सीआर का, तो पहले वो राइट ऑफ करूंगा, बैलेंस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। अच्छा, एक और चीज, जब ग्रांट मिला था तब असेट की कॉस्ट से एडजस्ट किया था, याद है टेन सीआर का मशीन थ्री सीआर ग्रांट मिला तो सेवन सीआर पर मशीन को रिकॉर्ड किया। तो जब ग्रांट मिला था तो मशीन की कॉस्ट माइनस की थी, तो आज जब ग्रांट रिफंड करोगे तो मशीन की कॉस्ट में ऐड कर देना। इसका मतलब रिफंड का ट्रीटमेंट इज डिपेंडेंट कि जब ग्रांट मिला था तब क्या किया था। तुम समझ रहे हो क्या? बस उसका उल्टा कर देना, खत्म होगी कहानी। उसके अलावा एक और पॉइंट है, कभी-कभी क्या होता है गवर्नमेंट आपको ग्रांट के फॉर्म में मार्केट से सस्ते रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन दिला देता है, तो ऐसे केस में क्या किया जाएगा उसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन अपन वो करेंगे। इसी के साथ अपने ट्वेंटी के सारे कंसेप्ट हो जाते हैं। चलो आ जाओ शेरा, चलो आओ अब करेंगे क्वेश्चन, इसके क्वेश्चन करते आ जाओ। कितना बढ़िया, कितना खुशी देते हैं सब इंडेक्स, पता है क्या? और बेवकूफ लोग छोड़ के आते हैं सब इंडेक्स, बताओ यार तुम छोड़ के जाने का होता है क्या सब इंडेक्स? आओ अब ये क्वेश्चन कर ही लेते हैं। जहां गवर्नमेंट अपने को सस्ते रेट पे लोन दिलाता है, ठीक है, तो गवर्नमेंट ने फाइव परसेंट पे लोन दिलाया, मार्केट में रेट ट्वेल्व परसेंट चल रही है। तो ये क्वेश्चन हो गया financial instruments plus Ind AS twenty का। तो स्टैंडर्ड बोलता है जब भी, भी आपको सस्ते रेट पे लोन दिलाता है तो आप पहले लोन का निकालो present value at the rate of EIR। तो मैंने निकाले लोन की प्रेजेंट वैल्यू, यहां आप क्या फॉलो करोगे, यहां आप अपने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के स्टेप फॉलो करोगे। Step number one cash flows, step number two fair value relationship है, क्यों, कौन सी रिलेशनशिप है, गवर्नमेंट ग्रांट की रिलेशनशिप है। तो सारे कैश फ्लोज को आप लगाओगे present value at the rate EIR, ये आपकी आएगी fair value of the loan. Loan लिया था पचास लाख का, फेयर वैल्यू है thirty seven point three eight. तो जब बैलेंस होता है between this two, fifty lakhs and this, उसको बोलते हैं गवर्नमेंट ग्रांट, बराबर twelve sixty one six seventy two. अब इस ग्रांट का मैं क्या करूं, देखो लोन को तो अपन एलएटी बना के ट्रांसफर करेंगे, मतलब एमोर्टाइज वगैरह करेंगे, इसका क्या करेंगे? तो आधे लोग गलती पता है क्या करते हैं, बोलते गवर्नमेंट ग्रांट है, इसका ट्रीटमेंट आधे लोग बोलते हैं जितने साल का लोन है उतने साल में राइट ऑफ करने का, द आंसर इज रॉन्ग। अगर आप बोलोगे लोन के टेन्योर में राइट ऑफ करो, द आंसर इज रॉन्ग। इसका क्या होएगा, इसका डिपेंडेंसी विल डिपेंड, इसका क्या करना है, इट विल डिपेंड कि लोन किस पर्पस के लिए लिया था, लोन कितने साल का था उससे फर्क नहीं पड़ता है, लोन किस पर्पस के लिए लिया था उससे फर्क पड़ता है। तो उसका कंटिन्यूएशन इलस्ट्रेशन नंबर फाइव के अंदर है, तो फाइव वाला पढ़ो। तो अलग अलग केसेस दिया हुआ है। सपोज आपको ग्रांट, आपने लोन लिया था फॉर इमीडिएट रिलीफ, है ना, तो सारा का सारा ग्रांट जाएगा डे वन पे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। सपोज आपने लोन लिया था फॉर स्टाफ ट्रेनिंग एक्सपेंस चार साल के लिए, तो डीजीजी ट्रांसफर का प्रॉफिट लॉस में over the period of four years. Suppose loan लिया था to depreciate a financial, to depreciate a, sorry, to finance a depreciable asset. क्या जंबल द वर्ड्स खेल रहे हो sir, to finance a depreciable asset. तो डीजीजी को ट्रीट करने के दो तरीके हैं, या तो जितना भी ग्रांट है उसको पीपी के कॉस्ट से नेट ऑफ कर दो, या फिर पीपी जिस रेशो में डिप्रिशिएट हो रहा है उसी रेशो में आप डीजीजी को ट्रांसफर करो प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, ऐसा। तो illustration number four along with five पढ़ के जाना, ठीक है। ट्वेंटी से अगर रिपीट होना होगा तो ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, क्योंकि इसमें दो इंडेक्स कवर हो गए, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स भी कवर हो गया, इंडेक्स ट्वेंटी भी कवर हो गया, ध्यान रखना, ठीक है। चलो हाँ आगे बढ़े क्या, ये चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये अपना कौन सा क्वेश्चन क्या अपन इलस्ट्रेशन नंबर फोर समाप्ति की घोषणा, फोर और फाइव दोनों कर लिया अपन ने। फिर आते और कोई शानदार क्वेश्चन दिख रहा है क्या मुझे, let me see, let me see, हाँ ये रहा इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टीन। एलडीआर है, सिंपल है बट फिर भी एलडीआर है। सुनना क्या बोलता है, बोलता है अपन ने क्लीन रिवर प्रोजेक्ट के लिए ग्रांट मिला बट अभी तक कुछ काम नहीं किया है, तो ग्रांट का क्या करे। तो ऐसे केस में इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है, इन्होंने दोगलापंती से आंसर किया हुआ है। बोलता है अगर ग्रांट नॉन रिफंडेबल था, अनकंडीशनल ग्रांट दिया और बोला ही नहीं था कुछ काम करना है, तो आप भले कुछ काम नहीं किया है फिर भी आप प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन अगर ग्रांट इसके ऊपर डिपेंडेंट था कि कुछ काम करना पड़ेगा, तो आप ग्रांट को प्रॉफिट लॉस में नहीं एज अ लाइबिलिटी बुक करने का, ठीक है। ये पहला वाला पार्ट था। देखो अल्टरनेटिव दिया हो, दोनों केस आंसर क्या हुआ, आप भी दोगलापंती करके आंसर करने का। आगे सेकंड बोलते हैं एक और ग्रांट दिया इक्विपमेंट के लिए, इक्विपमेंट के लिए ग्रांट दिया है तो दो मेथड है, या तो इक्विपमेंट की कॉस्ट नेट ऑफ करो या फिर फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करो और डीजीजी को आप प्रॉफिट सॉरी प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर करो over the life of the asset. आगे तीसरा बोलता है सितंबर में बाढ़ आ गई, फ्लड आ गया, जो भी फ्लड से अफेक्ट हुए उनको ग्रांट देंगे, लेकिन एप्लीकेशन भरना पड़ेगा थर्टी जून के पहले, ठीक है। इनके फाइनेंशियल्स अप्रूव हो गए थर्टी फर्स्ट मई को, तब तक कोई भी एप्लीकेशन फाइल नहीं किया गया है। अब जब एप्लीकेशन फाइल नहीं किया गया है तो एडजस्टिंग इवेंट तो नहीं है, तो प्रीवियस में तो ग्रांट नहीं बुक कर सकते। हाँ, अगर आपने अगले साल जून तक एप्लीकेशन भर दिया तो शायद आपको ग्रांट आप रिकॉर्ड कर सकते हो, प्रीवियस ईयर में तो आप रिकॉर्ड नहीं कर सकते। अगले साल अगर एप्लीकेशन भर दोगे तो मिल जाएगा, तब रिकॉर्ड करना, प्रीवियस ईयर तो रिकॉर्ड नहीं कर सकते, सिंपल। आगे बढ़ जाते हैं।
फिर आता है एक और शानदार क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन नंबर 17 है ना, 17 ही है, नहीं 17 नहीं, सॉरी 18, 18, इलस्ट्रेशन नंबर 18, एकदम शानदार क्वेश्चन है ये वाला। सुन लो क्या बोलता है। <coughs> बोलता है ग्रांट मिलेगा 60,000 का, है ना। अब 3 साल का खर्चा 3 साल में अक्रॉस मिलेगा, मतलब एक साथ पूरा नहीं मिलेगा। 40,000 मिलेगा ईयर 1 में, 10 10 मिलेगा ईयर 2 एंड 3 में। देखो ग्रांट का पैसा कब मिलेगा उससे फर्क नहीं पड़ता है, कितना प्रॉमिस किया है 60,000, उससे फर्क पड़ता है, पहला चीज। सेकंड चीज, अब वो बोलता है ये ग्रांट तभी मिलेगा जब आप 10-10 न्यू जॉब मेंटेन करोगे फॉर 3 इयर्स, इंप्लॉय हायर करने का और 10 लोग को रखने का 3 साल तक, ठीक है। अब नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, इस 60 को ट्रांसफर करो पीएनएल में over the period of 3 years, एकदम सही है। लेकिन नॉर्मली अपन कुछ भी नहीं बोलते तो अपन इक्वली ट्रांसफर कर देते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में। लेकिन आइडियली पता है क्या होता है, अगर आपके पास जितना हर साल का खर्चा है वो दिया हुआ है तो आप in the ratio of cost transfer करोगे इन प्रॉफिट एंड लॉस। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इलस्ट्रेशन नंबर 18 की बात करूं तो मैं दिखाता हूं, जैसे ये मुझे ग्रांट मिलेगा 40 10 10, उससे फर्क नहीं पड़ता। ईयर 1 में आप खर्चा कितना करोगे इसके अगेंस्ट, एक है रिक्रूटमेंट कॉस्ट, ये वन टाइम होता है तो ये करोगे, प्लस सैलरी पे करोगे 1 लाख, ईयर 2 में will pay 1.1 lakhs, year 3 में will pay 1.2 lakhs, तो आप टोटल कितना पे करोगे 3.6 लैक्स। हर साल इतना इतना पे करोगे आप। तो आप जो 60,000 का ग्रांट है वो प्रॉफिट एंड लॉस में इन द इक्वली ट्रांसफर नहीं करोगे या इस रेशियो में ट्रांसफर नहीं करोगे, आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करोगे in the ratio of expense incurred. अगर ये नहीं होता ना अपने पास तो अपन इक्वली ट्रांसफर कर देते, जब ये होता है तो इसी रेशियो में ट्रांसफर करना होता है। तो ग्रांट 60 है, अब पैसा कितना मिला उससे फर्क नहीं पड़ता है, टोटल ग्रांट 60 था ना, तो 60 को बांटेंगे in year 1 2 3 in the ratio of cost. तो पहले मैंने एंट्री बताई, फिर मैंने आईसीआई का टेबल समझाया। पहले एंट्री देख लो क्या है। जैसे पहले तो आपको पैसा मिलेगा 40,000, पैसा मिला वो ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस में कितना जाएगा, तो 60,000 into 130 divide by 360, इस रेशियो में जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। फिर ईयर 2 में वापस से थोड़ा पैसा मिलेगा, फिर ईयर 2 में कितना ग्रांट बुक करोगे, 60,000 into 110 divide by 360, देखो 60 into 110 divide by 360। फिर ईयर 3 में थोड़ा पैसा मिलेगा, बुक कितना करोगे, remaining 60,000 into 120 divide by 360, तो इतना बुक करोगे रिमेनिंग, ऐसा तुम समझे। अब एक्चुअली एंट्री पूछी नहीं थी, एक टेबल पूछा था, तो ऐसे ने कैसे किया है, एक टेबल बनाया कि डीजीजी का ओपनिंग कितना था, डीजीजी का ओपनिंग कैसे है, जितना पैसा मिला वो डीजीजी का ओपनिंग। प्रॉफिट एंड लॉस में कैसे ट्रांसफर किया, रेशियो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, उतना ट्रांसफर किया, इतना क्लोजिंग बचा। फिर आपने 10,000 और पैसा रिसीव किया तो डीजीजी का बैलेंस बढ़ गया, फिर इतना ट्रांसफर किया, इतना बचा, फिर आपने और 10 रिसीव किया, फिर बाकी ट्रांसफर किया, बैलेंस खत्म हो जाएगा। ऐसा क्लियर है क्या वाला पार्ट खत्म हो गया इसकी कहानी। ये था इलस्ट्रेशन आपका नंबर 1, सॉरी इलस्ट्रेशन नंबर 7 18 खत्म। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 1 इतना मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एलडीआर मैंने बोला क्योंकि एग्जाम के लिए अच्छा है, बट वैसे बहुत सिंपल है। उसमें अलग टाइप का आपको लोन दिया हुआ है, सॉरी ग्रांट दिया हुआ है, लैंड के लिए मिला तो क्या करने का है ना, इमीडिएट रिलीफ के लिए मिला तो क्या करने का, ये सब अपन ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कंसेप्ट के अंदर, तो एक बार सिर्फ रीडिंग दे देना इसको, ठीक है, ये हो गया। उसके अलावा लेट मी सी और कोई ढंग का क्वेश्चन है क्या। हाँ ये, ओ हो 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 ओहो, इतना एमटीपी 22, आरटीपी 22, क्या पता एग्जाम 23 है। चलो सुन लो, जबरदस्त क्वेश्चन है। और है ना, आईसीएआई की एक आदत है, वो है ना तुम्हारे आरटीपी एमटीपी से नहीं पूछता है, वो तुम्हारे पिछले आरटीपी एमटीपी से पूछता है, समझ रहे हो? आ, ये ना बनाया। हाँ सुन लो, तो अच्छा क्वेश्चन है, देख लो क्या बोलता है। अब वो बोलता है कि हमने सबसे पहले ग्रांट लिया, इंटरेस्ट फ्री ग्रांट लिया। मैंने बोला ओके, है ना, इंटरेस्ट फ्री ग्रांट अपने को मिला, जो काम की बात है वो करते हैं। पांच साल के लिए, पांच साल में आपको लोन वगैरह इंटरेस्ट फ्री लोन मिला है पांच साल के लिए, रीपे कर देना फाइव ईयर्स में, ठीक है। <coughs> इंटरेस्ट मतलब जीरो परसेंट पे मिला है। तो पहले तो आप ग्रांट निकालोगे, ग्रांट कैसे निकालेंगे, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट वाला स्टेप फॉलो करेंगे। तो देखो वही किया हुआ है मैंने, क्वेश्चन नंबर थ्री है ना। तो देखो मैंने इंटरेस्ट कूपन वगैरह कुछ नहीं है, इसकी निकाली आपने फेयर वैल्यू, जो डिफरेंस है वो आपका ग्रांट है, ये आपका ग्रांट है, ठीक है। ग्रांट का क्या करोगे, write off over five years. Sir five years की लोन के लाइफ में तो आपने मना किया था, एक्चुअली असेट की लाइफ भी फाइव ईयर्स ही है, तो मैं तो लाइफ ऑफ द असेट में राइट ऑफ करूंगा इसको, ठीक है। फिर क्या बोलता है, बोलता है अगर आपने ब्रीच करा तो आपको लोन रीपे करना पड़ेगा पूरा, उसके साथ दस लाख की पेनल्टी भी लगेगी। मैंने बोला ठीक है। मार्केट का रेट ई I R twelve percent है, है ना। फिर बोलता है प्लांट वगैरह इंस्टॉल किया, और आगे किधर तो बोला है कि दो साल के बाद रायता फैला दिया। किधर बोला देखने दो मुझे जरा। हाँ ये बोलता है गवर्नमेंट ने सरप्राइज टेस्ट किया। सोच रहा तुम्हारा भी आई से सरप्राइज टेस्ट कर दे तो कभी मजा आ जाएगा। हाँ तो दो हज़ार तेरह में दो साल के बाद रायता फैल गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे सुन लो। तो सबसे पहले आप जब पूरा अकाउंटिंग करोगे तो आपने पूरा फेयर वैल्यू वगैरह निकाला, गवर्नमेंट ग्रांट वगैरह भी निकाला, डीजीजी वगैरह सब आपने निकाला। अब इसको आप दो साल तक राइट ऑफ कर चुके हो, थोड़ा सा two by five write off कर चुके हो, और ये लोन भी कितना बचा रहेगा दो साल के एलईटी के बाद, इतना बचा होगा। तो एलईटी बनाओ दो साल का, दो साल के बाद लोन बचा इतना, डीजीजी बचा इतना। अब आपने पेमेंट कितना किया है, तो आपको एक तो लोन का पूरा पैसा पे करना है और बाकी आपको पेनल्टी पे करनी है। तो जब लोन का पैसा पे करोगे तो आप बोलोगे to cash bank twenty five lakhs, है ना। बाकी जो एफएल है राइट ऑफ हो जाएगा, डीजीजी राइट ऑफ हो जाएगा, तो seventeen point seven nine write off, six point जो भी है फोर राइट ऑफ, बैलेंस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। पहला। दूसरा दस लाख की पेनल्टी पे करनी है, सीधा प्रॉफिट एंड लॉस में, profit and loss to cash bank दस लाख दस लाख, कंबाइन मारोगे तो भी चलेगा एंट्री। देखो यही किया हुआ है, पहले पूरी एंट्री मारी, रिफंड की एंट्री ये रही, टू कैश बैंक इतना, जो एफ एल था write off, DGG write off, balance profit and loss, और जो पेनल्टी पे किया वो कहानी खत्म इसकी। ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। देखो क्या शानदार क्वेश्चन कराया मैंने आपको, मस्त वाला है ना। उसके अलावा आम, ये एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। ये एक्चुअली एलडीआर नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है। बोलता है फैक्ट्री के लिए ग्रांट मिला है, तो फैक्ट्री के लिए ग्रांट मिला तो दो तरीके हैं, या तो नेट ऑफ करके रिकॉर्ड करो या फिर पीपीई को अलग डीजीजी को अलग रिकॉर्ड करो। तो मैंने समरी यहाँ दिया हुआ है, सिंपल है ये वाला पार्ट इतना। उसके बाद लेट मी सी, आ, नहीं बाकी तो सिंपल है। इलस्ट्रेशन क्वेश्चन नंबर फाइव जो है आरटीपी नवंबर ट्वेंटी टू का, एलडीआर नहीं है, इट इज इजियर क्वेश्चन जो मैंने आपको ऑलरेडी कराया। पता आपको इलस्ट्रेशन नंबर फोर करवाया था मैंने, जो गवर्नमेंट ने आपको ग्रांट दिया और फिर सॉरी गवर्नमेंट ने लोन दिया सस्ते रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, वैसा ही है, बहुत सिमिलर, इससे इजी क्वेश्चन एक्चुअली। तो इसके सिंगल स्टार मार के प्रैक्टिस कर सकते हो आप, ठीक है, बस और ज्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर। नहीं करोगे तो वो भी वो वाला क्या तो ये भी हो जाता है ऑटोमेटिक, इतना कुछ है नहीं इसके अंदर, ठीक है। तो हाँ, अरे कितनी चुनरी सरकाऊ भाई, अरे कितनी चुनरी सरकाऊ, अरे कितनी कितनी चुनरी सरकाऊ बताओ। हाँ सरक, अरे तू अब सरक जा यार, तू सरक जा बस, हट जा अभी तो यहां से। अब मैं सरक करके भी थक गया भाई साहब, है ना। कि-, कितना सरकाएंगे आप बताओ, बताओ मोदी जी कितना सरकाए। हाँ शानदार। <laughs> चुनरी हवा सरक, हवा से सरक गई। एनीवेज तुम समझ गए ना, ठीक है, चलो शानदार, बहुत ही बढ़िया। हाँ अब एक आध दो छोटे और इंडेक्स कर लेते हैं। सुनो अब अपन ने ट्वेंटी कर लिया ना, ट्वेंटी थ्री कर लेते हैं क्या? एक ट्वेंटी थ्री एक और शानदार इंडेक्स है, बोरिंग कॉस्ट है ना, एकदम मजा आ जाएगा। बोरिंग कॉस्ट के आने के बहुत चांस है इस बार मेरे को लगता है, तो कर डालेगा बोरिंग कॉस्ट। अरे ब्रेक क्या, एक आध दो छोटा मोटा इंडेक्स करते, फिर छोटा दस मिनट का देता ना तुमको ब्रेक, मजा आएगा तुमको। आओ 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 मोदी जी, आओ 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 आओ, चलो हाँ रुको मैं थोड़ा चार्जिंग में लगा दूं क्या एक बार, आ जाओ आ जाओ, चलो ठीक है। देखो तुम पास हो जाओगे ना तो तुम मेरा लेक्चर रिकमेंड करना दूसरों को, ठीक है क्या, बीबी वर्चुअल डॉट कॉम पे प्रमोशन इन बिल्ड। ठीक है। देखो मैं, मैं उम्मीद रखता हूँ तुमको लेक्चर की जरूरत ना पड़े मेरे, मैं ऐसा उम्मीद रखता हूँ कि तुम पास होगे तो फिर तुम ऐसा है पक्का कि नहीं, और तुमने अगर पास होने के बाद रिकमेंड नहीं किया तुम्हारी डिग्री छीन ली जाएगी आज से, ठीक है, ध्यान रखना। चलो <coughs> बढ़े क्या आगे, हाँ ठीक है, बोलते पक्का करेंगे सर, सेल्स एग्जीक्यूटिव बन जाऊंगा आपका, पास होने दो बस, ठीक है। <laughs> हाँ ठीक है, चलो हाँ आगे बढ़े। देखो तुम्हारे भाई ने कितनी हेल्प किया तुम्हारे लिए, मेहनत कर रहा है यार, पूरी जान निकल गई है, सात घंटे से पढ़ रहे लेकिन मजा आ रहा है भाई, मेरे को मजा बहुत आ रहा है, लेकिन कुछ भी बोलो तुमको मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है मेरे को नहीं पता, मेरे को तो बड़ा मजा आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं इंडेक्स ट्वेंटी थ्री के साथ। अच्छा एक और काम, जब मैराथन खत्म हो जाएगा ना और आपको अच्छा लगा रहेगा मैराथन, तो अभी लाइव चैट में नहीं, मैराथन खत्म होने के बाद कमेंट में जाके कमेंट जरूर एक बार कर देना, थोड़ा दस सेकंड करके कमेंट कर देना। क्यों? जब कमेंट करोगे तो शायद दूसरे लोग को समझेगा कि इट वाज हेल्पफुल और नॉट, जो भी जेन्युइन कमेंट है कर देना, आपको जो पसंद आए वैसा, ठीक है। अभी नहीं तभी कमेंट कर देना, it will reach to many people. अब जब ले रहा हूं मेहनत से तो जाए ज्यादा लोग तक तो अच्छा लगेगा भाई, और कुछ नहीं। चलो एनीवेज आ जाओ, अब आते हैं बोरिंग कॉस्ट के ऊपर। मैं आपको इसमें एक बात जरूर बोलूंगा, Focus more on questions. मैं ना वैसे तो सारे इंडेक्स पे क्वेश्चन पे फोकस करना, लेकिन इसमें अभी तो मैं कंसेप्ट पढ़ा रहा हूँ, घर पे जाने का कंसेप्ट पढ़ो भी मत, सीधा क्वेश्चन करना इसका, ठीक है। चलो आ जाओ, करे आ जाओ। सबसे पहले what is the meaning of borrowing cost. Borrowing cost मतलब जब लोन लेते हो तो लोन पे क्या होता है, प्रीमियम, डिस्काउंट, इंटरेस्ट, ये सब होता है बोरिंग कॉस्ट। इन शॉर्ट आपका जो ई I R वाला इंटरेस्ट होता है, ट्रांजैक्शन कॉस्ट हो गया है ना, इंटरेस्ट हो गया, प्रीमियम हो गया, डिस्काउंट हो गया, ये सब बोरिंग कॉस्ट होता है। तो बोरिंग कॉस्ट का अपन नॉर्मली क्या करते हैं, नॉर्मली हम इंटरेस्ट ई आर वाले को प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते हैं। लेकिन स्टैंडर्ड पता है क्या बोलता है, अगर आपने कभी बोरिंग कॉस्ट क्वालिफाइंग असेट पे इंकर किया है तो उसका बोरिंग कॉस्ट आप क्या करोगे, कैपिटलाइज करोगे। अब ये ससुरी का नाते क्वालिफाइंग असेट क्या होता है? क्वालिफाइंग असेट मतलब which takes substantial period of time to get ready for its intended use, जिसको बनने में समय लगता है उसको बोलते हैं क्वालिफाइंग असेट। सर समय लगता है, कितना समय लगता है नहीं पता, जजमेंट है। एएस में बारह महीना था, इंडेक्स में कोई समय नहीं है, छह महीना, आठ महीना, चार महीना, कितना भी समय लगे क्वालिफाइंग असेट हो सकता है। तो एग्जाम में क्या करें सर, अजम्पशन लिखकर आ जाना, जो भी नोट है, सिर्फ रेडीमेड असेट नहीं होना चाहिए। अगर असेट रेडीमेड है तो क्वालिफाइंग नहीं हो सकता, बनने में समय लगना चाहिए। जैसे अपन क्वालिफाइंग असेट, सर ऐसे कैसे, सीए बनने में समय लग रहा है ना, आ, अब समझ आया सर, हाँ चलो शानदार, क्लियर <laughs> क्लियर है क्या वाला पार्ट, ठीक है। तो क्या बोलता है, interest and other cost incurred in connection of borrowing borrowing of funds qualifying asset में इंकर किया तो क्या, क्या आएगा वो कैपिटलाइज कर देना, ठीक है। बोलता भी है देखो, borrowing cost incurred for a qualifying asset capitalise, बाकी बोरिंग कॉस्ट एक्सपेंस आउट अपन कर देते हैं। अब बोलते हैं हाँ सर अब समझ आया सर, असली मतलब तो अब आया है सर। हाँ देखो एग्जाम है इसका मतलब ये नहीं कि टेंशन लेके पढ़ेंगे ये पढ़ेंगे, it is about staying cool and calm. तो जित देखो ठंडा दिमाग से बैठे ना, सुबह से जाना ना बुद्धि के अंदर, क्योंकि तुम खुशी से पढ़ रहे हो, तो है ना ऐसा हँसी खुशी पढ़ने का है, रोज होके तो है ना पढ़ने का, टेंशन किस बात का, मन तो ना वाले पांच दिन के बाद एग्जाम ही तो है, पढ़ लेंगे। हाँ चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ो। तो सुनो, अब बोरिंग भी दो तरह की होती है, एक होती है स्पेसिफिक बोरिंग। स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है, जो बोरिंग आपने स्पेसिफिकली इसी क्वालिफाइंग असेट के लिए ली थी उसको बोलते हैं स्पेसिफिक बोरिंग। तो स्पेसिफिक बोरिंग में क्या करना होता है, जितना भी इसका बोरिंग कॉस्ट है वो आप कैपिटलाइज कर देते हो। स्पेसिफिक बोरिंग में आपने कितना फंड कब यूज किया उससे फर्क नहीं पड़ता है। स्पेसिफिक बोरिंग जिस दिन लिया और अगर उस दिन से आपने काम भी शुरू कर दिया है तो सारा स्पेसिफिक बोरिंग का पैसा आप कैपिटलाइज कर सकते हो, मतलब उसका जो भी इंटरेस्ट है यू कैन कैपिटलाइज. हाँ, अगर स्पेसिफिक बोरिंग में जो आइडल फंड्स है उस पर आपने कोई इन्वेस्टमेंट इनकम कमाई तो माइनस कर देना, मतलब actual borrowing cost less investment on temporary income on temporary investment from the borrowings, ये स्पेसिफिक बोरिंग का फंड है। फिर आता है general borrowings. What is the meaning of general borrowings? सब आपका एक नहीं दो तीन लोन थे, पूल ऑफ लोन थे आपके पास अलग अलग इंटरेस्ट रेट के, है ना, आपने रैंडम पर्पस के लिए लिए थे। अब आपने सोचा पैसा खाली पड़ा है तो इसको क्वालिफाइंग असेट में यूज कर लेते हैं, बराबर, तो उसको बोलते हैं जनरल बोरिंग, ठीक है।
तो जो भी जनरल बोरिंग है इसका आपको क्या करना पड़ता है, दो स्टेप में कैलकुलेशन करने का। सबसे पहले आप निकालो कैपिटलाइजेशन रेट। ये क्या होता है sir? Nothing but a weighted average cost of capital. कैसे निकालता है सिखाऊंगा क्वेश्चन के अंदर। पहले ये निकालोगे। स्टेप नंबर टू, अब क्योंकि जनरल बोरिंग्स है तो कब कब खर्चा किया वो रेलिवेंट हो जाता है। तो जिस दिन पे खर्चा आपने किया, सपोज आपने खर्चा किया फर्स्ट जुलाई को, खर्चा किया टेन सीआर का, तो ten CR into capitalisation rate into suppose जुलाई को किया तो नाइन बाई ट्वेल्व, ऐसा ऐसा करना है आपको। स्टेप नंबर टू ये है। तो बराबर, तो जितने भी आपके इंटरेस्ट आएंगे टोटल मारो, मिलेगा borrowing cost to be capitalised, ध्यान रखना, ठीक है। आगे फिर आता है पीरियड ऑफ कैपिटलाइजेशन। कैपिटलाइज कब शुरू करोगे, कब सस्पेंड करोगे और कब खत्म करोगे। तो कमेंस तब करना जब खर्चा इंकर करना शुरू कर दिया हो, एक्टिविटी अंडरटेक कर ली हो और बोरिंग कॉस्ट भी लगना शुरू हो गया हो, तीनों होएगा तब कमेंस करने का। दूसरा सस्पेंशन, मतलब बीच में क्या कभी टेम्पररी स्टॉप करना पड़ेगा क्या? तो अगर आपका असेट में कोई एक्टिव डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, मतलब काम रुका पड़ा है, वर्कर स्ट्राइक पे चले गए, आप, आपको बुखार आ गया तो आप काम नहीं कर रहे, तो वो सब जो काम रुका हुआ है उस केस में आप उतने समय के लिए बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं करोगे। और तीसरा सेसेशन, मतलब बोरिंग कॉस्ट का, बोरिंग कॉस्ट का कैपिटलाइज स्टॉप कब करेंगे? When the asset is substantially ready for its intended use. जब असेट रेडी हो जाएगा तो you will stop the capitalization of the borrowing cost. Is this clear to everyone? Yes sir. तो जब भी एसेट रेडी हो जाएगा you will cease the capitalization, ठीक है। अभी कभी-कभी ये भी होता है कुछ कुछ असेट पार्ट्स में रेडी होते हैं। सपोज मैंने लोन लिया, उसमें तीन बिल्डिंग बना रहा हूं, अब एक बिल्डिंग रेडी हो गई, दो बिल्डिंग बन रही है, बराबर। तो क्या ये इंटरडिपेंडेंट है? आंसर इज नो. जो रेडी हो गई उसको अपन यूज कर सकते हैं ना, तो जो बिल्डिंग रेडी हो गई उसका कैपिटलाइजेशन अपन स्टॉप कर देंगे, जो बिल्डिंग अभी तक बन रही है उसका अपन कंटिन्यू करने का। तो अगर इसका मतलब अगर असेट्स पार्ट्स में रेडी होता है और जो पार्ट रेडी हो गया it is capable of being used separately, तो उसका कैपिटलाइज स्टॉप कर देना, बाकी सबका कंटिन्यू करना, सिंपल है, क्लियर। बस उसके बाद है एक्सचेंज डिफरेंस वाला कंसेप्ट, इसको मैं क्वेश्चन के थ्रू समझाऊंगा बस, बाकी अदर एलिमेंट कंसेप्ट को भी क्वेश्चन के थ्रू अपन कवर कर लेंगे। तो ये बेसिक फंडा था, ठीक है, बोरिंग कॉस्ट के बारे में। अच्छा, अब आप डायरेक्टली क्वेश्चंस पाओगे बोरिंग कॉस्ट के, ठीक है, बोरिंग कॉस्ट के क्वेश्चंस पे आ जाते हैं अपन फटाफट से। अच्छा, बोरिंग कॉस्ट के जितने भी क्वेश्चन चालू करूंगा उसके पहले मैं भूल जाऊं तो एक चीज याद करा देता हूं मैं आपको। बोरिंग कॉस्ट में मैंने जब आरटीपी का वीडियो लिया था, आरटीपी मई 23 का, तो उसमें बोरिंग कॉस्ट का एक शानदार क्वेश्चन जो मैंने वहां करवाया हुआ है, तो वो प्लीज कर लेना, मैंने करवाया ना उधर, तो वो प्लीज मत स्किप करना, प्लीज कर लेना वो क्वेश्चन। थोड़ा विचित्र क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, करके ही जाना है वो वाला क्वेश्चन, पहले बता देता हूं मैं आपको, ठीक है। मैंने आरटीपी के अंदर करवाया हुआ है। सर आरटीपी कब डाली? मेरे यूट्यूब पर सर्च कर तुमको आरटीपी मिलेगा, वहां, वहां सिर्फ बोरिंग कॉस्ट वाले क्वेश्चन पर जंप मारो, किसी ना किसी अच्छे इंसान ने वहां टाइम स्टैम्प डाला होगा, तो जाके वहां क्लिक कर और वहां जाके देख लेना। बढ़िया क्वेश्चन है, क-, मैं लिख, लिख के रखो, पहले बता रहा हूं मैं आपको, फिर एग्जाम में आ गए तो बोलना मत मिरेकल मिरेकल, हाँ ध्यान रखना। चलो हाँ आगे अब आते हैं, इसके कोई शानदार क्वेश्चन करते हैं।
इसके शानदार क्वेश्चनों में एक क्वेश्चन है ये वाला, इलस्ट्रेशन नंबर थर्टीन पे आ जाओ, है ना। <coughs> थर्टीन में क्या है सुन लो। वो बोलते हैं कंस्ट्रक्शन चालू किया, कॉस्ट एस्टिमेट का सेवन लैक्स, कितना एस्टिमेट का उससे फर्क ही नहीं पड़ता है मेरे को। कब चालू किया? फर्स्ट अप्रैल को चालू किया। To finance the construction specific loan लिया, है ना, तो स्पेसिफिक लोन दो लाख का लिया। ध्यान रखना जब भी पैसा यूज करोगे पहले हम स्पेसिफिक का पैसा यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद नाइन परसेंट पे लिया स्पेसिफिक लोन, और फिर ये दो है जनरल बोरिंग, तो इसका अपन निकालेंगे weighted average cost of capital, ठीक है, सिंपल। तो कैसे निकालेंगे, ये कैसे निकलता है? टोटल इंटरेस्ट वेटेड एवरेज, मतलब सपोज लोन साल के बीच में लिया तो उतने महीने का इंटरेस्ट लेना, डिवाइड बाय टोटल लोन, बराबर। तो उससे आपको मिलेगा weighted average cost of capital, आसान भाषा में, ठीक है। तो और आपने ये ऐसे ऐसे खर्चा किया है, तो सुनना मेरी बात, स्पेसिफिक बोरिंग में सिर्फ काम शुरू होने से मतलब होता है, इसका पैसा कब यूज किया उससे फर्क नहीं पड़ता है, है ना। काम शुरू हो गया था ना, हाँ सर, तो इसका पूरा इंटरेस्ट आप कैपिटलाइज करोगे, पैसा खर्चा कब किया उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो जैसे, और मैंने क्या बताया था, पहले अपन स्पेसिफिक का पैसा यूज करते हैं, तो दो लाख का था पैसा स्पेसिफिक के लिए, तो इसमें से one point five lakh specific borrowing से यूज किया रहेगा, बाकी दो लाख में से फिफ्टी थाउजेंड स्पेसिफिक का यूज किया रहेगा। अब ये जो वन पॉइंट फाइव लाख है और रिमेनिंग पैसे वो अपन जनरल से यूज करेंगे, ये बात ध्यान रखना। तो अब इसको सॉल्व कैसे करें, तो इसका मैंने एक अच्छा फॉर्मेट बना के रखा हुआ है, आपको मैं दिखाता हूँ इसका फॉर्मेट। रुको, ये देखो फिर गरीबी दिखा रहा है। हाँ, एक बार वो गरीबी दिखाई ना इसने, मैं क्या ही कर लूंगा, रो दूंगा और क्या। सुनना, क्वेश्चन नंबर थर्टीन था ना, ये रहा देखो। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले आप निकालोगे कैपिटलाइजेशन रेट, ठीक है, स्टेप नंबर वन। तो कैपिटलाइजेशन रेट कैसे निकालोगे, total interest divide by total borrowings, ठीक है, निकाल लिया। उसके बाद आप निकालोगे borrowing cost to be capitalised. तो पहले स्पेसिफिक बोरिंग पे तो आप डायरेक्ट कैपिटलाइजेशन करोगे। सर टेन बाय ट्वेल्व क्यों लिया, क्योंकि मशीन थर्टी फर्स्ट जैन को रेडी हो चुकी थी, तो अप्रैल से शुरू किया और जब रेडी होगा तब तो बंद हो जाएगा, तो पंद्रह हजार। जनरल बोरिंग में जो पहले दो खर्चे थे आपने स्पेसिफिक से यूज किए, अगस्त में जो वन लाख फिफ्टी यूज किया वो जनरल का यूज करता ना, तो one lakh fifty into capitalisation into six by twelve. Six by twelve कैसे, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन, जैन में कंप्लीट होगा छह महीना, इसलिए छह बाय बारह। अक्टूबर में सेम चार बाय बारह, जैन में चालू किया वन बाय बारह। जब कुछ नहीं बोला गया हो तो मान लेना कि खर्चा आपने महीने के डे वन पे किया था, ठीक है। चलो, तो टोटल कैपिटलाइज कितना करोगे, ये पंद्रह हजार और ये टोटल इतना आप कैपिटलाइज करोगे। अब इस क्वेश्चन में एक और खास बात थी, एंट्री वगैरह मांगी थी कि जब आप इंटरेस्ट कैपिटलाइज करोगे तो एंट्री क्या पास करोगे। तो टोटल खर्चा आपने कितना किया है, टोटल खर्चा आपने किया है ये दो लाख और प्लस इतने खर्चे, आपने एट लाख खर्चा किए, तो ये तो कैपिटलाइज होएगा, प्लस जो बोरिंग कॉस्ट है ये टोटल वो भी कैपिटलाइज करोगे। अब बोरिंग कॉस्ट में क्या होता है, सॉरी टोटल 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 ही है वैसे, हाँ बोरिंग कॉस्ट में क्या होता है, अब दो अजम्पशन होते हैं, या तो आपने अगर इंटरेस्ट पे कर दिया रहेगा या इंटरेस्ट पेबल है। अगर पेबल है तो एंट्री ऐसी आएगी, कैश बिल्डिंग पूरा eight thirty seven to cash bank eight lakh to interest payable इतना।
लेकिन अगर इंटरेस्ट पूरा ही पे कर दिया होगा आपने तो फिर आप डायरेक्टली टू कैश बैंक पूरा कर सकते हो। सिंपल है वाला पार्ट, ठीक है, ध्यान रखना। ये था अपना इलस्ट्रेशन नंबर 13। सिंपल क्वेश्चन इतना क्रिटिकल नहीं है। जो क्रिटिकल है वो इलस्ट्रेशन नंबर 14 है। क्यों? ये पढ़ के इंसान डरेगा, है बहुत सिंपल, लेकिन पढ़ के उसको थोड़ा सा नर्वसनेस महसूस होगा। क्यों? थियरी फॉर्मेट में ऐसा दिया हुआ है, तो जब थियरी देखते हैं ना इंसान डर जाता है। बट सिंपल है वैसे। क्या बोलता है सुन लो। बोलता है हमने खर्चा वगैरह इंकर किया है, ठीक है। क्या खर्चा इंकर किया है? ये सारे खर्चे इंकर किए, इतना खर्चा टोटल हुआ है, ठीक है। फिर बोलता है हमारे पास बहुत सारे बोरिंग्स थे। अब ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या था? स्पेसिफिक बोरिंग एक है, अलग से दिया हुआ था, जनरल बोरिंग का ऐसा टेबल में दिया हुआ था। इस क्वेश्चन में फर्क इतना है कि ये ना ये सिर्फ स्टेटमेंट फॉर्म में दिया हुआ है, बट दिया हुआ डायरेक्टली ही है, सिर्फ स्टेटमेंट फॉर्म में दिया हुआ है कि ये स्पेसिफिक बोरिंग है, स्पेसिफिकली स्पेसिफिक बोरिंग है। तो इसका इंटरेस्ट कितना है? 65 इंटरेस्ट था और 20 इंटरेस्ट की इनकम है, तो नेट इंटरेस्ट कितना कैपिटलाइज करोगे? 45,000 स्पेसिफिक बोरिंग पे, और बाकी तो जनरल बोरिंग है आपके। तो बस इसका आप क्या निकालोगे? Weighted average cost of capital. बस, तो मेरे ख्याल से वो क्या हुआ रहेगा। इलस्ट्रेशन नंबर 14 है अपने पास, यस ये रहा, देखो। तो ये कैपिटलाइजेशन रेट निकाला जनरल बोरिंग के लिए, ठीक है, borrowing cost to be capitalised. तो पहला तो आप स्पेसिफिक बोरिंग का पैसा यूज करोगे, तो मैं बोलूं पहले आपके पास स्पेसिफिक बोरिंग था कितना, कितना था? 4 ईयर 7 लाख रुपीस था, तो आपने इसका 2 लाख स्पेसिफिक के लिए यूज किया रहेगा। इस 6 में से 5 लाख स्पेसिफिक यूज किया और सिर्फ 1 लाख जनरल के लिए यूज किया रहेगा। तो 1 लाख पे आएगा आपका जो भी है कैपिटलाइजेशन रेट इंटू मंथ्स का वेट्स, बराबर। 31 दिसंबर को जो खर्चा किया उस पर भी 3 महीने का आएगा। एक खर्चा अपने साल के लास्ट डे पे किया तो उस पर आप कुछ भी कैपिटलाइज नहीं करोगे, ध्यान रखना। तो ये टोटल हो गया आपका, ठीक है। सिंपल है वाला क्वेश्चन खत्म हो गया क्वेश्चन, और कुछ नहीं इसके अंदर। ये था इलस्ट्रेशन नंबर 14। फिर आएगा इलस्ट्रेशन नंबर 15। ओ हो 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 हो, इस ये तो क्वेश्चन, आ हा हा, इतना अच्छा क्वेश्चन, इतना अच्छा, मजा आ जाएगा तुमको, बहुत सिंपल है। क्या बोलता है सुन लो। इलस्ट्रेशन नंबर 15 बोलता है एक पेरेंट कंपनी है पी, उसके तीन बच्ची, तीन बच्ची मतलब तीन सब्सिडरी है, ए बी सी, ओके। अब इसमें करना क्या है, इसमें बोरिंग कॉस्ट 4 कंपनी का देना है, तीनों सब्सिडरी का और एक ग्रुप एज अ होल का, ऐसा देना है, बराबर। अब हुआ क्या, शॉर्ट में समझाता हूं आपको। वो बोलता है पहले 10 लाख का लोन लिया, खर्चा किया 15.4 का, आमदनी अट्ठन्नी खर्चा रुपया, है ना, लो बोरिंग कम लिया खर्चा ज्यादा किया, तो आप पूरे अमाउंट पे कैपिटलाइज नहीं कर सकते, आप सिर्फ बोरिंग के अमाउंट पे कैपिटलाइज कर सकते हो, ध्यान रखना। उसके अलावा बोलता है ये जो खर्चा किया ये पेमेंट अपन ने अपनी ही दूसरे कंपनी को किया है जिसने 10% मार्जिन कमाया, ये मार्जिन वगैरह कमाया, ये ग्रुप में काम आएगा, इंडिविजुअल में काम नहीं आएगा, बराबर। तो इसका सोल्यूशन कैसे बनेगा देख लो, को समझाता हूं मैं। ये रहा स्पेसिफिक बोरिंग 10 लैक्स इंटू 7%, इतना कैपिटलाइज कर दो, कहानी खत्म। आगे फिर कंस्ट्रक्शन कंपनी बोलता है बोरिंग लिया ही नहीं, सिर्फ खर्चा किया 10 लाख का क्वालिफाइंग असेट पे। अरे जब बोरिंग ही लिया नहीं तो खर्चा करने से क्या फर्क पड़ता है? अरे जब बोरिंग है ही नहीं तो बोरिंग कॉस्ट है ही नहीं, तो कैपिटलाइज मत करना कुछ भी।
अरे जब है ही नहीं बोरिंग तो नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या, तुम समझ रहे हो क्या? तो कुछ भी बोरिंग नहीं है। अरे भाई खर्चा तो किया लेकिन बोरिंग ही नहीं है, तो no interest will be capitalised. आगे बढ़ जाते हैं, है ना। फिर आता है फाइनेंस कंपनी। फाइनेंस कंपनी ने बोरिंग तो लिया है लेकिन खर्चा ही नहीं करा। इस एक, एक आदमी ने बोरिंग नहीं लिया, खर्चा कर दिया, एक ने बोरिंग लिया, खर्चा ही नहीं करा, तो इसमें भी कोई बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज नहीं करेंगे, बिल्कुल क्वालिफाइंग असेट है ही नहीं। ये इंडिविजुअल कंपनी का हो गया। फिर आता है ग्रुप कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। ग्रुप में तेरा मेरा मत देखना, देखना टोटल खर्चा क्वालिफाइंग पे कितना किया है और टोटल लोन कितने हैं। ग्रुप में टोटल दो लोन है, एक है सेवन परसेंट का लोन और एक ये वाला सेवन परसेंट का लोन, बराबर दो लोन है, एक और दो, तो दोनों का सेवन परसेंट रेट है, तो सेवन परसेंट डब्ल्यू एस सी सी हो गया, weighted average cost of capital. उसके बाद खर्चा कितना किया, तो दो खर्चे किए थे। ग्रुप में तेरा मेरा मत देखना, तूने किया मैंने किया नहीं, टोटल ग्रुप में क्वालिफाइंग असेट पे कितना खर्चा किया, एक तो फिफ्टीन लाख फोर्टी था, बट ये इंक्लूडिंग टेन परसेंट मार्जिन था, तो अपने को एक्सक्लूडिंग मार्जिन चाहिए ग्रुप पॉइंट ऑफ व्यू से, तो फोर्टीन लाख आता है। और दूसरा खर्चा अपन ने कब किया था, दस लाख का खर्चा किया था क्वालिफाइंग असेट पे, तो ये दो खर्चे पे आप क्या करोगे, बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज करोगे, कहानी हो जाएगी खत्म, दैट्स इट। वाह मजा आ गया सर, फील आ गया एकदम ही। आगे बढ़ जाते हैं, आगे आता ओ हो हो फिर आ गया फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हर इंडेक्स में कहां से घुस घुस के आ जाता है, ये तो खास बात है इसकी, है ना। ये शादी का फुप्पा है, हर जगह जाके घुस जाता है किधर में। सुन लो क्या बोलता है, देखो बोलता है how will you capitalise the interest when qualifying asset are funded by borrowings in the nature of bonds that are issued at discount. तो इस केस में आपका जो बोरिंग कॉस्ट है वो normal face value into coupon नहीं होगा, वो आपका फेयर वैल्यू इंटू ईआईआर होगा, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। और काम चला है दो साल तक, दो साल तक काम चला है, तो दो साल का जो एलटी का इंटरेस्ट है उतना आप कैपिटलाइज करोगे। सर ऐसे कैसे, जरा बताओ हमको कैसे करेंगे, तो दिखाता हूँ आपको। इलस्ट्रेशन नंबर सिक्सटीन किधर गया मेरा प्यारा प्यारा राज दुलारा, इलस्ट्रेशन सिक्सटीन ये रहा, देखो। तो आप पहले कैश इनफ्लोज आउटफ्लोज लिखोगे, step number one. Step number two fair value निकालोगे। अब यहाँ कोई सीएफआई नहीं है, मतलब कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, कोई पुराना रिलेशनशिप भी नहीं है और कोई लेवल इनपुट भी नहीं है। ये सब क्या होता है सर, एफआई अगर नहीं आता तो वहां सीखेंगे, ठीक है। तो इस केस में हम डायरेक्टली मानते हैं fair value is equal to TP, तो आपका जो डे वन का इनफ्लो आउटफ्लो है वही आपका फेयर वैल्यू होगा, ठीक है। अगर आप चाहो प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो भी निकालोगे तो भी सेम आंसर आएगा, ठीक है। एनीवेज ईआईआर दिया हुआ है, एलएटी बनाओ दो साल का, opening interest at the rate EIR, repayment closing. तो ये जो भी दो साल का इंटरेस्ट है यही आपका बोरिंग कॉस्ट होगा कैपिटलाइज करने वाला, ऐसा। तो बेसिकली मेजरली ये क्वेश्चन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का, ये ध्यान रखना। सिक्सटीन शानदार क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन करके जाना। आगे आता है इलस्ट्रेशन नंबर सेवनटीन, ये भी मस्त क्वेश्चन है। बोलता है लोन लिया सिक्स ट्वेंटी का, लोन का पैसा कैसे यूज किया ये देखना। बोलता है फाइव लाख टेन इंकर किया प्लांट मशीनरी पे, तो इस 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 फाइव लाख टेन पे जितना भी इंटरेस्ट है कैपिटलाइज कर देना। फिफ्टी फोर दिया advance to supplier for additional assets, है ना, जो इंस्टॉल करेंगे हम लोग, तो ये भी क्वालिफाइंग असेट पे इंकर किया है, भले ही एडवांस दिया। देखो बोरिंग कॉस्ट में ये नहीं बोलते खर्चा अक्रू हुआ तब कैपिटलाइज करना, जब आप पेमेंट कर दोगे तब उतना खर्चे पे कैपिटलाइज कर सकते हो, बराबर। तो इसका जितना भी अमाउंट है कैपिटलाइज कर देना। उसके अलावा बैलेंस अपन ने वर्किंग कैपिटल के लिए यूज किया तो वो कैपिटलाइज नहीं कर सकते, ये आप एक्सपेंस आउट करोगे।
सिंपल। तो बस जितना भी इंटरेस्ट है वो तीनों के अंदर बांट देना और कैपिटलाइज कर देना। तो जितना भी इसमें प्लांट मशीनरी एडवांस पे जो भी था वो कैपिटलाइज करोगे, बाकी जो वर्किंग कैपिटल पे था वो एक्सपेंस आउट करोगे, खत्म कहानी, हो गया क्वेश्चन, वो लास्ट क्वेश्चन। फिर आता है एक और शानदार क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1। ये सेम क्वेश्चन आईसीएआई ने दो बार डाला है किताब के अंदर और दोनों बार अलग ट्रीटमेंट किया है। मेरे हिसाब से एग्जाम में आया तो आप दोनों में से कोई भी एक ही याद रखो, दो याद रखोगे तो भूल जाओगे। तो मैं बोलता है ऐसा वाला याद रखो, सिंपल है ये वाला पार्ट, ठीक है। अब ये क्या बोलता है ध्यान से सुनने का ट्राई करना। An entity constructs a new office building, सितंबर में कंस्ट्रक्शन चालू किया, चला दिसंबर तक, और वो बाद में भी कंटिन्यू होएगा बट करंट ईयर में दिसंबर तक चला, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, 4 महीना, ठीक है। फिर बोलता है ड्यूरिंग द ईयर, अच्छा चाहिए क्या इनको, इनको सिर्फ कैपिटलाइजेशन रेट चाहिए, बोरोइंग कॉस्ट कितना कैपिटलाइज करना है वो नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, कैपिटलाइजेशन रेट चाहिए। आगे बोलता है हमारे पास 9% डिबेंचर्स थे, 30 लाख का फेस वैल्यू। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ओवरड्राफ्ट का है। बोलता है ओवरड्राफ्ट था 4 लाख का, which increased to 8 lakhs in December. Interest was paid on overdraft at 12% until 1st October and then rate increased to 15%. Sir ये क्या जंबल द वर्ड्स का समझा ही नहीं, सुन लो मेरे बात ध्यान से। ओवरड्राफ्ट की बात करता है तो किधर लिख के बताऊं, इधर ऊपर लिख के बताता हूं आपको। ओवरड्राफ्ट सुन लो, ये ओडी है मेरा। तो बोलता है ओडी 4 लाख था, पहले कितने महीने का ओडी, 12 महीने का ले लेते हैं, ठीक है। तो बोलता है 4 लैक्स था which increase to 8 lakhs in December. तो दो ओडी थे, एक 4 लाख का और एक 8 लाख का। पहले 11 मंथ्स के लिए इट वाज 4 लैक्स, फिर लास्ट के 1 मंथ के लिए इट बिकेम 8 लैक्स। फिर क्या बोलता है, इंटरेस्ट वाज 12% अंटिल अक्टूबर। तो पहले 11 महीने में से 9 महीने तक इंटरेस्ट था 12%, उसके बाद ये 2 महीने इंटरेस्ट हो गया 15% और ये वाला एक महीने के लिए इंटरेस्ट हो गया 15%। बस अगर आपने ये टेबल बना लिया तो आपके लिए कहानी सिंपल है। क्यों, आपको क्या निकालना होता है कैपिटलाइजेशन रेट में, total interest divide by total weighted average borrowings, बराबर। अब टोटल इंटरेस्ट कैसे मिलेगा, है ना, टोटल इंटरेस्ट कैसे मिलेगा आपको, या टोटल वेटेड एवरेज बोरिंग्स। तो आप इंटरेस्ट कैसे निकालोगे, 4 lakhs into nine by twelve into twelve percent, है ना, 4 lakhs into 2 months into two by twelve into fifteen percent, 8 lakhs into one by twelve into fifteen percent, total interest overdraft का मिलेगा और डिबेंचर का इंटरेस्ट भी ऐड कर देना उसके अंदर। डिवाइड बाय टोटल बोरिंग्स कैसे मिलेगा, बोरिंग में बस रेट मत कंसिडर करो, रेट भूल जाओ। तो बोलोगे 4 लैक्स इंटू इलेवन बाई ट्वेल्व, है ना, सॉरी हाँ नहीं नहीं, 4 lakhs into nine by twelve, 4 lakhs into two by twelve और 8 लैक्स इंटू वन बाई ट्वेल्व, वैसा तो रेट भूल जाना बस, वैसा मिल जाएगा आपको सिंपल। तो ये, ये जो टेबल है ये इंपॉर्टेंट है, टेबल है ना, है ना, टेबल है ना, नहीं चलो ठीक है, ध्यान रखना। तो ये अच्छा क्वेश्चन है। अब जो आईसीएआई ने दूसरा तरीका किया है उसमें 12 मंथ्स नहीं लिया हुआ है, उसमें सिर्फ 4 महीने का कंसिडर किया हुआ है। तो मैं बोलता दोनों में से कोई भी एक याद कर लो, ऐसा करोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। क्लियर है यहां तक? यस, आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद है illustration number, question number 2। Question number 2 आ गया अपने पास। अब वो क्या बोलता है ध्यान से सुनना। वो बोलता है हमारे पास एक लोन है जिसका W S C C 11% है, ठीक है। अब वो क्या बोलता है, हमने दो तरीके से खर्चे इंकर किए। अगर आप पूछोगे हर महीने खर्चा अक्रू कितना हुआ, तो इतना इतना अक्रू हुआ।
और अगर आपसे पूछे कि हर महीना आपने खर्चा एडवांस में कितना दिया, मतलब कैश बेसिस पे देखे तो कैश बेस पे इतना इतना आपने खर्चा किया है। अब जब आप borrowing cost to be capitalise निकालोगे तो आप कितना खर्चा अक्रू हुआ वो देखोगे या कितना खर्चा कैश बेसिस पे पे किया वो देखोगे। तो आइडियली पहले तो अपने को दोनों के हिसाब से निकाल के देना पड़ेगा। तो इसका फॉर्मेटिंग देख लो कैसा है, देख लो इसका फॉर्मेटिंग सिखाता हूं, ये रहा। तो कैपिटलाइजेशन रेट 11% दिया हुआ है, ठीक है। Borrowing cost to be capitalised, अगर आप अक्रू के बेस पे देखोगे, सितंबर में खर्चा किया, मार्च तक चला, तो सितंबर से मार्च नहीं, सितंबर से मार्च है ना, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, बराबर 7 महीने, तो इंटू 11% इंटू 7/12। तो ये अक्रूवल के बेस पे मैंने सारे खर्चे का बोरिंग कॉस्ट निकाला। अगर मैं एडवांस के बेस पे देखूं तो मैंने सारे खर्चे का बोरिंग कॉस्ट निकाला, ठीक है। अब आइडियली आपको दोनों से आंसर करना है और फिर वो आपसे पूछे अप्रोप्रिएट ज्यादा कौन सा है, तो मैंने ऊपर के ही किसी क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि आपका खर्चा कितना अक्रू हो रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता है, जो आपका खर्चा पे कर रहे हो उससे फर्क पड़ता है। बोरिंग कॉस्ट में जो खर्चा आपने इंकर किया है, जो खर्चा आपने पेमेंट कर दिया है, उस बेसिस पे आप बोरिंग कॉस्ट देखते हो, कितना अक्रू हुआ उस बेसिस पे आप नहीं देखते, बराबर। तो पहले तो दोनों के हिसाब से निकालने का, विच एवर इज हायर करके मत आंसर करना ये डी की तरह, ठीक है। कोई तो बोला विच एवर इज हायर, ए हायर नहीं है, हमेशा यही ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा, समझ रहे हो, ध्यान रखना बस। उसका ज्ञान चाहिए तो एक बार रीड कर लेना, बट ज्ञान तुमको याद रहेगा नहीं तो तुम अपने हिसाब से बता देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे फिर आता है क्वेश्चन नंबर 3, आरटीपी नवंबर 22 का क्वेश्चन है, ठीक है। क्या बोलता है देख लो, बोलता है चार फेज है, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4। बोलता है फेज 1 अपना कंप्लीट हो चुका है 6 महीने के अंदर, मिड ऑफ द ईयर में फेज 1 एंड 2 कंप्लीट हो गया, ठीक है। Phase 1 and 2 mid of the year में कंप्लीट हो गया, तो इसमें जो भी खर्चा, जो भी इंटरेस्ट है, आप सिर्फ 6 महीने का कैपिटलाइज करोगे। फेज 3 एंड 4 चला पूरे साल तक, तो इसका तो आप पूरे 12 महीने का इंटरेस्ट कैपिटलाइज करोगे, सिंपल। अब ये दो फेज का आपने बंद क्यों किया? Because they are operational as they are completed, मतलब ये दोनों डिपेंडेंट नहीं है किसी और के ऊपर, बराबर। तो 1 एंड 2 जब कंप्लीट हो गए उसका कैपिटलाइजेशन स्टॉप कर देना, 3 और 4 का you can continue, in short खत्म हो गया ये वाला पार्ट। ये था क्वेश्चन नंबर 3, शानदार है, बस बाइफिकेट करना है आपको और कुछ नहीं करना है, खत्म हो गया ये वाला पार्ट। इसी के साथ, इसी के साथ ए डोला रे डोला रे डोला रे डोला, ढाई शाम रोक नहीं, रोक नहीं, रोक नहीं, ढाई शाम रोक नहीं, है ना। तू मिलने को आया था, मैंने बुलाया था, साथ बिठाया था, खाना खिलाया था, वापस न भेजा, होटल में सुलाया, बैंड के स्टूडियो में बुकिंग कराया, पर्पल है स्टूडियो, सरक सरक सरक, हा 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 हा, समझ आ गया। तो इसको भी अपन ने क्या कर दिया, सर से, अरे सर से, अरे सर से मजनू, ए मजनू चल गाड़ी निकाल, सरक सरक करते आते फटाफट, चल मजनू, चल मजनू 23 को भी कर सरक सरक सरक, तो इसको भी हो गया अपना सरक सरक सरक। तो मेरे ख्याल से now again we can take a small break, और छोटा सा ब्रेक लेने के बाद, अच्छा मैंने एक और बताया था ना, आरटीपी मई 23 का बोरोइंग कॉस्ट का क्वेश्चन करके जाना, तुमको नहीं होता तो मैंने डाल रखा है, कर लेना वो, ठीक है। चलो तो ये भी हो गया सरक। अब अपन छोटा सा लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद अपन फिर करते हैं कंटिन्यू, जितने भी अपन खींच पाएंगे खींचेंगे। और लेक्चर एंड होने के बाद मैं आपको टारगेट भी दूंगा। आज देखो ऐसा नहीं कि मैराथन 9 बजे तक देखा फिर सो गए, बताया था मैंने आपको 7 बजे तक मैराथन लूंगा, उसके बाद आप आधे घंटे का खुद ब्रेक लेना और 4 टॉपिक का टारगेट दूंगा आपको, वो करके ही आज सोना है आपको, ठीक है। तो ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद मिलते हैं। ब्रेक के बाद अपन एक और शानदार इंडेक्स कर लेंगे, ठीक है। कौन सा करेंगे सस्पेंस में रहते हैं, ब्रेक के बाद बताऊंगा। चलो तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye. चलो ठीक। अच्छा ये एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ए रुको रुको रुको, एक रह गया, एक कंसेप्ट रह गया, अरे रह गया, एक कंसेप्ट रह गया, ये वाला बोरिंग कॉस्ट का एक्सचेंज वाला कंसेप्ट रह गया। ए, रुको नहीं, ब्रेक नहीं है, इधर आओ। हाँ, बोरिंग कॉस्ट का एक कंसेप्ट रह गया, सॉल्ट एग्जांपल रह गया, अच्छा हुआ किसी ने बता दिया, सुन लो। अब इसका कंसेप्ट समझने का ट्राई कर लो, पहले एक बेसिक कंसेप्ट समझाता हूं आपको बोरिंग कॉस्ट वाले का। सुन लो क्या बोलता है। बोलता है जब आप फॉरेन से लोन लेते हो ना, तो फॉरेन से जब लोन लोगे और आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गई, तो लोन में जब रेट बढ़ जाती है तो आपके लिए नुकसान हो जाता है। तो देखो जो फॉरेन लोन पे जो इंटरेस्ट भरोगे वो तो कैपिटलाइज कर सकते हो, लेकिन जो एक्सचेंज लॉस है फॉरेन के लोन पे, क्या उसको भी आप कैपिटलाइज कर सकते हो क्या? तो उसका एक लिमिट दिया हुआ है, सुन लेना। सपोज लोन लिया 10,000 का, तब रेट 70 थी, <coughs> अब रेट हो गए 75, ठीक है। अब जो लोन पे आप इंटरेस्ट भरोगे 10,000 पे 5% भरोगे, इंटरेस्ट तो आप ईयर के एंड पे भरते हो, तो 10,000 पे 5% 500 डॉलर्स इंटरेस्ट भरोगे साल के एंड पे, तो 500 इंटू 75, ये तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन जो प्रिंसिपल अमाउंट पे एक्सचेंज लॉस हो रहा है, दैट इज 50,000 का एक्सचेंज लॉस, कैसे रेट 70 के 75 बढ़ गई ना, तो जो एक्सचेंज लॉस है इसका क्या किया जाए? तो बोलता है एक फॉर्मूला है मैक्सिमम कैपिटलाइजेशन का, आप मैक्सिमम कितना कैपिटलाइज कर सकते हो। वो बोलता है अगर आप भारत से लोन लेते, अगर आप इंडिया से लोन लेते तो आपको कितना लॉस होता, सॉरी कितना इंटरेस्ट भरना पड़ता। तो मैंने बोला अगर भारत से लोन लेता तो डे वन पे इतना लोन लेता और इतना इंटरेस्ट भरता, बराबर, माइनस आपको ऑलरेडी कितना अलाउ कर दिया है, आपको 37,500 ऑलरेडी अलाउ कर दिया ना, ये ये दोनों का डिफरेंस जो है इतना आपको मैक्स अलाउ कर सकते हैं कैपिटलाइज करने के लिए एक्सचेंज लॉस, बराबर। तो 50 में से 46,500 you can capitalise. Balance आप क्या करोगे, balance you will transfer to profit and loss. Clear है वाला पार्ट, ये पहला चीज है, सिंपल सा पार्ट, ठीक है। अब इसका एक कंटिन्यूएशन है और वो कंटिन्यूएशन है हमारे प्यारे सॉल्ट एग्जांपल के अंदर। अब वो बोलता है सुनना, अच्छा अगर फर्स्ट ईयर में लॉस आया तो आप ये करोगे, फर्स्ट ईयर में ही गेन आता, फर्स्ट ईयर में ही गेन आता तो कुछ नहीं करने का था, गेन आया तो सीधा प्रॉफिट एंड लॉस में, अगर फर्स्ट ईयर में ही गेन आता तो सीधा प्रॉफिट एंड लॉस में। अच्छा अब मैं आता हूं ये वाले क्वेश्चन पे, ठीक है। ये सॉल्ट एग्जांपल में बोलता है 1000 का लोन लिया 4% पे, रेट तभी 40 थी, बाद में रेट 50 हो गई, ठीक है। तो पहले तो आप इंटरेस्ट निकालो 1000 पे 4%, ठीक है, तो 1000 पे 4% 50 रुपीज के हिसाब से इतना इंटरेस्ट भरा, ये तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो। अब जो एक्सचेंज लॉस हुआ 40 माइनस 50, 40 से रेट हो गए 50, लॉस हुआ एक्सचेंज 10,000 रुपए का। ये लॉस को मैं कैपिटलाइज करूं क्या? तो बोलता है भारत से लोन लेते तो कितना इंटरेस्ट लगता, इतना लगता, माइनस कितना अलाउ कर दिया, इतना अलाउ कर दिया, तो जो बैलेंस है उतना आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो मैक्सिमम इतना कैपिटलाइज कर सकते हो, ठीक है। तो टोटल इंटरेस्ट कितना कैपिटलाइज किया आपने, टोटल इतना कैपिटलाइज किया और इतना एक्सचेंज लॉस आप कैपिटलाइज कर सकते हो। बैलेंस जो भी एक्सचेंज लॉस हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। ये पहला पार्ट था, ठीक है। अब फर्स्ट ईयर नहीं, अब एक साल के बाद नेक्स्ट ईयर 40 से रेट 50 हो गई थी, 50 से रेट आपकी हो गई 48, 50 से रेट गिर के 48 हो गई, तो गेन हो गया ना, है ना। तो नेक्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर नहीं सेकेंड ईयर में गेन हो गया। अब गेन कितने का हुआ, देखो सबसे पहले अगले साल में जो भी इंटरेस्ट का अमाउंट है ये तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो, इंटरेस्ट में कोई लफड़ा था ही नहीं, तो जितना भी आपका इंटरेस्ट है 4% पे वो तो आप कैपिटलाइज करो। प्रॉब्लम है कि नेक्स्ट ईयर गेन हो गया आपको, क्योंकि रेट 50 से हो गई 48, तो ये गेन का मैं क्या करूं? तो बोलता है to the extent of previous loss, जितना आपने प्रीवियस लॉस कैपिटलाइज किया था उतना गेन आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे। मतलब प्रीवियस लॉस कितना था 2800, इतना आपने कैपिटलाइज किया था, to the extent of this loss आप गेन को असेट की कॉस्ट से माइनस करोगे। जैसे कैपिटलाइज करने का मतलब क्या होता है, असेट की कॉस्ट में ऐड करना, रिवर्स कैपिटलाइज का मतलब होता है असेट की कॉस्ट से माइनस करना। तो अब मैं बोलूं ये गेन तो विद इन द लिमिट है, पहले अपन ने लॉस 2800 कैपिटलाइज किया था, अब गेन 2000 लिमिट के अंदर है ना, तो पूरा गेन आप क्या करोगे, असेट की कॉस्ट से एडजस्ट करोगे, दैट इज माइनस करोगे। ये पहला केस था। सेकेंड केस, अगर रेट 48 के बदले 44 हो जाती, ये थर्ड ईयर में नहीं जा रहे हैं, ये सेकेंड ईयर का ही केस भी है कि 48 के बदले 44 हो जाती, तो आपका गेन 6000 होता उस केस में। तो ऐसे केस में सिर्फ जितना प्रीवियस लॉस था उतना ही आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे, दैट इज 2800 ही आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे, बैलेंस गेन जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। ये सेकंड केस था। अब इसमें तीसरा केस था। तीसरा केस क्या है, बोलता है एक्सचेंज रेट 44 ही होती, लेकिन फर्क ये है बोरिंग्स 1000 की नहीं 600 की रीपे हो चुकी है, तो आउटस्टैंडिंग सिर्फ 400 है। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, तो उस केस में देखो इंटरेस्ट ऑन फॉरेन लोन जो 400 डॉलर्स पे रहेगा 4%, वो तो आप कैपिटलाइज करोगे, लेकिन जो एक्सचेंज गेन आएगा that will be on 400 dollars, that is 2400। अब ये एक्सचेंज गेन 400 डॉलर का है, तो आप ये मत बोलना sir it is within the limit of loss, gain is on 400 dollars, तो आप इसका इक्विवेलेंट लॉस निकालना। जैसे जो लॉस था 2800 का, दिस वॉज ऑन 1000 डॉलर्स, अगर इसका 400 डॉलर्स पर निकालना होता तो कितना निकलता, बराबर। तो इसका equivalent loss as per 400 dollars would have been 1120। तो इतना ही गेन आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे, बैलेंस गेन आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करोगे। ये क्वेश्चन आज तक कभी एग्जाम में नहीं आया क्योंकि सॉल्व एग्जांपल के फॉर्म में है, लेकिन शानदार क्वेश्चन है। 8 मार्क का आ सकता है, पहला केस का 2 मार्क, बराबर, मतलब पहला जो लॉस आया उसका दो मार्क और बाकी एक हर एक केस का दो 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 मार्क, तो आठ मार्क का क्वेश्चन बन के आ सकता है। तो प्लीज कर लेना भाई साहब, ठीक है। और मैं लिख लेता हूं कि आपको इंड एस 23 का भी बोर्ड नोट्स डाल देता हूं मैं आपके इस पे Telegram पे, भाई सब Telegram पे डालने वाला हूं, इफेक्टिवली यूज करना, ठीक है, तुम्हारे लिए डाल रहा हूं, ध्यान रखना। और है ना, मैं एक और चीज बोलूंगा, नोट्स मत बदली करो। अगर तुमने किसी और फैकल्टी से पढ़ रखा है, तुम उनके नोट्स यूज कर रहे हो, डोंट चेंज द नोट्स। सिर्फ जिस क्वेश्चन में आपको लगता है ना कि सर ये क्वेश्चन का सोल्यूशन मेरे पास नहीं है या ये क्वेश्चन का सोल्यूशन हमको नहीं करवाया था, उसका देखना सिर्फ। ये डे की तरह जेरोक्स वेरोक्स लेके पूरे नोट्स मत बदल लेना, अपने बुक मत बदलो भाई। मेरे को कोई मोह नहीं है कि तुम मेरे किताब से पढ़ो, अपनी किताब से पढ़ो। जहां आपको दिक्कत लगती है ना कि ये क्वेश्चन जो आपने करवाया सर मेरे पास नहीं था, उसका सिर्फ आप सोल्यूशन का प्रिंट लेके बैठ जाना बस, बाकी कुछ जरूरत नहीं है। अगर आपने मेरे से ही पढ़ रखा तब तो आपका हो गई, तो दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। चलो anyways, now we deserve a good break. अभी असली सरक हुआ है ना, बट अपन सरक कर चुके थे ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो तो अभी अपन लेते हैं एक छोटा सा और एक ब्रेक। ब्रेक के बाद एट अ स्ट्रेच वापस खींचेंगे, ठीक है। तो ब्रेक मेरे ख्याल से 15 minutes is a good time, तो अपन 5:45 को रिज्यूम करेंगे। अब ब्रेक के बाद क्या करेंगे, सस्पेंस है, चुपचाप आ जाना, ठीक है, जाना नाटक मत करो अभी। See you after the break guys, and I hope you are enjoying it, I hope you are enjoying it, ठीक है। चलो लाइक कर देना, लाइक नहीं किया था बेशर्मो, फ्री का लाइक तो कर दो। हाँ चलो, bye bye everyone, take care, see you all, see you after the break, bye bye. 5:45 को मिलेंगे।
चलो कंटिन्यू करेगा हीरो लोग, कंटिन्यू करते आ जाओ। स्क्रीन पता नहीं ब्लैक हो गई थी, बट मेरे ख्याल से now it should solve the purpose. आइए मोदी जी आइए, एक बार बता दो सब प्रॉपर है क्या?
दिख रहा है क्या तुम लोगों को सब?
आ रहा, साफ दिख रहा है माँ,
सब दिख रहा है? हाँ चलो ठीक है,
साफ दिख रहा है माँ, सब समझ आ रहा है माँ।
चलो शानदार। देखो अपने को है ना अच्छी तरीके से कंप्लीट करना जितना भी अपन करेंगे, क्योंकि उसके बाद अपना जैसे बताया था सेल्फ स्टडी भी करनी है ना आज के दिन पर आपको। यस चलो आ जाओ कंटिन्यू करते हैं। तो जैसे मैंने बताया now we will start with Ind AS 7, ठीक है, क्योंकि 7 कैश फ्लोज, देखो एक तो कैश फ्लो एक ऐसा इंड एएस है जहां मेरे को लगता है तुम मतलब इसमें प्रैक्टिस चाहिए भाई, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि मैं आपको थोड़ा सा हेल्प रिविजन में कर सकता हूँ इसमें, राइट। तो मैं आपको थोड़ा रिवाइज करवाता हूँ और आपको बताऊंगा कौन से क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके जाना, ठीक है। तो एक बार गाइडेंस दे दे फटाफट से इसके ऊपर, आ जाओ। चलो so let's start in 3 2 1 and go. चलो आ जाओ। सबसे पहले Ind AS 7 cash flows. Cash flows के अंदर अपन जब कैश फ्लो स्टेटमेंट की बात करते हैं तो पता है एक फॉर्मेट होता है, बट उसके अंदर सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं कि कैश एंड कैश इक्विवेलेंट क्या होता है। तो कैश बैलेंस, बैंक बैलेंस और ऐसे जो भी इन्वेस्टमेंट्स है which are convertible into cash within 3 months और लेस, उसको अपन बोलते हैं सीसी। अच्छा ध्यान रखना, अगर आपके पास एफडी है, एफडी का ओरिजिनल टेन्योर अगर 3 महीने से कम का है तो वो सीसी में आएगा, लेकिन एफडी का ओरिजिनल टेन्योर अगर 3 महीने से ज्यादा का था, कितना समय अभी बचा उससे फर्क नहीं पड़ता है, ओरिजिनल टेन्योर देखना, if it was more than 3 months तो वो सीसी में नहीं आएगा। सेविंग्स अकाउंट तो सीसी में आता है, बराबर। आगे <coughs> उसका बैंक ओडी सीसी का पार्ट बनता है, उसको माइनस कर देना, ठीक है। Bank OD only for the purpose of cash flow statement CC का पार्ट बनता है, बैलेंस शीट में तो वो अलग से ही लायबिलिटी साइड में दिखता है, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा क्लासिफिकेशन ऑफ कैश फ्लोज, जब अपन कैश फ्लोज की बातें करेंगे तो उसमें टोटल 3 कैश फ्लो होते हैं, operating activities, investing activities, financing activities. तो जितने भी आपके ऑपरेटिंग एक्टिविटी वाले कैश फ्लो है, इसका मतलब क्या है, फॉर एग्जांपल मैं मेरे एग्जांपल लेता हूं, जैसे मेरा बिजनेस क्या है, मेरा बिजनेस है मैं जैसे बुक सेल करता हूं मेरे क्लासेस की और मैं आपको teaching करता हूं, तो teaching से जो भी रेवेन्यू मेरे को आएगा, cash inflow from operating activity, जो भी ये करने के लिए मैं खर्चे करूंगा, जैसे बुक का मुझे प्रिंटिंग कॉस्ट लगा है ना, सैलरी वगैरह दूंगा मैं अपने इंप्लॉयज को, कमीशन दूंगा मेरे लेक्चर के सेल वगैरह पे, है ना, प्रिंटिंग एक्सपेंस वगैरह हो गया, ये जितना भी एडिटर को सैलरी वगैरह दूंगा मैं, तो उस केस में जितना भी ये खर्चा है जो मेरे बिजनेस को लेकर है उसको बोलते हैं कैश आउटफ्लोज। तो कैश फ्लोज के अंदर इनफ्लो आउटफ्लो दोनों आते हैं, और जो भी आपके बिजनेस को लेकर कैश फ्लो उसको बोलते हैं ऑपरेटिंग एक्टिविटी वाले कैश फ्लो। उसका आते हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कैश फ्लो, फिर आते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी वाले कैश फ्लो। इन्वेस्टिंग का मतलब क्या होता है नीचे समझाता हूं। इन्वेस्टिंग के अंदर जब भी, भी आप कोई भी असेट खरीदते हो, क्या करते हो, असेट खरीदते हो for usage in business. For example मैंने पीपी परचेज किया, पीपी परचेज करना और पीपी का sale, cash inflow and outflow from investing activity. Suppose आपने पैसा इन्वेस्ट किया इक्विटी शेयर्स में, इन्वेस्ट किया प्रेफरेंस में, इन्वेस्ट किया आपने डिबेंचर में, जब आप पैसा इन्वेस्ट करते हो तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होता है, ठीक है। तो पीपी <coughs> खरीदना बेचना इन्वेस्टिंग, इक्विटी शेयर पर इन्वेस्ट करना और बाद में उसको रिडीम करना इन्वेस्टिंग, बराबर। प्रेफरेंस शेयर इन्वेस्ट करना बाद में उसको बेचना इन्वेस्टिंग। सिमिलरली डिबेंचर बॉन्ड्स वगैरह सब ध्यान रखना, इसका परचेज सेल सब इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होता है। उसके अलावा फाइनेंसिंग एक्टिविटी में क्या आता है, जैसे जैसे आप फंड्स रेस करते हो, फंड्स रेस करने के तरीके क्या होते हैं, शेयर्स इशू किया, डिबेंचर इशू किया, बैंक से लोन लिया, ये सारे के सारे आपके फाइनेंसिंग एक्टिविटी होते हैं, ध्यान रखना। तो जब आप पैसा रेस करते हो ना मार्केट से, उसको बोलते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी, सिंपल। तो ये पैसा रेस करना और बाद में इसका रीपेमेंट, ये दोनों फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, ठीक है। कंफ्यूज मत हो जाना, दिमाग ठंडा करके समझ में आएगा आपको क्या बोला मैंने। उसके बाद अब है ना एक, एक और चीज है इसके अंदर कि इंटरेस्ट इनकम एक्सपेंस, इन्वेस्टिंग है फाइनेंसिंग आधे लोगों को समझता ही नहीं है, तो आपको समझाता हूं मैं, इधर आओ फटाफट से। इंटरेस्ट इनकम एक्सपेंस की बातें कर लेते हैं, आ जाओ। जैसे फॉर एग्जांपल एक मैंने ये बनाया हुआ है, सबसे पहले आप ये देखना कि क्या लोन लेना लोन देना आपका बिजनेस है या नहीं है, मतलब are you a financial institution. तो मैंने बोला नहीं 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 sir, we are not a financial institution, पहली बात। तो अभी इंटरेस्ट डिविडेंड का क्लैरिफिकेशन है कि जब आप इंटरेस्ट पे करते हो तो क्या होता है। देखो लॉजिक लगाने का, आप इंटरेस्ट कब पे करते हो, जब आप लोन लेते हो। लोन लेना इज अ फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो उस पर इंटरेस्ट पे करना is a financing activity, simple. Interest receive कब करते हो, जब आप पैसा किधर इन्वेस्ट करते हो, आपने डिबेंचर में इन्वेस्ट किया, आपने किसी को लोन दिया है ना, तो तब आप इंटरेस्ट रिसीव करते हो, मतलब आपने जब पैसा किधर इन्वेस्ट किया रहता है तब आपको रिटर्न मिलता है। तो जब इन्वेस्ट करना पैसा इज इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो इंटरेस्ट मिलना भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होता है। उसके अलावा डिविडेंड पे कब करते हो, जब आपने पैसा रेस किया होता है तो डिविडेंड पे करते हो। तो पैसा रेस करना फाइनेंसिंग, डिविडेंड पे करना फाइनेंसिंग। डिविडेंड रिसीव कब करते हो, जब आपने पैसा किधर इन्वेस्ट किया होता है। पैसा इन्वेस्ट करना इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, डिविडेंड रिसीव करना इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। तो अब इसको याद कैसे रखें, शॉर्टकट में सुनो, interest paid dividend paid is a financing, interest receive dividend receive is an investing activity, simple. <coughs> अगर यही आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते तो इंटरेस्ट पे और रिसीव दोनों आपके लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी होता। डिविडेंड वाले केस में डिविडेंड पे करना, अच्छा डिविडेंड कब पे करते हो, जब आपने कोई शेयर इशू किया रहेगा। देखो आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो या नहीं हो, शेयर इशू करना is always a financing activity, ये बात ध्यान रखना। तो अगर आपने डिविडेंड पे किया तो कब पे करते हो, जब आप शेयर इशू करते हो मार्केट में। तो शेयर इशू करना फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो उस पर डिविडेंड पे करना फाइनेंसिंग एक्टिविटी, और डिविडेंड रिसीव किया, यहां आप पैसा इन्वेस्ट करना आपका धंधा है, आपका बिजनेस है, तो ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी। इन शॉर्ट अगर मैं समराइज करूं, if you are a financial institution तो interest paid, received, dividend received, ये सब ऑपरेटिंग है। सिर्फ एक ही आपके लिए फाइनेंसिंग है और वो है डिविडेंड पे करना, दैट्स इट। ऐसा याद रख सकते हो आप, समरी आपको मैंने दे दिया, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद रिपोर्टिंग ऑफ कैश फ्लोज। अब सुनना, रिपोर्टिंग ऑफ कैश फ्लो में क्या होता है, आपके थोड़ा तीन टाइप के कैश फ्लो है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी वाले कैश फ्लो, इन्वेस्टिंग के कैश फ्लो, फाइनेंसिंग वाले कैश फ्लो, बराबर। आपको बेसिकली कैश फ्लो के अंदर रिको देना होता है, ओपनिंग से लेकर क्लोजिंग के बीच का सब रिको देना होता है, ठीक है। तो ऑपरेटिंग का जो कैश फ्लो है, अगर आपने बचपन में किया रहेगा ये चीज, तो ऑपरेटिंग के कैश फ्लो निकालने के दो मेथड होते हैं, डायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट मेथड।
बराबर। अब है ना, अगर किसी ने पहले नहीं कर रखा है, बचपन में भी नहीं किया है, तो मुश्किल होएगी। अगर किसी ने थोड़ा बहुत पहले पढ़ रखा है तो थोड़ा बहुत कर पाओगे। इसलिए मैं बोला cash flow is one Ind AS जो खुद ही प्रैक्टिस करना होता है, लेकिन फिर भी थोड़ा ज्ञान देने का ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो ऑपरेटिंग में होते हैं दो तरह के methods, direct method, indirect method. ये इसका फॉर्मेट मैं डिस्कस करूंगा, रिवाइज करवाऊंगा आपको। उसके अलावा इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग दोनों मेथड में सेम ही होता है, मतलब उसमें आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं होता, उसमें एक ही कॉमन मेथड है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये अपना चीज हो गया। उसके अलावा और काम की बातें करूं मैं तो reporting of cash flow net basis. Suppose मैंने असेट खरीदा, असेट बेचा, क्या मैं इसको नेट में दिखा सकता हूं क्या, है ना? लोन लिया, लोन दिया, नेट में दिखा दूं क्या, ऐसा तो है ना। आइडियली स्टैंडर्ड बोलता है कि आप नेट में नहीं दिखा सकते हैं, आपको ग्रॉस में दिखाना चाहिए। जैसे एग्जांपल दिया हुआ है, लैंड आपने परचेस किया 2.5 में और कोई दूसरी लैंड बेची आपने 3.5 में, तो ये एक दूसरी लैंड है, ये कोई दूसरी लैंड है, तो इसको नेट ऑफ नहीं कर सकते आप। बट एक्सेप्शन दिया हुआ है, ये आप एक बार रीड कर लोगे तो भी काम बन जाएगा, बट एग्जाम में आए तो आप कोई भी चीज नेट ऑफ मत करना, अलग अलग दिखाने का, ठीक है। फिर आता है foreign currency cash flow. Foreign currency में सिर्फ एक एडजस्टमेंट याद रखना, अगर आपके पास कोई भी कैश बैलेंस पड़ा है जिसपे है ना आपको सपोज डॉलर्स में पड़ा है आपके पास, अब आपका तो करेंसी रुपीज है, तो you will convert this into rupees, तो कुछ अनरियलाइज्ड एक्सचेंज गेन लॉस आ सकता है, तो वो एक्सचेंज गेन लॉस को आप अपने सीसीई का पार्ट बना लेना, वरना टैली नहीं करेगा। सिर्फ इतना याद रख लो, लॉजिक वगैरह में मत जाओ, सिर्फ इतना याद रख लो, सीसी का पार्ट बनाना, बिकॉज वो टैली नहीं करेगा। सीसी का पार्ट आप रिकॉर्ड कर लोगे उसको, सिंपल, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा एडिशनल पॉइंट्स में इंटरेस्ट डिविडेंड का मैंने ऑलरेडी बात कर लिया आपसे। टैक्सेस ऑन इनकम, ये जो टैक्सेस वगैरह है ये कहां जाते हैं, बराबर, तो देखना पड़ेगा कौन से कैश फ्लो पे टैक्स लग रहा है। अगर ऑपरेटिंग वाले टैक्स फ्लो पे कैश लग रहा है तो वो टैक्स भी ऑपरेटिंग में जाएगा। अगर इन्वेस्टिंग वाले एक्टिविटी पे टैक्स लग रहा है तो टैक्स भी कहां जाएगा, इन्वेस्टिंग में जाएगा। अगर फाइनेंसिंग के कैश फ्लो पे टैक्स लग रहा है तो टैक्स भी कहां जाएगा, फाइनेंसिंग में जाएगा। अब अगर क्वेश्चन में टैक्स दिया हुआ है और कुछ भी मेंशन नहीं है कि ये टैक्स कौन से वाले कैश फ्लो पे पे किया है, तो हमेशा ऑपरेटिंग का ही मानना, ध्यान रखना ये वाला पार्ट, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है investment in subsidiary associate joint venture. Normally जब आप पैसा इन्वेस्ट करते हो तो it is an investing activity, और जब आप इन्वेस्टमेंट वगैरह बेचते भी हो तो वो it is an investing का कैश फ्लो। इसमें सिर्फ एक एक्सेप्शन है, एक कैच है इसके अंदर। वो कैच क्या सुनना, सपोज आपके पास सब्सिडरी था, उसमें आपके पास 80% स्टेक था, ठीक है। अगर आपने इस 80% में सिर्फ 10% स्टेक बेचा, in short you have sold little stake which is not resulting into loss of control, तो 10% बेचोगे तो 70% अभी भी आप ही के पास है, मतलब आपने सिर्फ इतना सा स्टेक बेचा जिससे कंट्रोल नहीं गया। अगर ऐसा होता है when you are selling any stake without loss of control, तो वो इन्वेस्टिंग नहीं फाइनेंसिंग एक्टिविटी होता है। सर ऐसा क्यों? याद है क्लास में आपको मैंने शार्क टैंक का एग्जांपल दिया था, जब ओनर्स आते और ओनर्स बोलते हैं मैं आपको 5% इक्विटी दूंगा, आप मुझे इतना पैसा दो, तो वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी नहीं है, वो फाइनेंस रेस करने के लिए अपना स्टेक बेच रहे हैं। लेकिन यही स्टेक अगर वो पूरा पूरा बेच देते तो फिर वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का कैश फ्लो हो जाता, ध्यान रखना। परफेक्ट आंसर नहीं है, वेरी गुड, चलो आपको याद था, वेरी गुड। अरे याद है क्या? Yes yes Harshita, yes Pinky, yes Pranav, Shivam, Sanket, शानदार, मजा आ गया। आगे बढ़ जाते हैं। बस मेरे ख्याल से कंसेप्ट जितना हो गया। उसके अलावा अगर कोई भी नॉन कैश ट्रांजैक्शन है, मतलब बार्टर किया, <coughs> तो इसमें कैश इन्वॉल्व है ही नहीं, तो फिर इसको आप कैश फ्लो के अंदर कंसिडर मत करना। क्लियर है वाला पार्ट? क्या खत्म हो गई कहानी। चलो अब बात करते हैं क्वेश्चंस की। अब मैं ना आपको इसमें क्वेश्चन बताऊंगा, लेकिन ध्यान रखना जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ प्लीज उसको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। मैं सिर्फ क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ, बट कैश फ्लो एक ऐसा इंडेक्स है जहां सिर्फ डिस्कशन से काम नहीं बनेगा, प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलो आ जाओ। तो पहले तो इनिशियली कुछ ऐसे क्वेश्चंस है जिधर आइडेंटिफाई करना है, ऑपरेटिंग है, इन्वेस्टिंग है, फाइनेंसिंग है। तो ये अगर आपको बेस बिल्डिंग स्ट्रॉन्ग करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। इसमें अच्छा क्वेश्चन कौन सा है, एक लास्ट में क्वेश्चन आएगा आइडेंटिफिकेशन वाले में कि ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग, इन्वेस्टिंग कौन सा है। सबसे लास्ट एक क्वेश्चन है, बताऊंगा कौन सा वाला, वो जरूर कर लेना, ठीक है, बताऊंगा कौन सा वाला है। उसके अलावा एक इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स है, एलडीआर नहीं है बट मैंने लिखा भी है good question for base building. किसी को डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेथड सीखना है तो उसके लिए अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा उससे याद आया, एक बार डायरेक्ट इनडायरेक्ट का अपन ये भी डिस्कस कर लेगा मेथड, वो फॉर्मेट कैसा होता है, एक बार फॉर्मेट दिखा दूंगा को मजा आ जाएगा आपको, सुन लो। डायरेक्ट जब ऑपरेटिंग एक्टिविटीज की बात करेंगे तो डायरेक्ट मेथड में आपका फॉर्मेट कैसा होता है, कैश सेल्स लेते हो, कैश परचेज लेते हो, मतलब कैश सेल्स में से परचेज माइनस करना, कैश एक्सपेंस माइनस करना और टैक्सेस माइनस कर देना, आपको मिल जाएगा कैश फ्लो में ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। अब ये कभी कभी डायरेक्टली दिया हुआ नहीं रहता है तो आपको लेजर बनाना पड़ता है, छोटा सा लेजर बनाओगे आप, ठीक है, कैसा बनाएंगे क्वेश्चन में देखते हैं। उसके अलावा इनडायरेक्ट मेथड की जब अपन बात करते हैं, इनडायरेक्ट मेथड की, बराबर, तो इनडायरेक्ट मेथड के अंदर अपन कैसे करते हैं इसको सुनना। इनडायरेक्ट मेथड में you will start with the profit after tax, PAT से शुरू करो, है ना। अब इसमें टैक्सेस पहले एड बैक करो, क्यों? एक होता है अक्रूड वाले टैक्सेस और एक होता है जो आपने टैक्स पेमेंट किया है। तो अपन अक्रूड वाले टैक्स एड बैक करते हैं और जितना टैक्स आपने पे किया है वो माइनस करते हैं। अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो जितना अक्रू हुआ रहेगा उतना आपने पे किया रहेगा, बट कभी कभी इसका लेजर बनाना पड़ता है अपने को। तो अपन क्या करते हैं, पैट में पहले टैक्सेस अक्रूड जो भी है वो एड बैक करते हैं, आपको पीबीटी मिलता है। अब इनडायरेक्ट मेथड में क्या होता है, अपने को रिवर्स जाना होता है। इसका मतलब ये प्रॉफिट निकालते समय आपने सारे खर्चे, सारे इनकम कंसिडर किए रहेंगे। इसमें जितने भी नॉन कैश एक्सपेंस है रिवर्स करो, एक्सपेंस को रिवर्स करने के लिए ऐड करना पड़ता है। जितने भी नॉन कैश इनकम है रिवर्स करो, इनकम को रिवर्स करने के लिए माइनस करना पड़ता है। जितने भी नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, है ना, रिवर्स करो, एक्सपेंस रिवर्स करने के लिए एड बैक करना पड़ता है। नॉन ऑपरेटिंग इनकम है माइनस करो, रिवर्स करने के लिए माइनस करना पड़ता है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि अपने को cash flow from operating activities चाहिए, तो नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग ये सब अपने को एलिमिनेट करना है, तभी जाके अपने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ cash flow from operating activities. अब इसमें एक और एडजस्टमेंट करना होता है, adjustment of changes in working capital, है ना, क्योंकि आइडियली वर्किंग कैपिटल का मतलब क्या होता है, इसका इंपैक्ट आपके ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आया रहेगा, बराबर। तो अब इंपैक्ट कैसे लेंगे, अब मैं लॉजिक्स पे नहीं जा रहा हूं, इसका एक शॉर्टकट देता हूं आपको, सुनना। वर्किंग कैपिटल चेंजेस का इफेक्ट कैसे देंगे? All assets have a inverse relation with the cash flows. मैं जो बोल रहा हूं वो याद रखो, all assets have a inverse relation with the cash flows and all liabilities have a direct relation with the cash flows. इसका मतलब क्या है सर, अगर असेट बढ़ रहा है तो कैश फ्लो कम हो रहा होगा, तो इंक्रीज इन असेट्स माइनस करना, कैश फ्लो असेट गिर रहा है तो कैश फ्लो बढ़ रहा होगा, तो डिक्रीज इन असेट ऐड करना, उसको बोलते हैं इनवर्स रिलेशन। लायबिलिटी वाले केस में they have a direct relation, liability गिर रही है माइनस करना, लायबिलिटी बढ़ रही है ऐड करना। अब सर चारों याद कर सकते कंफ्यूज होएगा, कोई भी एक याद कर लो। मैंने क्या बोला, asset have a inverse relation, asset गिर रहा है, असेट सॉरी असेट बढ़ रहा है, असेट बढ़ रहा है मतलब आपने ज्यादा पैसा इन्वेस्ट किया तो कैश फ्लो कम हुआ रहेगा, इसलिए माइनस करते हैं। एक याद रहा तो बाकी सब आपके ऑटोमेटिकली बन जाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। <coughs> तो ये आपका कैश फ्लो आ जाएगा। फिर आप वापस से टैक्सेस पेड माइनस करोगे, ऊपर आपने एड बैक किया था ना टैक्सेस, है ना, अब माइनस करना पड़ेगा। क्यों? जब एड बैक किया तो आपने अक्रूड वाला एड बैक किया था, माइनस करोगे तो पेमेंट वाला माइनस करना। ये पेमेंट वाला कैसे मिलेगा? लेजर बना के मिलेगा। ये आपका जो भी कंसेप्ट है कैश फ्लो का वो खत्म होता है, इससे आपको मिलेगा कैश फ्लो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। वापस से बता दूं, नंबर्स के साथ खेलोगे तो ज्यादा मजा आएगा। एनीवे चलो कुछ क्वेश्चन बता दूं आपको, कुछ करने चाहिए आपको। एक इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स, ये क्वेश्चन बेस बिल्डिंग के लिए, जो आपको फॉर्मेट डिस्कस किया ना वो फॉर्मेट में क्या क्या कैसा आएगा उसके लिए है, लेकिन एग्जाम के लिए इतना क्रिटिकल नहीं है। एनीवे जो एग्जाम के क्रिटिकल है वो बताता हूँ आपको। हाँ, एक ये इलस्ट्रेशन नंबर टेन, एक सिंगल स्टार क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ एक चीज बतानी, मैंने क्या बताया था, जब भी फॉरेन करेंसी में आपके पास कैश बैलेंस है तो है ना, उसका जो भी अनरियलाइज्ड गेन लॉस है वो आपके सीसीई का पार्ट बनना चाहिए ताकि वो रिकंसाइल हो सके, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है इलस्ट्रेशन नंबर इलेवन, एकदम शानदार क्वेश्चन है। देखो क्या बोलता है इसके अंदर, पूरा बैलेंस शीट दिया हुआ है, ठीक है, इक्विटी एंड लायबिलिटीज दिया हुआ है और बहुत सारे एडजस्टमेंट दिए हुए हैं। अपने को क्या बोला है सुन लो, चाहता क्या पहले वो देख लो। Construct a statement of cash flows, पूरा कैश फ्लोज चाहिए using indirect method. Indirect method से पूरा स्टेटमेंट प्रिपेयर करना है, मतलब पैट, उसमें डिविडेंड, उसमें पहले टैक्स एड बैक करो, non operating non cash expense income reverse करो, changes in capital effect reverse करो, तो मिलेगा cash flow from operating activities. थोड़ा थोड़ा डिस्कशन करते हैं इसके अंदर, क्या बोलता है सुनो। पैट दिया हुआ है, ओके, तो पैट में कंसिडर करूंगा, पैट ले लिया मैंने। फिर इनकम टैक्सेस कहां दिया हुआ है, इनकम टैक्सेस यहां दिया हुआ है, तो एड बैक करो, तो मैंने एड बैक किया। देखो अभी यही पेड है, यही अक्रूड है, तो एड बैक नहीं करता तो भी चलता, लेकिन फॉर्मेट है तो एड बैक करो, नीचे वापस माइनस कर देंगे। फिर जितने भी नॉन कैश एक्सपेंस है, इसमें नॉन कैश एक्सपेंस मेरे ख्याल से दो है, एक तो डेप्रिसिएशन एमोर्टाइजेशन, तो वो एड बैक किया मैंने। उसके अलावा आपने मशीन बेची है, सिक्सटी की मशीन सेवेंटी में बेची, बराबर, तो दस लाख दस का गेन हुआ, ये नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, इसको रिवर्स करना पड़ेगा, तो अपन यहां से उसको माइनस कर देते हैं, ध्यान रखना। फिर आता है चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल। अब वर्किंग कैपिटल में क्या क्या आता है नॉर्मली, वर्किंग कैपिटल में आपका आएगा, वर्किंग कैपिटल में नॉर्मली ट्रेड पेबल आता है, उसके अलावा इन्वेंट्रीज वगैरह आता है ना। लेकिन यहां पता है क्या बोला हुआ है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में बोला हुआ है जितने भी अधर नामक चीज है, other non current, other current, सब ऑपरेशन को लेकर है। इसका मतलब सब के सब वर्किंग कैपिटल में आएंगे। नॉर्मली अपने को नहीं पता होता क्या करना है अदर्स का, यहां क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला गया है कि अदर्स को ऑपरेटिंग मानना है, तो जितने भी जगह पे अधर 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 लिखा है वो सारे आपके लिए ऑपरेटिंग हो गए। तो सबके जो भी मैंने जैसे बताया था ना, असेट बढ़ रहा है तो माइनस, असेट गिर रहा है तो ऐड, लायबिलिटी बढ़ रहा है तो लायबिलिटी का डायरेक्ट रिलेशन, लायबिलिटी बढ़ना ऐड, लायबिलिटी गिरना माइनस। तो जितने भी अदर्स वाले उसका आपको इफेक्ट लेना पड़ेगा। तो मैंने सारे अदर्स वाले का कंसिडर किया हुआ है, बराबर। अब मैं एक एक करके डिस्कस नहीं कर रहा हूं, आपको सॉल्व करना पड़ेगा, लेकिन जितने भी अदर्स वाले ध्यान रखना। अब डीटीए यहां क्या कर रहा है, नॉर्मली इनकम टैक्सेस ऑपरेटिंग ही होते हैं, तो डिफर्ड टैक्स को भी ऑपरेटिंग माना गया है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा फाइनेंशियल एसेट में ट्रेड रिसीवेबल है तो वो भी अपना ऑपरेटिंग का पार्ट बन जाता है, ठीक है। अब आपको मिला ये कैश फ्लो, उसमें आप इनकम टैक्स वापस से माइनस कर देना। अब यहाँ अक्रूड और पेमेंट दोनों सेम था तो अक्रूड ही एड बैक किया और वो पेमेंट वाला नीचे माइनस किया, आपको मिलेगा ऑपरेटिंग कैश फ्लोज का इनकम। उसके अलावा इन्वेस्टिंग का कैश फ्लोज क्या क्या लिखोगे, इन्वेस्टिंग में क्या क्या आएगा, मेरे ख्याल से एक तो आपने मशीन सेल की है वो आ जाएगा। उसके अलावा आपको पीपीई वगैरह का लेजर बनाना चाहिए, जितने भी आइटम्स है इन्वेस्टिंग वाले सबका लेजर बनाओ। क्यों? अब जैसे पीपीई है, पीपीई ये रहा थर्टीन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड और आपको ये दिया हुआ है डेप्रीसिएशन, तो मालूम पड़ेगा ना आपने कोई पीपीई नया खरीदा या बेचा तो नहीं है ना। तो देखो आपने सपोज लेजर बनाया पीपीई का, लेजर कैसे बनाओगे सिखाता हूं। ओपनिंग लिखोगे बराबर, क्लोजिंग लिखोगे, ये आपको मिलेगा क्वेश्चन से। डेप्रिसिएशन दिया हुआ है और कितना बेचा वो दिया हुआ है, ठीक है। प्रॉफिट आपने रिकॉर्ड किया, देखो आपको क्लियरली मिलेगा आपने और कुछ भी खरीदा होगा टू कैश बैंक, तो ये परचेज है, purchase of purchase of PP, investing activity, तो आपको लेजर प्रिपेयर करना पड़ेगा। Same is for intangible, again you will prepare a ledger, और उसमें शायद इन्वेस्टमेंट भी बेचा है तो इन्वेस्टमेंट बेचा है तो उसका भी अपन जो भी है इन्वेस्टमेंट बेचा ना तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। फिर फाइनेंसिंग में क्या क्या आएगा, दो ही चीजें मेरे ख्याल से, एक तो इंटरिम डिविडेंड पेड, ये एडजस्टमेंट में दिया हुआ है कि इंटरिम डिविडेंड पे किया अपन ने, और एक शायद लोन वगैरह कुछ रिपे किया है। किधर है लोन, लॉन्ग टर्म बोरिंग फाइव थाउजेंड का टू थाउजेंड हो गया, बराबर, हाँ सॉरी हाँ फाइव थाउजेंड का टू थाउजेंड हो गया तो तीन हजार रिपे किया रहेगा, तो वो माइनस करना है आपको बस। तो इससे आपको मिल जाएगा क्या, आपका cash flow from financing activity ऐसा। तो ये पूरा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, मैंने आपसे सारे डिफिकल्ट एडजस्टमेंट डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। और ये कैसे मिलेगा ये सब वगैरह, तो ये आपको लेजर बनाओगे ना, पीपी, इंटेंजिबल, इन्वेस्टमेंट्स, बोरोइंग्स, ये सब का लेजर बनाओगे तो आपको इजीली मिल जाएगा, ध्यान रखना। क्लियर है वाला पार्ट, शानदार, चलो ठीक है। अच्छा इंडिया सेवन का भी बोर्ड नोट्स चाहिए ना तुमको, सेवन का बोर्ड नोट्स रुको, सेवन का बोर्ड नोट डाल दूंगा Telegram के ऊपर, ठीक है, चलो चिंता मत करो, क्लियर। आगे बढ़ जाते हैं, लेट्स प्रोसीड फर्दर। अब आगे क्या बोलता है, फिर इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व, ये भी आप कर लेना। अगेन मेरे ख्याल से सिंपल क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ एक चीज नया है, मैं सिखाता हूं नया क्या है इसके अंदर, ठीक है। अपने को काफी सारा इंफॉर्मेशन दिया हुआ है इसके अंदर। अब करना क्या है, इसके अंदर जो प्रॉफिट दिया हुआ है ना, ये प्रॉफिट गलत है, तो कुछ रेक्टिफिकेशन के एडजस्टमेंट दिया हुआ है। जैसे वो बोलते हैं रिनोवेशन कॉस्ट कैपिटलाइज करना चाहिए था, आपने प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर कर दिया है, तो रेक्टिफिकेशन पहले आपको रेक्टिफाइड प्रॉफिट निकालना पड़ता है इस क्वेश्चन के अंदर। उसके अलावा आपने कोई सब्सिडरी में इन्वेस्टमेंट किया है, तो सब्सिडरी में जितने भी एसेट एक्वायर किए उसका भी इंपैक्ट यहाँ आने वाला है। जैसे पीपी एक्वायर किया तो आपका पीपी उतने से बढ़ जाता है, इन्वेंट्री बढ़ जाता है, ट्रेड रिसीवेबल बढ़ जाता है, तो वो सब आपके लेजर में ऐड करते हुए चलने का। तो मैं सिखाऊंगा कैसे करते हैं, फटाफट से रिवाइज करवा दूंगा, देख लो कैसे करना है। फॉर एग्जाम्पल, पहले प्रॉफिट मेरे को जो दिया हुआ था उसमें मुझे रेक्टिफिकेशन करना पड़ेगा। बहुत सारे रेक्टिफिकेशन के एडजस्टमेंट है इसके अंदर। एक तो ये था रिनोवेशन कॉस्ट, भूल से प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर कर दिया, कैपिटलाइज करना था, तो मैं क्या करूंगा, रिनोवेशन कॉस्ट को एड बैक करूंगा। उसके अलावा रेक्टिफिकेशन यहां भी करना है, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट वापस से प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर कर दिया, कैपिटलाइज करना था, तो इसको मैं वापस एड बैक करूंगा। उसके अलावा दस लाख का स्पेसिफिक बोरिंग, मैंने इसको क्या कर दिया, कैपिटलाइज करना था, प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर कर दिया, तो इसको वापस से मैं एड बैक करूंगा। तो तीन चीजें मुझे एड बैक करनी है, तो तीन चीजें मैंने मेरे ख्याल से एड बैक करी होगी। किधर गया मेरा ये, एक दो तीन, तीन चीजें एड बैक कर, रेक्टिफाइड प्रॉफिट मिला। अब फिर यहाँ डायरेक्टली पीबीटी दिया हुआ है, पैट दिया हुआ ही नहीं है, तो टैक्स माइनस करने की जरूरत नहीं है। फिर जो भी non operating non cash expense income है वो सब आप रिवर्स करोगे, ठीक है, डिप्रिसिएशन हो गया, इंपेयरमेंट वगैरह हो गया, सब हो गया। फिर चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, मेरे ख्याल से आप क्वेश्चन में कितने वर्किंग कैपिटल है, तो क्वेश्चन में अपने को दिया हुआ है inventory, trade receivable, trade payable, ये वर्किंग कैपिटल है, इसका इंपैक्ट आपको लेना पड़ेगा। अब जब इसका चेंजेस निकालोगे ना, तो एक चीज लेना भूलना मत, जो भी आपने सब्सिडरी को एक्वायर किया है उसमें भी आप, आपको कोई inventory, trade receivable, trade payable मिला है ना, तो वो सब भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा। अब सर ये कैसे कंसिडर करेंगे, सिंपल है, देखो आपको लेजर दिखा रहा हूं इसका, सुन लो। जैसे इन्वेंट्री है, ओपनिंग इतना था, क्लोजिंग इतना था, जो भी आपने एक्वायर किया उससे आपकी इन्वेंट्री बड़ी होगी ना, तो ये ओपनिंग में ऐड कर देना उसको, जो बैलेंस बचेगा वो आपका changes in working capital. Trade receivable, opening कितना था, क्लोजिंग कितना है, जो भी आपने एक्वायर किया रहेगा उसको ओपनिंग में ऐड कर देना, ये आपका changes in working capital. Trade payable है, ओपनिंग कितना था, क्लोजिंग कितना है, ओपनिंग में ऐड कर देना जो भी एक्वायर किया, चेंजेस कितना है, चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, ऐसा। तो ये आपको करना पड़ेगा, जितने भी एसेट लायबिलिटी आपने एक्वायर किए उसको सबको आप ओपनिंग में ऐड कर देने का, ठीक है। बस जो गुडविल अराइज हुआ उसको मत कंसिडर करना, गुडविल अराइज उसको कंसिडर मत करना। सर क्यों, आपने पीसी कितना पे किया है, थ्री हंड्रेड लैक्स। अच्छा एक और चीज, जब आप पीसी पे करते हो थ्री हंड्रेड लैक्स और आपने कैश बैलेंस भी एक्वायर किया है ट्वेंटी लैक्स, तो नेट नेट में आपने कितना कैश पे किया रहेगा, टू एटी। अबे तीन सौ पे करके ट्वेंटी तो एक्वायर भी कर लिया, तो नेट पीसी आपने टू एट्टी का पे किया है। ये टू एट्टी का आपके लिए इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में ऑलरेडी आ जाता है। जब इन्वेस्टिंग में आप टू एट्टी कंसिडर कर रहे हो ना, तो गुडविल ऑलरेडी इसमें कंसिडर हो गया, अलग से ऐड करने का जरूरत नहीं है, ध्यान रखना, सिंपल। उसके बाद और कुछ था इसके अंदर नहीं। और इसमें खास बात यह इस क्वेश्चन के अंदर सारे एडजस्टमेंट डिस्कस कर लिया मैंने आपसे। इसमें सिर्फ खास बात ये एक है कि इस क्वेश्चन में सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पूछा था, आपसे पूरा पूछा हुआ ही नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का, तो ये इंपॉर्टेंट है। और मैं बता दूं, अगर आपने कैश फ्लो पहले नहीं पढ़ रखा है तो आपकी मेरी सारी बातें ऊपर से निकल जाएगी, ठीक है। अगर आप सोचोगे कि मैं रिवीजन देके कैश फ्लो कर लूं, नहीं समझेगा, तो कैश फ्लो किया हुआ रहेगा तो समझेगा भाई, तो ये शॉर्टकट कोई नहीं है अपने पास, तो आपको उसको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था, सोल्यूशन मैंने दिया हुआ है इसका। आगे बढ़ जाते हैं, फिर आगे आते हैं अपना एक और ढंग का कोई क्वेश्चन देखने दो मुझे। एक और क्वेश्चन कोई है क्या अपने पास? हम्म, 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 नहीं नहीं नहीं, हाँ, इलस्ट्रेशन नंबर 17, ये वाला एक क्वेश्चन है, बराबर। क्या बोलता है सुन लो। Entity A acquired a subsidiary with entity B during the year, summarise information from the CFS, profit loss वगैरह दिया हुआ है, इज गिवन एज बिलो, ठीक है। अब वापस से ये वही वाला क्वेश्चन है जिधर आपने किसी सब्सिडरी को एक्वायर किया हुआ है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, जो भी आप सब्सिडरी का एसेट लायबिलिटी एक्वायर करोगे उसके ओपनिंग में ऐड करते हुए चलना, ठीक है। आगे फिर ऑल शेयर्स आपने एक्वायर किया 74,000 में, या आपने पीसी पे किया, इतना पीसी पे करके 2,000 का कैश आपने एक्वायर कर लिया, तो नेट में आपने कितना पे किया है, 72,000 पे किया है, ध्यान रखना। तो इत-, ये आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होती है, ये आप इन्वेस्टिंग में कंसिडर करोगे, ठीक है। अब सॉल्व कैसे करना है सर, इसमें आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट मांगा है, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग तीनों मांगा है। तो आप ऑपरेटिंग कैसे करेंगे, कुछ बोला नहीं है कौन सा मेथड फॉलो करना है, जब नहीं बोला हो तो आप कोई भी फॉलो कर सकते हो, लेकिन जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से आप इनडायरेक्ट वाला ही फॉलो कर पाओगे। तो again we will start with, actually start करना चाहिए आफ्टर टैक्स से, फिर उसमें ये टैक्सेशन जो है वो रिवर्स करना पड़ेगा, तो आएगा 70,000। उसमें जितने भी नॉन कैश एक्सपेंस है, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस इनकम है, वो सब रिवर्स करना पड़ेगा, बराबर। तो यहाँ वो किया हुआ है, देख लो, चालू किया पैट से, टैक्स रिवर्स किया, ये आपको पीबीटी आ गया। डेप्रिसिएशन इंटरेस्ट रिवर्स करके आपको मिल जाएगा ये। फिर आएगा चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, वापस से कैसा निकालोगे, मैंने सिखाया था ना, ओपनिंग क्लोजिंग, जितना भी एक्वायर किया वो ओपनिंग में ऐड कर देना, जो डिफरेंस आएगा वो आपका चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल है। एग्जाम्पल ट्रेड रिसीवेबल पे आते हैं, ये ओपनिंग था, जो एक्वायर किया वो 8000 ही है और ये क्लोजिंग था, डिफरेंस 4000। देखो बाय कैश बैंक पैसा आ रहा है, तो देखो मैंने यहाँ रिकॉर्ड किया ऐड 4000। ये करते हुए चलना आपको सबके साथ। या इसी तरीके से ऑपरेटिंग मिलेगा, इन्वेस्टिंग में एक ही है जो सब्सिडरी में इन्वेस्टमेंट किया, देखो कितना इन्वेस्टमेंट किया 72,000 का, और जो गुडविल अराइज हुआ रहेगा सब्सिडरी एक्वायर करने पे उसको अलग से रिकॉर्ड मत करना। जब आप 72 रिकॉर्ड कर रहे हो तो उसमें ऑलरेडी गुडविल आ गया भाई, अलग से मत करना रिकॉर्ड। और आपने शायद एक इंटरेस्ट का पेमेंट किया था 4000 का, वो आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आ जाएगा, बस दैट्स इट। ये वाला क्वेश्चन रिलेटिवली सिंपल है, क्लियर है वाला पार्ट? यस, चलो खत्म कहानी इसकी। मेरे ख्याल से हाँ, ये एक सिंपल क्वेश्चन है, ये एलडीआर तो नहीं बोलूंगा, एक्चुअली मैं स्टार मार्क एक सिंगल स्टार मार्क है, सिर्फ अपने को ये दिखाना है कि डायरेक्ट मेथड से कैश फ्लो कैसे निकलता है, वो निकाल सकते हो आप, लेजर बनाओगे तो इजीली आ जाएगा, तो कर लेना। इसमें सिर्फ एक एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट है, वो पता है क्या है, जब आपको फायर इंश्योरेंस क्लेम से कुछ भी रिसीव होगा तो अब ये फायर इंश्योरेंस क्लेम का पैसा ऑपरेटिंग है, इन्वेस्टिंग है कि फाइनेंसिंग है, तो क्वेश्चन चुप होता है इस केस में, मतलब एक्चुअली इंडेक्स चुप है इस केस में। तो स्टैंडर्ड बोलता है जब कुछ नहीं समझे तो उसको ऑपरेटिंग कंसिडर कर लेना, दैट्स इट, इतना ध्यान रखना आप, ठीक है, ऑपरेटिंग कंसिडर कर लेना, क्लियर। बस उसमें एक एडजस्टमेंट नया था, उसलिए वो एलडीआर था, बाकी और कुछ नहीं है उसके अंदर। उसके अलावा एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1, एमटीपी अक्टूबर में आता है, लेकिन इस क्वेश्चन में बहुत मिस्टेक्स है, है ना। अगर आप, मैंने लिखाया भी है mistakes in question and solution, मैंने क्लास में बताया भी था, तो उसको एक बार के लिए आप इग्नोर करोगे तो चलेगा, आपको रेफर करने के लिए ना, लेकिन बहुत ज्यादा मिस्टेक्स है इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, तो करने का जरूरत नहीं है। आगे आ जाओ। फिर ये क्वेश्चन नंबर 3, ये कौन से कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है सर?
मैंने बताया था ना जब भी, भी एक्सचेंज गेन लॉस आए तो इस केस में एक्सचेंज गेन लॉस मेहनत से निकालना पड़ता है। कैसे? पहले आपके पास इतना बैलेंस था ओपनिंग रेट पे इतना फोर लाख नाइनटी, फिर आपने थोड़ा पीपी खरीद लिया तो इतना बैलेंस बचा आपके पास, है ना, और रुपीज में इतना बचा। लेकिन जब आपका क्लोजिंग बैलेंस बचा और जब आप क्लोजिंग रेट पे कन्वर्ट करोगे तो कुछ डिफरेंस आ रहा है इसके बीच में, ये होता है एक्सचेंज गेन। मैंने क्या बताया था इसको, आप अपने कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट बना लेना इसको ताकि वो टैली हो जाए, बस वापस से वही है, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा और कुछ नया नहीं है। अच्छा, मैंने आपको एक बताया था ना क्वेश्चन क्लासिफिकेशन के लिए, ऑपरेटिंग क्या है, इन्वेस्टिंग क्या है, फाइनेंसिंग क्या है, तो उसके लिए शानदार क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन नंबर फाइव, ये आप कर लेना जरूर से, ठीक है। Banks, institution and other entities वाला पार्ट ये कर लेना भाई साहब, ठीक है। ये करोगे तो आपका काम बन जाएगा, मतलब वो ऊपर के जो चार पांच क्वेश्चन थे ना उसके बदले ये करोगे तो भी अच्छा क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है, ध्यान रख लेना बस। मेरे ख्याल से this is Ind AS seven का डिस्कशन। इंड एएस सेवन में वापस से बता दूं, अगर आप काफी, मैंने काफी लोग का सुना है सेवन छोड़ रखा है सर, एक तो मेरे को पत-, समझता नहीं सेवन क्यों छोड़ रखा है, तुम्हारे वो इलेवेंथ में था, तुम्हारे वो आईपीसीसी में भी था, फिर भी छोड़ रखा है, तो अगर पहले छोड़ा हुआ है तो अब तो मत करना, ठीक है, पहले पुराना पढ़ना, फिर समय मिले तो देख लेना, और अगर आपने पहले किया हुआ है तो मत छोड़ना, तो कर लेना, क्योंकि सेवन एग्जाम में कभी-कभी आठ दस मार्क का प्रकट हो जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। और बस तो सर से, अरे सर से, अरे सर से मोरी चुनरी जाए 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 जाए, सरक सरक सरक, तो सेवन को सरका दिया है, अच्छा ठीक है। अब सिक्स फिफ्टीन अपने पास हो गया है, समय का कंस्ट्रेंट है, लेकिन तो मैं पता है क्या सोच रहा हूं, जिसके रिवीजन वीडियो मेरे यूट्यूब पे नहीं है पहले वो वो कर ले क्या, है ना। तो जैसे कुछ कुछ इंडिया से जिसके रिवीजन वीडियो शायद अभी मैंने लेटेस्ट डाले नहीं है, तो वो करवा दूं पहले फटाफट से, ताकि आपको अच्छे से हो जाएगा वो चीज, ठीक है। आ जाओ, अम, अगला अपन कर लेते हैं, अम, थर्टी फोर पे आ जाओ, थर्टी फोर, ये इंटरिम financialreporting पे आ जाओ, ठीक है। इसके, इसका फटाफट से अपन कर लेते हैं, ये बड़ा स्कोरिंग चैप्टर है, सुनना क्या बोलता है ये वाला चैप्टर, है ना। इसका तो मैं डायरेक्टली आपको बोलूंगा सीधा डायरेक्ट क्वेश्चंस पे जाने का, इसको आपको कंसेप्ट करने की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन पे जाओ। इसका सिर्फ एक ही कंसेप्ट करने का कि कौन से कौन से कंपेरेटिव देने का है, कौन से कौन से कंपेरेटिव आपको देने का है, है ना। जब आप इंटरिम financialreporting प्रेजेंट करते हो तो कम, कौन से कंपेरेटिव देना, और कंपेरेटिव का क्वेश्चन आपके आरटीपी में ट्वेंटी थ्री में भी है, तो एक कंपेरेटिव वाला क्वेश्चन करने का, बाकी जो कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन है वो मैं सारे करवा रहा हूं आपसे, ठीक है। चलो आ जाओ फटाफट से अपन कर लेंगे ये वाले क्वेश्चंस, जल्दी से आ जाओ। ये फिर गरीबी दिखा रहे हैं questions, let me see, yes questions, एक सेकेंड, इंड एएस सेवन पे आ जाओ, <coughs> आ जाओ, ए, सेवन पे नहीं, थर्टी फोर पे आ जाओ, सॉरी।
थर्टी फोर पे आ जाओ फटाफट से, सारे क्वेश्चन निपटा लेते हैं इसके, क्या बोलता है सुन लो। इलस्ट्रेशन नंबर वन, वो बोलता है कंपनी हैज रिपोर्टेड सिक्सटी थाउजेंड का प्रॉफिट फर्स्ट क्वार्टर में और हर साल में इन्होंने लॉस बुक किया है फिफ्टीन थाउजेंड का, ठीक है। कॉर्पोरेट रेट ट्वेंटी परसेंट है फर्स्ट ट्वेंटी थाउजेंड पे, फोर्टी परसेंट है बाकी अर्निंग्स पे। अच्छा, आप ऐसे केस में जब इसको बोलते हैं टैक्स रेट वाले क्वेश्चन, ऐसे केस में आपको पूरे साल का टैक्स कितना है वो निकालना होता है, है ना, उसको बोलते हैं effective average annual tax rate. तो अपना इनकम था सिक्सटी थाउजेंड फर्स्ट क्वार्टर में, लेकिन फिफ्टीन थाउजेंड आप हर क्वार्टर में लॉस करोगे तो कितना बचता है बैलेंस प्रॉफिट फिफ्टीन थाउजेंड। तो आप फर्स्ट लैब में ही फॉल करोगे, कितना टैक्स भरोगे आप ट्वेंटी परसेंट का, दैट इज थ्री थाउजेंड, बराबर। तो आइडियली आपका इफेक्टिव रेट ट्वेंटी परसेंट ही रह गया उस केस में, ज्यादा कुछ आया नहीं। तो कैसे निकालोगे आप प्रॉफिट, तो इस पे ट्वेंटी परसेंट का रेट लगाना, दैट इज ट्वेल्व थाउजेंड, और बाकी पे आपका सेविंग्स होगा टैक्स का, that's it. Question number one done. फिर आएगा question number two. Question number two में कुछ नया है क्या? क्वेश्चन नंबर टू में कुछ भी नया मेरे ख्याल से नहीं दिख रहा है मुझे। हाँ हाँ, क्वेश्चन नंबर टू कर लेते हैं, आ जाओ। बोलता है income tax, sorry carry forward loss है छह सौ रुपए का इनकम टैक्स पर्पज से, पहले का लॉस पड़ा है, और अभी इन्होंने प्रॉफिट कमाया इन ईच क्वार्टर नाइन हंड्रेड रुपीज का, तो हर क्वार्टर में नाइन हंड्रेड कमाया, तो कितना कमाया into four quarters, that is nine hundred into four, that is thirty six hundred का इन्होंने प्रॉफिट कमाया है। अब जब आप टैक्स निकालोगे तो टैक्स आपको थर्टी सिक्स हंड्रेड पे नहीं पे करना है, आपको पे करना है minus six hundred, that is three thousand पे पे करना है, दैट इज फोर्टी परसेंट। तो कितना आपका टैक्स आएगा? आपका टैक्स आएगा मेरे ख्याल से ट्वेल्व हंड्रेड। लेकिन जब आप इफेक्टिव एनुअल रेट निकालोगे, क्या निकालोगे? इफेक्टिव एनुअल रेट, तो आप कैसे निकालोगे? आपका जो भी टैक्स है पूरे साल का टैक्स डिवाइड बाय पूरे साल का प्रॉफिट, डिवाइड आप नेट नेट इससे नहीं करोगे, ये तो प्रीवियस ईयर का कैरी फॉरवर्ड लॉस है ना, ये कंसिडर नहीं करोगे। इफेक्टिव एनुअल रेट के लिए करंट ईयर का tax divide by current year का नेट प्रॉफिट, करंट ईयर का नेट प्रॉफिट वाज थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो कितना रहेगा twelve hundred divide by thirty six hundred, that is equal to thirty three point three three percent. बस क्या करना है, हर साल के प्रॉफिट पे आप इतना रेट लगाओगे तो हर साल हर क्वार्टर के टैक्स एक्सपेंस कितना आएगा आपका नौ सौ इंटू दिस थ्री हंड्रेड लैक्स। समझा ये वाला पार्ट? यस डन। उसके बाद हम्म, ये तो सिंपल इलस्ट्रेशन नंबर थ्री, इलस्ट्रेशन नंबर फोर बाद में कराऊंगा। इलस्ट्रेशन नंबर फाइव पे आ जाओ। सुनो फाइव क्या बोलता है। फाइव वाले केस में बड़ा सिंपल है, बोलता है नेट प्रॉफिट ट्वेंटी लैक्स है, ठीक है। अब कुछ एडजस्टमेंट दिए हुए हैं, ध्यान से पढ़ने के एडजस्टमेंट्स। बोलता है बैड डेट्स था one C R, fifty percent have been deferred to next quarter. अब एक बात बताओ, जिस क्वार्टर में या जिस साल में बैड डेट हुआ उस साल में बुक करना होता है ना, इन लोग डिफर कर देते हैं, ऐसा नहीं चलता है, बराबर। तो जितना भी आपने डिफर किया वो गलत किया है, आपको रेक्टिफाई करना है, डिफर नहीं करना चाहिए था ना। तो इसमें से फिफ्टी परसेंट आप ऑलरेडी माइनस कर चुके थे, तो आपको बैलेंस से फिफ्टी परसेंट माइनस करना चाहिए। दैट इज ट्वेंटी लैक्स में से आप फिफ्टी थाउजेंड क्या करोगे, माइनस करोगे। डिफर अलाउड नहीं है तो आपको आज माइनस करना पड़ेगा इसको। सर पूरा क्यों नहीं कर रहे हो? अरे फिफ्टी परसेंट ही डिफर किया है तो जितना गलत किया उतना ही रेक्टिफाई करूंगा ना। आगे एडिशनल डेप्रिसिएशन फोर फिफ्टी, Resulting from change in method has been taken into consideration, ये ऐड करना लाइन उसके अंदर, तो कंसिडर कर लिया तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आगे exceptional loss 28,000 incurred during third quarter, 50% have been deferred to next quarter. नहीं चलेगा भाई, वापस इसको आज ही माइनस करना पड़ेगा, तो 14,000 आज ही माइनस करूंगा 50% इसका। उसके अलावा 5 lakh expenditure on admin pertaining to third quarter has been deferred to fourth quarter because it has more sales. अबे नहीं चलेगा, जिस क्वार्टर का खर्चा उसी क्वार्टर में बुक करने का, तो 5 लाख आज ही बुक करने का, तो 20 माइनस 50 माइनस 14 माइनस 5 आपका 14.36, तो 14.36 is your corrected net profit as per interim financialreporting, बराबर। बस हर एक चीज का थोड़ा थोड़ा एक एक शब्दों में, एक दो दो वर्ड में, तीन तीन वर्ड में रीजन देकर आने का उसको, ठीक है, कहानी खत्म। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है एमटीपी, सॉरी इलस्ट्रेशन नंबर 6 मॉडल का। क्या बोलता है, 15,000 प्री टैक्स प्रॉफिट है हर क्वार्टर में, स्लैब रेट 20% है 20,000 पे, 40% है बाकी अर्निंग्स पे। तो हर क्वार्टर में फोर्टी, 15,000 कमाओगे, टोटल कमाया 60,000, पहले 20,000 पे 20%, तो कितना टैक्स आया आपका 4,000 आ गया, और बाकी 40,000 पे, अ, कितना परसेंट है 40%, तो कितना टैक्स आया आपका 16,000 आ गया। टोटल टैक्स कितना भरा आपने 20,000, total tax divide by total earnings, तो आपको मिलेगा एवरेज इफेक्टिव रेट कितना आता है 33.33% आता है। बस हर क्वार्टर की अर्निंग्स पे आप ये रेट अप्लाई करोगे, तो हर क्वार्टर की अर्निंग्स पे आपने ये रेट अप्लाई किया तो आपको टैक्स मिलेगा। समझा गया? ओ समझ में आया क्या, मगज में आया क्या? हाँ चलो आगे, इलस्ट्रेशन नंबर 7, अगेन शानदार क्वेश्चन, क्या बोलता है सुनो। आपका एवरेज एनुअल इनकम इज 33 लैक्स, उसमें से कैपिटल गेन की इनकम है 8 लैक्स। अब जब आपको दो क्लास ऑफ इनकम होती है तो अलग क्लास ऑफ इनकम पे अलग रेट निकालने का, ठीक है। तो आपकी नॉर्मल इनकम कितनी हो जाएगी, 33 इज इंक्लूसिव कैपिटल गेन्स, तो आपकी नॉर्मल इनकम इज 25 लैक्स और कैपिटल गेन की इनकम इज 8 लैक्स। आगे बढ़ते हैं, अब बोलते हैं हर क्वार्टर में आपने इतना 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 कमाया, ठीक है, और जो कैपिटल गेन की इनकम हुई है वो क्वार्टर नंबर 3 में हुई है, ध्यान रखना। अब बोलता है कि नॉर्मल इनकम पे कैसा है, पहले 5 लाख पे 30%, बैलेंस पे 40%, मतलब 25 लैक्स में से पहले 5 लाख पे 30% लगा, दैट इज इक्वल टू 1.5 लैक्स, बाकी 20 लैक्स पे आपको 40% लगा, दैट इज इक्वल टू 8 लैक्स। टोटल कितना भरा आपने, टोटल भरा आपने 9.5 लैक्स। अब 9.5 लैक्स डिवाइड बाय 25 लैक्स, तो 9.5 डिवाइड बाय 25 इंटू 100, 38% मेरे ख्याल से आ जाता है। तो आपकी जो नॉर्मल इनकम है उस पर 38% लगेगा और जो आपकी बैलेंस इनकम है उस पर 40% लगेगा। तो अब इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा, ध्यान से सुनना। तो देखो मैंने किया हुआ है, एवरेज रेट 38% आएगा आपका, नॉर्मल इनकम पे इतना आएगा 9.5, ठीक है, कैपिटल गेन का रेट कितना है 12%। अब जो जो क्वार्टर में नॉर्मल इनकम हुई है उस पर आप नॉर्मल टैक्स रेट लगाना, बराबर। थर्ड क्वार्टर में नॉर्मल इनकम इज 4 लैक्स, उस पर नॉर्मल टैक्स रेट, और थर्ड क्वार्टर में जो सीजी की इनकम है उस पर सीजी का टैक्स रेट 12%, तो वो लगाना। बस इतना आपको ध्यान रखना है। मतलब जब दो क्लास ऑफ इनकम होती है तो दो अलग टैक्स रेट निकालना पड़ता है, सिंपल कहानी।
क्लियर है वाला पार्ट खत्म। वाह शानदार, मजा आ गया। आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है ये इलस्ट्रेशन नंबर टेन। ये भी मस्त क्वेश्चन है, टाइम पास क्वेश्चन है। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। वो बोलता है अपने पास <coughs> एक ऐसा केस है जहां अकाउंटिंग ईयर अलग है, टैक्सेशन का ईयर अलग है, बराबर। तो आपका अकाउंटिंग ईयर एंड हो रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को और टैक्सेशन ईयर एंड हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च को। अब आपको जो चार क्वार्टर दिया गया है वो चार क्वार्टर आपको अकाउंटिंग के हिसाब से दिया हुआ है, है ना। जैन टू ये दिया हुआ है आपको जैन टू मार्च, ये दिया हुआ है अप्रैल टू जून, ये दिया हुआ है जुलाई टू सितंबर और ये दिया हुआ है अक्टूबर टू दिसंबर, ऐसा। बट आपको जब इंटरिम फाइनेंशियलreporting बना रहे हो तो टैक्स का फाइनेंशियल ईयर देखना। तो टैक्स के हिसाब से अगर देखे तो ये जो क्वार्टर है ये एटीन नाइनटीन फाइनेंशियल ईयर में फॉल करता है और बाकी जो तीन क्वार्टर है वो नाइनटीन ट्वेंटी के फाइनेंशियल ईयर में फॉल करते हैं। तो ऐसे केस में आप चारों क्वार्टर का सिंगल टैक्स रेट नहीं निकालोगे। ये जो क्वार्टर किसी और फाइनेंशियल ईयर में फॉल कर रहा है उसका रेट अलग रहेगा और ये जो तीन क्वार्टर किसी और फाइनेंशियल ईयर में फॉल कर रहे हैं इसका रेट अलग रहेगा। तो पहले क्वार्टर का रेट इन्होंने दिया हुआ है कि पहले इस साल का रेट है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो इस क्वार्टर के प्रॉफिट पे ट्वेंटी फाइव परसेंट लगाना, और बाकी फाइनेंशियल का रेट थर्टी परसेंट दिया हुआ है तो इस क्वार्टर के प्रॉफिट पे थर्टी परसेंट का रेट लगाना। मतलब जब आपके दो अलग फाइनेंशियल ईयर में क्वार्टर फॉल कर रहे हैं तो दो अलग रेट निकालने पड़ेंगे। जो क्वार्टर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में उस पर प्रीवियस ईयर का रेट, जो क्वार्टर नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में उस पर नेक्स्ट ईयर का रेट। दैट्स इट, खत्म हो गया क्वेश्चन ये वाला, डन। उसके अलावा लेट मी सी, हाँ ये क्वेश्चन नंबर वन, ऐसा सिमिलर क्वेश्चन अपन ने किया। पता है अपन ने क्रेडिटेड प्रॉफिट निकाला था, बैड डेट्स डिफर कर दिया नहीं चलेगा, सेल्स प्रमोशन डिफर किया नहीं चलेगा, ये वो वाला क्वेश्चन है, सेम ऑलरेडी अपन ने कर लिया ऊपर, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। लेट मी सी और कुछ है इसके अंदर नहीं, ठीक है। हाँ एक क्वेश्चन नंबर टू है, just give it a reading, ठीक है, इतना क्रिटिकल नहीं है, सिर्फ रीड दे देना इसको एक प्यारा प्यारा, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब एक क्वेश्चन पता छोड़ा था मैंने ऊपर, उस पर आ जाओ। तुम नोटिस करोगे थर्टी फोर में अपन ने एक कंसेप्ट भी नहीं पढ़ा, फिर भी सारे क्वेश्चन कर लिया ना अपन ने। ये ये थर्टी फोर भाई साहब ध्यान रखना। चलो अब आते हैं अपन इलस्ट्रेशन नंबर फोर की तरफ। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। वो ये क्वेश्चन है थर्टी फोर प्लस इंडेक्स टू का तड़का, दोनों साथ में मिलाकर। क्या बोलता है सुन लो। बोलता है अपने फिक्स्ड ओवरहेड्स अपन ने इंकर किया टेन थाउजेंड का। अब फिक्स्ड ओवरहेड्स को जब अपन पर यूनिट निकालने जाते हैं तो we divide by normal या एक्चुअल which ever is higher. तो नॉर्मल टू थाउजेंड है, एक्चुअल नाइनटीन हंड्रेड है, तो मैं नॉर्मल से डिवाइड करेगा, मुझे मिलेगा रुपीज फाइव पर यूनिट। अब करना क्या है, आपने पहले क्वार्टर में सिर्फ फोर हंड्रेड यूनिट्स मैन्युफैक्चर किए, जबकि अगर आप टू थाउजेंड को डिवाइड बाय फोर क्वार्टर्स करोगे तो हर क्वार्टर में पांच हजार बनाने चाहिए। आपने बनाए कितने? ओनली फोर हंड्रेड। तो कैसे करना है, जितने यूनिट्स आपने बनाए उतना कॉस्ट आप कैपिटलाइज कर सकते हो, इन्वेंट्री कॉस्ट में ऐड करोगे, बाकी जो है वो आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करोगे। फॉर एग्जाम्पल पांच रुपए आता पर यूनिट, तो four hundred into five per unit, इतना आप इन्वेंट्री कॉस्ट में ऐड करोगे, बाकी जो पांच सौ रुपया है वो आप प्रॉफिट एंड लॉस में डालोगे। सर बाकी पांच सौ कैसे आया? टोटल आपने टेन थाउजेंड इंकर किया, मतलब एवरी क्वार्टर का टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होता है कोटा, तो इसका टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से दो हजार कैपिटलाइज, पांच सौ रुपया profit and loss. Quarter two में कितना बनाया?
600 बनाया, 600 बनाया। जब आप ये वाला क्वेश्चन करोगे तो you will not see quarter wise, you will see year to date. तो ईयर टू डेट कितना बनाया अपन ने? 1000 बनाया है, बराबर। तो ईयर टू डेट जब आपने 1000 बनाया है तो उस केस में मैं बोलूं पूरा 5000 टोटल ईयर टू डेट देखना, ईयर टू डेट। तो सेकेंड क्वार्टर तक टोटल फिक्स्ड ओवरहेड 5000 होता है। मैं बोलूं पूरा कैपिटलाइज होना चाहिए, तो कैसे कैपिटलाइज करोगे? 2000 क्वार्टर वन में कैपिटलाइज किया था, जो 500 रुपया क्वार्टर वन में पीएनएल में गया था वो आपको प्रॉफिट एंड लॉस से रिवर्स करके इन्वेंट्री कॉस्ट में ऐड करना पड़ेगा, और जो क्वार्टर टू का 2500 है वो तो आप कैपिटलाइज करोगे, सिंपल। फिर क्वार्टर थ्री आता है, क्वार्टर थ्री तक आपने 1500 यूनिट्स बना लिए है, तो मैं बोलूं अगेन पूरा अमाउंट कैपिटलाइज होएगा, तो 1500 into 5, 7500 full will be capitalised, profit loss में कुछ भी नहीं जाएगा। क्वार्टर फोर तक आपने सिर्फ 1900 बनाए, अब आएगा ना मजा, क्योंकि 1900 इंटू 5 करोगे तो सिर्फ इतना ही कैपिटलाइज होना चाहिए, बाकी जो बैलेंस है वो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। ऐसा इसका मैंने रीजनिंग वगैरह आपको बस दिया हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। और मैंने बोला भी है ये इंडेक्स छोड़ मत देना भूल से भी, क्यों? 15 से 20 मिनट लगेगा रिवाइज करने को। इसके अलावा सिर्फ एक और आप क्वेश्चन कर लेना जिसमें वो बताता है कंपेरेटिव्स कौन से कौन से देने हैं इंटरिम financialreporting के अंदर। अगर आपको वो नहीं आता है, आरटीपी मई 23 का एक क्वेश्चन देख लो, बस वो आपका काम बन जाएगा। और मैंने क्लास में करवाया भी है उसको, तो बस उसको एक बार देख लेना, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना है इसके अंदर। 34 हो गया, खत्म हो गया। सो इतना छोटा 34, इतना छोटा 34 भाई साहब। चलो आगे बढ़ते हैं। अब और कौन सा रिवीजन, मेरे ख्याल से 108 और 113 का रिवीजन नहीं है, तो वो भी अपन कर लेते हैं फटाफट से। आ जाओ, आओ मोदी जी आओ, 108 और 113 आ जाते हैं फटाफट से, आ जाओ, ठीक है। 108 के अंदर सबसे पहले इसका नाम क्या है? इसका नाम है ऑपरेटिंग सेगमेंट, है ना। अब ऑपरेटिंग सेगमेंट के अंदर करना क्या होता है सुनो, अपने को सेगमेंट आइडेंटिफाई करने होते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो हम ऑपरेटिंग सेगमेंट्स आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? तो उस केस में अपने को नॉर्मली अपन क्या बोलते थे, जो भी अलग अलग ज्योग्राफिकल एरिया है वो सेगमेंट हो जाएंगे, है ना, जो भी अलग अलग बिजनेस है वो सेगमेंट हो जाएंगे। लेकिन 108 ऐसा नहीं बोलता है। 108 बोलता है जो भी सेगमेंट आपका सीओडीएम रिव्यू करता है, सीओडीएम मतलब कौन? चीफ ऑपरेटिंग डिसीजन मेकर। जो भी सेगमेंट आपका सीओडीएम रिव्यू करता है उसको हम कहते हैं ऑपरेटिंग सेगमेंट, बराबर। तो सीओडीएम ने जिसका भी डेटा आपसे मांगा उसको हम कहेंगे ऑपरेटिंग सेगमेंट, ये ध्यान रखना है आपको, बराबर। तो सीओडीएम जो भी सेगमेंट रिव्यू करेगा, और अगर वो सेगमेंट अपने आप में कोई रेवेन्यू अर्न करता है और एक्सपेंस इंकर करता है, है ना, और उस सेगमेंट को लेकर आपके पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, तो उसको हम कहेंगे ऑपरेटिंग सेगमेंट। मतलब कोई भी ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पे या कोई भी अलग-अलग बिजनेस के बेस पे आप बाइफरकेट नहीं करोगे। सपोज मैं C-, CODM मतलब कौन, जो उस बिजनेस का हेड है मेनली। जैसे फॉर एग्जांपल रिलायंस में सीओडीएम कौन रहेगा, मुकेश अंबानी। अब मुकेश अंबानी ने किसी और को पावर दे रखी है तो अलग बात, बराबर, ध्यान रखना। तो जो भी सीओडीएम है वो जिसका भी इंफॉर्मेशन मंगाएगा वो ऑपरेटिंग सेगमेंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब जो काम की बात है वो करते हैं, ठीक है। ऑपरेटिंग सेगमेंट में और क्या काम की बात है अपने पास, हाँ फिर है अपने पास एग्रीगेशन क्राइटेरिया। कभी कभी क्या होता है, बहुत ऐसे तो सीओडीएम कितना सारा इंफॉर्मेशन मंगाएगा, तो ऐसा बहुत सारे ऑपरेटिंग सेगमेंट हो सकते हैं। तो वो बोलता है जो भी सिमिलर नेचर का ऑपरेटिंग सेगमेंट है उसको आप एग्रीगेट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल सपोज मैंने एग्जांपल देता हूँ, जनरली मेरे क्लास में सपोज मैं पार्ले जी बनाता हूँ, तो पार्ले जी बनाता है क्रीम बिस्किट। अब क्रीम बिस्किट में वो बनाता है orange flavour, mango flavour, strawberry flavour, chocolate flavour, pineapple flavour, है ना। अब सीओडीएम ने हर एक का डेटा अलग अलग मंगाया है, तो ये सारे हो गए ऑपरेटिंग सेगमेंट। लेकिन, लेकिन मैं बोलूं इन सब का प्रोडक्शन प्रोसेस सेम है, नेचर ऑफ प्रोडक्ट सेम है, कस्टमर बेस भी सेम है, डिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस भी सेम है, तो उसको आप एक सिंगल सेगमेंट मान सकते हो। वो यही बोलता है एग्रीगेशन क्राइटेरिया, समझा। आगे अब पहले तो आप आइडेंटिफाई करोगे व्हाट आर ऑपरेटिंग सेगमेंट्स, फिर आप देखोगे क्या मैं उनको एग्रीगेट कर सकता हूं क्या। अब हमको यह देखना है कि इनमें से रिपोर्टेबल सेगमेंट्स कौन से कौन से हैं, कि हम कौन से कौन से सेगमेंट को रिपोर्ट करेंगे। देखो सेगमेंट को आइडेंटिफाई करना एक अलग चीज है, अब इनमें से किनको रिपोर्ट करेंगे, जैसे सीए का एग्जाम आप सब देने वाले हो, है ना, लेकिन उसमें से पास किसको करना है, आप समझ में आया सर? हाँ, तो इतने सारे सेगमेंट्स मिलेंगे, उसमें से रिपोर्ट सारे नहीं होते, रिपोर्ट कुछ चंद चीजें होते हैं। हाँ सर, जैसे आप इतने सारे बच्चे दोगे लेकिन शायद 10-15% पास होगा। मैं उम्मीद रखता हूँ आप जितने भी लोग हो सबके सब वो 10-15% में आ जाओ, मजा आ जाएगा फिर भाई साहब, ठीक है। तो तुमको तो पास कर ही देंगे, है ना। देखो शुभ शुभ बोल दिया आपके लिए, है ना, मेरे मुंह में एकदम बढ़िया दही शक्कर हो जाता, मजा आ जाए, आगे बढ़ जाते हैं, है ना, हमें पास करेंगे। हाँ ये करवा लो तुम पहले, ठीक है। तो उसको बोलते हैं रिपोर्टेबल सेगमेंट। अब रिपोर्टेबल कब होएगा सुन लो, तो उसमें दिया हुआ है क्वांटिटेटिव थ्रेशोल्ड्स, ठीक है, तीन थ्रेशोल्ड अपने को दिया हुआ है। सबसे पहला रेवेन्यू का थ्रेशोल्ड, तो वो बोलता है जब आप इंटरनल एक्सटर्नल दोनों का टोटल मारना है ना, और उसका 10% निकालना। अगर किसी भी सेगमेंट का रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू 10% से ज्यादा है, you will report it. Internal external दोनों कंसिडर करना, ठीक है, इंटरनल एक्सटर्नल दोनों टोटल मारना, उसका 10% निकालना, जिस भी सेगमेंट का रेवेन्यू उसका 10% के ऊपर है, रिपोर्ट। सेकंड, सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट है प्रॉफिट और लॉस क्राइटेरिया। अब ये कैसे निकालेंगे, इस चलो एग्जांपल लेता हूं मैं, इसके लिए मैंने एग्जांपल दिया हुआ है, वो एग्जांपल लेते हैं। <coughs> 108 का एग्जांपल अपने पास है, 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 108, 108 ये रहा, ठीक है, आ जाओ। ये देखो, जैसे रेवेन्यू का भी देख ही लो, सुन लो, जैसे इंटरनल रेवेन्यू कितना है मेरा, ए और बी का इंटरनल रेवेन्यू है और ये बारी एक्सटर्नल रेवेन्यू है, तो इंटरनल का टोटल एक्सटर्नल का टोटल 2750, उसका करो 10%, तो कितना आएगा 275। अब जिस भी सेगमेंट का टोटल रेवेन्यू 275 से ज्यादा है उसको रिपोर्ट करना। ए का है नहीं, बी का टोटल देखना, टोटल है हाँ सर 350 है, 275 से ऊपर है, रिपोर्ट। 10% और मोर है तो एग्जैक्टली 10% होगा तो भी रिपोर्ट करना है। सी को रिपोर्ट करेंगे, डी को करेंगे, ई और एफ को नहीं करेंगे, ठीक है। अब आता है profit and loss criteria. What is the meaning of this? इसके अंदर कुछ सेगमेंट प्रॉफिट मेकिंग हो गए और कुछ सेगमेंट लॉस मेकिंग हो गए, है ना। सारे प्रॉफिट मेकिंग सेगमेंट्स का टोटल प्रॉफिट निकालो, 280। और सारे लॉस मेकिंग सेगमेंट्स का टोटल लॉस निकालो 35, ठीक है। सारे प्रॉफिट मेकिंग सेगमेंट्स का टोटल प्रॉफिट निकालो, सारे लॉस मेकिंग सेगमेंट का टोटल लॉस निकालो, दोनों में से विच एवर इज हायर लो। तो हायर कौन सा है? प्रॉफिट मेकिंग सेगमेंट्स, इसका 10% निकालना, जो हायर है उसका 10% लेंगे। 28 आया ना। अब जिस भी सेगमेंट का प्रॉफिट हो या लॉस 28 या उससे ज्यादा है उसको रिपोर्ट करना है, बराबर। जिस भी सेगमेंट का प्रॉफिट हो या लॉस 28 से ज्यादा है उसको रिपोर्ट करना है। तो मैंने हायर लिया, उसका 10% लिया 28। अब जिस भी सेगमेंट का प्रॉफिट हो या लॉस 10 28 से ज्यादा उसको रिपोर्ट करना। तो ए को रिपोर्ट करेंगे, बी को नहीं करेंगे, सी को भी नहीं करेंगे, डी को करेंगे। ई का भले लॉस है लेकिन 28 उससे ज्यादा है ना तो रिपोर्ट करेंगे, और एफ को नहीं करेंगे, ऐसा। तो बी वाले क्राइटेरिया में सारे प्रॉफिट मेकिंग सेगमेंट का टोटल, सारे लॉस वाले का टोटल, उसका 10%, दोनों में से विच एवर इज हायर ले लेना। क्लियर है यहां तक? यस सर, क्लियर है यहां तक। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है आपका असेट वाला क्राइटेरिया, ठीक है। कौन सा आता है? असेट वाला क्राइटेरिया आता है आपके लिए। तो असेट के अंदर क्या करने का, सेम टोटल असेट्स निकालो, उसका 10%, जिसका भी इससे ज्यादा है उसको आप रिपोर्ट कर लोगे, सिंपल। अब आइडियली ये तीन क्राइटेरिया बताया आपको मैंने, revenue criteria, profit loss criteria और असेट वाला क्राइटेरिया। ये तीनों नहीं मीट करना है, ये तीनों में से कोई भी एक मीट करना है। अगर किसी भी सेगमेंट में एनी वन मीट कर लिया तो आप उसको रिपोर्ट करोगे, सिंपल, बराबर, ठीक है। उसके अलावा ये तो हो गया, तो आपने ये क्वांटिटेटिव करके रिपोर्ट कर दिया। अब जब रिपोर्ट करोगे तो उसके बाद एक और क्राइटेरिया याद है आपको, एक्सटर्नल रेवेन्यू क्राइटेरिया। आपको यह चेक करना है कि जितने भी सेगमेंट्स आपने रिपोर्ट किए हैं क्या मिनिमम 75% एक्सटर्नल रेवेन्यू रिपोर्ट हुआ है क्या। इसका मतलब सपोज इस केस में मैंने रिपोर्ट किया A B C D E F report नहीं किया मैंने, ठीक है। अब जितने भी रिपोर्ट किए उसका आप देखना एक्सटर्नल रेवेन्यू कितना है। तो पहले टोटल रेवेन्यू कितना था एक्सटर्नल वाला, टोटल एक्सटर्नल का 75%। तो टोटल एक्सटर्नल का 75% कितना है अपना, इस केस में इट इज 1875। तो जितने भी सेगमेंट्स रिपोर्ट किए हैं क्या उसका एक्सटर्नल रेवेन्यू 1875 से ज्यादा है क्या? तो मैंने बोला जितने मैंने रिपोर्ट किए उसका एक्सटर्नल रेवेन्यू 2300 है, इट इज मोर, चलेगा। अगर कम पड़ जाता तो आपको और सेगमेंट रिपोर्ट करने पड़ जाते हैं, ध्यान रखना बस। क्लियर? चलो ये अपना ऑपरेटिंग सेगमेंट था। अब इसके झट से फट से फटाफट से कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, आ जाओ। तो ऑपरेटिंग सेगमेंट ये रहा ऑपरेटिंग सेगमेंट, सुनना क्या बोलता है वो। जैसे ये तो सिंपल जो डिफिकल्ट है वो वाले करते हैं, बता दो कौन से करके चले जाना, ठीक है। अच्छा एक तो एक क्वेश्चन है, एक इलस्ट्रेशन नंबर 12 है, ये किसी कंसेप्ट के ऊपर बेस नहीं है, ये है फॉर्मेट बेस्ड क्वेश्चन। अगर ऑपरेटिंग सेगमेंट का आपको फॉर्मेट देना हुआ, रिपोर्टिंग देनी हुई, तो किस फॉर्मेट में जाता है, रट्टा मार के चले जाना नहीं किया है तो। एक दो बार आ चुका है ये एग्जाम के अंदर, एक बार एमटीबी में आ चुका है, आठ मार्क, दस मार्क, छह मार्क कितना क्यों आता है। तो ये फॉर्मेट बेस्ड है, ये किसी कंसेप्ट पे नहीं है। फॉर्मेट रट्टा मार के जाना है। कैसे रट्टा मारेंगे सर? जिसमें मैंने पहले बताया है आपको, दो से तीन बार लिख के प्रैक्टिस करने का, एक बार देखकर एक बार बिना देखकर अपना याद हो जाएगा तुमको, ध्यान रखना। उसके बाद अब आते हैं मेन काम के क्वेश्चन के ऊपर। एक फोर्टीन वाला क्वेश्चन है, एलडीआर नहीं है, मैं इसको सिंगल स्टार बोलूंगा। क्यों? ये वो प्रॉफिट और लॉस वाला जो क्राइटेरिया था ना उसके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे देख लो, तो ये सिंगल स्टार बोलूंगा इसको। अब कैसे करना है इसको, जितने भी प्रॉफिट वाले हैं उसको कंसिडर करो, तो प्रॉफिट मेकिंग का टोटल मारते हैं अपन, वो आता है एट टू एट जीरो, और जितने भी लॉस वाले हैं उसका टोटल निकालो, ये आता है सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड। दोनों में से विच एवर इज हायर लेंगे तो एट टू एट जीरो लेंगे, उसका टेन परसेंट एट ट्वेंटी एट। अब जिसका भी प्रॉफिट लॉस एट ट्वेंटी एट से ज्यादा है उसको आपको रिपोर्ट करना है। तो मैं किसको रिपोर्ट करूंगा? आई विल रिपोर्ट मेरे ख्याल से B, I will report C, I will report D, I will report E. मैं ए छोड़कर सबको रिपोर्ट करूंगा, बराबर क्या? बस, तो मैं ए को रिपोर्ट नहीं करूंगा, बाकी सबको मैं रिपोर्ट करने वाला हूं, if I am not wrong. Yes, हाँ यस, चलो परफेक्ट। तो ए को छोड़ के बाकी सबको रिपोर्ट करेंगे, ठीक है। अच्छा, इन लोग है ना एक और चीज करते हैं हर केस में, परसेंटेज निकाल के देते हैं कि ये प्रॉफिट अपने टोटल प्रॉफिट का कितना रेशियो है, परसेंटेज कितना है, तो वो भी निकाल के देते हैं, वो आप निकाल के दे दिया करना। ऐसा ने किया हुआ हर क्वेश्चन के अंदर, तो आप करोगे तो सही रहेगा वो, ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है मॉक टेस्ट आरटीपी एमटीपी का क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन सबसे शानदार क्वेश्चन है। अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो जो थ्रेशोल्ड वाला क्वेश्चन है वो आपका एक ही क्वेश्चन में पूरा कवर हो जाता है, ठीक है। तो अपन फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं क्या बोलता है। सबसे पहले रेवेन्यू क्राइटेरिया चेक करेंगे अपन, तो रेवेन्यू का टोटल मारना पहले, तो ten thousand four hundred plus thirty five three fifty, total कितना आ गया आपका फोर्टी फाइव सेवन फिफ्टी। इसका निकालोगे टेन परसेंट। अब जिसका भी रेवेन्यू फोर फाइव सेवन फाइव से ज्यादा है उसको आप रिपोर्ट करोगे। जैसे इसको आप रिपोर्ट करोगे, सेकंड वाले को भी आप रिपोर्ट करोगे, सिर्फ मेरे ख्याल से फोर फाइव सेवन फाइव का ये एन वाला रिपोर्ट नहीं करोगे आप, क्योंकि इसका फोर्टी फाइव हंड्रेड ही होता है, तो इसको आप रिपोर्ट मत करना, बाकी सब रिपोर्ट करोगे, ठीक है। अच्छा, प्रॉफिट लॉस वाला क्राइटेरिया अब कैसे करोगे? टोटल प्रॉफिट मेकिंग सेगमेंट्स, तो टोटल प्रॉफिट इतना आता है सिक्स थाउजेंड, और टोटल लॉस मेकिंग सेगमेंट्स तो इसका आता है two two five zero, whichever is higher, six thousand is higher, उसका टेन परसेंट छह सौ रुपया। तो जिसका भी सिक्स हंड्रेड है उससे ऊपर है सबको रिपोर्ट करना है। तो मैं बोलूँ सिक्स हंड्रेड उससे ऊपर सबका ही है, छह सौ या उसके ऊपर सबको रिपोर्ट करना है, तो सबको रिपोर्ट करोगे। उसके अलावा total assets criteria, similarly total assets निकालोगे उसका टेन परसेंट ये, विच एवर इज हायर। तो एक मेरे ख्याल से सिर्फ और सिर्फ लास्ट रिपोर्ट नहीं होगा, बाकी सब रिपोर्ट होने वाले हैं, बराबर, ठीक है। तो क्योंकि सभी रिपोर्ट करना है अल्टीमेटली, क्योंकि अपने को एनी वन मीट करना था, सभी रिपोर्ट होने वाले हैं। जब सब रिपोर्ट होने ही वाले हैं तो सेवेंटी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया आपको चेक करने का जरूरत नहीं है, करोगे तो भी मीट करेगा ही ना भाई वो, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं।
फिर आता है एमटीपी आरटीपी क्वेश्चन नंबर टू, बोलता है एट सेगमेंट्स है, ठीक है, आपको सेल्स दिया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है, असेट दिया हुआ है, वापस से ऐसा ही क्वेश्चन है। तो वही पहले अपन देखेंगे रेवेन्यू का टेन परसेंट सिक्स सिक्सटी, कौन सा कौन सा रिपोर्ट करेंगे, सिक्सटी से ज्यादा कौन सा है, ए और बी है, सी नहीं है, डी नहीं है, ई नहीं है, एफ नहीं है, जी नहीं है, एच नहीं है, तो ये कुछ भी रिपोर्ट नहीं होगा। ए और बी रेवेन्यू क्राइटेरिया मीट करता है। टोटल प्रॉफिट मेरे ख्याल से प्रॉफिट फोर्टी है, प्रॉफिट वाले इधर है, प्रॉफिट वाले एक दो तीन चार पांच, उसका आता है फोर्टी, लॉस वाले का आता है हंड्रेड, तो विच इज हंड्रेड लेंगे, हंड्रेड का टेन परसेंट टेन, जिसका भी प्रॉफिट लॉस टेन से ऊपर है रिपोर्ट करेंगे, तो मेरे ख्याल से दो ही है, बाकी सबका टेन से नीचे रिपोर्ट मत करना। सेगमेंट्स का असेट्स का आता है हंड्रेड इंटू टेन परसेंट टेन, तो उसमें आता है सिर्फ ए बी और डी, बाकी कोई भी रिपोर्ट नहीं करोगे आप, ठीक है। अब इसमें आपको चेक करना है seventy five percent external revenue criteria. तो जब आप देखोगे ना कि कौन से कौन से segments at least one condition meet करते हैं, तो वो आते हैं ए बी सी डी, बाकी कोई नहीं आते, ई एफ जी एच आता ही नहीं है। अब when you take seventy five percent external revenue criteria, तो सिर्फ एक्सटर्नल रेवेन्यू का सेवेंटी फाइव परसेंट लोगे, तो वो कितना आता है आपके एक्सटर्नल रेवेन्यू का seventy five percent, it is four zero five into seventy five percent, three zero three point seven five. लेकिन जितने भी रिपोर्टेबल सेगमेंट्स है उसका टोटल सिर्फ टू एट्टी आता है, मतलब this criteria is not met, तो आपको एडिशनल सेगमेंट ऐड करने पड़ेंगे। तो कौन से ऐड करेंगे, हो सके तो वो ऐड करना जिसका एक्सटर्नल रेवेन्यू ज्यादा है, तो मैं एफ ऐड कर दूंगा, बराबर। इन्होंने भी शायद एफ ऐड किया है, ये ऐड करने का टोटल हो जाएगा थ्री थर्टी, मेरे ख्याल से इट विल बी मेट, बस दैट्स इट। हाँ क्लियर है क्या ये वाला पार्ट? यस, चलो ठीक है। मैंने बोला भी है इन थ्रेशोल्ड्स वाला क्वेश्चन आईसीएआई ने हर जगह परसेंटेज में निकाल के दिया हुआ है, तो आप वो वाला मेथड भी फॉलो कर सकते हो। तो इसी के साथ अपना इंड एएस एट भी क्या हो गया, इंड एएस सॉरी एट नहीं वन जीरो एट भी अपना हो जाता है, हो जाता है, अरे हो जाता है, है सरक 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 भाई साहब, मजा आ गया। अब अपन कौन सा करेंगे, मेरे ख्याल से वन वन थ्री भी आपके इसमें नहीं है, तो वन वन थ्री कर देता हूं फटाफट से, आ जाओ। ये स्मॉल स्मॉल इंडिया ऐसा ना कर लोगे मेरे साथ, फटाफट हो जाएगा आपके, आ जाओ चलो। <coughs> क्या बोलता है सुन लो। वन वन थ्री के अंदर अगेन इसमें भी क्वेश्चंस करोगे तो भी चल जाएगा, बट थोड़ा बहुत कंसेप्ट देख लो इसके अंदर, सुन लो क्या बोलता है। वन वन थ्री फेयर वैल्यू मेजरमेंट, ठीक है, अपने पास है पंद्रह बीस मिनट और है अपने पास, आ जाओ। स्कोप, स्कोप में क्या बोलता है देख लो। सबसे पहले फेयर वैल्यू मेजरमेंट का मतलब क्या है। अब अपन इतने सारे इंडेक्स पढ़े, इतने सारे इंडेक्स में जहां जहां फेयर वैल्यू रिफर किया गया है, जहां जहां क्या रिफर किया है, फेयर वैल्यू रिफर किया गया है, तो जिधर जिधर फेयर वैल्यू रिफर किया गया है उसका फेयर वैल्यू कैसे निकालोगे, वो उसका गाइडेंस देगा आपको इंडेक्स वन वन थ्री, ध्यान रखना, ठीक है। अब कौन से कौन से फेयर वैल्यूज यहां कवर नहीं होते हैं, तो जो भी इंड एएस 2 का एनआरवी है वो यहाँ कवर्ड नहीं है, 116 का जो फेयर वैल्यू है वो यहाँ कवर्ड नहीं है, 102 का फेयर वैल्यू यहाँ कवर्ड नहीं है, और 36 का जो वैल्यू इन यूज है वो भी यहाँ कवर्ड नहीं है। तो सर बचा क्या? अरे 16 का फेयर वैल्यू, 38 का फेयर वैल्यू है ना, 105 का एफवीएल सीटेस का फेयर वैल्यू, 36 का एफवीएल सीटेस का फेयर वैल्यू, वो सब यहाँ कवर्ड हो जाता है, बराबर। आगे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में जो फेयर वैल्यू है वो सब यहाँ कवर्ड हो जाता है। आगे डेफिनेशन दिया हुआ है, what is the meaning of fair value. एक ही बात ध्यान रखो, फेयर वैल्यू सेलिंग प्राइस होती है, ठीक है, बेचने वाला दाम होता है फेयर वैल्यू। वो बोलते हैं price that would be received to sell an asset और pay to transfer liability between orderly transaction between market participant at the measurement date. जिस दिन का फेयर वैल्यू चाहिए, अगर उस दिन ही इस आइटम को बेचते तो कितना मिलता, उसको बोलते हैं सेलिंग प्राइस। अच्छा, नॉर्मली नए नवेले असेट के लिए जो डे वन का परचेज प्राइस है और डे वन का सेल प्राइस सेम ही होता है, लेकिन पुराने असेट में वो अलग हो जाता है, ध्यान रखना। तो वो बोलता है कभी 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 आपका इनिशियल रिकग्निशन पे fair value will be equal to TP, that is entry price and exit price same होगा, लेकिन कुछ कुछ केस में वो अलग होता है। कुछ कुछ केस में आपका डे वन का फेयर वैल्यू और टीपी सेम नहीं होता, उसके बारे में अपन 109 के अंदर बात करते हैं, ध्यान रखना। But anyways fair value is the exit price, ध्यान रखना, ठीक है। आगे फिर अब एक गाइडेंस दिया हुआ है, principal and most advantageous market. Suppose मेरे पास रिलायंस के शेयर्स है, अब रिलायंस के शेयर एनएससी पे भी ट्रेड होते हैं और बीएसई पे भी ट्रेड होते हैं, तो उस केस में मैं कौन से वाले मार्केट की वैल्यू को फेयर वैल्यू मानूँगा, बराबर। तो उसको बोलते हैं, उस केस में अपन देखेंगे सबसे पहला प्रेफरेंस दोगे आप प्रिंसिपल मार्केट को। किसको दोगे आप पहला प्रेफरेंस? प्रिंसिपल मार्केट को। What is the meaning of this? Principal का मतलब जहाँ वो ज्यादा वॉल्यूम में ट्रेड होता है, तो अगर वो एनएससी में ज्यादा वॉल्यूम में ट्रेड हो रहा है तो एनएससी का वैल्यू लोगे, अगर बीएसई में ज्यादा वॉल्यूम में ट्रेड हो रहा है तो बीएसई का वैल्यू लोगे, पहला। सेकंड, अगर आपके पास प्रिंसिपल मार्केट नहीं है तो you will consider the most advantageous market. अब मोस्ट एडवांटेजियस मार्केट आप कैसे निकालोगे, मेरी बात ध्यान से सुनना, ये बहुत क्रिटिकल पार्ट है, आधे लोग यही मिस्टेक करते हैं। देखो मैं आपको फटाफट से आ, इसमें मेरा एग्जांपल है मेरे पास शानदार वाला, वो आपको दिखाता हूँ फटाफट से, आ जाओ। चलो इधर देखो, अब जब मोस्ट एडवांटेजियस मार्केट निकालोगे, if principal market is not available you will consider most advantageous market. अभी कैसे निकालोगे? आपको क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस दिया हुआ रहेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट दिया हुआ रहेगा, ट्रांजैक्शन कॉस्ट दिया हुआ रहेगा। मोस्ट एडवांटेजियस मार्केट निकालने के लिए आप दोनों खर्चे माइनस कर देना, ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी माइनस करना, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी माइनस करना। तो मोस्ट एडवांटेजेस कौन सा है? जहाँ आपको ज्यादा पैसा मिलेगा, 96। लेकिन अब मार्केट है कि फेयर वैल्यू क्या होगी? फेयर वैल्यू निकालने के लिए आप सेलिंग प्राइस से सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट माइनस करना, ट्रांजैक्शन कॉस्ट कंसिडर मत करना। मतलब when you want to consider most advantageous market you will deduct all the cost. लेकिन एडवांटेजेस मार्केट मिलने के बाद जब आपको पूछे फेयर वैल्यू कितनी है तो आप सिर्फ selling price minus transportation cost बोलोगे। तो इस केस में मेरी फेयर वैल्यू कितनी होगी मार्केट की? 100 रुपया होगी, ध्यान रखना।
बराबर। तो मैंने दो स्टेप प्रोसीजर दिया हुआ है। In case of most advantageous market there is two step procedure. पहला ढूंढो what is the most advantageous market, वहां सब माइनस कर दो, और फिर जब आपको मिल जाए मोस्ट एडवांटेजेस मार्केट तो उसमें सेलिंग प्राइस में सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट माइनस करना, ध्यान रखना। क्लियर वाला पार्ट खत्म कहानी इसकी। ये पहला केस है जहां we discuss about transportation sorry principal market and most advantageous market, और इसमें मैंने बताया कैसे निकालना है। उसके बाद second case, fair value for a non financial asset. Suppose आपका पीपी वगैरह है तो उसकी फेयर वैल्यू क्या होगी? तो वो बोलता है जो भी इसका हाईएस्ट एंड बेस्ट यूज है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक प्रॉपर्टी है, मैं करंटली उसको स्टूडियो की तरह यूज कर रहा हूं, लेकिन इफ आई वांट मैं इसको ओयो बना सकता हूं, मैं इसको क्लब बना सकता हूं, मैं इसको ब्यूटी पार्लर बना सकता हूं। तो अब which is the highest and best use possible, जो करंट यूज करो उससे फर्क नहीं पड़ता है, पॉसिबल क्या highest and best use, beauty parlour. तो ये मेरा फेयर वैल्यू होगा पीपीई का। हाँ, हाईएस्ट एंड बेस्ट यूज तब लेना when it is physically possible, legally permissible, financially feasible. मतलब बेसिकली इस प्रॉपर्टी को ब्यूटी पार्लर में कन्वर्ट करना फिजिकली पॉसिबल है, लीगली परमिसेबल है, फाइनेंशियली फिजिबल है, तो ही आप ये वैल्यू लोगे। सपोज गवर्नमेंट ने अलाउ नहीं किया ब्यूटी पार्लर बनाने को, बोला भाई साहब ब्यूटी पार्लर नहीं बनेगा, वो बोलते असली चेहरा दिखाई देगा हर इंसान का, no beauty parlour no makeup, तो उस केस में next highest and best use कौन सा था? क्लब। तो अपन क्लब वाली वैल्यू कंसिडर करेंगे, ध्यान रखना। क्लब खत्म हो गई इसकी कहानी। उसके बाद आपका आता है फेयर वैल्यू हायरार्की। अब ये फेयर वैल्यू हायरार्की जबरदस्त चीज है, इसका मतलब क्या, ध्यान से सुनना, फेयर वैल्यू हायरार्की का मतलब क्या है, इसके लिए भी अपन किताब में जाता है, फटाफट से क्या बोलता है देख लो इधर। वो बोलता है there are some fair value rules. अगर आपके पास कोई भी इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स है, डिबेंचर्स है, प्रेफरेंस शेयर्स है, तो अगर ये equity debenture preference share active market में ट्रेड होते हैं, मतलब वो लिस्टेड है, तब तो आप वो जो मार्केट पे ट्रेड हो रहा है, जो प्राइस है, वो कंसिडर कर लो। अगर इनका कोई भी एक्टिव मार्केट नहीं है तो उस केस में you will you will enter into fair value hierarchy. Now what is the meaning of fair value hierarchy? यहां तीन लेवल ऑफ इनपुट्स है, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री, बराबर। अगर आपके पास खुद का एक्टिव मार्केट का फेयर वैल्यू नहीं है तो आप आइडेंटिकल कंपनी का फेयर वैल्यू उठा लेना। आइडेंटिकल मतलब exactly a replica of your company, उसका अगर कोई कोटेड प्राइस है तो आप वो कंसिडर कर लेना। अगर आपने वो कंसिडर किया विदाउट एनी एडजस्टमेंट तो उसको बोलेंगे आपने लेवल वन इनपुट का फेयर वैल्यू कंसिडर किया है। अच्छा, अगर आपके जैसी एग्जैक्टली आइडेंटिकल कंपनी नहीं है तो आप लोगे सिमिलर कंपनी का कोटेड प्राइस, कोटेड मतलब लिस्टेड कंपनी का प्राइस। तो सिमिलर कंपनी का प्राइस अगर आपने लिया तो हम बोलेंगे आपने लेवल टू का इनपुट यूज किया है। अगर आपके पास ना ही कोई आइडेंटिकल कंपनी है ना ही कोई सिमिलर कंपनी है, तो उस केस में you you will use valuation techniques, जो है लेवल थ्री का इनपुट। वैल्यूएशन टेक्निक में जो आप एस एफ एम में सीखते हो ना, dividend discount model, Gordon growth model, discount cash flow model, तो वो सबसे जो आप, आपको मिलती है फेयर वैल्यू, उसको बोलते हैं लेवल थ्री का इनपुट का फेयर वैल्यू, ध्यान रखना। अगर आपके खुद के ही शेयर्स, ये जो इक्विटी शेयर्स है, अगर ये खुद ही लिस्टेड होते तब तो हायरार्की में घुसना ही मत। खुद की फेयर वैल्यू नहीं है, खुद की एक्टिव मार्केट की वैल्यू नहीं है, तभी आप हायरार्की में घुसोगे। आइडेंटिकल कंपनी यूज किया लेवल वन, सिमिलर यूज किया लेवल टू, और टेक्निक यूज किया तो लेवल थ्री, ये बात ध्यान रखना। अब इसमें थोड़ा और डिटेलिंग है, डेप्थ में चले जाएगा थोड़ा सा और, ये सुनना मेरी बात।
आइडेंटिकल कंपनी का लेवल वन पता है कब होगा? अगर आइडेंटिकल कंपनी का आपने फेयर वैल्यू यूज किया है विदाउट एनी एडजस्टमेंट तो बोलेंगे लेवल वन का इनपुट। अगर इसमें आपने छोटे मोटे एडजस्टमेंट किए, भले इनसिग्निफिकेंट एडजस्टमेंट किए और छोटे मोटे एडजस्टमेंट करके कंसिडर किया वैल्यू, तो हम कहेंगे it will be level two input. और अगर आपने आइडेंटिकल कंपनी का डेटा यूज किया और बहुत सिग्निफिकेंट एडजस्टमेंट किए तो लेवल थ्री इनपुट, ध्यान रखना, बराबर। उसके आगे अगर आप सिमिलर कंपनी का डेटा यूज करते हो विदाउट एनी एडजस्टमेंट तो लेवल टू का इनपुट होता था, लेकिन अगर इसमें आपने एडजस्टमेंट किया, अब वो सिग्निफिकेंट हो कि इनसिग्निफिकेंट हो, लेवल थ्री इनपुट माना जाएगा। इस बात का आप ध्यान रखना। Yes, perfect. Hello sir, just want to say thank you. I am a chartered accountant and cleared FR with exemption in exemption uh, because of your helpful videos. This is the comment we are all making for next marathon. अच्छा अच्छा अच्छा, जब बोलते हैं मैं मैनिफेस्ट कर रहा हूँ, वो बोलता है कि मैं मई ट्वेंटी में क्लियर करके और अगले मैराथन में आके कमेंट करूंगा। क्या बात है भाई साहब। चलो एनीवेज अब आ जाओ, अब इसके कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं क्या? आ जाओ क्वेश्चंस करते हैं फटाफट से इसके, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से। क्या शानदार तरीके से निपटा रहे हैं अपन, मजा आ रहा है एकदम ही मेरे को तो। जो काम के क्वेश्चन है वो करते हैं इसके। अच्छा इसके आधे क्वेश्चन तो है ना, मतलब अगर आप देखोगे ना तो इसके आधे से ज्यादा क्वेश्चन एसएफएम वाले हैं, मतलब वो कंसेप्ट से रिलेशन में ही नहीं, एसएफएम का टेक्निक यूज करने का है। सुन लो कैसे करने का है। सपोज इलस्ट्रेशन नंबर फोर है अपने पास, क्या बोलता है, अपने पास फाइव परसेंट इक्विटी शेयर्स है जो आपने टेन करोड़ में एक्वायर किए थे, बराबर। अब कंपनी क्या बोलता है, कंपनी प्रोसेस में है फाइनेंशियल बनाने के। अब क्या हो गया, अपने को इस जो फाइव परसेंट शेयर्स है इसका आज का फेयर वैल्यू चाहिए जो मेरे पास नहीं है। तो मैं क्या कर रहा हूं, मेरे पास कुछ डेटा दिया हुआ है कि है ना, कि ऐसे सिमिलर केस में किसी ने ट्वेंटी परसेंट एक्वायर किया था सिक्सटी सीआर में, और अपने को ये दिया हुआ है enterprise value divide by EBITDA, है ना, E EV divide by EBITDA is equal to eight, है ना, और अपने को बोला एबिटा इज फोर्टी, तो आपको इससे एंटरप्राइज की वैल्यू मिल जाएगी। दैट इज अगर आप ये फोर्टी है तो ये कितना हो जाएगा, तो मैं बोल दूं क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको आंसर आ जाएगा, है ना, सॉरी ये नहीं, ये फोर्टी है, एबिटा फोर्टी है तो ईवी कितना हो जाएगा, तो आपका EV will be eight into forty, that is equal to three twenty. अब इस ये तो पूरे कंपनी का वैल्यू हो गया, इसमें आपके पास कितना फाइव परसेंट है, तो आपका फाइव परसेंट कितना हो जाएगा, three twenty into five percent sixteen. अब वो बोलता है ये तो नॉर्मल प्राइस है, लेकिन इसमें आपको फाइव परसेंट का लिक्विडिटी डिस्काउंट और फाइव परसेंट का एनसीआर डिस्काउंट लगाना पड़ेगा। जब डिस्काउंट बोले तो माइनस कर देना, तो फाइव प्लस फाइव टेन परसेंट माइनस करना है, तो माइनस कर देना टेन परसेंट, तो कितना आएगा माइनस टेन परसेंट, तो आएगा फोर्टीन पॉइंट फोर। ये आपके शेयर्स का वैल्यू है। बेसिकली मैं बोलूँ आपने वैल्यूएशन टेक्निक यूज किया, लेवल थ्री इनपुट यूज किया आपने, बट वो पूछा नहीं अपने से। Fourteen point four is the answer, खत्म कहानी। फिर आएगा आपका इलस्ट्रेशन नंबर फाइव, ये भी मस्त क्वेश्चन है, टाइम पास क्वेश्चन है। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। बोलता है पांच साल के कैश फ्लोज है, कैश फ्लोज दिखे नहीं के डिस्काउंट कर देना, और टर्मिनल वैल्यू दिया हुआ है। याद है कि आपका एसएफएम दिल धक हुआ कि एसएफएम सुनकर, हाँ आने वाला ना FR के बाद वो भी, हाँ। तो ये सब का आप डिस्काउंटिंग करोगे, क्या बोलता है, 11% कैपिटल है, weighted average cost of capital, 11% पर डिस्काउंट कर देना। टोटल डेट कितना है 1465, तो जो भी प्रेजेंट वैल्यू टोटल आएगी 1465 कर देना, माइनस डेट है इसलिए, और कैश का बैलेंस दिया हुआ है तो कैश सरप्लस है तो ऐड कर देना, ऐड कर देना। इससे आपको पूरे कंपनी का वैल्यू मिल जाएगा। अपने को पर शेयर का वैल्यू पूछा है, वैल्यू पर शेयर, तो divide by number of shares कर देना, तो आपको मिलेगा वैल्यू पर शेयर। खत्म कहानी, सिंपल है वाला पार्ट। यस और नो? यस। आगे बढ़ जाए, चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है ये वाला पार्ट, क्वेश्चन नंबर 6 तो सिमिलर है, 6 टाइम पास है, 7 भी इजी है, 7 नहीं इतना। 8 पे आ जाओ, ये एलडीआर का पापा स्क्वायर है, है ना, ये एलडीआर स्क्वायर है भाई साहब, मस्त क्वेश्चन एकदम। क्या बोलता है सुनना, बोलता है डी कमीशनिंग का वैल्यू ढूँढने का है हमने को। हम मैंने क्या कहा था, डी कमीशनिंग का वैल्यू ढूँढने का इसके अंदर। तो आप बोलोगे सर प्रेजेंट वैल्यू है, अरे इतना आसान नहीं है। सपोज डी कमीशनिंग हम क्या कहते हैं, 10 इयर्स के बाद इंकर करना है 100 करोड़। अब ये 100 करोड़ इंकर करना है कैसे मालूम पड़ा, तुम समझ रहे हो? तो ये 100 करोड़ निकालना सिखाएगा तुमको अब वो, इतनी इतनी होशियारी इसकी। तो कुछ नहीं करना है, जो भी क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दिया चुपचाप यूज करते हुए चलना उसको। मैं बता दो कैसे, सुन लो। बोलता है डी कमीशनिंग का वैल्यू चाहिए, 10 साल के बाद इंकर करना है उसको, ठीक है। तो सपोज आपको मालूम पड़ा कि 10 इयर्स के बाद 100 करोड़ इंकर करना है, बराबर। तो आपको उसकी आज की वैल्यू कैसे मिलेगी, डिस्काउंट कर देना फॉर 10 इयर्स। बट वो सब सिखाऊँगा मैं कैसे करना है। क्या क्या बोला सुन लो। बोलता है कुछ लेबर कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा, अब वो दिया हुआ है इतना इंकर करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी 25%, इतने इसका प्रोबेबिलिटी 50%, इसका 25%, तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करो आपको अमाउंट मिलेगा। चलो मैं आपको सिखाता हूँ कैसे मिलेगा। इधर देखो मैंने सॉल्व किया हुआ है इसको आपके लिए, ये रहा। तो लेबर कॉस्ट वगैरह आपको मिला, ठीक है। उसके बाद और क्या बोला हुआ है, फिर बोलता है overhead cost is 80% of labour cost, तो बोलो ऐड ओवरहेड कॉस्ट क्या है, कितना है वो 80% लेबर का, लेबर का 80% ऐड करो। फिर क्या बोलता है, फिर बोलता है there is a profit markup 20%, तो ऐड कर, प्रॉफिट मार्कअप ऐड कर। तो मैंने बोला जितना भी टोटल कॉस्ट है उस पे प्रॉफिट मार्कअप लगा दे, लगा दिया। फिर आगे क्या बोलता है, आगे बोलता है ये सब एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन है, अपने को इन्फ्लेशन भी लेना पड़ेगा, बराबर। तो इन्फ्लेशन कितना है अपने लिए, तो बोलता है मेरे ख्याल से estimate at premium 5% real cash flow monetary value में। तो अब कैसे करेंगे, ध्यान से मेरी बात सुनना। ये जो 5% का प्रीमियम है ये अपन लगा देंगे, तो टोटल जो भी वैल्यू आई उस पर 5% प्रीमियम ऐड कर दिया, वेरी गुड, ठीक है। प्रीमियम बोला तो प्रीमियम मतलब ऐड करना होता है, तो प्रीमियम ऐड किया। फिर बोलता है अच्छा इन्फ्लेशन नीचे दिया हुआ है 4% over the period of 10 years. अब इन्फ्लेशन आप कैसे करते हो, आपको करना पड़ेगा 1.04 रेस टू 10। ये जो भी फैक्टर आपको आएगा वो इतना आता है 1.4802, कैलसी पे करोगे तो आएगा, है ना। ये आपके 10 साल के इन्फ्लेशन का एनुइटी फैक्टर है, ठीक है। बस जितना भी वैल्यू है उसको इस 1.4802 से मल्टीप्लाई कर देना, आपको मिलेगा डी कमीशनिंग का वैल्यू। बट जो डी कमीशनिंग का वैल्यू मिला वो 10 साल के बाद का वैल्यू मिला है आपको, बराबर। जैसे मैंने क्या बताया, डी कमीशनिंग का फेयर वैल्यू टेंथ ईयर के एंड पे इतना है, मेरे को आज का चाहिए, तो मैं इस वैल्यू को अगर 10 साल से डिस्काउंट कर दूँगा तो मुझे आज का वैल्यू मिल जाएगा ना। तो उसके लिए मुझे डिस्काउंटिंग फैक्टर चाहिए, उसका इंफॉर्मेशन दिया हुआ इधर।
है ना, कि आपका वो आर, आर एफ और आर एम दिया हुआ है मेरे ख्याल से, आप सीखते हो ना C A P M model, capital asset pricing model, उससे दिया हुआ है आपको, है ना। तो five plus three point five that is eight point five का, तो 8.5 का डिस्काउंटिंग फैक्टर है बस। ये 10 साल के बाद की वैल्यू थी। 10 साल के बाद की वैल्यू कैसे मालूम पड़ा सर? अरे आपने 10 साल का इन्फ्लेशन ऐड किया ना इसके अंदर, 10 साल के बाद की वैल्यू मिली, डिस्काउंट करो इससे मिलेगा आज का present value of decommissioning, that's it. हाँ क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। ये क्वेश्चन हो गया। उसके बाद एक और शानदार क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन नंबर 1, क्या बोलता है ध्यान से सुनना। सबसे पहले बोलता है हमारे पास दो मार्केट है, मुंबई मार्केट, कोलकाता मार्केट, ठीक है। अब वो बोलता है मुंबई मार्केट में आपको बेचोगे तो कितना मिलेगा, 290 मिलेगा, कोलकाता में 280 मिलेगा। अब पहले बोलता है मुंबई प्रिंसिपल मार्केट है तो फेयर वैल्यू क्या रहेगा, बोलता है fair value if Mumbai is the principal market. जब प्रिंसिपल मार्केट है तो डायरेक्टली प्रिंसिपल मार्केट की फेयर वैल्यू लेने का। फेयर वैल्यू के लिए फेयर वैल्यू और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ही माइनस करना, तो आपका जवाब कितना रहेगा, 290 माइनस 40, दैट इज सॉरी 40 नहीं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट 30, तो 260 रहेगा। वेरी गुड आंसर पिंकी। आगे बढ़े, यस। फिर बोलता है second case, what should be the fair value if none is the principal market. तो आपको निकालना पड़ेगा मोस्ट एडवांटेजियस मार्केट। अब आप वो कैसे निकालोगे, सारे खर्चे माइनस करो, 290 माइनस 40 माइनस 30 तो आएगा 220, और कोलकाता का सब माइनस करो, 280 माइनस 20 माइनस 30 आएगा 230। कौन सा एडवांटेजेस है, 230 वाला। लेकिन फेयर वैल्यू कितनी है, फेयर वैल्यू के लिए सिर्फ 280 और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट 30 कंसिडर करोगे, that is 250 is the fair value. Simple, खत्म। फिर है ना कुछ एक्सपोर्ट का बात किया हुआ है केस नंबर बी में, है ना। केस नंबर बी में क्या बोलता है, बोलता है हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, लेकिन आप एक्सपोर्ट सिर्फ 15% कर पाओगे और एक्सपोर्ट महंगे में करोगे 280 में, तो मैं बोलूं सबसे ज्यादा प्राइस तो यहीं मिलने वाला है, लेकिन आप सिर्फ 15% एक्सपोर्ट कर पाओगे। तो बोलता है क्या एक्सपोर्ट की वैल्यू को आप फेयर वैल्यू मान सकते हो क्या? मैं बोलूं आंसर इज नो। वाई? एक्सपोर्ट की जो मार्केट है वो आपकी प्रिंसिपल मार्केट नहीं हो सकती। क्यों? प्रिंसिपल मार्केट वो होती है जिधर आप मैक्सिमम वॉल्यूम में ट्रेडिंग करते हो। मैं बोलूं आपका मैक्सिमम वॉल्यूम तो डोमेस्टिक मार्केट में 85% हो रहा है, तो domestic market is your principal, principal, uh, market. जो एक्सपोर्ट की वैल्यू वो नहीं लोगे बिकॉज ये हिंट है कि ये प्रिंसिपल मार्केट नहीं है। अब डोमेस्टिक में भी दो है ना सर, उसका डिस्कशन उन्होंने नहीं किया, डोमेस्टिक में कौन सी वाली लेंगे, इन्होंने बोला डोमेस्टिक की लेंगे बस, एक्सपोर्ट की नहीं ले सकते। क्लियर है वाला पार्ट, खत्म, आगे बढ़ जाते हैं। यस, आगे बढ़ जाए, लेट्स प्रोसीड फर्दर। तो ये अपना इंडेस, ओ भाई साहब 113, मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी मत समझना, सीए स्टूडेंट हूं मैं। अरे वाह सर वाह, आहा, अरे आहा, हो गया। तो ये अपना वन वन थ्री भी हो गया। अब और कौन सा ऐसा इंडेक्स है जो नहीं है? देखो अब बता दो, सुनो मेरी बात, अपने सात बज गए, ठीक है, अपना टारगेट है, मैं चाहूं तो आपको नौ दस बजे तक पढ़ा सकता हूं, लेकिन फिर आपको जो आज कवर करना वो आपका होएगा नहीं। तो आपका भी क्या क्या बाकी है सुन लो, नाइनटीन, वन जीरो वन, ट्वेंटी वन मोटा मोटी में ये बाकी है। अब वो रिलेटेड पार्टी ट्वेंटी फोर खुद करने का वो सब, ठीक है। ये जो तीन है इसका रिवीजन वीडियो है यूट्यूब पे, और मैंने अच्छे से लिया हुआ, छोटा सा लिया हुआ, ज्यादा बड़ा भी नहीं लिया हुआ इसका, है ना। ऑलमोस्ट समझ लो दो घंटे से कम में तीनों हो जाएगा तुम्हारा। तो इसका रिवीजन वीडियो है, तो आप ये वहां से देख लेना प्लीज यार, ठीक है। लेकिन एक टॉपिक है जिसका आपके पास नहीं है शायद, वो है सीएसआर। मैं आपको सीएसआर का की पॉइंट बता दूं क्या, सीएसआर का की पॉइंट्स, क्योंकि सीएसआर में पता दिक्कत क्या है, आ सकता है वो, और उसमें ना दो टाइप का क्वेश्चन ही आता है। तो फटाफट से एक बार सीएसआर हो जाए तो मजा आ जाए। अरे यस और नो, अरे एक बार हो जाए तो मजा आ जाए। अच्छा, और मैं कमेंट सेक्शन में इसका लिंक भी पिन कर दूंगा ये तीनों का, तो आपको वो रिवीजन वीडियो का ढूंढना नहीं पड़ेगा, लिंक पिन कर दूंगा मैं कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। सीएसआर का अमेंडमेंट सर कैसे है भाई, उसके अमेंडमेंट से आपका लेना देना है ही नहीं, उसके कोई भी एप्लीकेबिलिटी या सम में फर्क ही नहीं पड़ेगा अमेंडमेंट का। फिर भी अमेंडमेंट देखना है तो मेरे आरटीपी के वीडियो के सिर्फ और सिर्फ लास्ट दस मिनट सुन लो, उसमें मैंने अमेंडमेंट बताया हुआ है क्या है, और तुम देखोगे तो खुद ही बोलोगे सर ये तो आने वाला है ही नहीं, है ना। तो मैं आपको सीएसआर का बेसिक बेसिक बताता हूँ क्या क्या पढ़ के जाना है आपको सीएसआर में, ठीक है। आ जाओ, चलो तो सीएसआर की बातें कर लेते हैं। हाँ, सीएसआर, सीएसआर किधर है, मैं बता रहा हूं वैसे करना, सुन लो। तब तक आप एक मिनट का ब्रेक ले, ब्रेक ले लो, तब तक मैं सीएसआर खोल रहा हूं आपके लिए, ठीक है। इसके अंदर जो काम की बातें हैं वो बता रहा हूं आपको, ठीक है, जो काम की बातें हैं, जो रेलिवेंट बातें हैं वो बता रहा हूं आपको। सबसे पहले सीएसआर, ये कोई इंडेक्स नहीं है, ठीक है, सबसे पहली बात। अच्छा, ये सीएसआर किसको एप्लीकेबल है? अगर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपके तीन चीजें चेक करना है, तीनों में से कोई भी एक मीट किया तो आपको सीएसआर एप्लीकेबल हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका नेटवर्थ फाइव हंड्रेड या उससे ऊपर है, टर्नओवर थाउजेंड या उससे ऊपर है, या फिर नेट प्रॉफिट पांच करोड़ या उससे ऊपर है, अगर ये तीनों में से एनी वन मीट करता है तो आपको क्या एप्लीकेबल हो जाएगा, आपको सीएसआर एप्लीकेबल हो जाएगा, ठीक है। अब ये याद कैसे करेंगे सर, देखो जहां भी एन एन है वहां पांच सौ और पांच है, नेटवर्थ में पांच सौ है, नेट प्रॉफिट में पांच है, और टर्नओवर से टी, टर्नओवर से टेन, तो टर्नओवर में थाउजेंड है। ऐसा याद रखना। अब जैसा याद रखना रखो तुम्हारी मर्जी है, मैंने आपको हिंट दे दिया, ठीक है। एन एन पांच पांच है, टी से टेन, टी से थाउजेंड। कंफ्यूजन क्या होता है कि किसका पांच सौ है किसका हजार है समझता नहीं है, तो आपको मैंने हिंट दे दिया, टी से थाउजेंड, टी से, टी से टेन, टी से थाउजेंड बराबर। और जितने भी एन एन है पांच सौ पांच है, और ऑफकोर्स नेटवर्क ज्यादा रहेगा ना, नेटवर्क का पांच सौ है, सिंपल, खत्म कहानी, ठीक है।
अब जिसको भी सीएसआर एप्लीकेबल हो गया उसको दो चीजें करनी है, एक तो सीएसआर पे खर्चा करना है और एक सीएसआर कमेटी बनानी है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अब एक एम्बिक्विटी है इसके अंदर, एम्बिक्विटी क्या है सुनना, ये जब आप चेक कर रहे हो ना प्रीसीडिंग फाइनेंशियल में सीएसआर एप्लीकेबल है कि नहीं है, ये चेक करने के बाद अगर आपको करंट ईयर में सीएसआर एप्लीकेबल हो गया तो है ना, जब आईसीएआई ने क्वेश्चन सॉल्व किया ना, अब इसमें ना बेयर एक्ट में भी एम्बिक्विटी है, बट मैं क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, एग्जाम में तो क्या करना है। अगर सीएसआर एक बार एप्लीकेबल हुआ ना तो आपको थ्री इयर्स तक एप्लीकेबल है, ठीक है, CSR once applicable, applicable for three years. मतलब ये जो चीज है ना प्रीसीडिंग फाइनेंशियल चेक करने वाली, ये आपको जिंदगी में फर्स्ट बार फर्स्ट टाइम सीएसआर एप्लीकेबल है कि नहीं उसके लिए चेक करना है। उसके बाद एक बार सीएसआर एप्लीकेबल हो गया तो तीन साल तक अप्लाई करना पड़ेगा। ये आइडियली क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं मैं आपको, रियलिटी में ऐसा नहीं होना चाहिए। रियलिटी में क्या, अगर वो बोलता है प्रीवियस ईयर का चेक करो तो मैं बोलूं हर साल चेक करना चाहिए, लेकिन वैसा नहीं बोलता क्वेश्चन के अंदर, तो ये बात ध्यान रखना पहली चीज, ठीक है। अच्छा, अगर आपको सीएसआर एप्लीकेबल हो गया तो कितना खर्चा करोगे? जितना भी नेट प्रॉफिट है पिछले तीन साल का उसका two percent, average net profit of three preceding financial years. Suppose current year आपका है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू, तो तीन फाइनेंशियल प्रीवियस वाले कौन से रहेंगे? ट्वेंटी ट्वेंटी वन, नाइनटीन ट्वेंटी और एटीन नाइनटीन। इन तीनों का सपोज प्रॉफिट पांच था, दस था, पंद्रह था, इसका एवरेज निकालना तो five plus ten plus fifteen, total कितना हो गया thirty, thirty divide by three years, average कितना हो गया दस करोड़, इसका टू परसेंट। ये आता है बेसिक चीज, बस इतना आपको खर्चा करना है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने कोई भी एक्सेस खर्चा कर लिया, एक्सेस खर्चा कर लिया तो एक्सेस खर्चे का क्या करना है? क्या आप उसको नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो क्या? स्टैंडर्ड बोलता है कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सपोज मेरे को करना था टेन करोड़ का टू सी आर, टू परसेंट, तो मुझे कितना इंकर करना था? Ten into two percent that is twenty lakhs. अब मैंने खर्चा कर दिया थर्टी फाइव लैक्स, तो जो एक्सेस पंद्रह लाख मैंने इंकर किया ये मैं नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड कर सकता हूं। सिंपल, इतना आपको ध्यान रखना है। You can carry forward in next year. Next, और कितने साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो आप? थ्री इयर्स तक इसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, थ्री इयर्स तक। You can carry forward for three years. You can carry forward for how many years? For three years. ध्यान रखना, क्लियर है वाला पार्ट, ठीक है। उसके बाद अब है ना, मैं टाइम पास वाली बातें नहीं कर रहा हूं, ये सब आप एक बार रीड करोगे आपको समझ जाएगा कि अनस्पेंड अमाउंट। अच्छा, एक और चीज, सीएसआर पे खर्चा नहीं करोगे तो उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा। अगर अनस्पेंड अमाउंट है और आपने कोई भी प्रोजेक्ट अंडरटेक नहीं किया हुआ है तो छह महीने के अंदर स्केड्यूल सेवन के फंड में ट्रांसफर कर देना। अगर अनस्पेंड अमाउंट है but it is for an ongoing project, मतलब होता है ना काम शुरू कर दिया है लेकिन मैं पेमेंट तो तुरंत नहीं करूंगा, पेमेंट बाद में करूंगा, तो if it if it is for any ongoing project तो उस केस में आप उसको सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है ना, तीस दिन के अंदर सेपरेट अकाउंट में ट्रांसफर कर देना और तीन साल के अंदर खर्चा कर देना, ऐसा। तो ये एक बार रीड करोगे समझ जाएगा आपको, बट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्रिटिकल नहीं है, ठीक है, क्रिटिकल ऊपर वाली चीजें थी। उसके अलावा एक पॉइंट और है जो सबसे क्रिटिकल है, वो बता दो कौन सा वाला है।
अम, ये रहा supply of own manufacturing goods. देखो सीएसआर पर दो तरह के क्वेश्चन आते हैं, एक एप्लीकेबिलिटी के और एक ये वाले, supply of own manufacturing goods by an entity. इसका मतलब जब कंपनी खुद के गुड्स देता है, है ना, फ्री में, तो उसको क्या सीएसआर का खर्चा मान सकते हैं क्या? सपोज फॉर एग्जांपल, सपोज मैं पार्ले जी बिस्किट बनाता हूं, ठीक है, मैं हर पैकेट दस रुपए के अंदर बेचता हूं, ये मेरा एमआरपी है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने बोला गरीबों के लिए ट्वेंटी परसेंट ऑफ, मैंने क्या बोला, गरीबों के लिए ट्वेंटी परसेंट ऑफ, और ये डिस्काउंट मैं सबको देता हूं। जैसे होता है ना कभी कभी मैंने बोला मेरे लेक्चर्स पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ, अब वो ट्वेंटी परसेंट मैं पूरा साल भर देता हूं, सबको देता हूं, सिर्फ बोलने के लिए बोला ट्वेंटी परसेंट ऑफ देता मैं सबको। अब बताओ क्या ये आपने कोई सीएसआर किया क्या? जो आप सबको देते हो वो आप किसी और को दे रहे हो, तो यह कोई सीएसआर है क्या? नहीं, ये कोई सीएसआर नहीं है। मतलब अगर कोई एक्टिविटी आप नॉर्मल कोर्स में अंडरटेक करते हो और वही एक्टिविटी आप वापस कंडक्ट कर रहे हो, ये बोल के कि गरीबों को भी ट्वेंटी परसेंट में, अबे तो सबको ट्वेंटी परसेंट में दे रहा है, तो कोई सीएसआर नहीं है ये, पहली चीज। सेकंड चीज, अगर आपने पार्ले जी सपोज फ्री में दिया होता, डिस्काउंट नहीं, फ्री में दिया होता, और आप सबको फ्री में नहीं देते, आप सिर्फ गरीबों को फ्री में दे रहे हो, किसको दे रहे हो? सिर्फ गरीबों को फ्री में दे रहे हो, तो क्या इसको सीएसआर माना जाएगा? हाँ, अगर आप किसी और को नॉर्मल नहीं देते कुछ भी, बट गरीब है इसलिए आप फ्री में दे रहे हो, तो सीएसआर माना जाएगा। लेकिन अब इसका सीएसआर का खर्चा कितना होगा? एमआरपी जितनी है वो नहीं होगा खर्चा, जो इसकी कॉस्ट है, सपोज बनाने में खर्चा लगा चार रुपया, तो चार रुपया विल बी द सीएसआर का एक्सपेंस। एमआरपी तो ना सीएसआर मानेंगे यार, जितना तुमको बनाने में कॉस्ट लगा वो तुम्हारा सीएसआर खर्चा होगा। हाँ, कभी-कभी क्या होता है, जब आप बिस्किट बना रहे हो तो बनाने में you will use the raw materials, तो उस पर जीएसटी लग जाता है कभी-कभी, तो cost will be including GST, ठीक है। मतलब सपोज आपने खर्चा किया चार रुपया और चार रुपए में आपने एक रुपया जीएसटी भी इंकर किया था, तो कोई नहीं, इंक्लूडिंग जीएसटी वाला जो कॉस्ट है वो आपको सीएसआर एक्सपेंडिचर माना जाएगा। ध्यान रखना ये वाला part. Is this clear to everyone? बराबर, यस, ठीक है, ध्यान रखना। तो अगर देखो यहां लिखा हुआ है, हम्म, किधर तो था वो यार पार्ट, रुक जाओ, हाँ यही वाला पार्ट है, यही वाला पार्ट है, supply of own manufacturing goods, ठीक है। अगर वापस से, वापस से दो चीज मैंने बताई थी, अगर जो नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में डिस्काउंट देते हो वो डिस्काउंट दिया, ये सीएसआर नहीं है। सेकंड, अगर फ्री में दिया तो जितना भी कॉस्ट है उतना ही आपका सीएसआर होएगा, ध्यान रखना, बराबर। ये दो पॉइंट आपको याद रहेंगे क्या? और सीएसआर की एप्लीकेबिलिटी, इतना पढ़ लोगे ना सीएसआर में काम बन जाएगा आपका। अब सर इसके क्वेश्चन बताओ कौन से कौन से करके जाने हैं, फटाफट से क्वेश्चन पे आओ, टाइम वेस्ट नहीं करेगा, फटाफट से क्वेश्चन पे आओ, इसके फटाफट से आओ, लास्ट पेज पे आओ। इसमें बहुत सारी कंडीशंस वगैरह हैं, लेकिन सीएसआर की इतनी डेप्थ किसको रेलिवेंट है? जो लॉ में अगर ये होता तो रेलिवेंट होती कि कमिटी फिफ्टी लाख के ऊपर का सीएसआर में बनेगा, ये बनेगा, अरे वो सब यहां रेलिवेंट नहीं है भाई, ध्यान रखना।
किधर गया मेरा सीएसआर? ये रहा मेरा सीएसआर। देखो मैं आपको बताता हूँ कौन सा कौन सा क्वेश्चन करके देना है, फटाफट से मैं आपको करवा देता हूँ इधर का इधर ही। इलस्ट्रेशन नंबर टू, ठीक है। सबसे पहला यही बोलता है कि अपने को ये चेक करवाओ कि ना तुमको सीएसआर एप्लीकेबल है कि नहीं है, ठीक है। तो इलस्ट्रेशन नंबर टू में देखो कैसा है, अपने को कब चेक करना है, प्रीवियस ईयर का चेक करना होता है। मैंने क्या बताया था, वापस से याद करते हैं, एन एन में पांच पांच था, नेट प्रॉफिट में पांच था और नेटवर्थ में पांच सौ था, और टी से थाउजेंड, देखो कैसा याद हो गया इजीली। तो अभी प्रीवियस ईयर में अगर ये मीट कर गया तो करना है आपको, तो प्रीवियस ईयर में मीट करता है क्या, नेट प्रॉफिट तो एक्सीड कर ही गया भाई, तो यस एप्लीकेबल हो गया सीएसआर, बराबर। पहली चीज। सेकेंड चीज, सीएसआर एप्लीकेबल है तो खर्चा कितना करने का, तीन साल के नेट प्रॉफिट का एवरेज लेने का और उसका टू परसेंट खर्चा करने का। पूछा नहीं, बता दिया मैंने आपको, ठीक है। ये वाला पार्ट, एक क्वेश्चन ये वाला करके जाना। उसके अलावा और कौन सा काम का खर्च क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको, ये वाला है ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स क्या बोलता है सुनो। बोलता है जम्मू कश्मीर में बाढ़ आ गई, फ्लड आया, और फ्लड आया तो मैंने अफेक्टेड एरियाज में एक्टिविटीज वो करी conduct for a concession and discount. Discount में एक्टिविटी कंडक्ट करवा रहा हूं मैं सबके लिए, ठीक है। अब ये बोला ही नहीं है कि ये डिस्काउंट वो नॉर्मली देता है कि नहीं देता है, तो क्वेश्चन में दोगलापंती से आंसर करने का, क्या बोलने का, अगर ये डिस्काउंट वो नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में भी देता है तो इसको सीएसआर क्वालिफाई नहीं किया जाएगा। देखो बोलता है it is assumed that commercial activities are performed are the activities in ordinary course of business, तो ये सीएसआर नहीं माना जाएगा। आईसीए जब भी, भी डिस्काउंट देता है ना कोई कंपनी, तो ये मानता है कि नॉर्मली भी देता होगा, तो सीएसआर मानता ही नहीं है। ये दो टाइप के क्वेश्चन, एक तो एप्लीकेबिलिटी और एक ये इंपॉर्टेंट है। ऐसा एक और क्वेश्चन है नीचे, बताता हूं मैं आपको कौन सा है। अब ये जो दो क्वेश्चन कराया ना मैंने आपको, उसका मर्ज करके एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन। पहले पूछता है एप्लीकेबिलिटी बताओ, फिर बोलता है देखो एप्लीकेबिलिटी बताओ तो प्रीवियस का चेक करना, फिर बोलता है कि बताओ अब हमने डिस्क ये कंसेशनल रेट पे वो कंसिडर किया, एक्टिविटीज वगैरह कंडक्ट किया, क्या किया, मैंने बोला था ना कंसिडर नहीं करता है वो, वो मानता है कि ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में होता है ये, तो नहीं करना है इसको, ध्यान रखना, मतलब इसको सीएसआर नहीं माना जाएगा। अभी तो किया ये क्वेश्चन, तो जो दो क्वेश्चन करा ना उसका मर्जिंग ये क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट सबसे ज्यादा, क्योंकि इसमें दोनों कवर हो गया, ध्यान रखना। उसके अलावा और कोई क्वेश्चन है क्या, लेट मी सी। ये क्वेश्चन नंबर थ्री वापस से बोलता है एप्लीकेबिलिटी, तो चेक करने का प्रीवियस ईयर में ऑडिटर वाला देखने का, प्रीवियस ईयर में कंडीशन मीट करता है क्या, तो बोलता है ये नेट प्रॉफिट तो मीट कर गया तो एप्लीकेबल हो गया, है ना। प्रीवियस ईयर का देखना ना, प्रीवियस ईयर का है क्या अपने पास सेक्शन थर्टी फाइव प्रीवियस ईयर का, हाँ हाँ प्रीवियस ईयर का यही है, तो ये एप्लीकेबल तो हो गया, नेट प्रॉफिट पांच के ऊपर है। उसके अलावा और क्या बोलता है, फिर बोलता है डिस्काउंट पे दिया, प्रिविलेज वालों को डिस्काउंट पे दे रहे हैं, है ना। मैंने क्या बोला था, जब भी, भी डिस्काउंट पे दे रहे हैं, ये बोलता है कि हम मानते हैं कि नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में है, बराबर, तो does not qualify CSR expenditure, कहानी खत्म, बराबर। बस ये बात मैं बोला ना, दो ही चीज पे क्वेश्चन पूछता है वो, ये दो पे, एप्लीकेबिलिटी पे और ये वाले पार्ट पे, जहां वो बोलता है कंसेशनल पे दिया, बताओ क्या किया जाए, क्या किया जाए, घर पे जाया जाए, नहीं अलाउ करेगा, खत्म कहानी, बस। उसके अलावा और कुछ है? ये वापस है वही, फिर कंसेशन पे देगा वो इसके अंदर, तो ये भी देख लेना भाई, ये अभी वापस अभी होमवर्क करो, टाइम पास है ये सब। तुम समझ गए कैसे क्वेश्चन है? तो एमटीपी आरटीपी के तीन question, question number two three sorry one three and four, और एक ऊपर एक क्वेश्चन जो करवाते हैं एक दो वो वाले। तो मैं बोलूं ऊपर के भी छोड़ दो, एमटीपी आरटीपी पांच पेपर सेक्शन के मेरे किताब के वन थ्री फोर, ये भी कर लिए तो काफी हो जाते तुम्हारे लिए, बस। हाँ क्लियर है क्या? और कुछ बचता है क्या? नहीं, मेरे ख्याल से और कुछ बचता नहीं है सर से। अच्छा एक और एक और एक और सुनो सुनो सुनो, काफी बच्चे बोलते हैं सर इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग में क्या करें, उसमें कोई थियरी मत पढ़ो, आपको है ना मेरी किताब का ये फॉर्मेट मिलेगा, किताब नहीं है छोड़ दे, तुम्हारे पास मॉड्यूल है, मॉड्यूल में उसके डायरेक्टली क्वेश्चन आंसर पढ़ के चले जा, ठीक है। ये एक illustration number one, illustration number two, ऐसे तीन चार क्वेश्चन है, उसमें से भी देखो मॉक टेस्ट का भी एक क्वेश्चन है, मॉक टेस्ट का एक क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये गिनती का पांच छह क्वेश्चन है, चुपचाप एक बार पढ़ चले जा, आ गया तो वेरी गुड, नहीं आया तो उसका कोई थियरी नहीं पढ़ने का जरूरत है। आधे लोग बोलते हैं ये कराओ, ये कराने की चाहिए, ये कोई कराने की चीज है क्या, ये तो खुद से करना चाहिए तुमको। इसमें अच्छा चाहिए तो इसका फाइल डाल देता हूँ इस पर Telegram पे, इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग है ना, तो ये अपन डाल देते हैं इसके ऊपर, इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग Telegram पे डाल दूंगा, ठीक है, खत्म कहानी है। ये इसके बाद वापस से रिमाइंड करवा दूं, नाइनटीन वन जीरो वन ट्वेंटी वन। देखो मैंने कोशिश पूरी की है, लेकिन जितना समय था मैं नहीं चाहता कि मैं नौ बजे तक पढ़ाऊं बे, तुम लोग को टारगेट देना है मुझे आज का, तो ये इसका मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, इसका आप कल परसों में जब भी चाहो रिवीजन वीडियो देख लेना, ठीक है। उसके अलावा आप आज का टारगेट लिख के चलोगे मेरे साथ, आज का आपका टारगेट क्या सुन लेना, घर पे सोना नहीं है तुमको, सिक्सटीन, थर्टी एट, फोर्टी, थर्टी सिक्स, ये चार इंडेस के direct direct questions, direct questions जो मैंने आज तुमको मैराथन में मार्क कराए हैं। राइट एंड प्रैक्टिस, समय कम है तो स्क्रिबल करके करो, समय मिला तो थर्टी सिक्स के साथ हो सके तो सोने पे सुहागा हो जाएगा ना, वन जीरो फाइव फोर्टी वन भी कर लोगे तो। लेकिन ये चार तो करके ही सोना, मैं बता रहा हूं ये चार में से तुम्हारा निकलेगा एग्जाम के अंदर, तुम देख लेना, तुमको दिखेगा, तुमको है ना, मैं बता रहा हूं ये चार में से आएगा ही आएगा एग्जाम के अंदर, करके चले जाना। आज का टारगेट ये है, बराबर। कल मैं आपको मैराथन में क्या कराने वाला हूं, कल जो मेजर टॉपिक्स है, financial instrument, business combination, CFS, share based payment, one one five, one one six, इसको अपन कवर करने की कोशिश करने वाले हैं कल, बराबर। तो कल अगेन अपन दस बजे मिलने वाले हैं टेन ए एम को, मेरे ही चैनल पे जाके वीडियो को वो नोटिफाई करके रख लेना ताकि आपको वो मालूम पड़ जाएगा जब मैं आऊंगा कल। तो कल अपन करेंगे मेजर टॉपिक्स, कल अपन करेंगे मेजर टॉपिक्स, बराबर। आज का आपका टारगेट है करके ही सोना है। और मैं बताऊं, हो सके ना तो मेरे Telegram पे मैं ना पूछूंगा आज रात को हुआ क्या, तो कमेंट कर देना हुआ कि नहीं हुआ, कॉन्फिडेंस आएगा, अच्छा लगेगा थोड़ा। देखो अब है ना मेरी बात ध्यान से सुनो, सर करते हैं अपन, लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनना। काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर मेरा पहले ये बाकी था, मेरा पहले वो बाकी है, ऐसा बाकी है, वैसा बाकी है। देखो तुम्हारा पहले जो भी सर्कमस्टेंस था, इट वोंट मैटर, कोई तुमसे नहीं पूछने वाला है। पास होने के बाद सब कुछ माफ हो जाता है। तो सर अगर आपने एक आध दो चैप्टर छोड़ भी रखे, भाई नहीं फर्क पड़ता है बे। 125 मार्क्स का पेपर आता है, तुमको किसने बोला क्या कि 125 मार्क्स का पूरा अटेम्प्ट करना है तुमको? अरे भाई ऑप्शन आते हैं, अपने को थोड़ी ना 100 में 100 चाहिए, तो जो आता है वो अच्छे से करके आना। आधे लोग क्या रोते रहते, मेरा एक चैप्टर छूट गया, मेरा दो छूट गया। अरे भाई जो आता है उसमें क्या किया तुमने? जो एक चैप्टर छोड़ा है वो थोड़ा 100 मार्क का आने वाला है। कितने मार्क का आ जाएगा बाबा? 10 मार्क, 15 मार्क, 20 मार्क, बाकी 105 मार्क किधर है तुम्हारे? तुम समझ रहे हो क्या? तो नया पढ़ना अवॉइड करना। और जितने मैंने आपको चैप्टर्स कराए हैं, जब भी इसका टाइम आएगा, देखो मैंने 5 डे प्लान डाल रखा है मेरे Telegram के ऊपर, तो जब भी इसका समय आएगा आपको इसको लिख कर प्रैक्टिस करना है, स्क्रिबल करोगे, जो करना है करोगे। जब मैं आपको मैराथन में लिखा के करवा रहा हूं तो घर पे तो लिख के कर ही सकते हो, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा एक बात और याद रखना, अगर आप आज सुबह से अभी तक बैठे हो तो you deserve some appreciation. I tell you why. जितना आसान मेरे लिए नहीं है 9 घंटा लगातार बोलना, उतना आसान आपके लिए भी नहीं है 9 घंटा बैठना, मेरे को सुनना, वो भी इस स्पीड पे सुनना। तो you deserve appreciation and you have that ability in you to sit for at longer hours at a stretch. तो काफी लोग बोलते हैं सर मेरे को बैठने नहीं होता। किसने बोला बैठने नहीं होता? बैठ तो गए तुम, तुम सुबह से बैठे हो, 10 बजे से अगर मैं बैठा हूं तो 10 बजे से तुम भी बैठे हो। 9 घंटा अगर मैंने बोला है तो 9 घंटा तुमने भी सुना है। तो कैपेसिटी तुम्हारे अंदर है। It is all about believing in yourself. तुमको क्या लगता है हर जो सिर्फ पढ़ता है वो पास होता है क्या? जो यहां से पॉजिटिव है, जो यहां से स्ट्रांग है, जो एग्जाम में पैनिक नहीं करता है, एग्जाम में पूरा 100 मार्क का अटेम्प्ट करता है, वो पास होता है। You have that capability in you. Just be positive, just have believe in yourself. ये पूरी दुनिया बिलीफ पे चलती है भाई, तुम समझ रहे हो क्या? आज के दिन काफी ऐसे बच्चे जिनका अच्छे से पढ़ के हुआ है, काफी ऐसे बच्चे जो थोड़ा पैनिक भी कर रहे हैं, बट स्टिल आप आज भी बैठे हो ना मेरे साथ। Why? Because you believe in yourself, because you believe in yourself. तुम समझ रहे हो मेरी बात? तो जब बिलीफ होता है ना भाई, तो तुमको अंदाजा भी नहीं क्या हो सकता है इस यहाँ, तुम समझ रहे हो? तो बिलीफ अगर तुम्हारे अंदर है ना, तो तुम इस दुनिया में कुछ भी अचीव कर जाओगे। ये बात का आप हमेशा ध्यान रखना। तो आतंक मचाना है अपने को, पास तो होना है अपने को, ठीक है? पास तो मैं होके रहूंगा, कोई भी कुछ भी कर ले, पास तो हम होके रहेंगे भाई साहब, कोई हमको रोक नहीं सकता पास होने से, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है? तो You have that capacity, you have that thing in you to clear, ठीक है। एकदम सिंपल सा हिसाब है। अगर तुम्हारे अंदर नहीं होता ना, तुम चले गए हो तब तक यार। तुम्हारे अंदर है तो बैठे हो ना, तो कर लोगे तुम, ठीक है। और उसके बाद एक और चीज मैं आपसे कहूंगा, मेरे को आपसे एक चीज ये कहनी है कि ना, everything will be worth it. ये जितनी भी मेहनत है ना, it will be worth it. आपको लगता है कि सर मैं कर रहा हूँ मेहनत, मुझे फल नहीं मिल रहा है, बेटा जब मिलेगा ना तो भगवान जब छप्पड़ फाड़ के तुमको देगा। और अगर तुमको पहले नहीं मिला है ना तो सो, सोचो तुम भाग रहे हो वैगनार के पीछे, भगवान बोलता है बेटा एक अटेम्प्ट रुक, मैं तेरे को मर्सिडीज दिलाऊंगा। वो तुमको मर्सिडीज देने के प्लान में है, तुम पुराने वैगनार नहीं मिले उसके पीछे रो रहे हो, तो रोने का जरूरत नहीं है। जब नहीं मिला ना तो भगवान बोला सही समय पे दूंगा तेरे को, और जब दूंगा ना तो मतलब तुमको हिसाब नहीं है तुम क्या अचीव कर जाओगे भाई। बट मेहनत करनी पड़ेगी उसके लिए। चार दिन पांच दिन जितने भी दिन एग्जाम के हैं तुम्हारे, आग लगा देना। मतलब कोई माइकलाल तुमको आके बोल ना सके कि भाई तू क्या कर रहा है, पढ़ क्यों नहीं रहा है। जाग रहे हो तो पढ़ो, वरना सो जाओ। पढ़ते रहो भाई, जितना खींच सकते हो खींच लो, ठीक है। और अच्छी सी नींद लो, नींद में कॉम्प्रोमाइज नहीं, फालतू टाइम पास में Instagram पे कॉम्प्रोमाइज कर लो, लेकिन नींद तगड़ी अच्छी अच्छी, मतलब ये नहीं बारह घंटा सो रहे, ये भी नहीं, छह घंटा सात घंटे की नींद से गुड गुड स्लीप, सो जाओ अच्छे से और उठ के आतंक मचा दो भाई। मतलब ऐसा लगना चाहिए कि आओ आज की सटे में कोई फेल करके दिखाओ मेरे को, किस्मत दम है तो कर दो फेल, तुम हो ही नहीं सकते फेल, तुम समझ रहे हो, हो जाओगे तुम पास। क्लियर क्या वाला पार्ट? यस। तो आई होप आपको मजा आ रहेगा मैराथन के अंदर। अगर आपको मैराथन पसंद आया लाइक ज़रूर कर देना। उसके अलावा एक बार अगर आपने मैराथन लाइव देखा है, वापस कभी देखो तो कमेंट ज़रूर करके जाना कि आपको मैराथन कैसा लगा। उससे देखो मुझे आपसे कुछ चाहिए तो नहीं, मुझे आपसे सिर्फ मालूम तो पड़े कि ये जो मेहनत है वो सफल हुई कि नहीं हुई। तो लाइव लाइव चैट में नहीं, कमेंट में आके बता के जाना कभी, तो मैं पढ़ता हूँ सबके कमेंट, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। अगर आपको अच्छा लगा तो बताना, नहीं अच्छा लगा तो मत बताना, एनीवेज ठीक है। और अपन कल मिलेंगे जहां अपन करेंगे मेजर टॉपिक्स। एग्जाम सिर्फ तुम्हारा नहीं, एग्जाम मेरा भी है। नर्वसनेस तुमको नहीं मेरे को भी होती है, है ना। पेपर के पहले मुझे ऐसा लगता है मेरा एग्जाम है, तो यार तुम सब अच्छा करना प्लीज़, ठीक है। मेरी तुमसे बहुत उम्मीदें हैं और वैसे ही उम्मीदें तुम्हारे माँ बाप की तुमसे है, ठीक है। तुम्हारा, तुम एक बार सीए बनोगे, मैं, मेरे को ऐसा लगता है मैं हर छः महीने में सीए बनूंगा तुम्हारे थ्रू, ठीक है। तो प्लीज़ यार कोशिश करना, तुम आतंक मचा दो और अच्छे से पढ़ाई करो और कीप वर्किंग हार्ड यार, और उसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, ठीक है। So thank you so much everyone, it means a lot. I am glad that I have this opportunity, I am glad कि हज़ार से ऊपर बच्चे मुझे देख रहे हैं। तो जब आप मुझे देख रहे हो ना, तो मैं एक परसेंट भी मेहनत कम नहीं रखूंगा उसके अंदर, मैं जान लगा दूंगा। तुम मुझे बोलोगे ना सर और चार घंटा पढ़ा, मैं पढ़ा दूंगा, लेकिन इट इज अबाउट अपना जो टारगेट है, आपको रात को घर पे सेल्फ स्टडी भी करना ना, इसलिए ध्यान रखना। तो कल अपन वापस मिलेंगे मेजर टॉपिक्स के लिए, तब तक के लिए thank you so much everyone. I hope आपको मजा आया रहेगा। और अगर इनकेस आप अपने फ्रेंड्स को कभी रिकमेंड करो तो हैश टैग FR विद के बीबी बच्चल डॉट कॉम बता देना, ठीक है। चलो तो थैंक यू सो मच यार, thank you so much Azhar, thank you Pallavi, thank you अदिति, अरे शुभम सर का कॉल आ रहा है, उनको ले क्या शुभम सर को, रुको लेते हैं उनको, उनके जरा मजे लेते हैं। शुभम सर,
क्या क्या कर रहा है?
सर क्या कर रहे हैं? नहीं आप ये बताओ, आप FR के डालो टिप्स, हाँ
तो thank you sir क्या कर रहे हैं बताओ। आप FR के डालो टिप्स।
सर डाल रहे FR के टिप्स, ठीक है सर। आप एक बार यूट्यूब बंद करो, यूट्यूब वो वो हो रहा है
सर आप एक बार यूट्यूब बंद करो, यूट्यूब वो वो हो रहा है।
हेलो
सर आप एक बार यूट्यूब
हेलो
बैक एंड पे यूट्यूब बंद करो सर,
अरे बंद है बंद है।
तो वो वॉइस वो हो रही है रिकॉर्ड।
बैकएंड पे यूट्यूब बंद करो सर।
अभी सही आ रही है?
हाँ अभी सही आ रही है, चलो ठीक है। हाँ तो सर एक सेकंड ना, एक सेकंड रुक जाना आप। हाँ अब सर ये बताओ, FR में आपको 83 कैसे आए थे, जरा बच्चों को गाइड करो ना यार सर।
हाँ। सर I think आपने आज काफी मतलब इनको मेरे को तो लगता है ना कि आसान नहीं है। संदीप महेश्वरी बोलते हैं आसान है आसान है, बट जिस तरह से आज आपने पूरी एनर्जी के साथ इनको गाइड किया है, मेरे को तो लगता है भाई आसान नहीं है। एंड
अरे नहीं नहीं सर यार, यार तुम बहुत फॉर्मल हो गए यार। शुभम सर ये बताओ 83 कैसे आए थे, चुपचाप, ठीक है।
अरे सर 83 का मतलब मुझे जितना मैं तो यही कहता हूँ सर कि प्रैक्टिस करनी चाहिए जितनी हो सके लिख लिख के सवालों की, यही इनको करना चाहिए because उसी से समझ आता है कि ये कहाँ अटक रहे हैं।
हाँ भाई नोट कर लो, शुभम सर 83 आया था, रैंकर है वो, ठीक है। अपन मास वाले शुभम सर रैंकर है। राइटिंग प्रैक्टिस जो तुमको लास्ट में मैंने बताया वो करके आपको जाना है, ठीक है क्या। तो एक बार हो जाएगा Shubham sir OP in the chat, है ना, हो जाए एक बार क्या, क्योंकि ऑडिट में तुम्हारी नैया यही पार लगाएंगे। देखो FR तो फिर भी मैनेजेबल है, तुम्हारा अल्टीमेट तो ऑडिट है ना भाई, तो संभाल लेंगे। सर ऑडिट का पेपर लीक करवाना थोड़ा यार।
सर मैं बताऊं, ऑडिट का पेपर अपने आप लीक हो जाएगा, ऑडिट में इनके अपने आप नंबर आ जाएंगे अगर इनका FR का पेपर बढ़िया चला गया, उससे कॉन्फिडेंस आ जाता है।
ओ भाई साहब मजा आ जाएगा यार। Shubham sir, Shubham sir OP in the chat हो गया पूरा, बोलते खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे।
क्या बात है, क्या बात है।
<laughs>
मैं सर इनको यही बोलना है आपने, और मैं यही इनको सबसे मेरी यही मनोकामना है, FR का पेपर एकदम शानदार जो आप बोलते हो वो वैसा करके आए, अपने आप कॉन्फिडेंस इतना आ जाता है ना कि ऑडिट का पेपर अपने आप धुआंधार चला जाता है, कोई दिक्कत ही नहीं आने वाली,
ओ भाई साहब मजा आ गया भाई, मतलब FR संभालो तो ऑडिट संभल जाएगा अपने आप तरीके से।
अपने आप संभल जाएगा।
हाँ it is BB virtual universe, yes people,
हाँ। Good morning, good afternoon, good evening.
good evening all of you.
Good evening, अभी तो गुड इवनिंग ही चल रहा है।
चलो बहुत बढ़िया शुभम यार, मजा आ गया आपसे बात करके।
All the best everyone and अच्छे से पढ़ो, और जैसा आकाश सर ने बताया प्लीज सारे क्वेश्चंस जो भी इन्होंने आखिरी में मार्क कराए इनको अच्छे से प्रैक्टिस करना, उससे आपको अच्छा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। बढ़िया
ओ शानदार, देखो शुभम सर ने बोल दिया बेस्ट ऑफ लक भाई, अब तो आतंक मचाना ही है, ठीक है। फिर सर एक बार इन लोग सब पास हो गए फिर करेंगे मीटअप बढ़िया सा।
बढ़िया मीटअप करेंगे सर सारी सिटीज में, जैसे अपन इंडिया टूर कर रहे हैं तो इन सबके साथ एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट अपन मिलेंगे, स्टूडेंट में मिलने में मजा नहीं आता।
ओ हो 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 सर मेरे को तो फील आ जाती सर, अगर आप, मैं होता स्टूडेंट और मुझे कोई बोलता कि ऐसे मीटअप करेंगे, मजा आ जाता मेरे को तो सर। तो अब मैं तो कर रहा हूँ मेहनत, बच्चे भी करेंगे मेहनत, ठीक है।
यस सर।
बाकी सर ख्याल रखो आप भी अपना, अच्छे से रेस्ट वेस्ट लो आप एकदम बढ़िया तरीके से, काफी मेहनत कर ली आज आपने भी, और ख्याल रखो।
Done done.
चलो take care sir, okay sir, okay okay, bye bye.
Thank you so much sir, see you sir, take care. तो ये थे हमारे शुभम सर। अब भाई साहब तुम्हारे हवाले वतन साथी हो, ठीक है। So guys take care everyone, please keep working hard, मिलते हैं कल, ठीक है। तो थैंक यू सो मच यार, मैं एक बार सबको थैंक्स बोल दूँ, आप मैं जिनका भी नाम ले सकता हूँ। Thank you so much Afreen, Ritu, Shivani, Hari, help, thank you Kishu, Abhay, Pinky, Sarthak, Afreen, Avinash, भाई साहब ये चैट में से हैंडल नहीं हो रहे। Thank you Vasudev, thank you Rakesh, thank you Veena, Omkar, Priyank, thank you so much, thank you Jinal, thank you Nancy, thank you Adarsh, thank you Gemini, thank you Shubhangi, thank you Rinku, thank you Rakesh, thank you everyone यार गाइस, थैंक यू सो मच। तो कीप वर्किंग हार्ड यार, बाय बाय, टेक केयर। जाऊं मैं? ओ भाई साहब एक आखिरी हो जाए क्या? सर से मुरी चुनरी जाए जाए जाए, सर से मुरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक। तो जाओ सरका दो फटाफट से FR को। Bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.